नमस्कार दोस्तों तो छली हम लोग बात करेंगे आज computer सामान ग्यान और याद रखिए हम जितने भी chapter cover करेंगे इसके बाद आपके mock test लगाएंगे यानि के पहले हम लोग details से computer सामान ग्यान को पढ़ेंगे chapter by chapter उसके बाद आपके लगाएंगे mock test तो जो chapter होंगे यह आपके लिखित परिच्छा के लिए हो जाएंगे और जब आप परिच्छा देने जाते हैं One Day Exam जैसे आप लोग Civil Service का प्रिलेम से देने जा रहे हैं State PCS जिनमें MPPSC VPSC, Bihar PCS चत्येशगर PCS, राजिस्थान PCS महराष्ट PCS या फिर Railway, Bank, SSC Post Office इस तरह के आपके टीचर जो भी एकजाम देने जाते हैं सीधा सा मतलब है जहां भी Computer सामान ग्यान का आपका महत्थ है जिस भी परिच्छा में और Objective Questions आते हैं तो उन्हें आप लोग Test से कबर कर पाएंगे और हम लोग 23 टेस्ट कबर करेंगे 23 टेस्ट में इतना कह सकता हूँ कि अगर आप लोग Detail से पिलश टेस्ट दोनों कबर कर लेते हैं तो आपका Questions कोई भी गलत नहीं होगा जैसे अगर आप लोग इसे Detail में पढ़ लेते हैं यानि कि विस्तार में पढ़ लेते हैं Chapter by Chapter तो क्या होगा कि आपका पूंचे का अगर कि Input Device कौन सी है Output Device क्या है Hardware क्या है Computer Memory क्या है तो आप बताने की इस्तिती में होंगे ठीक है तो पहले क्लास में हम लोग पूरा करेंगे आपका Computer सामान ग्यान को विस्तार से पढ़ेंगे उसके बाद आपके Mock Test लगाएंगे दूसरी क्लास में तो पहले आप लोग इसे देख लें मेरी मानों तो यही सला है कि पहले आप बिस्तार से पढ़ लें उसके बाद Mock Test लगाएं तभी आपको फायदा होगा क्योंकि आप लोग पेपर तो तभी देने जाते हैं याब आपकी तैयारी एक अच्छे लेवल पर पहुंच जाती है तो इसे बिस्तार में पढ़ लेंगे तो आपका कोई भी Questions गलत नहीं होगा तो इसमें पहले हम लोग क्या देखेंगे चैप्टरों में कम्प्यूटर का एक सामान परचे देखेंगे इसमें जाने के एक कम्प्यूटर होता क्या है इसका जो भी इसमें सामने लेता होंगे उन सभी बाटों को देखेंगे कम्प्यूटर आर्केटेक्ट्चर देखेंगे चैप्टर वाइश चैप्टर हम लोग खतम करेंगे इंपूर और ऑउट्पुट इकतियां देखेंगे कौन कौन सी इंपिट जाएगा सबसे पहले तो यही बताय जाएगा आपको कि इंपुट होता है क्या है आउट्पुट होता क्या है अब आपसे पूछ लिया जाता है अगर objective questions बनता है कि input device है यह, mouse input device है तो आपको समझ में तो आना चाहिए कि input होता क्या है आखिर कैसे लगा होगे आप टिक तो input output बताए जाएगा computer memory यह क्या क्या होती है कितने पेकार क्यों होती है अब आपसे पूछ लिए एक secondary memory है या फश्ट memory है, memory है, man memory है तो आप कैसे बतापा होगे तो इसलिए इसे भी पढ़ना है आपको पांचबा चेप्टर होगा आपका data नेरोपन के बारे में ठीक छटबा चेप्टर होगा आपका computer software के बारे में साथबा चेप्टर होगा operating system के बारे में आथबा चेप्टर होगा Microsoft, Windows, Microsoft Office होगा नवबा चेप्टर दसबा चेप्टर होगा database की धार्णाए ग्यारबा चेप्टर होगा data संचार एवं networking बारबा चेप्टर होगा internet तथा इसकी सेवाएं और तेरह बार चेप्टर होगा computer security फिर आपकी कुछ सब्द संचेप आ जाते हैं जैसे CPU का क्या मतलब होता है पूंच लेता है आपने देखा होगा IP का क्या मतलब होता है PT का मतलब क्या होता है इस तरह कि जो भी आपके मतलब एक पूरा lecture type का होगा उसी में कवर किया है फिर आपकी computer सब्दाबलियां होती है computer hardware software इस तरह की नहीं जो भी computer में सब्दों प्यूप किया जाते हैं memory इस तरह की जो भी होगी उन्हें देखेंगे हम लोग तो आपको इतने 15 चेप्टर कवर करना है कितने 15 चेप्टर यह अगर आप कवर कर लेते हैं तो जहां भी आप से पूछेगा लिखने के लिए तो आप लिखने की स्तिति में होगे और साथ में आपको यह भी फायदा होगा इससे कि आप किसी भी करने 15 questions का objective questions भी आता है तो उसका भी आंसर देपाएंगे क्योंकि आपको detail में रास्ता पता होगा कि आखिर होता क्या है ठीक है उसके बाद आपके पैक्टिस्टश्याट होंगे पहले तो आपके पैक्टिस्टश्याट होंगे इनी चेप्टरों से सम्मधित कितने होगे इन चेप्टरों से सम्मधित होगे पिलस आपकी एपक्ट सेट लगा जाएगे कुल मिला कि आपकी 23 टेस्ट हम लोग लगाएगे और जब भी आप पेपर देने जाते हैं तो उस टाइम रिविजन के लिए इनको आप देख लिया करिएगा जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि किस तरह की कुश्चन्स बनते हैं तो दूसरी क्लास में हम लोग हेलो दोस्तों तो चलिए हमें लोग बात करने हैं कंप्यूटर सामानिग्यां से संबंदी तो इसमें पहला चेप्टर हमारा होगा कंप्यूटर का पईच है इंट्रोडेक्शन और टू कंप्यूटर याद रखिए आपके जो भी लेक्चर हैं जितने भी चेप्टर हमें ब इतने भी हम लोग मौक टेस्ट लगाएंगे उस इतना कंप्यूट करने के बाद आपको किसी की क्लाश की जरूद नहीं पड़ेगी नाहीं कौन कोई किताब खरीदने की बस इसी से आप लोग एड़जेस्ट कर सकते हैं तो इसमें पहला हमारा चेप्टर आज बात करते हैं याद रखना आपकी जितने भी चेप्टर होंगे कंप्यूटर सामन गयांसे समदी वो सभी कंप्यूटर जीके के नाम से जो आपकी पिलेलेस्ट सूची होगी उसी में डले रहेंगे पहला चेप्टर है हमारा कंप्यूटर का पज्च है कंप्यूटर एक सौचालिक तथा निर्देशों के अनुसार कार करने वाला एलेक्टोनिक डिवाईस है जो डेटा गहन करता है तथा सॉप्टवियर या प्रोग्राम के अनुसार किसी परिड़ाम के लिए डेटा को प्रोसेस तंगेर और पिदरसित करता है आप इसे जो डेटा देते हैं उसका जो आपको लाश्ट जो आपका निस्कर्ष चाहिए होता है बूर निकाल के देता है बस आपको निर्देश देना पड़ता है इसमें कम्प्यूटर सब्द की उत्पत्ती लेटिन भासा की कम्प्यूटर सब्द से हुई है परन्तु कुछ बिसे सग्वों का मालना है कि कम्प्यूटर सब्द की उत्पत्ती कम्प्यूट सब्द से हुई है सामानता दोनों का ही अर्थ गर्णा करना है क्यार करना है गर्णा करना ह यह आपके कुछ computer device है एक computer system इस तरह होता है धेखिए इसमें आपका scanner भी सामिल होता है इसमें mouse भी आपका होता है यह आपका mouse है यह आपका keyboard है यह आपका printer है, यह आपका CPU है, यह आपका monitor है, ठीक है, यह आपकी एक computer system है, बात करते हैं हम लोग computer सब्थ, computer सब्थ जो है, यह अंग्रेजी की 8 अक्षरों से मिलकर बना है, जो इसके अर्थ को और भी यदिक ब्यापक बना दीता है, पूँच लेता है computer को फुल्प्राउम क इसके अर्थ क्या है, तो आप लोगों को याद रखना है, इसमें C का मतलब होता है commonly, O का अर्थ होता है operated, M का अर्थ होता है machine, P का अर्थ होता है particularly, U का अर्थ होता है user for, T का अर्थ होता है technical, E का अर्थ होता है education and R का मतलब होता है research, तो याद रखना है आपका computer का अता कंप्यूटर का ताथ पर एक ऐसे एंत से हैं जिसका उपयों गड़ना करना पिक्रिया, यांद्रिक या पर एनुसंधान सोध कारियों में किया जाता है। कंप्यूटर हाडवियर और सब्सक्राइब का सही विजन है जो डेटा को सूचना में बदलता है। अब बात करते हैं कंप्यूटर की प्रणाली की कारपतिती देखते हैं, फंक्शन, फंक्शन और एक कंप्यूटर सिस्टम, कंप्यूटर के द्वारा निम्न ने चार कारी किये जा सकते हैं, सबसे पहले इन्पूट, कंप्यूटर में डेटा या फिर सूचना को भेजना, इन् लोग input कहते हैं यह central processing unit के लिए data और निदेश भेज़ता है फिर आपका processing Central processing unit computer के निदेशों को execute करता है फिर output यह उपयोग करता को संसाधित data उपलब्द कराता है और storage यह data और program को इस थाई रोप से store करता है जैसा कि आपको पता होगा कि आप जब खाना पकाते हैं एक सीधा सा उधारन ले लिजे जिसे आपको भी याद रहेगा और ज्यादा अंदर process करता रहता है और चावल पकने में या डाल पकने में मदद करता है जब वो process पूरी हो जाती है उसकी तो जो भी आपको संकेत दे देता है और आप उसे उतार देते हैं तो आपके लिए output हो गया और input था जो आपने चावल या डाल डाली थी उसमें पानी के साथ वो processing जो उसके अंदर process हुआ वो खाना पकने का उसे processing कहते है आउटपुट जो आपको पका हुआ चावल या डाल मिली खाने यह उसे हम लोग आउटपुट कहते है इस storage उसे कह सकते हैं हम लोग कि हम लोगों ने सुबह बना लिया खाना दुभैर के लिए उसी में से रख लिय तो storage जो हमें जरूरी हो दिये उसे storage कहते हैं अब बात करते हैं computer की विसिस्ताओं के बारे में computer की features of computer computer की मुख विसिस्ताओं निमने गती speed computer एक second में लाखों गड़नाएं कलता है बर्दमाद समय में computer nanosecond मैं भी गड़नाएं कर सकता है 10 की पावर माइनस second प्रहत तुटी प्रहत कार है computer कठें से कठें कार पिसिन का पिना किसी तुटी के पैड़ाम निकाल देता है गड़ना के द्वारान अगर कोई तुटी पाई भी जाती है तो वह प्रोग्राम या डेटा में मानविये गलतियों के कारण होती है प्र है आपका बंदारन चमता बंदारन चमता computer अपनी memory में सूचनाओं का विसाल भंदार संचित कर सकता है इसमें अथाय आकणों एवन प्रोग्रामों के भंदारन की चमता होती है computer के बाहर तथा आंतरिक, संगरण और माध्यम, hard disk, cloppy disk, magnetative, cd-rom में आसे में data और सूचनाओं का संगरण किया जा सकता है प्रह आपका computer की एक अन्विसिष्टा है, computer की साहता से विभिन पिकार की कार संपन किया जा सकती है, आदूनी computer में अलागलक पिकार की कार एक साथ करने की चमता होती है, प्रहे आपका गोपनीता, password, security, कि PO के द्वारा computer की कारियों कारी को गोपनीय बनाया जा सकता है, कोई नहीं देख स सकता है, इसके बाद आगर आप इसे password डालते हैं, साथ चमता, एक मसीन होने के कारण computer पर बाहरी बात बन का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, वह किसी भी कार को बिना रूख के लागों करोणों बार कर सकता है, fresh 140, automatic, computer एक 140 मसीन है, जिसमें गड़ना के द्वारान मानवियो इस्तिछेप की संभावना नगन रहती है, हाले कि computer को कार करने के लिए निर्देश मनस द्वारा दिये जाते हैं, अगर आपसे कहीं पूछता है computer की विस्षचता है, या computer पूछता है किसी परीच्छा में, तो आप उसमें विस्षचता हैं डाल सकते हैं, और परिवासा जो कहीं और जाने की ज़रूरत है, बहुत है, बहुत जाना है, और आपकी हर परीच्छा में से सम्मंदी जो आपकी questions बनते हैं, बो solve कर सकते हैं तो, फिर चाहे वो लिकित में हो, या फिर objective में, बात करते हैं computer से सम्मंदी सब्द हैं कुछ, terms related to computer, hardware, computer की सभी भाग, जिने हम हा hardware कहते हैं, याद रखना है, बहुत सिंपल सब्द्रूम में यह परिवासा लेकी गई है, computer के बेज सभी भाग, जिने हम लोग हाँ से चू सकते हैं, और देख भी सकते हैं, उन्हें hardware कहते हैं, यांतरिक विद्धित तथा electronic भाग, computer hardware की नाम से जाने जाते हैं, आदूनी computer के hardware, motherboard, monitor, keyboard, mouse, fender आदी होते हैं, अब बात करते हैं हम लोग software, किसमें software के वाले में, एक निश्चित कारे को सब्बन करने के लिए, निर्देशों का समोग, program, या software कहलाता है, program, computer को input के लिए हो, data की फिक्रिया हो, फिक्रिया और परिडामों को दर्साने का निर्देश होता है, जैसे note pair, MS office, grammar, जो हम लोग कारे देते हैं, उसे जो solve करता है, या process करता है, उसमें आपका software सामिल होता है, जैसे MS bird, जैसे office से हम लोग कोई, हमें resume बनाना है, या कोई print कर करने के लिए लिखना है, तो इसमें MS office का view करते हैं, game, game खिलती सको है, हम लोग software का use करते हैं, जैसे आपका PUBG हो, यह software ही है, games का, परे data, data तत्यों और आविवस्थित आखुणों का समगू है, data को दो भागों में विभाजित किया जा सकता है, पहला है आपका, संख्यात्मक data, numerical data, इसमें 0 से 10, 0 से 9 तक के अंकों का प्योग किया जाता है, परिच्छा में प्रातंग, roll number, आदी, संख्यात्मक data के उधारने, परे चिन्नात्मक data, इसमें अंकों, अक्षरों, तथा चिन्नों का प्योग किया जाता है, जैसे करमचारी का पता, pen card number आदी, इसके उधार करने, पिर बात करते हैं, computer का एक भाग है, processing, data पर की जाने बाली उन क्रियाओं को, जिन में सूचना प्राप्त होती है, processing कहा जाता है, data processing का मुकलक्च आविवस्त डेटा से विवर्थिट डेटा प्राप्त करना है, जिसका उपयोग निड़ लेने के लिए होता है, जैसे आपने, जो आप computer को निड़ देशती है, तो आपको मैन जो निसकर्श है वो चाहिए न, जो उपयोगी है आपके लिए, तो यही उपयोगी जो विवस्त डेटा, जो आविवस्त डेटा आप देते हो, विवस्त डेटा जो आपको उपयोगी होता है, वो आपको processing द्वारा मिलता है, फिर आपका सूचना, information, जब डेटा को उपयोगी बनाने के लिए, इसे संसाथित, वेवस्ति, संगटित, तथा संरक्षित किया जाता है, तो प्रात डेटा सूचना कहलाता है, क्या कहलाता है, सूचना कहलाता है, बात करते हैं, computer के इतिहास की बारे में, computer का इति इतिहास बर्स हुए हैं, कितने, पचास साल गुए हैं, लेकिन उनकी विकास का इतिहास बहुत पुराना है, computer हमारी जीवन के हर पहलू में, किसी ना किसी तरह से समले थे, पिछली लगवख चार दुसक में, computer ने हमारे समाज के रहन, सहन, बखकाम करने के तरीकों को ही बंद हो जाएं, तो आदमी का अस्तत्त ही, आदमी को लगेगा कि सब अस्तत्त खतम हो गया है, इतना जीवन चरिया बना लिए computer को, computer के विकास का इतिहास ने में संचिप्त में बताया जा रहा है, यह आपकी अविस्कार है, यह अविस्कार रखें जनोंने किया था, अवि किया गया था, कब किया गया, 16-20 सताबदी में, इसकी विशेशता है कि सबसे पहला एवं सरलेंद थाई, अवेकस लकडी का आयता का डांचा होता था, जिसके अंदर तारों का एक फ्रेम लगा होता है, छेतिज, तारों में गोलाकार मौतियों के द्वारा गढ़ना की जात छोटी किलासों में, इसके अनुपयोगों की बात करने तो जोडने वागाटाने के लिए प्रियोग किया जाता था, बर्गमूल निकालने के लिए इसका प्योग किया जाता था, फ्रेया नैपियर्स बॉंस, इसका अविसकार रखें, जॉन नैपियर, यह थे इन्होंने 1670 में इसका अविसकार किया, इसके विस्तेस्ताओं की बात करने तो यह जानवरों को है, जानवरों की हड्डियों से बने आयताकार पट्टियां होती थी, दस आयताकार पट्टियों पर, जीरो से नौ तक के पहाड़े इस विकार लिखे होते थे, कि एक आजाते थे, गड़ना के लिए फ्योग में आने वाली पुरुद्गिकी को राबडोल या, राबडोलो गिया कहेते हैं, इसके अनुपयोगों की बात करने तो गुड़ा अत्यंत सेगिता पूर्वक की जा सकती थे, गड़नात्मक परिडामों के ग्रापिकल सरचना द्वा तो जाय जाता था इसकी द्वारा, फर है आपका सिलाइड रूल, सिलाइड रूल इसके अविस्कारक थे, बिलियम ओट रेड जर्मनी के थे, इन्होंने 1620 में, 1620 में इसका अविस्कार किया, इनकी विस्स्ताओं की बात करने तो इसमें दो विस्स परकार की चिन्नित पट कि, का trait कि पट्टियों पर, चिने सफिकार होते थे कि इसी संख्या के सुन वाली सुन से वास्तविक दूरी वह शंख्या की किसी साझा आधार पका ये- इन न, न, करें यार उपयोगों की तो यह है लगुगड़क बिदी के याधार पर सल्टा से गड़नाएं कर सकता था फिर आपका पासक लाइन इसके अविस्कारक थे बिलेज पासकर यह कहां के थे फ्रांस के 1642 में इसका अविस्कार किया इसकी बिसेशताओं के बात करें तो यह है पित्थम मेकनीकल एडिंग मसीन है या मसीन ओडो मीटर एवं घडी के सिद्धान पर कार करती थी इस मसीन में कई ही दातेदार चक और पुराने टेलिफॉन की तरह घुमाने वाले डायल होते थे जिन पर 0 से 9 तक संख्याएं अंकित होती थी इसका उपयोग तो संख्याओं को जोडने गटाने के लिए पयोग किया जाता था इसका फिर है आपका लेवनीच लेवनीच यांदरिक कैलकुलेटर इसके जो अविसकार रख थे वो थे गौड फ्रेड बॉन लेवनीच जर्मन के थे इन्होंने 16 से 71 में इसकी स्थापना की या खोज की इस मसीन को लेवनीच की रेकनिंग मसीन भी कहा जाता है इसका उपयोग होता था यह मसीन जोडवा घटाओं के साथ साथ गुड़ा बभाग कर सकने में समर्थी कार वाई स्कूटर के स्पीडो मीटर में प्योग की जाती है यह तो रहे आपका जेकोडर्स लूम इसके अविसकारत थे जॉसेब मेरी जिकार एप राज की थे इन्होंने 1801 में इसकी खोज की इसकी विसेश्थाओं की बात करें तो एक ऐसी बुनाई मसीन थी जिसमें बुनाई के डिजाइन डालने के लिए छिद्धी किये हुए कार्डों का उपयोग किया जाता था यह पित्थम मेकनीकल लूम थी इसके उपयोग की बात करने तो इसका प्योग कपड़े बुनने के लिए अनने कि इसके विसेश्थाओं की बात करने तो इस मसीन में तत्हां गेर्यार लगेग फोत्य थी तथा यहів मसीन भाब में चलती थी किसी बाब से चलती इसके प्योगów की बाट करने फिर है आपका एनालीटिकल इंजिन कौनसा एनालीटिकल इंजिन इसके अब इसका रखते चाल्च बेविज 1833 में इसका विश्कर गिया इसकी विशेश्ताओं की बात करें तो इस मसीन के पांच मुख भागते एक आपका इंपूट डिकाई फिर ता है स्टोर मिल कंट्रॉल आपको डिकाई इस मसीन को आधोनी कंप्यूटर का आधी प्रारूप माने जलता है यह एक मैट्निकल मसीन है इसके प्योगों की बात करने तो इसका प्योग सभी गड़ती है क्रियाओं को करने में किया जाता था फिर है आपका ट्रेवूलिंग टैवूलिंग सोरी टैवू लेटिंग मसीन इसके जो अभिस्कारक थे इनका नाम था हर्मन होले रित 1880 में इसकी विसेशताओं की बात किने तो इसमें संख्या पढ़ने का कार छेद किये हुए कायड़ों द्वारां किया जाता था एक समय में एक ही कायड को पढ़ा जाता था इसमें सन 1896 में होलो रि इतने टेबुलेटिंग मसीन कंपनी की स्थापना की जो पंच का अड़यंत का उत्वादन करती थी सन 1924 में इसका नाम इंटरनेशनल बिजनिस मसीन या आई बीयम हो गया है इसका प्योग 1890 की जनगर्णा में किया गया था तो याद रखना पूच लेगा आपसे कि पूचबे की जनगर्णा में किया गया यंद था टेबुलेटिंग मसीन कि तो है अनगला है तो मार्फबन कि मार्वन की बात करें तो इसके अभिस्कार अभिस्कारक थे हावार्ड आइकन 1930 में इसकी विश्यस्ताओं की बात करें तो यह विश्व का पित्थम पूर्ण सोचालित विध्धु तिया अंत्रिक गढ़ना यह था इसमें इंटर लोकिंग पैनल के छोटी गिलास हों काउंटर स्विच और नियंतर सर्किट होते थी डेटा मैनुवल रूम में से इंटर किया जाता था संचैन के लिए मैगनेटिट ट्रम प्रयूग किया जाती थी इसमें इसका प्यूग गढ़ना करने में किया जाता था फिर आए आपका एनीएक क्या है एलेक्टोनिक नुमरीकल इंटर्गेटर एंड केलिकुलेटर एनीएक इसके अविसकार रख थे जेपी एकायट और जॉन मोचली उननी सो चालीस में इसका अविसकार हुगा यह 20 अकाउमूल लीटर्स का एक सायोजन था इसमें 18,000 वेक्य इसका प्योग प्राइबेट फर्मों, इंजिनियर्स रिसर्च एसोसीशन और आईवीम में किया गया था तरह आपका एड, सेड, एड, सेथ, एलेक्टोनिक डिले, स्टोरेज, एटोमेटिक, कैलिकलोटर, इसके यविसकार रख थे मौरिस, बिलकस, उननी सो उनिच्चास में, इसकी विसिस्ताओं की बात करें तो यह पहला प्रोग्राम संगेट डिजिटल कंप्यूटर था, यह बर्गों की पहाड़ों की भी गड़ना कर सकता था, यह मर्करी, डिले, लाइनस का प्योग, मेमोरी और बेकीम, ट्यूब का प्योग, लॉजिक के लिए करता था, इसके अनुपयोगों की बात करने तो 1950 में, एम बी, बिलकस, और वीलर ने, जीन आवित्तियों से संबंदी डिफ्रेंसियल समीकेंड को हल करने के लिए, एडसेड, एडसेक का इस्तेमाल किया था, उननी सो इंक्यावन में, मेलर और वीलर ने, एक उनन्यासी अंकों के प्राइम नंबर की खोज करने के लिए, एडसेक का इस्तेमाल किया था, फ़रे आपका एड़वेक, इसके अवि इसकार हुगा यह 30 टन बड़ा और 150 पिट उच्छोड़ा था यह गढ़नाय करने का काम करता था फिर हुगा आपका यूनिवेक यूनिवर्सल आटोमेटिक कम्प्यूटर इसके अविसकारक थे जे प्रेसफर एकरट और जॉन मौचली उन्ली सो इमक्यावन में इसकी विस्तित्ताओं की बात करें तो यह है इनपोट आउट्पूट की समस्याओं को अत्ती सीग गहल करता सामान उद्देश के लिए प्योग किया जाने वाले पित्थम एलेक्टोनिक कम्प्यूटर था यह सांकिकी और साब्दिक दोनों पेकार की डेटा से संसाधिक था करता था यह मैगनेटिक टेप का प्योग इनपोट और आउट्पूट के लिए करता था इसके प्योग की ब पीडियां दूसरे वेस वुद्द्र के बाद कम्प्यूटर का विकास बहुत तेजी से हुआ उनके आकार प्रिकास से बहुत परिवいます आधोनी computer कि विकाष के लिए की इतियास को तक्नीकी विकाष के अंसार कई भावों में बाता जाता है जिने computer की हम लोग पीडियां कहते हैं क्प्यूटर की पीडियां तो बात करने हो पिथ्म पीडि के बारे में किसके पिथ्म पीडि के बारे में पितम पीडी में हैं आपका ये बरस उनने सो चाली से चापंतर ये में स्वीचिंग डिवाइस था आपका वेक्यूम ट्यूम इस्टोरी डिवाइस था मैगनेटिव मैगनेटिक टैब कि गती थी 333 माइक्रो सेकेंड कितनी थी 333 माइक्रो सेकेंड इसके उपरेटिंग सिस्टम की बात करैं हैं इसमीं बेच ऑपरेटिंग इसम्ताइजTF इसके बहाइसा की बात करने इसमें इसकी उपयोग की बात करें तो मुक्ता विज्ञानिक बात के सामान व्यापार सिस्टम और एनेक और यूनिवेग मार्ग फश्ट आधी के लिए जैसे इसके वो धारन थे पिथम पीडी के कंप्यूटर थे एनेक यूनिवेग और मार्ग फश्ट फिर आती है आपकी दूतिय पीडी दूतिय पीडी उन्नी सो चपन से 63 तक चलिए उसके हम लोग स्वीच की बात करें स्वीचिंग डिवाइज की तो ट्रांजिस्टर इसमें उपयोग होता था इसके इस्टोरेज डिवाइस की बात करें तो मेगनेटिक कोर टेकनोलोजी इसकी स्पीड की बात करें तो 10 माइक्रो सेकंड थी इसकी स्पीड और ऑपरेटिंग सेस्टम की बात करें तो मल्टीवेग रीमेनिंग टाइम सेरिंग इसके ऑपरेटिंग सेस्टम थी इसकी भासा थी असेमली भासा उचिस्तरी है इसकी विसेश्ताओं की बात करें तो ट्रांजिस्टर का उपयोग आरम हुग है इस समय आकार और ताब में कमी आई तीब और विस्वसनी ये आखड़े पिस्तुत करता था इसकी उपयोग की बात करें 1964 पर Woah इसके switching device की बात करें तो integrated circuit IEC का हपयोग होता था इसके storage device की बात करें की बात करें तो इसमें magnetic core का हुपयोग होता था इसकी गती 100 nanosecond थे इसके operating system की बात करें तो बास्तविक समय इसमें operating system थे इसकी बासा के बात करें 2 तिती gerekst तो फॉल्टोन और कोवोल इसकी भास आए थे इसकी जो बिसेस्स था है थी इसमें चुमकी एक और और सॉलिड स्टेट मुख भंडारन के रूम में उपयोग होते था रिमोट प्रोसेसिंग इसमें उपयोग होते था इन्पूट आउट्पूट को नियंतित करने के लिए सॉफ्रेवियर उपलग थेस में इसके उपयोग की बात करें तो डेटा वेस्ट मेनेजमेंट सिस्टम ऑनलाइन सिस्टम रिजर्विशन सिस्टम आदी में उपयोग होता है इसके उधारन की बात करें तो IBM सिस्टम 360, NCR 395 और B 6500, 6500 इसके उधारन है फिर आती है आपकी चौत्री पीडी ऑंसी चौत्री पीडी 1971 से बर्तमान इसमें आपका डिवाइस की स्विचिंग डिवाइस की बात करें तो बड़े पिरमाने पर Integrated Circuit Micro Processors उपयोगोती थे इसके इस्टेवरेट डिवाइस की बात करें तो सेमी कंडेक्टर, मैमोरी, वेंचेश्टर, डिस्क इसमें उपयोगोती थे इसकी गती थी 300 nanosecond की इसमें ओप्रेटिंग सेश्टम की बात करें तो टाइमसेरें रिंग, नेडवर्पस, इसका ओप्रेटिंग सेश्टम था इसके बात करें तो पोटोर्टॉन सतत्तर पास्कल एड एड ए और कोबोल चोहत्तर इसकी पिरमुक भासाई थी इसकी विस्रिष्थाओं की बात करें तो मिनी कंप्यूटर के उपयोग में बिद्धी बिन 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 हाड़वेर निर्माता के यंतों के वीच एक अनुकूलता ताकि भोगता किसी एक बिक्यता से बंधा न रहे इसके उपयोग की बात करें तो इलेक्टोनिक फंड ट्रांसपर ब्योसाइक उत्पाधन और व्यक्तिक्यत उपयोग के लिए उपयोग भूने लगए इसके उदारन है चतुर्थ पीड़ी की आईवीएम सबसे बड़े पिर्माने पर इंटिगेटिड सर्केट यह पूंच लेता है पीडियों के बारे अभी कुछी दिन पहले यह यूपी में पेपर हुगा था उसमा पूंच लिया था कि अभी हम लोग कौन सी पीड़ी का प्योग आ गया है मतलब कौन सी पीड़ी हमारे परिच चलन में आ गई है तो पंचम पीड़ी आ चुकी है इसमें सबसे वेविन स्वीचिंग डेवाइस की बात करें तो सबसे बड़े प्रमाने पर इंटिगेटिड सरकेट इसमें उप्योग होते हैं ऑप्टिकल डिस्क इसका जो श्टोरेज डिवाइस है इसकी इसकी ऑपरेटियर सिस्टम की बात करें तो नॉलेज इनफोरमेशन प्रोसेशन सिस्टम इसका उप्योग होते हैं इसकी जो भासा की बात करें तो हम लोग इसकी बासाओं की ने बिसिस्ताओं की इसमें यही बासा हैं उप्योग होती हैं बिसिस्ताओं की बात करें तो आर प्रोसेसिंग स्वीच केरेक्टर इमेजिग रिकोगनाई इस इसकी प्रमोग उपे हुए कुछ है आपके पॉइंट है इन्हें भी जानना है तो देख लेना चाल्स भेवेज को कम्प्यूटर का जनक कहा जाता है यह आपके objective questions मैं इस तरह की question पूँच लेता है वन डेख जाम में चाल्स भेवेज को कम्प्यूटर का जनक कहा जाता है बैसे भी आपको चनल knowledge के लिए याल रखना हो चाहिए दो दिसंबर को पिती बर्स बिस्त कम्प्यूटर साब चर्था दिवस की रूम में मना जाता है आदूग निक कम्प्यूटर का जनक एलन टीरिंग को कहा जाता है पहला कम्प्यूटर अर्गिटेक्चर जॉन बॉन निवान द्वारा 1937 में पिस्तुत किया गया सिद्धायत भारत में निर्मित पहला परेशनल कम्प्यूटर था सिद्धायत भारत में निर्मित पहला परेशनल कम्प्यूटर था एडसेक वाई परारमी बेटिस कम्प्यूटर था जो डिजीटल संगेत प्रोग्राम पर आधारित था पैकमेन नामक पिसिद्ध कंप्यूटर किसके लिए खेल के लिए प्योग निर्मित हुआ था अब बात करते हैं कंप्यूटर का वर्गी कारण देखते हैं कंप्यूटर को उनकी रोप रेखा, कामकाज, उद्देशों तथा पियोजनों इत्यादी के आधारों पर विभेन ने बर्गों में विभाजित किया जा सकता हैं जिनका संचिप्त विवरन निम्नता है एक आधार के आधार पर तरेख उद्देश के आधार पर और अनुपियोग के आधार पर तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है कंप्यूटर का बर्गी का है आधार के आधार पर बात करें तो इसमें आपके माइक्रो कंप्यूटर, मिनी कंप्यूटर, मैंड फ्रैम कंप्यूटर, परस्नल कंप्यूटर और सुपर कंप्यूटर यह आपके आकार की आधार पर computer है उद्देशों के आधार पर computer की computer की बात करने तो सामान उद्देश ही है computer दूसरा है विशेष्ट उद्देश computer उसके अनुपयोग के आधार पर बात करें तो analog computer, digital computer और एक है hybrid computer तो आकार के आधार पर computer पांच पिकार के होते हैं जिनका संचिप्त विवर्ण नीचे देखते हैं दो माइक्रो कम्प्यूटर बर्ष 1970 में तक्नीकी चेत में इंटेल द्वारा माइक्रो प्रोसेसर का विस्कार हुआ जिसके प्रयोक से कम्प्यूटर प्रणाली काफी सस्ती होगी ये कम्प्यूटर इतने चोटे होते थे कि इन्हें डिस्क परसफलता पूर्वक रखा जा सकता था इन्हें कम्प्यूटर ओन एचे बी कहा जाता था माइक्रो कम्प्यूटर को कम्प्यूटर ओन एचे बी कहा जाता है आधुनी क्योग में माइक्रो कम्प्यूटर, फौन की आकार, फोस्तक की आकार, घड़ी की आकार तक में उपलब्त हैं इनकी चमता लगबग एक लाग संक्रियाएं पिती सेकंड होती है इन कम्प्यूटरों का उप्यों, मुक्यता, वेवसाय, तता चिकिस्सा की छित में किया जाता है आजकल ये सभी PC की सैनी में आते हैं PC को नेटवर्क की रूम में कनेक्ट किया जा सकता है इसके धारन है IMAC, IBM, PS to Apple, MAC इत्यादी माइक्रो कम्प्यूटर के कई पिकार के होते हैं एक हैं डेक्स्टॉप कम्प्यूटर या प्रेशनल कम्प्यूटर का सबसे जंदा उपयोग होने बाला रूप है इस तत्त के बापजूद की PCS को छोटा करके आ लेप्टॉप, पाम्टॉप का आकर दे लिया गया है की मिलेंगे, क्योंकि ये सस्ते और टिकाओ और जान्दा चलने वाले होते हैं, फिर आपका लेप्टॉप विगत कुछ बर्सों में कुछ तक्नीकी विकास ने माइक्रो कम्प्यूटर का आकार इतना सूख छुम कर दिया कि उन्हें सफलता गुरुवक एधर उधर ले जाया जा सकता है, वो साधारन व्यक्ति भी उनको खरीद कर उप्योग में ला सकता है ऐसे कम्प्यूटरों को लेप्टॉप कहा जाता है, लेप्टॉप को कभी-कभी नोटुबुक भी कहा जाता है पर आपका Palm Top, यह लेप्टॉप की तरह है, वो टेमबल, टेमबल परशनल computer Legends के लेप्टॉप यह लेप्टॉप से भी हलका ऑर छुटा होता है, यह Hand-Head operations परेटिंग पनाली का इस्तिमाल करते है फिर आपका टेबलेट पर्शनल कम्प्यूटर टेबलेट और लेप्टॉप एक तरह से समान है परन्तु टेबलेट पीसी नोटवोग कम्प्यूटर से जान्दा सुब्धा जनक है यह दोनों ही पॉर्टिवल है परन्तु प्योग सौप्रियर स्कीन आदी की बिभिनता से दो पर्शनल डिजीटल असिस्टेंट पीडिये डिजीटल डायरी भी एक प्रो पॉर्टिवल कम्प्यूटर ही है लेकिन यह सभी काम नहीं कर सकता मुकता इसका उप्यूब छोकडे छोटे आंकड़ों और सूचनायों जैसे फॉन नंबर इमेल पता आधी के बंदारन में किय जाता है फिर आपका वर्क स्टेशन यह अभियांत की तक्निकी और ग्राफिक्स के कारेओं के साथ साथ कंप्यूटर के एकल व्यक्ति के साथ पारसपरिक विभार में भी प्योग होता है ठीक फिर है आपका मिनी कंप्यूटर मिनी कंप्यूटर की बात करें तो मद्यमाकार के इन कंप्यूटरों की कार्चमता तथा कीमत दोनों ही माइक्रो कंप्यूटर की तुल्ला में अधिक होती है जिस कारण यह व्यक्तिगत प्योग में नहीं लाए जाते हैं इस प्रकार के कंप्यूटर पर एक या एक से अधिक बेक्ति एक समय में एक से अधिक कार कर सकते हैं इनका उपयोग प्रया प्रया छोटी या मध्यमिस्तर की कंपनिया करती हैं मेनी कंप्यूटर की गति 10 से 30 M IPS मेगा इंस्टिव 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 इंस्टरोक्षन पर सेकंड होता है इसके उधारन है HP 9000, RI SC 6000, BULHN, DPX2 और AS400 फ्रहे आपका मैन फ्रेम कंप्यूटर क्या है मैन फ्रेम कंप्यूटर आकार में अतिक बड़ी एक कंप्यूटर कार्चमता कीमत में भी मीनी तथा माइक्रो कंप्यूटर से अधिक होते हैं अताहां बड़ी कंपनियों तथा बैंक या सरकारी बिवागों में एक केंदरी ये कंप्यूटर के रूम में इनका उपयोग होता है मैं फ्रेम कंप्यूटर को एक्सेस करने के लिए उपयोग करता फ्रेया नोड का इस्तिमाल करते हैं अधिकतर कंपिणियों में मैं फ्रेम कंप्यूटर का उपयोग भुक्तानों का विवरा रखने बिलों को बनने करमचारियों का भुक्ता क्राइवर, IBM 4381, ICL 49, Univec 1110, आदीज के उधारन है, फिर आगर सुपर कम्प्यूटर की बात करें, सुपर कम्प्यूटर सरबादिक गती संग्रह चमता है और उच्च विस्तार वाली होते हैं, इनका अकार एक सावान कमरे की बराबर होता है, विसका पितम सुपर कम्प्यूटर क्रे रिशर्च कमपीनी द्वारा 1976 में विक्सित किया था, क्रे बन, भारत के पास भी एक सुपर कम्प्यूटर है जिसका नाम है परम, इसका विकास C-Dec, D.A.C. ने किया था, इसका विक्सित रूप है, परम 10,000 भी तियार कर लिया गया है सुपर कम्प्यूटर का मुख, उप्योग मौसम की भविस्वानी करने, एनिमेशन तथा चलचित का निर्मार करने, अंतरिक्ष यात्रा के लिए अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में वेजने, बड़ी विज्ञानिक और सोध प्रियोग सालाओं में सोध बखोज करन परम दसजाद, क्रेव फस्ट, क्रेव शेकंड, एन आईसी पांसओ आदी, अब इसके यहीं उद्देश के आधार, अनुपयोग के आधार पर देखने हैं करें, अनुपयोग के आधार पर, अनुपयोग के आधार पर कम्प्यूटर तीन पिकार के होते हैं, जिनका सक्ष एनालोग कम्प्यूटर, बहुत दिक मात्रा ओं, जिसे दाव, तापमान, लंभाई, पार्य इत्यादी को माप कर, उनके पाईडाम को अंकों में पिस्टूद करने के लिए, एनालोग कम्प्यूटर का उपयोग किया जाता है, क्येक्कि ये कम्प्यूटर मात्राओं को अं परणकों की गढ़ना करने के लिए डिजिटल कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। आधुनी क्योग में अधिक तर कंप्यूटर डिजिटल कंप्यूटर की सडी में ही आते हैं। यह इनपूट किये डिटा और प्रोग्राम्स को जीरो और बन में परिवर्दित करके इन्हें इलेक्टोनिक रूप में पिस्तुत करते हैं। डिजिटल कंप्यूटर का उपयोग ब्यापार में घर की बजट में एनिवेशन के चित में विश्तत रूप से किया जाता है। नहीं कंप्यूटर को कहा जाता है, जिनमें एनालोग तथा डिजिटल के मिस्तरित रूप को हाइब्रिड कंप्यूटर कहा जाता है। इसके त्वारा बहुत दिक मातराओं को अंकों में परिवर्टित करके उसे डिजिटल रूप में ले जाताए। चिकित्सा के चित्म में इसका उप्यों सरवादिक होता है इसके उधारन है ECG Dialysis Machine यह आपके hybrid computer के उधारन है यहीं आपके बात कर लें हम दो कुछ उद्देसों के आधार पर इसके है उद्देसों के आधार पर computer दो पेकार के होता है एक सामान उद्देसी है computer सामान उद्देसों की पूर्ती के लिए इन computer का उप्यों किया जाता है इसके द्वारन दस्तावित तेयार करने है उन्हें छापने, database बनाने तथा सब्दे पिक्रिया द्वारन पत्त तेयार करने है इत्यादी सामानिकार के लिए किया जाते हैं दूसरा है आपका विशिष्ट उद्देशी है कंप्यूटर विशिष्ट उद्देशों की पूर्ती के लिए इन कंप्यूटर का प्योग किया जाता है इनका उप्योग अंतरिक्च पिग्यान अब बात कर लेते हैं हम लोग कंप्यूटर के अनुप्योग आधुनी के योग में साजद ही कोई ऐसा चेत हो जहां कंप्यूटर का प्योग ना होता हूँ कुछ मुख्य चेत में कंप्यूटर के अनुप्योग नेम लेकिते हैं जैसे सिक्चा एजूकेशन इंटरनेट के मात्यम से हम किसी भी दिसाई की जानकारी कुछ ही चणों में प्राप्त कर सकते हैं मल्टी मीडिया के विकास और इंटरनेट की सुलब्ता ने कंप्यूटर को विद्ध्यार्थियों के लिए अत्यंत उपयोगी बना दिया है फिर आपका बैंक बैंकिंग चित में तो कंप्यूटर के अनुपयोग ने क्रांती ही ला दिया आज बैंकों के अधिकान समयाद साध्य कारें जैसे ओनलाइन पी बैंकिंग एटियम द्वारा पैसे निकालना चेक का वुकता रुपया गिरना इत्यादी कंप्यूटर के द्वारा ही सहज संभ जैसे और भी आपके हैं जैसे बाईवयान रेल रेलवे आरक्चन चित में ए-टेक्टेंग के लिए मनुरंजन के चित में सिनेमा वीडियो ग्यम पिसासन के चित में एकाउंटिंग बिल्डिंग सुरक्षा के चित मैं ब्रांड कार्ष्टिंग इंप्पॉर्मिशन सिक्ष के च्चित में रिपोर्ट बनाने में विध्यान में प्रोजेक्ट बैंक के चित में इन्टरनेट नेटवर्क के बैंग देजकजिर्ट में easy एट इड़िजि के चित में अकाउंटिंग सौप्वियर और लिजरे विध्यान और इंजीनियर्ग के चेत में रिचेव्ड का संग्राय और फुस्तकालाय में किताबों को सहेजना उद्ध्यक के चेत में परीकेशन में कमपिनियों में चिकिस्सा के चेत में एक्सरे सिटी स्कैन में या कि कम्प्यूटर की उधारन है उपयों है ठीक अब बात करते हैं हमडों कम्प्यूटर की का परीचे देख रहा है इसमें इनके उपयों में फिर आपका सामिल संचार चेत कम्प्यूटर की प्योग ने संचार के चेत में इंटरनेट के द्वा की प्योग को संभव बनाया है आधुनिक संचार विवस्था की तुप कम्प्यूटर के अभाव में खलपना भी नहीं की जा सकती है टेलीफॉन और इंटरनेट ने संचार ग्रांती को जनम दिया तंतु पिकास की संचरण में भी कम्प्यूटर का प्योग किया जाता है अगर आपसे पूंच ले कि कम्प्यूटर के अनुपयो या उपयो तो आप यह लख सकते हैं टेल शिक्छा हो फिर चाहे आपका संचार हो बैंक को फिर आपका चिक्रि चेत में कम्प्यूटर का अनुपयो पिभिन सारे रिक रोगों का पता लगाने के लिए किया जाता है रोगों का विशलेशन निदान भी कम्प्यूटर द्वारा संभव है आधुनी के ओगों में एक्सरे सिटीज कहें अल्टा साउंड इत्याविती पिभिन जाचों में कम कम्प्यूटर द्वारा ही कीए चाती हैं तथा कम प्लच अधम घर बेटे नेजधारित समय की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं मनुरण्जन की प्रेया सिनेमा टेली वीजन कारक्रमों वीडियो गेम इत्यादी रूपों में किया जाता है मल्टी मीडिया के प्योग नहीं तो कंप्यूटर को बहु आयामी बना दिया है फ्रेयापका पिसासन हरे एक संस्थान में अपना आंतरिक पिसासन होता है और पिसासने काल कंप्यूटर के हमारी सुरक्षा वेवस्ता बिल्कुल कमजोर हो जाएगी एयरक्राप्ट को ट्रेक करने हवाई हमले आदी में कंप्यूटर का इस्तिमाल किया जाता है फ्रेयापका वाडिच दुकान बैंक बीमा केडिक कंपनी आदी में कंप्यूटर का अधिकता किया जा रहा है वह करते हों सब्धूटर के विना काम करना वितिये दुच्टि ये खी हो गया है मुट्र आपका बिज्ञान इंजिनिर कंप्यूटर का उप्योग कठीन गरती है। और बिज्ञानी को करने में किया जाता है इनके अत्रिक कंप्यूटर कई तरह की रेकॉर्ड का संगहण करते हैं अकाउंट्स पुस्तकाले में किताबों या पत्तिकाओं को सहीजने में भी साहर ता करता है फिर आपका उद्देव बहुत सारी उद्दोगिक संस्थान जैसी स्टील केमिकल तेल कंपनी आ की एक उप्यूगता है जिसकी साहर्पलाली किसा से एलक्तनिक माध्यम में किया जाते हैं तो इसे हम लोग Ε- Bundesregierung कहते हैं. यह आपके कुछ मत पॉइंट है जो पूँच लेता है डिजीटल घड़ी में माइक्रो कंप्यूटर का पाया जाता है सरफ पित्थम पंचकाईड का प्योग जॉसेप मैरी ने किया था इंटिगेटिड सर्किट आजर चालिक पदार सिलीकॉन और जर्मिनियम के बने होते हैं विसका सबसे तेज सुपर कंप्यूटर आईवीएम का बिलू जीन है भारत का सबसे तेज कंप्यूटर इका एक छोटे सिलीकॉन चिप पर ट्रांजस्टरों और अन एलेक्टोनिक और क शामान पर चेप्टर तो यह आपका पहला चेप्टर था दूसरी चेप्टर में हम लोग बात करेंगे कंप्यूटर आर्किटेक्ट्चर के बारे में ठीक है कंप्यूटर आर्किटेक्ट्चर नमस्कार दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे कंप्यूटर शामान ज्या Computer का एक सामानि फरिचेश देगा था Computer care बारे में ने एक साधायन जानकारी देखी थी जिसमें बात करेंगे Computer Architecture की बारे में Computer की जो सरचना है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे याद रखना आपकी Computer सामानि ग्यान से संबन्दिफ जितने भी चैप्टर होंगे वो आपके complete computer classes के नाम शेज़ू आपके fillet list सूची है उसमें मिल जाएंगे आपको याद रखना है क्या याद रखना है कि इतना पढ़ने के बाद mock test लगाने के बाद और यह जितने भी चैप्टर है इसके book हतम करने के बाद आप वो कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी और मुझे लगता है इससे complete होने के बाद आपका कोई भी questions नहीं चूटेगा फिर चाहे वो लिकित में हो या फिर चाहे test के रूप में हो mock test की ठीक है objective रूप में तो चलिए कंप्यूटर की सरचना देखते हैं कंप्यूटर की बिभिन अवैब और उनके मद्द संबंद को कंप्यूटर की सरचना कहते हैं लगवक सभी कंप्यूटर की सरचना एक तरह की होती है कंप्यूटर के प्रमुक तीन भाग होते हैं input, output unit, central processing unit, CPU, memory unit जैसे यह आपका input device हो गया है input और output, control unit है तरह यह output इसका साधार्ण सी फरिवास है जैसे आप Google पर कुछ सरच करते हैं तो उसे कुछ निर्देश देते हैं तब तो वो सरच करता है इसे आप लोग input कहलो और जो आपके सामने आपको जरूरी आप रहे होते हैं जो आपके सामने आते हैं उसे हम लोग output कहलो और जो बीच में उनकी काम करने का समय होगा कि कहां से ढूंड के ला रहा है डाटा हूँ आपका control unit करता है फर arithmetic and logic unit primary storage secondary storage और data परवा है यह आपका CPU हो गया इंपूट द्वारा हम अपना data या निर्देश अथप प्रोग्राम कम्प्यूटर में प्रविष्ट कराते हैं मतलब इंपूट कराते हैं जो CPU के द्वारा गेहन किया जाता है और memory में उसे दिस्थान पर इस्टोर कर दिया जाता है आवस्तक्ता पढ़ने पर ALU memory से ही data निर्देश ले लेता है जहां control unit के आदेश के अंसा उन पर विविन किरियाएं की जाते हैं और पईडाम output unit को फेसिप कर दिया जाता है या पुना memory में ही रख दिये जाते हैं अन सभी units control unit की नियंतिन में कार्य करते हैं primary storage ALU control unit की समलेत रूप से रूप को central processing unit या CPU कहा जाता है input unit द्वारा हम अपनी बातें computer तक पहुंचाते हैं वही output unit द्वारा computer अपनी बात हमारे पास पहुंचाता है Input unit Input device Input unit बे hardware होते हैं जो data को computer में भीजते हैं बिना input unit की computer TV की तरह देखने वाला एक ऐसी display unit हो जाता है जिससे उप्योग करता कोई कार नहीं कर सकता है Input unit का कार यह है कि हम अपनी भासा में इसको जो भी data या आदेश देते हैं उसे भी binary code में बदलकर computer अर्था CPU में भेर देते हैं संचेब में input unit द्वारा निमने कार किया जाते है यह उपियोग करता हो द्वारा दिये गए निर्धेस निर्धेसों तत्थम डेटा को फर्द्थी है चाल करता है यह निर्देसों और data को computer द्वारा सुईकारी किया जाने वाले रूम में बदलती है यह बदले हुए रूम में इन निर्देसों और data को आगी की ओर प्रोसेशिंग के लिए computer को भेच देता है तो अगर आप से कहीं पूंछ लेता है लेकित में भी कि computer प्रितर कि एंपोर्ट से किसे कहते हैं तो आपको लिख देना हो और कि करें लिक देना है अब बात करते हैं और योनिट डेटा दथा निर्देसों को पईडाम की रूम में फिदर्शित करने के लिए जिन यूनिट का उपयोग किया जाता है उन्हें हम लोग आउटपूट यूनिट कहते हैं आउटपूट यूनिट का कारिया है कि वह कंप्यूटर से प्राप्त होने वाले फईडामों को जो बाइणरी कोड में होते हैं हमारे लिए उच्चित संकेतों या भासा या प्रचित में बदलकर हमें वोलग कराता है संचित में आउटपूट यूनिट द्वारा निमने कारि किये जाते हैं पहला कार है इसका या computer द्वारा दिये गई पईडामों को स्विकार करता है जो की binary code के रूम में होते हैं और जिने हमारे लिए समझना कठिन होता है यह उन code के रूम में दिये गई पईडामों को हमारे द्वारा पढ़ने या समझने योग रूम में बदल देता है यह हैं बदले हुए रूब में पैडामों को हमारी समक्च फिस्तुत करता है या फिर छाप देता है अब बात करते हैं लोग CPU यानि की Central Processing Unit के बारे में CPU ही Processing Unit और Computer का वए भागे जिसमें Arithmetic Logical Operations निश्वादित होते हैं तथा निश्देश डीकोर और एग्जीक्यूट किये जाते हैं CPU Computer के समपूर Operations को नियंतित करता है CPU को Computer का मस्तिष कहा जाता है समझ में आए अब तुम्हारे वंडे एक जाम में पूछ लेता है कि Computer का मुस्तिष के आप कंपूटर का दिमाग किसी कहते हैं तो आपको बता देना CPU को Central Processing Unit को माइक्रो कंप्यूटर के CPU को माइक्रो फ्रोसेसर भी कहा जाता है यह कंप्यूटर के बाहरी वा अंद्रिक डिवाइसों को कंट्रॉल करता है CPU के परमुक्ष्क आरेयों की बात करने तो यहां निषदेसों तथा डेटा को मुखमेमॉरी से Registrator में इस्थाना अंतीत करता है निर्देशों का क्रिमिक रूप से क्रियान बन करता है और आवस्यक्ता पढ़ने पर यह आउट्वूट डेटा को रजिस्टर से मुख मेमोरी में इस्थानान्तीत करता है CPU के पिर मुख अब आप निम लेखी थे अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट ए एरिस यू जैसा कि इसके नाम से इस्थाष्ट है कि CPU के लिए सभी विकार की अंग गड़ती है क्रियाएं जोड़ना घटाना गुड़ा करना भाग देना और तुलाएं दो संक्याओं में यह बताना कि कौन सी छोटी या बड़ी है अत्वा दोनों बरावान इसी उनिट में की जाती है यह इनिट कही ऐसे एलेक्ट्रोनिक परिपत से बनी होती है जिन में एक और से कोई दो संक्याओं भेजने पल दूसरी और उनका योग अंतर गुटन फल या भाग फल प्राप्त होता है इसकी सारी क्रियाएं बाइनरी पतिती में की जाती है प्राप्त होने वाली संक्याओं तथ हम क्रियाओं के पैड़ावों को आइस्थाई रुख से स्टोर करने या रखने के लिए इसमें कई बिसेस वाइटें होती है जिने हम लोग रजिस्टर कहते है याद रखने है अर पूंच लेता है और जेक्टिव रूम में की अर्थमेटिक का क्या है तो आपको बता दीना है अंक गड़ती है कार बात करते हैं रजिस्टर्स रजिस्टर्स एक ऐसा उपकरेंड या साधन है जिसमें डेटा इस्टोर किया जाता है रजिस्टर्स बहुत तेज गती वाली आइस्थाई इस्टोरेज इपकती है मेमोरी की अनुकरम में रजिस्टरों की इस्थान का इस्थान सबसे मुचा होता है और एस CPU को किसी डेटा का उप्योग करने के लिए सबसे तीब मार्क देते हैं किसी प्रोग्राम के क्रियानमेन को सबसे तीब गती सीलता पिदान करने के लिए रजिस्टरों का ब्यापप परियों किया जाता है कैज बात करते हैं कंट्रॉल युनिट्य के role using कि गए कि इस भाग का का आवए सबसे जानदा माहतमूर होता यह कंप्यूटर के सभी भागों की कारवें पर नजर रखता है और उस में परस पर ताल में बाठाने के लिए उचित आदेश देता है इसका सबसे प्रमुक और पहला कार यह है कि हम जिस प्रोग्राम का पालन कराना चाहते है या उसे मेमोरी में से किरम सा पढ़कर उसका विसलिशन करता है और उसका पालन कराता है कि किसी आदेश का पालन सुनिश्चित करने के लिए वह कंप् जा सकता है कि वह कोई डेटा किसी विशेश इस्थान पर स्टोर कर दे या वहां से उठा कर ए एल्यू में भेज़ दे पढ़कर कम्प्यूटर के सभी भावों में तालमेट बनाकर प्रोग्रामों का ठीक ठाग फालन कराना इसी इकाई का दायत है कंट्रॉल कंट्रॉल यून द्वारा आपसी सहयोग से उपयोग करता हूं द्वारा बताये गए निए कारी किये जाते हैं इसके लिए जब भी किसी इन्पूट की आवस्ता होती है तो वह किसी इन्पूट यूनिट से ले लिया जाता है और जो पैड़ाम या संदेश आते हैं उन्हें किसी का दिमाग होता है इसी के अंदर सभी पकार की गड़नाएं और प्रोसेसिंग की जाते हैं इसको ही प्रोसेसर भी कहा जाता है माइक्रो कंप्यूटर के लिए जिस प्रोसेसर का उपयोग किया जाता है उसे माइक्रो प्रोसेसर भी कहा जाता है इसी के द्वारा सभी कार किय जाते हैं बैसे कभी-कभी जटिल गड़नाओं के लिए अलग से मैथ प्रोसेसर भी लाया जायता है माइक्रो प्रोसेसर एक सेमी कंड़ेक्टर इंटिकेटर सर्किट पर बनाई गई प्रोग्राम करने योग डिजीटल इलेक्टोनिक बस्त हुए जो किसी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के सभी कार करती है यह कंप्यूटर का देली आपके मस्तस्क होता है यह किबल मसीनी भासाई समझता है इंट्रेल 4004 पहला ऐसा माइक्रो प्रोसेसर था जिसमें CPU के सभी अवे एक चिप पर ही लिए गए है कुछ मत्पूर माइक्रो प्रोसेसर के नाम याद रखना है आपको इंटेल डू एल कोर पैंटियम और पैंटियम और आदी ठीक है आपके माइक्रो प्रोसेसर के नाम है बात करते हैं मेमोरी यूनिट के बारे मेमोरी यूनिट मेमोरी कम्प्यूटर गवाय भाग है जो डेटा या ने देशों को संगेत करता है यानि कि अपने पास रखता है कम्प्यूटर की मेमोरी आदोनी कम्प्यूटर की मूल कारियों से यह मैसे एक है रता सूचना बंडारं की सुविधा पिदान करती है या कम्प्यूटर के CPU का एक भाग होती है उससे मिलकर संपूर कम्प्यूटर बनाती है मेमोरी उनिट के दो भाग होते है पहला आपका प्रात्में मेमोरी है, दूसरा है आपका सेकंडरी मेमोरी, जो आपकी फ्रामरी मेमोरी है, इसे आंत्रे क्या सरमक मैमोरी भी कहा जाता है, अब देखिए, औपजिक्ट रूम में कैसे पूच लेता है, किसी भी चाहिए पर SMC किसी भी एक जाम्य को पूंच लिए औरmba को कहा जाता हैЁ यह CPU चीधा हुदि को किसी बरब प्राइब मेमोरी किसे कहते हैं तो आपको याग रखना और उनका पालन करता रहता है इसके साथ ही कोई डेटा जिस पर सब क्रियेता से कार किया जा रहा है वह भी इसमें इस्टोर किया जाता है फ्राइमरी मेमोरी में किसी समय चल लगे पिरोग्राम या पिरोग्रामों तता उनके input data और output को आईश्थाई रोप से कुछ समय के लिए store किया जाता है जैसे ही उनकी आवस्सक्ता समाप्त हो जाती है उन्हें हटा कर दूसरे data या फिर प्रोग्राम उस जगर रखे जा सकते हैं Primary memory का कार सीमित होता है परन्त इनकी गती बहुत देज होती है याद रखना इनकी गती बहुत देजुत फ्राइमरी memory में निम्न सुचनाय रखी जाती है प्रोसेस किये जाने वाले समस्ते data और उसको प्रोसेस करने के लिए आवस्सक्त निर्देश जो input साधनों से प्राप्त किये होते हैं प्रोसेसिंग के मदवर्ती परिडां प्रोसेसिंग के अंतिम परिडां उन्हें आवपूट साधन को भेजे जाने तक सुरच्चित रखा जाता है आपका प्राथमिट प्राइमरी मेमोरी में Primary memory के भी दो भाब होते हैं Primary memory भी दो पेकार की होते हैं Random access memory और read only memory RAM Random access memory इसे संचिप में हम लोग RAM कहा जाते हैं क्या कहते हैं RAM यह memory एक चिप पर होती है, जो metal oxide semiconductor से बनी होती है, हम इस memory के किसी भी location को चुन कर, उसका उपयोग सीधे ही किसी data को इस्टोर करने, या फिर उस में से data पढ़ने के लिए कर सकते हैं, यह है आपकी RAM, यह memory एसे रजिस्टरों और उन से जुड़े हुए, फरीफत्तों से बनी होती है, जिन से data को वहां तक और वहां से स्थानांतित करना संभव हो, ऐसे पित्ते एक location का इक निश्चित पता होता है, जिसकी सायता से हम उस location तक पहुंच सकते हैं, इस memory की रजिस्टरों या location को हम आवस्तकता होने पर कभी भी उपेव में ला सकते हैं, इसके लिए इसका नाम Random Access Memory रखा गया है, रेम में भरी जाने वाली सूचनाय आज था ही होती हैं, जैसे ही computer की विजली बंद कर दी जाती हैं, तो वैसे ही विश्मस्त सूचनाय आपकी नश्ट हो जाती हैं, रेम में भी प्रोग्राम और डेटा रखे जाते हैं, चिन की CPU खोज सके, जिनको CPU खोज सके, वहां से प्राप्त कर सके, इन मेमोरी को भी कई सेक्शनों में मरना जाता है, ताकि उसमें रखी गई, सूचनाय का विवस्तित किया जा सके, और उन्हें पाया जा सके, ऐसे पित डेटा वर्स की साहता से हम रेम से किसी सूचना को निकाल सकते हैं, और उसमें कोई सूचना इस्टोर भी कर सकते हैं, और आपकी, रीड ओनली मेमोरी, रॉम, इसे संचेप मैं हम लोग रॉम कहते हैं, यह हुए मेमोरी है, जिसमें डेटा पहले से भरा जा चुका होता है, जिसे हम केबल पढ़ सकते हैं, हम उसे हटा यह बदल नहीं सकते हैं, वास्ताव में रॉम चिप बनाते समय ही, उसमें कुछ आवसक प्रोग्राम और डेटा लिख दिये जाते हैं, जो इस्था ही होते ह जब कंप्यूटर की बिजली बंद किर दी जाती है, तब भी रॉम चिप से भरी सूचनाय सुरक्षित बनी रहती हैं, नस्ट नहीं होती हैं, बलकि जबकि रह में है जो आपका, उसमें सूचनाय नस्ट हो जाती हैं, जब बिजली बंद कर दी जाती हैं, रॉम चिपों का उपयोग सभी बिगार के एलेक्टोनिक उपकर्ण जैसे केल्कुलूटर वीडियो गैम डिजीटल केमरा आधी में किया जाता है अधीकांस परशनल कंप्यूटर में रॉम मेमोरी के बहुत उपयोग होते हैं इनमें प्रया ऐसी सूचना इस्टोर की जाती हैं जो इस्थाई और महत्पून होते हैं या वे प्रोग्राम इस्टोर किये जाते हैं जिनको बदलने की आवस्था नहीं होती है जैसे कंप्यूटर को बूट करने वाला प्रोग्राम पुराने परशनल कंप्यूटर में रॉम मेमोरी में बैसिक इंपुट आउपुट सिस्टम भी इस्टोर किये जाबते थे जो PC के hardware और operating system की वीज अनुवादक का कार करते थे तो यह थी आपकी read on leave memory यानि की ROM इसे दीप भी देख लिते हैं एंस टेक्सन कंप्यूटर द्वारा नेद्देशों को किवल 0 या फिर 5 की ROM में समझा जाते हैं जिसे हम लोग मसी निवाशा कहते हैं क्या कहते हैं मसी निवाशा एक computer program नेद्देशों का यह समूव है जो किसी टास्क कारी को पूरा करने के लिए आवस्षक स्टेप को विश्तार पूर्वक बताता है। किसी भी प्रोसेसर को कार करने के लिए दो पिकार के एउनिट की आवस्षकता होती है। पहला है हमारा डेटा और दूसरा है निर्देश। डेटा और निर्देश, निर्देश कम्प्यूटर को बताते हैं कि किसी बिसेस कारग्यो करने के लिए कौन सी क्रियाय की जानी चाहिए, किसी भी निर्देश को दो भावों में बाटा जा सकता, ओपरेशन और ओपरेंड, ओपरेशन बे क्रियाय होती हैं जिनने परफॉर्म क किया जाता है, तथा ओपरेंड बे होते हैं जिन पर ओपरेशन किया जाता है, उधारन के लिए फिलस, यहाँ एबी ओपरेंड है, तथा पिलस इसका ओपरेशन है, कंट्रोल यूनिट को कंप्यूटर का नाड़ी तंत भी कहते हैं, सारे आदेश कंट्रोल यूनिट से गुज़ा जिकते हैं, यहाँ पर जो प्रोसेसिंग उतियों से हम लोग इंट्रेक्शन साइक्ल कहते हैं, पूरी इंट्रेक्शन साइक्ल में निम्न चार चनल होते हैं, फेचिंग, डीकोडिंग या डीकोड, फिरभावी पद्देगी को पढ़ना फिर है निस्वादन, फेचिंग, इस चैनल में मेमोरी सिर निजदेश को फैंच करके निजदेश, रजिष्टर में लाता है, एक परिपर जो एक निजदेश को रखने में सक्चम होते हैं, ताकि वह निजदेश डीकोड अत्वा तथा किज्यानवित किया जा सकें, फिर आपकर डीकोडिंग या डीकोड, दिए गए निजदेश को डीकोड करना रथा दिए गए निजदेश की व्याक्या करना, फिर भावी पत्ते को पढ़ना, यति निजदेश के पास आपत्यक्च पता है, तो उसे पत्ते को मेमोरी से पढ़ना, निजदेश का निजदेश का निजदेश का निजदेश करना, दिएगे चड़ों में से, चरण एक और चरण दो निजदेशों के लिए एक समान होते हैं, फ्रेंज चक कहलाते हैं, और चरण तीन बड़, चार सभी निजदेशों के लिए अलगलग होते हैं, तथा निजद निस्पादन चक कहलाते हैं क्या कहलाते हैं निस्पादन चक बात करते हैं हम लोग कि सेकंडरी मेमोरी के बारे में किसके सेकंडरी मेमोरी इस पिकार की मेमोरी सीप्यू से बाहर होती है इसलिए से बाहर या दूतियक मेमोरी भी कहते हैं कंप्यूटर की मुख मेमोरी बहुत म पर उसमें रखी अधिक तर सूचनाय नश्ट हो जाने के कारण ना तो हमें से इच्छा नुसार बढ़ा सकते हैं और ना ही हैं उसमें कोई सूचना इस्थाई रूप से इस्टोर कर सकते हैं इसलिए हम सहाइक मेमोरी का उपयो करते हैं इसकी कीमत तो लात्मक दिरिश्टी से बहुत कम डेटा इस्टोर करने की चमता बहुत अधिक होती है इसमें एक ही कमी है कि इन माध्य में हमें डेटा को लिखने अर्थाद इस्टोर करने पढ़ने अर्थाद प्राप्त करने में समय बहुत लगता है इसलिए हम इसमें ऐसी सूचनाय बटनारीत करते हैं जिनने लंबे समय तक सुरक्चित रखना हूँ जिनकी आवसकता लगाता नहीं पड़ती है। साहा एक मेमोरी कापयों वेकप के लिए किया जाता है। जब हम किसी डेटा की तत्काल आवसकता नहीं होती है। तो उसी किसी चुमकिये माध्यम जैसे फिलॉपी डिस्क या चुमकिये टैप पर नकल करके लगवक सुरक्चित कर लिया जाता है। ऐसा प्रया हाड डिस्क को खाली करने के लिए किया जाता है। ताकि उस पर ऐसा डेटा भरा जा सके जिसकी यावसकता पढ़ रही हो। डिस्क पर जगह ना हो। वेकप साधन में भंडारित किये गए। डेटा को आगे कभी यावसकता पढ़ने पर हाड डिस्क पर उतारा या पर नकल किया जा सकता है। पर हम भी कम्प्यूटर में छेदित कायड, पिपर टेप या पर चुम्मिकिये टेपों का प्रियोग सहाइक बंडारन के लिए किया जाता था। लेकिन आजकल मुक रूप से चुम्मिकिये डिस्कों का प्रियोग इस कारहितू किया जाता है। जो कई पिकार की से सुध्याजनक होते ही, तो यह थी आपकी secondary memory कौंसी ? secondary memory, यहीं बात करते हैं मदरबोर्ड के बारे में, कंप्यूटर का इस भागय हों। मदर बोर्ड एक कंप्यूटर सिस्टम के बिभेन बोर्डों में सरबादिक मत्कून मदर बोर्ड या मैन बोर्ड है वर्ष 1974 में माइक्रो कंप्यूटर के निर्मार के प्यारम से उनके सभी अनिवार एलेक्टोनिक अव्यवों को एक ही चपे हुए सर्किट बोर्ड पर लगाया जाता है जिसे मदर बोर्ड कहा जाता है कहते हैं मदर बोर्ड कहते हैं मदर वोर्ड किसी जटे एलेक्टोनिक सिस्टम जैसे आधोनी कम्प्यूट का केंद्रिय या मुख सर्किट वोर्ड होता है इसे मुख वोर्ड या प्रिपेस वोर्ड या सिस्टम वोर्ड या फिर लॉजिक वोर्ड भी कहा जाता है किसी मदरबोर का मुख खुद्देश विविन अवैबों को आपस में जोडने के लिए आवसक्त एलेक्टोनिक और लोजिकल कनेक्शन उपलब्द कराना होता है एक सावान डेस्क्टॉप कम्पूटर के उसके मदरबोर में इसके अलावा अन बहुत से अवैब जैसे बाहे बंडारा उपकरन वीडियो कंट्रोलर साउंड कंट्रोलर वाहरी इंपूट आउपकरन आधी मदरबोर के साथ किसी कंडेक्टर या केबल के मात्यम से जोड़े जाते हैं हालागी कंप्यूटर में अधिकान सब्सक्राइब मदरबोर पहले सी जोड़े हुए मिलते हैं अब फिर बात करते हैं बस आखिर यह बो बस नहीं है जिसमें आप लोग सफर करते हैं एक कौनसी बस से देखते हैं CPU डेटा निर्टेश ततन सूचना को कंप्यूटर के विभिन अवैवों तथा पैरी फेरग डिवाईस डिवाईसेज को भेजता है इस आवागमन के लिए विभिन बसें प्योग की जाते हैं कंप्यूटर में अनिक बसें होती हैं जो विभिन कारियों के लिए प्योगत होती हैं दूसरे सब्दों में एक बस कुछ ऐसे ता रहे हैं या कनेक्शनों का संग्रह होता है जिन से वोकर श्रिमनल एक उपकर्ण से दूसरे उपकर्ण तक देश सकते हैं बास्तों में बस एक संबेशन माद्यम है यह आप जिसमें सपर करते हैं वो बस नहीं है लेकिन उसी की तरह है क्योंकि अगर आपको कहीं यातरा करना है कहीं से कहीं जाना है तो उसी के मात्यम से तो जाती है उसी का सहारा तो लेते हैं आप लोग ये भी उसी तरह का है कि इस आवागमन के लिए विभिन बसें मतलब जाने आने के लिए विभिन बसें प्योग की जाती है अब बात करते हैं बस के प्रिकार किसी कंप्यूटर में अनेग बसें होती हैं जिने दो बावों में बाटा जा सकता है पहला है आपका आंत्रिक बस दूसरा है वाह बस आंत्रिक बस मदर्बोर के आंत्रिक अव्याओं को जोड़ती हैं जैसे CPU, System Memory इसे System बस भी कहते हैं जैसे Ctrl बस और Address बस मेमोरी तथा Input Output डवाइस को दिए जाने वालों अने देश कंट्रोल बस द्वारां ले जाये जाते हैं अएपोट डिवानिस हैं या पर अद्रेस पर ले जाए जाते इन्तुर्षत इंद्राइबबूरी आप है छिर्द्स करे तो ले जाए जातें देता को इस्ठानांतित करने बाले बस को आम लोग देटास कहते हैं क्या अभेवों को जोड़नती है जैसे फेरी फेरर्स फोर्ट्स एक फैंसन सलोट आदी यहां कुछ आपके वन डेग जाब में डारेक्ट पूंच लेते हैं कुष्चिन्स होने भी देख लेते हैं लोग मसेन साइकल यह वह समय है जो दो आउपरेट को रेजिस्टर से लाकर उन पर एल्यू ऑपरेशन करके प्राप्त पईडाम को बापस वापस रेजिस्टर में इस्टोर करने में प्रेव होता है बफर यही एक आईस्थाई स्टोरे कंप्यूटर में जब डेटा डालते हैं तो आज सबसे पहले बफर में ही इस्टोर होता है किसी कंप्यूटर के कार निस्पादन करने की चमता उसके रेजिस्टर रेम तथा कैस मेमोरी के आकार सिस्टम क्लॉप की गतिपन निर्भा करते हैं मदरबोड पर चिप के कनेक्ट प कौइंट को horse circuit आऊकर क्हां कहते हैं किसी डिजीटल प्यूटर की कणप्रॉल उनित को की लॉक कहते हैं विटस का ऐसा समल एक समय होता है ने उसे CPU तक पहुंचाने के लिए कि लिए गए समय को एक processing चक कहते हैं क्या कहते हैं तो यह था आपका दूसरा चेप्टर आंगे हम बात करेंगे तीसरे चेप्टर में क्या होगा हमारा तीसरा चेप्टर इंपोट और आउटपोट युक्तियां देखेंगे हम लोगों नमस्कार साथियों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं computer शामाल जारें के बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग दो chapter खतम कर चुके हैं पहला chapter था आपका computer का एक सामानी परिज़ह और दूसरे chapter में हम लोगों ने बात की थी computer architecture की बारे में computer की सरचना देखा था याद रखना आपके जितने भी chapter खतम होते जा रहे हैं वो सभी आप लोगों को एक जगया मिल जाएगा complete computer class के नाम से जो आपके playlist सूची है उसी में डले हुए है आज बात करेंगे input और output युक्तियों के बारे में युक्तियां input, output, devices फिर से बोल देता हूँ कि इतने जितना हम लोगों को चेक्टर खतम करना है तेरे 14 आपके जो चेक्टर है एक खतम होने के बाद mock test लगाने के बाद आपको कहीं भटकने की जरूइत नहीं पड़ेगी computer सामाने गयाने के लिए जिस भी पर इच्छा में computer सामान गयान के बाद है उन सभी question को आप solve कर पाएंगी बहुत अच्छे से बस आपको इस 14 जो आपके चेक्टर है नहीं देखना है और जो हम लोग mock test लगाएंगी उनको देख लिए नहीं वास complete है computer और मनुस के मत्र संबर्द इस्थाबित करने के लिए input output युक्तियों का प्योग किया जाता है input युक्तियों का प्योग computer को data और निर्देश प्यदान करने के लिए किया जाता है input data को process करने के बाद computer output युक्तियों के द्वारा फ्रेयों करता को output प्यदान करता है computer machine से जोड़ी हुई सभी input output युक्तियों को peripheral युक्तियां भी कहते हैं बात करते हैं input युक्तियां input युक्तियां input युक्तियों को आप सीधा सा एक सब्द में इसकी परिवासा याद रखिए कि जो कुछ हम देते हैं वो input हो गया जो सामने से हमें paradigm प्राप्त होता है वो हमारा output हो गया जैसे आपने कभी mobile में देखा हुआ कि गूगल पर जाके हम लोग उसे निर्देश देते हैं कि हमें क्या search करना है जो हम search करवाते हैं वो हमारे input हैं जो हम लोग उसमें डालते हैं निर्देश देते हैं वो input हो गया और जो हमारे सामने परडांग पर राप्त होता है वो हमारा output हो गया जिसके हमें जरूरत होती है वो मिल जाता है उसे ही output रहते हैं बेव युक्तियां जिनका प्योग उप्योग करता के द्वारां कम्प्यूटर को डेटा और निर्देश पिदान करने के लिए किया जाता है इन्पुट इक्तियां कहलाती हैं, इन्पुट इक्तियां उप्योग करता से, इन्पुट लेने के बाद, इसे मसीनी भासा मैं परिवर्तित करती हैं, इस परिवर्तित मसीनी भासा को CPU के पास बेद देती हैं, कुछ आपकी पिरमुक इन्पुट इक्तियां हैं, यह पूच ल घलत ना हो सके कीवोड कीवोड एक पेकार की मुक quantum device है क्या है मुक कीवोड का पयो computer को अक्छार اور अंकीय रूम में डेटा और सुचना देने के लिए करते है कीवोड एक सामान टाईप राइटर की तरह दिखता है किन्तु इसमें टाइप राइटर की अफिक्षा कुछ जान्दा कुण्जिया होती है कीज होती है जब कोई कुण्जी कीवोर्ड पर दबाई जाती है तो कीवोर्ड कंटॉलर और कीवोर्ड बफर से संपर करता है कीवोड कंट्रॉलर दबाई गई कुझी के कोड को कीवोड बफर में इस्टोर करता है और बफर में इस्टोर कोड CPU के पास भेज आ जाता है CPU इस कोड को फिरोसिस करने के बाद इसे आउटपूट डवाईस पर स्पिदर्शित करता है कुछ विभिन पिकार के कीवोड जैसे Q, W, E, R, T, Y, D, B, O, R, K, और A, Z, E, R, T, Y मुकरूप से प्योग किये जाते हैं यह हैं आपके कीवोड ले आउट यह आपके उपर एप बन जो एक टू होती है यह फंक्सन की है यह आपका अल्फा न्यू मेरिकल मेरिक की हैं यह सभी और यह आपकी करसर कंट्रोल की है और यह आपकी नम्बरिक कीवोड कीवोड कीवेड़ ठीड़ है कीवोड में कुछियों की पिरकार कीवोड में निम्ने पिकार की कुण्यया होती है अक्छरां की यह कुण्यया इसके अंतरकत आपकी अक्छर कुण्यया होती है A, B से लेकर Z ठीक है और अंकी यह कुण्यया आपकी 0, 1, 2 से लेकर 9 ठीक है फरे आपकी अंकी यह कुण्यया यह कुण्यया कीवोड के पर दाय तरफ होती है यह कुण्यया अंको 0, 1, 2 से लेकर 9 तक और गड़ती यह ओपरेटरों से मिलकर बनी होती है फरे आपका फंक्सन कुण्यया कौन सी? फंक्सन कुण्यया इन्हे प्रोग्रामेवल कुण्यया भी कहते है इनके द्वारा कम्पीटर से कुछ बिशिष्ट कारवाने के लिए निर्देश दिया जाता है एक कुण्यया अक्षरांकिये कुण्ययों के उपर F1, F2 से लेकर F12 से पिदर्शित की जाती है फंक्सन कुण्यया फरे आपकी कर्सर कंट्रोल कुण्यया इसके अंतर के चार तीर के निसान वाली कुण्यया आती है जो चार दिसान दाए बाए उपर नीचे को दर्शाती हम लोगों ने देखा था ना पीछे एक कुण्यया अक्षरांकिये कुण्ययों और अंकिये कुण्ययों की मत उल्टे टी या कार में विवस्तित होती है इसका प्रियोग कर्सर को उपर नीचे दाएं या बाएं ले जाने के लिए करते हैं इन चारों कुण्ययों के तरिक चार कुण्यया और होती हैं जिनका प्रियोग कर्सर को कंट्रॉल करने के लिए करते हैं एक कुण्यया निमने आपकी हम क्या है हम इसका प्योग लाइन के प्यारम में या डोकुमेंट के प्यारम में करसर को वापस बेजने के लिए करते हैं इसका प्योग करसर को लाइन के अंत में बेजने के लिए करते हैं पेज अप जब इस कुझी को दवाय जाता है तो एक पेज का वीव एक पेज उपर हो जाता है करसर पिछले पेज पर चला जाता है पेज डाउन जब एक कुझी दवाय जाती है तो पेज का वीव एक पेज नीचे हो जाता है और करसर अंगले पेज पर चला जाता है कीवुट की अन कुझिया को gloss कुछ हनकुझिया निβल कि थे जैसेControl कुझजिया seeking CTRL, एक कुझिया अन कुझियों के साथ दिया कि साथ मिलकर किसी विशेश कारी немного के लिए प्रियोग कि ढूती है जैसे Ctrl plus document को सुरक्षित करने के लिए प्रियोग करते हैं करने के लिए इंटर कुझी इसे कीबोर की मुख कुझी भी कहते हैं इसका पयोग उपयोग करता द्वारा टाइप किये गए निर्देश को कंप्यूटर को भेजने के लिए किया जाता है इंटर कुझी टाइप करने के बाद निर्देश कंप्यूटर के पास जाता है और निर नीचे दो संकेत छपे होते हैं उनमें से ऊपर के संकेत को करने के लिए उसे shift कुझी के साथ दबाते हैं इसे combination की भी कहा जाता है फिर आपका escape कुझी कि इसका प्योंक किसी भी कारिको समात करने या वीच में रोखने के लिए करते हैं यदि control की दबाए हुए हैं और इसके पुंजी दबाते हैं तो यह start menu को खोलता है फुरे आपका back space कुंजी इसका प्योग टाइप किये डेटा या सूचना को समाप्त करने के लिए करते हैं या डेटा को दाय से बाइंदेशा की वो समाप्त करते हैं फिरे आपका delete कुंजी इस कुंजी का प्योग computer की memory से सूचना और इसकी इन से अक्षर को समाप्त करने के लिए करते हैं किन्तु यदि इसे shift के साथ दबाते हैं तो चुनी हुई file computer की memory से इस्थाई रूप से समाप्त हो जाती है फिरे आपका caps lock कुंजी इसका प्योग wordmala क तो बड़े अक्षरों में type करने के लिए करते हैं जब यह की सक्र ही होती है तो बड़े अक्षर में type होता है यदि इसका ब्योग दो सब्दों या अक्षरों के वीच space बढाने बढाने के लिए किया जाता है यह keyword की सबसे लंबी कुंजी होती है इस फेजवाद फिरे नमलोग कुंजी इसका उपयोग सांखिकी की पेड को सक्रिय या निस्क्रिय करने के लिए किया जाता है यदि यह कुंजी सक्रिय होती है तो अंग type होता है और यदि यह कुंजी निस्क्रिय है तो अंग type नहीं हो इसका प्योग Start menu को खोलने के लिए करते हैं विंडो कुंजी का फिरे आपका टैप कुंजी इसका प्योग करसर को एक बार में पांच इस्थान आगे ले जाने के लिए किया जाता है करसर को पुनाहा पांच इस्थान वापस लाने के लिए टैप कुंजी को सिप्ट कुंजी क के साथ दबाया जाता है इसका प्रयोग paragraph ended करने के लिए भी किया जाता है तो यह थी आपकी फिरमक कीबोर्ड की कुझियां इंटर कुझी ओके बटन दबाने का एक बिकल्प तरीका भी है shift कुझी इस कुझी को दूसरी कुझियों के साथ प्योग किया जाता है इसलिए से स्योजन कुझी भी कहते हैं caps lock और num lock को toggle कुझी कहते हैं क्योंकि जब यह दबाय जाते हैं तो इनकी अवस्थाएं परिवर्तित होती रहते हैं q, w, e, r, t, y कीवोड में कुल 104 कुझी होते हैं कितनी 104 साधारान भासा में कहें तो 104 बटन होते हैं अब कर बात करते हैं pointing यूपतियां pointing devices कपयोग monitor की screen पर cursor या pointer को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए किया जाता है कुछ मोख रूप से प्रयोग में आने वाले pointing यूपतियां जैसे mouse, trackball, joystick, lightband और touch screen आ दी हैं इस अभी आपकी input device हैं याद रखना है पूंच लेता है mouse, trackball, joystick, lightband, touch screen तो बात करते हैं सबसे पहले हम लोग mouse के बाले computer में सबसे जानदा फिर्योग करते हैं हम लोग माउस का करते हैं माउस एक प्रिगार का pointing यूपति है इसका फिर्योग करसर टेक्ष्ट में आपकी फोजी संदल साने वाली वाला विलिकिंग point या pointer को एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर ले जाने के लिए करते हैं इसके तरिक्त माउस का पिर्योग कंप्यूटर में ग्राफिक्स की साहता से कंप्यूटर को निर्देश देने के लिए करते हैं इसका विश्कार 1963 में किसका माउस का अब इसकार 1963 में इस्टेंड़ पोर्ट रिशर्च सेंटर डगलक्स जी एंगल वर्ट ने किया था इस नाम को याद रखना है इसमें सामनत दो या तीन बटन होते हैं इस बटन को वाया बटन और एक बटन को और एक बटन को दाया बटन कहते हैं दोनों बटनों के बीच एक स्कॉल भील होता है जिसका प्योग किसी फायल में उपर या नीचे के पेज पर करसर को ले जाने के लिए करते हैं यह आपका वायर माउस है वो वायलेस जिसमें वायर ना हो से हम लोग वायलेस कहते हैं मतलब वायर रहत यह वायस माउस है माउस आपके सामन तर तीने पर कार के होते हैं वायर लेस माउस मेकेनिकल माउस ऑप्टिकल माउस माउस के चार प्रेमोपकार हैं क्लेप यह लेप्ट क्लेप यह स्कीन पर किसी एक facilit को चुनता है Double Click इसका प्रेयोग एक document या program को कुलने के लिए करते हैं Daya Click यह screen पर आदेसों की एक सूची दिखाता है Daya Click का प्रेयोग किसी चुने हुए Object के गुड़ को access करने के लिए करते हैं Drug और Drop इसका प्रेयोग किसी object को screen पर एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर ले जाने के लिए करते हैं यह आपका track wall Track wall एक पकार की pointing यूखती है देख रहा है आपको यह आपका track wall जैसे mouse की तरह प्रेयोग किया जाता है इसमें एक ball उपरी सतह पर होती है इसका प्रेयोग करसर के movement को स्कंट्रोल करने के लिए किया जाता है इसका प्रेयोग निमने का लिखित कारियों में किया जाता है CAD workstation CAM workstation Computer workstation जैसी की air traffic control room radar controls आदी में जहाज पर sonal तंत में इसका प्रेयोग किया जाता है अब आपका लिखित में पूछ ले अगर कि trackball किसे कहते हैं तो आपको परिवासा दे दिने हैं और इनके कार लिख देना है ठीक है तो इससे आपका objective questions भी हो गए और आपके लिखित में भी अगर कहीं आ जाता है तो नों solve हो जाएंगे ठीक यह आपका जोएस्टिक एक पकार की pointing यूखती होती है जो सभी देशाओं की move में move करती है और करसर की movement को control करती है जोएस्टिक का पर यह फिलाइट simulator computer gaming CAD या CAM system में किया जाता है इसमें एक handle लगा होता है जिसकी साहता से करसर की movement को control करते है जोएस्टिक और mouse दोनों ही एक तरह से कार करते है किन्तु दोनों में enter है यह करसर कर movement mouse की movement पर निर्भर करता है जबकि जोएस्टिक में pointer लगाता है अपने पिछले pointing दिसा की यूख move करता रहता है और उसे जोएस्टिक की साहता से control किया जाता है आप लोगों ने देखा होगा खेल खेलोने वाली वो GC भी आती है न या हम लोगों ने कोई game खेलने जाते थे तो वहां देखा होगा इस हिंडिल तरका रहता है इसे इसे गुमाया जाता है उसे यह आपका अधर पिरकासी है पिकासी है कलम light pen पिकासी है कलम एक हाँ से चलाने वाली electro-optical pointing उपती है जिसका प्रियो drawings बनाने के लिए graphics बनाने के लिए menu चुनाओ के लिए करते हैं pen में छोटी tube के अंदर एक photo cell होता है यह इस pen इसकीन के पास जाकर पिरकास को sense करता है उसके बाद pulse उत्पन करता है इसका प्योग मुकरूफ से personal digital assistant में करते हैं इसका प्योग इसकीन पर किसी बिसेश्ट रिस्ती को पहचानने के लिए करते हैं यदि इसकीन के किसी रिक्त इस्थान पर रखा जाता है तो यह किसी भी पिकार की सूचना नहीं देता है यह आपका है light pen यह आपकी सभी input device है ठीव फिरे आपका touch screen touch screen एक प्यकार की input एक ती है जो उप्योग करता हों से तब input लेता है जो उप्योग करता है करता अपनी अंगुलियों को computer screen पर रखता है touch screen का प्योग सामनता निम्न अनुप्योगों में किया जाता है ATM में airline आरक्षन bank में सुपर मार्केट और mobile में आपने देखा हुगा यह तो आज कल इसके बिना तो कुछ चल ही नहीं रहा है क्योंकि आपका mobile है मुझे लगता है हर किसी के पास android phone पहुँच गया होगा क्योंकि बड़ी तेजी से घर में चाहे खाने के लिए कुछ ना हो लेकिन व्यक्ती android phone जरू चलाएगा यह अपना नियम बन चुका है क्या बात चलिए आगे अब लोग बात करते हैं digitizers और graphic tablet यह है आपका graphic tablet graphic tablet के पास एक विसेश कमांड होती है जो ड्राइंग photo आदी को digital signals में फरिवर्थित करता है यह कलाकार कुहार्थ में से image वो ग्राफिक image बनाने की अनुमती पिदान करता है बात करते हैं अब हम लोग बार कोड बार कोड रीडर एक बार कोड पहुंच लेता होगा एक जाम में यह एक input यूपती है आपको इस बात को याद रखना है बार कोड आपका रीडर बार कोड रीडर आपकी input यूपती है इसके अपयोग किसी उत्वाद पर छपे हुए बार कोड यूपरसल प्रोडेक्ट कोड को पढ़ने के लिए किया जाता है बार कोड रीडर से पिरकास की करने निकलती है फिर उस करन को बार कोड इमेज पर रखेते हैं बार कोड रीडर में एक light sensitive detector होता है जो बार कोड इमेज को दोनों तरब से पहचानता है एक बार एक कोड पहचानने के बाद इसे सांकी की कोड में परिवर्थित करता है बार कोड रीडर का जानदा प्यों सुपर मार्केट में किया जाता है जहां पर बार कोड रीडर के द्वारा आसानी से किसी उत्पात का मूल रीड किया जाता है बारकोड गाड़ी हलकी स्याई की उर्द्वाधा रेखा हैं जो सूचना की रूम में प्युक्त किये जाते हैं मनिशीन इसे आसानी से पढ़ लेती हैं आपने देखा होगा बारकोड को जब हम लोग किसी मौल में जाते हैं या मार्केट में खरीदते हैं तो वहाँ यूज किया जाता है बात करते हैं हम लोग ऑप्टिकल मार्क रीडर वो एमर ये भी आपने सुना हुआ बहुत जाएं ऑप्टिकल मार्क रीडर एक पिकार की इंपुट डिवाईस है इसका प्यों किसी कागज पर बनाएगे चिन्नों को पहचानने के लिए किया जाता है यह कागज पर फिरकास की करने छोड़ता है और पिकास की करन जिस चिन्न पर पढ़ती है उस चिन्न को ओएमर रीडर करके कंप्यूटर को इंपुट देता है ओएमर की साहता से किसी वस्तूनिट पिकार ऑब्जेक्टिट टाइप की प्रियोग आत्मत परिच्छा के उत्तर पुष्टिका की जात की जाती है इसकी साहता से हजानों पिसन का उत्तर बहुत ही कम समय में आसानी से जाचा जाता है अब जो आपकी वंडे एक्जाम होते हैं उनमें आपका ऑब्जेक्टिव कुश्चन्स आते हैं उनमें हम लोग OEMRF सीट का प्यो होता है बात करते हैं हम लोग ऑप्टिकल केरेक्टर रिकोगनी रिकोगनीशन यह OEMR का ही कुछ सुद्रा हुआ रूप है यह केबल साधरान चिन्नों को ही नहीं बलकि चापे गए यहां से साप साप लेके गए अक्चरों को भी पढ़ लेता है यह विकास रोत की साहता से क को पहचान लेता है इस तकनीक को अप्टिकल केरेक्टर रिकागनीशन का जाता है इसका परियोग पराने दस्ताविजों को पढ़ने में किया जाता है इसका परियोग कई अनुपयोग हो जैसे की टेलीओन electricity will भीमा premium आधी को पढ़ने में किया जाता है OCR की अक्षरों को पढ़ने की गती 1500 से 3000 character पिती सेकंड होती है ठीए फिर है आपका magnetic ink character reader M-I-C-R सूचनाओं का matrix के रूम में उनके आकार का परिच्चन करता है उसके बास उसे read करता है और read करने के बास सूचनाओं को computer में भेजता है सूचनाओं में character एक विसेस एंग से चपे होते है जिसमें iron card होते है और उन card को magnetized किया जा सकता है इस पिकार की स्याही को चुम्मिकी ये स्याही कहा जाता है इसका प्रियोग हम लोग bank में check में नीचे चपे magnetic encoding संक्याओं को पहचाने और प्रोसिस करने के लिए करते हैं इसे ये आपका check का परारूप है ये तो देखा ही होगा ये भी नहीं देखा है आप लोगों न तो देख लेंगे आने चलके चलिए बात करते हैं लोग smart card reader smart card reader एक device है जिसका प्योग किसी smart card के micro processor को access करने के लिए किया जाता है smart card दो प्रिकार के होते हैं memory का है और दूसरा है आपका micro processor का है memory card में नौन बोले टाइट बोले टाइट memory storage component होता है जो data को इस्टोर करता है micro processor card में बोले टाइट, memory और micro processor components दोनों होते हैं card सामनता प्लास्टिक से बना होता है smart card का प्योग बड़ी कंपनिया और शंगटनों में सुरक्षा के युद्धिस से किया जाता है यह आपका smart card reader है यह तो देखा होगा न यह बात करते हैं हम लोग biometric sensor biometric sensor एक पकार की device है जिसका प्योग किसी व्यक्ति की अंगलीयों के निसान को पहचानने के लिए करते हैं biometric sensor का मुख प्रयोग सुरक्षा के उद्धिस से करते हैं इसका प्योग किसी संगटन में करमचारियों या संस्थान में विध्यारतियों की उपस्तिती दर्ज करने के लिए किया जाता है biometric बहुत सुधता पूर्वा के एक दक्षता पूर्वा कार करता है इसलिए इसका प्योग सुरक्षा के उत्धिस से करते हैं यह तो देखा ही होगा आपने क्योंकि आदार कार मुझे लगता है सबका बन चुका होगा तो वहां तो देखा ही होगा फिर है आपका स्केनर क्या है स्केनर स्केनर का प्योग पेपर पर लखे हुए डेटे या छपे हुए चित को डिजिटल लूग में परिबर्तित करने के लिए करते हैं यह एक ओप्टिकल इंपूट डिवाइस है जो इमेज को एलेक्टोनिक रूब में बदलने के लिए प्रिकास को इंपूट की तरह प्रियोग करता है और फिर चित को डिजिटल लूग में बदलने के बाद कंप्यूटर में भेज़ता है इसकेनर का प्योग किसी दस्तावेज को उसके वास्तविक रूब में रिस्टोर करने के लिए किया जा सकता है जिससे उसमें आसानी से कुछ बदलाव किया जा सकता है इसकेनर निमने पिकार के होते हैं hand held scanner hand held scanner ये आकार में काफी छोटी और हलकी होती है जिन्हें आसानी से हाथ में लगकर भी document को scan किया जा सकता है यदि किसी document को scan करना हो तो document के अलग अलग भागों को scan करना पड़ता है लेकिन आकार में छोटा और हलका होना होना इसका एक महत्कून फायदा भी है फ्रे आपका flatbed scanners ये काफी बड़े और महेंगे scanners होते हैं तथ हैं काफी उच्च उडवत्ता कि चित उत्पन करते हैं इसमें एक सम्तल पटल होता है जिस पर document को रखकर scan किया जाता है ये बिल्कुल उसी तरह कार करता है जिस तरह photocopy machine पर page रखकर photocopy करते हैं ये एक बार में पूरा page scan करता है तथ है आपका drum scanner ये मद्यम आकार के scanner होते हैं इसमें एक घूमने वाला drum होता है paper या seat को scanner में input देते हैं और scanner में लगा drum पूरे page पर पूमता है जिससे पूरा page scan हो जाता है ये बिल्कुल fax machine की तरह कार करता है अब बात करते हैं लोग microphone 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 एक पकार का input device जिसका फिरियो computer को sound के room में input देने के लिए किया जाता है microphone आवाज को प्राप करता है उसे computer की format में परिवर्थिक करता है जिससे digitized sound या digital audio भी कहते हैं लोग microphone में आवाज को digital room में परिवर्थित करने के लिए एक साहे काड़ वियर की आवसकता पड़ती है इस साहे काड़ वियर को sound card कहते हैं microphone को computer के साथ जोड़ा जाता है जिससे आवाज computer में record हो जाती है आजकल microphone का प्योग speech recognition और software के साथ भी किया जाता है अर्था इसकी साहेता से हम computer में type करने की जरूद नहीं पड़ती है बलकि जो बूला जाता है वो document में छप जाता है यह देखरा है आपका microphone कि आजकल आप तो वैसे बहुत भी बहुत सी युकतियों से परचित होंगे क्योंकि आप लोग आधुनिक युग में पहुंच चुके हैं मुझे लेकिन इस आधुनिक युग का समझ में नहीं आया कि आखर आधुनिक युग या फर 21 भी सथी है आपके क्या क्योंकि हमें जो भी युकतिया या पर अधुगी की जो साइंस नहीं हमें दिया है वो हमें टाइम बचाने के लिए दिया था कि हम टाइम को एडिश्ट कर सकें क्योंकि 24 गंटे आज सिप पुराने जितना भी समय वो चाहे आपका 2000 साल पहले वो उस समय भी 24 गंटे होते थे हमारे लिए और आज ही भी 24 गंटे लेकिन हम सुनते हैं लोगों के मुझे से हमारे पास टाइम नहीं है फिर वो टाइम जाता कहा है आके पहले की लोगों के पास हर किसी के लिए टाइम परिवार के लिए वो टाइम निकालता था घूमने के लिए टाइम निकालता था पढ़ता भी था सब कुछ करता था फिर भी उसके पास टाइम रहता था आज हम से पूचो या किसी से भी पूचो तो गुलतारे भाई में रिपास टाइम नहीं है वो आकर टाइम गया कहा है तो मुझे तो लगता है टिक टॉक फेस्बॉक जैसे जब से हमारे लिए संचाल के माद्धे माएं इन्ही ने टाइम हमारा खाली है पूरा इन्ही के अंदर चला गया चलिए अपना अपना काम है सब कोई कर रहा है कोई Facebook पर मुझराफ होई TikTok पता नहीं मुझे TikTok ही क्या है सुनता रहता हूँ चलिए अब हमारा बेब कैम या बेब कैमरा देखा होगा लेटॉम में रहता है इसमें बेब कैम एक पकार का बेडियो कैप्चरिंग डिवाईस है यह एक डिजीटल कैमरा है यह से कंप्यूटर के साथ जोड़ा जाता है इसका प्योग वीडियो कॉंफरेंश कॉंफरेंश और ओनलाइन चैटिंग आधिकारियों के लिए किया जाता है इसकी साहता से चित भी बना सकते हैं यह दो लोगों की कंप्यूटर में बेब कैमरा लगा है और कंप्यूटर इंटरनेट से जुड़ा है तो हम आसानी से एक दूसरे को देख़र बातचीत कर सकते हैं कंप्यूटर में लगा हुगा बेब कैमरा यह आपका बेब कैमरा कुछ यह पॉइंट दिये गए इन्हें भी देख लेते हैं ऑप्टिकल माउस का अभिसकार माइक्रो सॉप्ट ने 1999 में किया था इस करना है ग्रेट स्केल और कलर मोड दोनों में इमेज को इस्टोर कर सकता ड्रग या डॉब का ताथ पर माउस के वाई बटन को किलेक किये रखना और माउस पॉइंटर को किसी दूसरे स्थान पर ले जाकर वाई बटन को छोड़ देना है OCR टेकनोलीजी का विकास अधिक सुदिता से अक्ष्चरों को पहचानने के लिए किया गया है इसलिए इससे एंटेलिजेंस कारेक्टर रिकॉगनाईशन कहते हैं इस पीच रखो रिकॉगनीशन सिस्टम बोली हुए सब्दों को मसीन के पढ़ने लाए इनपूट में बदल दीता है इसका प्योग हवाई जहाज कॉक्पिट में वाईश डायलोग सरल डेटा प्रिविश्टी इस पीच से टेक्स्ट प्रोसेसिंग में होता है अब बात करते हैं हम लोग आउपूट डिवाईस अभी तक हम लोग इनपूट डिवाईस देख रहे थे ठीक है आपको इनपूट वंडेग्जाम में अधिकतर इनसे इस अध्याय से पूंचा जाएगा तो जैसे पूंच लेते हैं कि इनमें से कौन इनपूट डिवाईस ह या आपका स्कीन टच माउट इनपूट डिवाईस है या कीवोर्ड इनपूट डिवाईस है इस तरह के कुश्चन आ जाते हैं तो आपको इनपूट डिवाईस याद रखना है और माउट डिवाईस अब बात करते हैं हम लोग आउटपूट डिवाईस आउपूट डिवा आउलेड़ डिवाइज में कि आउपड़ डिवाइज आउट आउठ पोट की को हार्ड़ कॉपी या वह सोप्ट कॉपी के रूम में पिस्दोट करते आउटपुट को हाड़ कापी या सॉपट कपी के रूम मैं प्सक्तूत करते हैं कि छूपट कोपी को वह आउटपुट होता है सउपट कौपी वह आउटफुट होता है जो उप्यों करता को computer के monitor पर दिखाई देता है अधवा इसकी speaker में सुनाई देता है जबकि hard copy वह है output होता है जो उप्यों करता को paper पर प्राप्थ होता है कुछ पिर्मों को output devices निमन है जो output को hard copy या sub copy के रूब में इस्तुत करता है जैसे आपका monitor monitor आपका output device है monitor को visual display device भी कहते है video BDU monitor computer से परात फईड़ाम को soft copy के रूब में दिखाता है monitor दो पिकार के होते है monochrome display monitor और color display monitor monochrome display monitor text code display करने के लिए एक ही रंग का प्रियों करता है color display monitor एक समय में 256 रंगों को दिखा सकता है monitor पर चित छोटे छोटे बिंदूओं से मेल कर बनता है इन बिंदूओं को pixel की नाम से भी जाना जाता है किसी चित की इसपश्टता clarity तीन तत्थों बद निर्भर करती है screen का resolution किसी monitor का resolution उसके छेतिज और और दुआतर पिक्सल की संक्या की गुडन फल की बराबन होता है किसी monitor की resolution जितनी अधिक होगी उसके pixel के उतना ही नजदीक होगे और चित उतना ही इसपश्ट होगा dot pitch dot pitch दो कलर पिक्सल के विकरणों के भी की दूरी को dot pitch कहते हैं यदि किसी monitor की dot pitch कम से कम हो तो उसका resolution अधिक होगा और उस monitor में चित काफी इसपश्ट होगा फिरे आपका refresh rate एक सेकेंड में computer का monitor जितनी बार refresh होता है वह संख्या उसकी refresh rate कहलाती जान्दा से जान्दा refresh करने पर इस्कीन पर चित जान्दा अच्छे और इसपश्ट दिखाई देते हैं कुछ पिरमुक आपकी प्रेयोग में आने वाले monitor निम लेके थे यह आपका cathode rate टी हो CRT यह एक आयताकार box की तरह दिखने वाला monitor होता है इसे desktop computer के साथ output देखने के लिए प्रेयोग करते हैं यह आकार में बड़ा तथंभारी होता है इसकी स्कीन में पीछे की तरह फॉस्फोरस की एक परत लगाई जाती है इसमें एक electron gun होती है CRT में analog data को electron gun के द्वारा monitor की स्कीन पर भेजा जाता है electron gun analog data को electrons में परिवर्थित करता है तथा electron उर्द्वाधर तथा छेति पिलेट के बीच में होते हुए फॉस्फोरस स्कीन पर टकराती है इलेक्टॉन स्कीन पर जिस जगह टकराती है उस जगह का फॉस्फोरस शमकने लगता है और चित्य दिखाई दने लगता है फिर आपका LCD liquid crystal display है LCD सबसे पहले तो इसका full form ही पूच लेते हैं वन्डेक्जाम में देखता है फिर LCD एक पकार की अधिक प्रयोग में आने वाली output device है यह CRT की अपिक्छा काफी हलका किन्तु महेंगा output device है इसका प्योग laptop में, notebook में, professional computer में, digital घडियां, आदी में किया जाता है LCD में दो plate होती है इन पिलेटों के बीच में एक बिस्स पिकार का दिर्व भरा रहता है जब plate के पीछे से प्रकास निकलता है तो plate के अंदर के द्रव align होकर चमकते हैं जैसे चेते दिखाई देने लगता है यह है आपकी LCD अब बात करते हैं LED Liquid या Light Emitted Diod LED एक पिकार की electronic device है यह है एक output device है जिसका प्रियोग computer से फिरा आउटपूट को देखने के लिए करते हैं यह है आजकल गहरों में television की तरह प्रियोग किया जाता है इसके अंदर छोटे छोटे LED लगे होते हैं जब विद्धुधारा इंट से गुजरती है तो यह LED चमकने लगते हैं और चित LED की स्कीट पर दिखाई देने लगते हैं LED मुख रोप से लाल प्रिकास उत्सरजित करते हैं किन्तु आजकल LED लाल हरा और नीला प्रिकास भी उत्वन करते हैं यह सब्यत प्रिकास भी उत्वन कर सकते हैं इन सभी रंगों की सयोग से बेभियन रंग के चित LED में दिखाई देते हैं Monitor 3D Monitor 3D Monitor एक आउटपुट डिवाईस है इसका प्रेव आउटपुट को तीन डायमेंशन 3D डायमेंशन में देखने के लिए करते हैं यह दो डायमेंशन मॉनिटर की अब एक च्छा जानदा इसपर्ष्ट और साब चित दिखाता है यह चित को 3D Monitor में देखते हैं तो ऐसा पितीत होता है कि यह चित बिल्कुल बास्तविक चित है यह आपका है 3D Monitor टी एफटी थिन फिल्म ट्रांसिस्टर टी एफटी एक्टिव और मैटिक्स LED LCD एक पकार की आउटपूट डेवाइस हैं टी एफटी में एक पिक्सल को कंट्रोल करने के लिए एक से चार ट्रांजिस्टर लगे होते हैं यह ट्रांजिस्टर पैंसिप फेसिप मैक्टिक्स की अप्यक्छा इसके इनको काफी तेज चमकीला और जानदा कलर पूर्ट बनाते हैं इस आउटपूट डेवाइस की मुक्ध बात है कि हम इसमें बने चित्तों को चित्रों को विभेंड कोनों से बीदेख सकते हैं जबकि अन्ण मोनीटर में यदि विभीन कोनों से चित लिखने पर चित एस फरस्ट दिखाई नहीं देते हैं टी एफटी अंद मोनिटर्स की यह पेप चमबाएंगा लेकिन काफी अच्छा क्वाइट्टी का चित डिस्पले करने वाला आउट्फुट डिवाइस है तो बात करते हैं हम फ्रेंटर्स प्रेंटर्स एक पेगार का आउट्फुट डिवाइस है इसका प्रेयोग कम्प्यूटर से फ्राप डिटा वो सूचनाओ को किसी कागच पर फ्रेंट करने के लिए करते हैं यह बिलेक और वाइट के साथ साथ कलर डॉकुमेंट की को भी फ्रेंट कर सकता है किसी भी प्रेंट सब्सक्रांख प्रेंट प्रेंट के लिए और प्रेंट कागच प्रेंट सब्सक्राइब से फ्रेंट पहला है आपका Impact Pender दूसरा है Non Impact Pender पहला है आपका Impact Pender या Pender Type Writer की तरह कर गता है इसमें अक्छर चापने के लिए छोटे छोटे पिन या हमबर्स होते हैं इन पिनों पर अक्छर बने होते हैं एपिन स्याही से लगे हुए रिबन और उसके बाद पेपर पिहार करते हैं जिससे अक्छर पेपर पर छप जाते हैं Impact Pender एक बार में एक करेक्टर या एक लाइन प्रेंट कर सकता है इस पिकारिक Pender चांदा अच्छी क्वाइल्टी की Pender नहीं करते हैं ये Pender दूसरे Pender की तुला में सस्ते होते हैं और पेंटिंग की द्वारान आवाज अधिक करते हैं इसलिए इनका प्रेंट कम होता है इंपैक्ट Pender चार पिकार करते हैं Dot Matic Pender Dot Matic Pender में पिनों की एक पंक्ती होती है जो कागज के उपरी सरे पर रिबन पर फिहार करती है जब पिन रिबन पर फिहार करते हैं तो Dot का एक समूव एक मैट्रिक की रूम में कागज पर पढ़ता है जिससे अक्षर या चित छप जाते हैं इस पिकार के पेंटर को पिन पेंटर भी कहते हैं डॉट मैटिक्स पेंटर एक बार में एक ही केरेक्टर पेंट करता है या अक्षर या चित को डॉट्स के पेटर्न में प्रेंट करते हैं करताथ कोई character या चित बहुत सारे डोको dots को मिलाकर print किये जाते हैं यह कापी दीमी गती से print करते हैं तथा जानदा आवाज करते हैं जिसे इसे computer के साथ काम कम पयोग किया जाता है यह है आपका dots, matrix, penters पर आपका daily wheel penters, daygy, daygy wheel penters में character की छपाई typewriter की तरवे होती है या dotmatics penters की अपेक्चा आधिक resolution की penting करता है तथा इसका outward dotmatics penters की अपेक्चा जानदा विस्तसनिय होता है पर आपका line penters, इस पकार की penters के द्वारा एक बार में पूरी एक line print होती है यह भी एक पकार के impact penters होते है जो कावेच पर दाप डालकर एक एक बार में पूरी एक line print करते है इसलिए इने line penters कहते है इन्हें की penting की quality जानदा अच्छी नहीं होती है लेकिन penting की काथी काफी पर आपका drum penters, drum penters यह एक प्रिकार के line penters होते है इसमें एक बेलना का drum लगातार घूमता रहता है इस drum में अक्चर ओबरे हुए होते हैं drum कागच की बीच में एक सेहाई से लगी हुई ribbon होती है जिस इस्थान पर अक्चर छापना होता है उस इस्थान पर hammer कागच के साथ साथ रिवन पर फिहार करता है रिवन पर फिहार को होने से रिवन डरम में लगे अक्चर पर दबाव डालता है जिससे अक्चर कागच पर छप जाते हैं फिर आपका non impact painter ये painter कागच पर प्रहार नहीं करते हैं बलकि अक्चर ये अचित प्रेंट करने के लिए सेहाई की फुहार कागच पर छोड़ते हैं नॉन इंपक्ट प्रेंटर प्रेंटिंग में इलेक्टो एस्टेटिक केमीकल और एंजेट तकनीक का प्रियोग करते हैं इसके द्वारा उच्च क्वाइल्टी के ग्राफिक्स और अच्ची किसम के प्रेंटर में कागच पर स्याहई की फुहार द्वारां चोटे चोटे बिंदू डालकर छपाई की जाती हैं इनकी छपाई की गती एक से चार पे पिती मिनिट होती है इनकी छपाई की गुडबकता भी अच्छी होती है ये विभिन पिकार के रंगों द्वारा अच्छा रोच्चित छाप सकते हैं इन पेंटरों में छपाई के लिए ए फोर्स आकार के पेपर का उप्योग होता है इनकी जट पेंटर में रिबन के स्थान पर गीली स्याही से भरा हुआ कार्टिज लगाया जाता है यहां कार्टिज एक चोड़े के रूम में होता है एक में काली स्याही भरी जाती है और दूसरे में मेजेंटा पीली और स्यान रंकी स्याही भरी जाती है cartridge की इस penter का head हुता है जो कागचपर सियाई की फ़ार छोड़ कर छपाई करता है inkjet penter को फ्रया समांतर port की माध्यम से computer में जोड़ा जाता है बैसे आजकल USB port बाले inkjet penter का प्रियोग किया जाता है इसमें रोज एक याद दू प्रेज pen करना चाहिए जैसे इसका कार्टिज गोला रहता है और बेकार नहीं होता है यह आपका इंक जैट प्रेंटर बात करते हैं बो आँगे थर्मल प्रेंटर क्या है थर्मल प्रेंटर यह पेपर पर अक्छर चापने की लिए ओस्मा का प्यूब करता है उस्मा की द्वारां सेहाई को पिगला कर कागयज पर छोड़ते हैं जिससे अक्छर या चित चपते हैं फैक्स मसीन भी एक प्रेंटर का थर्मल प्रेंटर है यह प्रेंटर की अपिक्छर धीमा और महेंगा होता है इसमें प्यूब करने के लिए एक बिसेट प्रेकार की पेपर की जरूरत पड़ती है जो केमिकली ट्रीटेड पेपर होता है फिर आपका लेजर प्रेंटर लेजर प्रेंटर की द्वारा उच गुड़ बतता है कि अक्छर और चित चापे जाते हैं विभिन पेकार की और विभिन इस्टाइल की अक्छर को चाप सकते हैं यह आपका लेजर प्रेंटर इसकी छपाई की विदी फोटो कॉपी मसीन से मिलती जूदती है इसमें कम्प्यूटर से भेजा गया डेटा लेजर केनों की साहता से इसके ड्रम पर चार्ज उपन कर देता है इसमें एक टॉनर होता है जो चार्ज के कारण ड्रम पर चिपक जाता है जब यह ड्रम घूमता है और इसके नीचे से कावज निकलता है तो टॉनर कावज पर अ छपाई कर सकते हैं ये एक मेंट में 5 से 24 पेज तक छाप सकते हैं ये इंपक्ट प्रेंटर से जान्दा महिली होते हैं थे आपका Electromagnetiv Printer Electromagnetiv Printer Electrophotographic Printer बहुत तेजगती चापाई करते हैं एक पेज प्रेंटर जो एक बार में पूरा पेज प्रेंटर करते हैं की सेंडी में आते हैं एक प्रेंटर किसी डॉकुमेंट में एक मिनिट के अंदर 20 अजार लाएने प्रेंट कर सकते हैं अर्था 250 पेज 30 मिनिट की दर से छफाई कर सकते हैं इसका प्योग विकास पेपर कोरियर कोपियर तकनी के माध्यम से किया जाता है है एanced कि सब्तर पेज हो क्या प्रेंट इस प्रेंट का प्रेंट करने में खळूद ृहीं इस आओपूट डिवाइशन जिसका प्योग अचित जैसे कंश्टक्शन locking इसमें ड्राइंग बनाने के लिए प्रेंट प्रेंसिल मार्क कर आधी राइटिंग टूल का प्योग होता है एपेंटर की तरह होता है इसमें एक समतल चौकोर सतय पर कागज लगाया जाता है इस तरह से कुछ उपर एक ऐसी छड होती है जो कागज के एक सरे से दूसरे सरे तक चल सकती है इस छड पर अलगलग रंगों के दो या तीन पैन लगे होते हैं जो छड पर आँगे पीछे सरक सकते हैं इस पिकार छड और पैनोक को समबलित हल्चल से समतल सतय के किसी भाग में कागज पर चिन या चित बनाया जा सकता है इनके द्वारा छपाई अच्छी होती है परन्तु ये बहुत धीमे होती है तथा मूल भी अपेक्चा के अधिक होता है लेजर प्रेंटरों में प्रेंटरों के आजाने के बाद इनका प्रियोग लगबग समाप्त हो गया है ठीक है जब आपकी लेजर प्रेंटर नहीं आयती है उससे पहले इनका प्रेंटिंग होता है पिलोटर आपके दोपेकार के होती है, फ्लेड, बैड पिलोटर, यह पिलोटर साइज में छोटी होते हैं, तथा इसे आसानी सी रॉल प्योग किया जाता है यह आपका स्पीकर है क्या है इस स्पीकर है कि इससे भी देख लेते हैं इस पीकर को यह एक प्रकार की आउट्वूट डिवाईस है जो कंप्यूटर से फराप्त आउट्वूट को आवाज के रूम में सुनाती है यह कंप्यूटर से डेटा विद्धुत धारा की रूम में प्राप्त होता है इसे से जोडने के लिए साउंड कार्ड की जरूरत पड़ती है यहीं साउंड कार्ड साउंड उठ्वन करते हैं इसका पैज़ोग गाना गाने सुनने में संबादाधी में करते हैं Computer speaker, वह speaker होता है, जो computer में आंत्रे की आप बाहरूप से लगा होता है, ठीक है, आंगे बात करते हैं हम लोग, headphones, ये भी आपने, काफी लोगों ने देखा होगा, headphones, headphones एक प्रकार की output device है, जिसमें loud speaker का एक जोड़ा होता है, इसकी बनावट ऐसी होती है कि इस सिर्व पर weld की तर की ऊपर आ जाते हैं, इसलिए इसकी आवाज सिर्फ इसे पहनने वाले ब्यक्ति ही सुन सकता है, किसी-किसी headphone के साथ माइफी लगा होता है, जिससे सुनने के साथ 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 बाद भी की जा सकती है, इस ओपकारण का प्योग, प्रेया टेली फॉन ऑपरेटों, कॉल सेंटरो ओपरेटों, कमेंटरों द्वारां किया जाता है, इसे रियोफोंस, हैडसेट या कैंस के नाम से भी जाना जाता है, यह है आपका headphone, पर बात करते हैं, प्रोजेक्टर, यह है एक प्रेकार का आउटफुट डेवाईस है, जिसका प्योग कंप्यूटर से प्राप्त सूचना या डेटा को एक बड़ी स्कीन पर दिखने के लिए करते हैं, इसकी सायता से एक समय में बहुत सारे लोग एक समोह में बैठ कर कोई पईडा देख सकते हैं, इसका प्योग क्लासरूम टैनिंग या एक बड़े कॉनप्रेंस हॉल, जिसमें जान्दा संक्या में दर्सक हूँ जैसी जगहों पर किया जाता है, इसके द्वारा छोटे चित्रों को बढ़ा करके सबलता पूर्वा देखा जा सकता है, यह है एक परकार का आइस्थाई आउटफूट डिवाइस है, ठीक है, प्रोजेक्टर, इन्पूट आउटपूट पूट भी दिख लेते हैं, इन्प इन्पूट आउटपूट डिवाइस, जैसे प्रेंटर, मॉडेम, जोटेक आधी को कम्पूटर से जोड़ती है, इन्पूट आउटपूट पूट निम्न पिकार के होते हैं, फेरेलल पूट, फेरेलल पूट एक माध्या में जिसमें आठ या उससे अधिक तारों को जोड सकते हैं, इसमें आठों तारों से एक डाटा डेटा ट्रांसफर होता है, इसी वज़ए से इसकी डेटा इस्थाना अंतर की स्पीड काफी तेज होती है, इसका प्योग कम्पूटर से प्रेंटर को जोड़ने के लिए करते हैं, फेरे आपका सीरियल पूट, सीरियल पूट क बार कोड रीडर आधी को कंप्यूटर से जोडने के लिए करते हैं इस पोर्ट को कम्यूनिकेशन पोर्ट या कॉम भी कहा जाता है फिर आपका यूनिवर्सल सीरियल बस यह सरवादिक प्योग में आना वाला बाहे पोर्ट है जो लगवग सभी कंप्यूटर में लगा होता है सामानता 2-4 USB पोर्ट कंप्यूटर में लगे होते हैं USB में फिलग और पिले फीचर होते हैं जो किसी डिवाइस को कंप्यूटर से जोडने चलाने में सहायक होते हैं सिंगल USB port में 127 डिवाइसे को जोड़ा जा सकता है तो फिर आपका फायर वायर इसका प्योग ऑडियो पीडियो या फिर मल्टी मीडिया डिवाइसे जैसे की बीडियो कैमरा आधी को जोड़ने के लिए किया जाता है यह एक महेंगी तकनीक है जैसके प्योग बड़ी मात्रा म डेटा ट्रांसफर करने के लिए करते हैं हार डिस्क ड्राइब और नई डीवीडी ड्राइब को फायर वायर की द्वारा कंप्यूटर से कनेक्ट किया जाता है इसके द्वारा चाल सो एमबी पिती सेकंड की दर से डेटा इस्थानांतर किया जा सकता है मॉड एम कप्योग डेटा को प्राप्त और पेसित करने में किया जाता है कंप्यूटर को चलाया जाने के लिए आवस्थक युक्तियों को इस्टेंडर युक्तियां कहा जाता है जैसे कीवोड हलोपी ड्राइड हार डिस्क मॉनीटर की रिफ्रेस रेट हर्ट में ना पी जाती है मजबूत काली या रंगीन हो जाती है जो एक वायरस की तरह कार करता है अता मॉनीटर का प्यूग करते समय सभी चुमकियों कर्ण हटा देने चाहिए ग्राफिक डिस्पेली यूनिट मॉनीटर अलफा नियुमेरिक अक्चरों के साथ साल ग्राप्स एबं डाइग्राप्स को भी देख लिए आंगे हम लोग बात करेंगे कम्प्यूटर मेमोरी के बारे में ठीक है न हम got कर दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे कम्प्यूटर समान ग्यान की बारे में तो इसमे आब ही थे कंप्यूटर खत्म कर चुके हैं तीसरा चेप्टर था आपका Input और Output डिवाइस Input Output जो एकतियां थी उन्हें हम लोग उन्हें देख लिया था आज बात हम लोग करेंगे Computer Memory के बारी में यह आपका Fourth Number का चेप्टर है याद रखना है आपको जितने भी हम लोग Computer से सम्मंदित आपके Chapter कतम करेंगे इतना पढ़ने के बाद जो हम लोग Mock Test लगाएंगे वो भी आप लोग देख लेंगे तो उसके बाद आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इतना आपकी किसी भी परिक्चा के लिए बहुत जादा है तो याद रखना यह सभी आपके Chapter Complete Computer Class के नाम से जो आपको Playlist सूची है वहाँ मिल जाएगा उस Playlist सूची को आप लोग Cover कर लेते हैं तो आप लोगों की हर परिक्चा में पूछ है जाने वाले Questions Computer की Memory किसी Computer के उन अव्यवों, साधनों और Record करने वाले माद्धियों को कहा जाता है जिनसे Processing में उपयोग किये जाने वाले अंकिये Data, Digital Data को किसी समय तक रखा जाता है Computer Memory आदोनी Computer के मूल कारेयों में से एक है, अत्वा सूचना भंडा की सुगधा पिदान करती है Memory का मतलब यह समझ लीजिए, आप लोग किसी वस्तू को या किसी भी चीज़ को आप लोग आगे के लिए, होपयोप के लिए सम्हाल के रखते हैं उसे हम लोग Memory कह सकते हैं बास्ताओ में Memory Computer का वाय भाग है, जिसमें सभी Data और Program इस्टोर किये जाते हैं अवे इस्टोर किसलिए किये जाते हैं, क्योंकि हमें आगे उसका उपयोप होता है हमारे लिए यदि यह भाग ना हो, तो Computer को दिया जाने वाला कोई भी Data तुरंट नश्ट हो जाएगा इसलिए इस भाग कमात इस्टवर्ष्ट है Memory मुकता दो पिकार की होती है, मुक मेमोरी तता सहाइक मेमोरी इन में से मुक मेमोरी को CPU का भाग माना जाते है तता सहाइक मेमोरी उससे बाहर चुमकिये मादमों जैसे Hard Disk, Philoppy Disk, Tab आदी के रूम में होती है दोनों पिकार की मेमोरी में लागों की संख्या में Whites होती है जिन में सभी पिकार के Data और आदेश, Winery संख्याओं के रूम में भंडारित किये जाते है किसी कमपीटर की मुख मेमोरी काकाल जितना जानदा होता है उसकी Processing गती उतने ही जानदा होती है बात करते हैं मेमोरी के अनकरम मेमोरी को दो आधार पर विभाजित किया जाते है एक चमता के उदूसरा आपका Access समय के आधार पर चमता सूचना की वह मात्रा है जिसे मेमोरी स्टोर कर सकती है Access समय का वह हंत्राल है जो डेटा के लिए रिक्वेस्ट तथा उस रिक्वेस्ट के पिति बादन में लगता है यह Access समय जितना कम होता है मेमोरी की गती उतनी ही अधिक होती है चितमें मेमोरी अनकरम को बढ़ती गती और घट्टे आकार की रूम में दस आया गया है यह आपका मेमोरी अनकरम यह आपका गती और यह आकार की रूम में सीपीओ रजिस्टर कैस मेमोरी मैन मेमोरी मैगनेटिव डिस्क और मैगनेटिव टेप इस तरफ आप लोग जाएंगे तो इसकी गती स्पीड बढ़े गई और आकार छोटा होता जाएगा इस तरफ ठीक है अब मेमोरी के मापदंड तो इस्टोरेज कैपिसिटी यह मेमोरी के साइज को पिद्शित करती है कंप्यूटर की आंत्रिक मेमोरी को वाड या फिर वाइट में मापा जाता है एक्सेस मोर किसी भी मेमोरी की बहुत सारी लोकेशन होती है इन मेमोरी लोकेशन से information को randomly या sequentially तथा directly access किया जाता है एक्सेस टाइम एक्सेस टाइम वह टाइम है जो कंप्यूटर के read और write operations को संपन्य करने के लिए प्रयोग किया जाता है बात करते हैं हम लोग आगे मापन की प्रात्मिक एकाईयां मापन की प्रात्मिक एकाईयां कम्प्यूटर की सभी सूचना है electronic component जैसे integrated circuit semiconductor के द्वारा handle की जाती है जो किसी signal की केवन दो अवस्थाएं पहचानती है उपस्तिती और अनुपस्तिती इन अवस्थाओं को पहचानने के लिए दो पितीकों का प्रियोग किया जाता है जैसे 0 और 1 से जैसे हम लोग bit भी कहते हैं 0 signal की अनुपस्तिती जीरो signal किसी एंगित करता है अनुपस्तिती को और 1 signal की उपस्तिती को दर साता है एक bit computer की वह सबसे चुटी unit है जो केवल 0 या 1 इस्टोर कर सकती क्योंकि एक single bit केवल एक या दो ही मान इस्टोर कर सकती कम्प्यूटर में जब हम रैम, रॉम, फेलोपी डिस्क, हार्ट डिस्क इत्यादी का पिरियोग करते हैं तो data कुछ units में से वह स्टोर होता है जिसे निवल, bit, white, kilobyte, megabyte और gigabyte कहते हैं इनका सक्षिप्त विवरण निमनिपता है, bit, bit y नहीं digit को निरूपिक करता है एक single digit है, जिसमें 0 तथा 1 का पिरियोग होता है, 0 का ताथवर off से है, और 1 का ताथवर on से है तो सबसे छोटी आपकी काई होगी bit, निवल, निवल में 4 bit होती है, 2 निवल, 1 byte के बराबर होती है याद रखना आपका पूछ लेता है, कि सबसे छोटी काई कौन सी है, bit, फिर है आपकी निवल, फिर white, white लगभग एक करेक्टर है जैसे letter A, number 1, पिती, question 1, 8 bit के एक समभू को white कहते हैं, फ्रह किलोबाइट, मेमोरी में 1024 white को 1 किलोबाइट कहते हैं, फ्रह आपका मेगाबाइट, क्या है, मेगाबाइट, मेमोरी में 1024 किलोबाइट को 1 मेगाबाइट कहते हैं, इसका ताथ पर 1,000,000 white या 100,000 किलोबाइट से होते हैं, फ्रह आपका गिगाबाइट, मेमोरी में 1024 मेगाबाइट के समभू को 1 गिगाबाइट कहते हैं, इसका ताथ पर 1,000,000,000, sorry, billion white या 1,000 मेगाबाइट से हैं, अधिकतर चिप बनाने वाली कंपनियां, मेगाबाइट और गिगाबाइट का परियों कहते हैं, जैसे 64 MB, 128 MB, 256 MB, 1.2 GB, फिरह आपका टेराबाइट, एक टेराबाइट में अधिक से अधिक, 10 की पावर 40 white अर्था 1024 GB, एक टिलियन white होते हैं, यानि कि 10 की पावर 12, फिरह पेटाबाइट, एक पेटाबाइट, बराबद 1024 टेराबाइट, या फिरह दो की पावर 50 white के बराबर होती हैं, एक टेराबाइट, एक एक टेराबाइट, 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 एक टेर वाइनरी डिजिट आठ विट एक बाईट बरावर दो निवल दस्सोच्च्च्च किलो बाईट या के भी ठीक है गीगावाइट आपका एक टेरावाइट एक टीवी के बराबर होता है या हमोग मेमोरी है इसे प्राइमरी मेमोरी भी कहते हैं या हम लोग में मेमोरी भी कहते है पर आपकी दुद्धियक मेमोरी इसे आप लोग secondary memory कहते हैं या फिर और चलीरी memory भी कहा जाता है इसे बात करते हैं प्राथमिक memory, primary memory के बारे में इसे आप लोग आंत्रेक memory के भी कह सकते हैं क्योंकि यह कंप्पूटर के CPU का ही भाग होती है primary memory में किसी समय चल रही प्रोग्राम या उनके import data और output data कुछ समय के लिए store किया जाता है जैसे ही उनकी आवसक्ता समाप्त हो जाती है उन्हें हटा कर दूसरे data या फिर प्रोग्राम रखे जा सकते हैं इस memory का का सीमित होता है परन्तों इसकी गती बहुत तेज होती है ताकि जब भी किसी data की जरूवत हो तो इस में से तुरंट लिया जा सकते है computer की मुख memory का का जितना जाना होता है वह computer उतना ही तीपित माना जाता है बात करते हैं primary memory के आपके कुछ भाग दो भागों में बाटा गया ऐसे primary memory को इसमें आपका पहला है random access memory यानि की RAM random access memory यह memory का एक चिप की तरह होती है जो metal oxide semiconductor से बनी होती है पूंच लेगा यह तो याद रखना है metal oxide semiconductor से बनी होती है RAM में उपस्ते सभी सूचनाओं आएं भास्ताई होती है जैसे ही computer को इपिद्धू सप्लाई बंद करती जाती है वैसे ही समस्त सूचनाओं नश्ट हो जाती है अर्थात RAM एक volatile memory है RAM का उपयोग data को इस्टोर करने और उसमें memory में उपस्ते डेटा को पढ़ने के लिए किया जाता है RAM में उपस्ते पिते एक location का अपना एक निश्चित पता है इस पते के दुआरा ये CPU को यह बताया जाता है कि memory की किस location में सूचना इस्टोर करनी है या किस location से सूचना प्राप्त करनी है RAM दो पिकार की होती है आपके RAM यानि के random access memory भी दो पिकार की होती है यह पिकार हैं आपके dynamic RAM और aesthetic RAM dynamic RAM के बारे में बात करते हैं हम लोग पहले इसे DRAM भी कहा जाता है DRAM चिप के storage cell परिपतों में एक transistor लगा होता है जो ठीक उसी पिकार करता है जिस पिकार कोई on, off, switch करता है और इसमें एक capacitor भी लगा होता है जो एक बित्व चार्ज को store कर सकता है transistor रूपी, switch की इस्ति के अंसार और capacitor charger भी हो सकता है अन और uncharted भी हो सकता है इन इस्तितियों को किरम सा 0 bit और 1 bit माना जाता है परंतु capacitor का charge leak हो सकता है इसलिए उस charge को फिर से भरने या उत्पन करने का प्रावधान अत्वा अर्थात refresh किया जाता है जिसके कारण इसकी गती धीमी हो जाती है इस पेकार dynamic RAM चिप ऐसी memory की सुखदा देता है जिसकी सूचना विजली बंदे करने पर नश्ट हो जाती है DRAM के आपके उधारन है जैसे SD RAM RDM RD RAM DD RAM इनके आप लोगों को फुल परवं भी याद रखना है जो कि पूंच लेता है कई बार आपका पर है आपका STATIC RAM इसे SRAM के नाम से भी जाना जाता है इसमें डेटा तब तक संचित रहता है जब तक बिद्धुत सप्लाई ओन रहती है STATIC RAM में STORAGE CELL परीपतों में एक से अधिक ट्रेंजेस्टर लगे होती है इसमें CAPACITOR नहीं लगा होता है STATIC RAM अधिक तर उस केस की तरह उप्यों किया जाता है DYNAMIC RAM की तुला में STATIC RAM अधिक महिली होती है SRAM के यानि कि STATIC RAM के उधारन इस पकार है Non-Bolatile SRAM Special SRAM और Asynchronous SRAM Synchronous SRAM अब बात करते हैं हम लोग Read Only Memory के बारे में यह आपकी प्रात्मिक मेमोरी की भागें इससे संचेप में हम लोग ROM कहा जाता है क्या कहते हैं ROM इस मेमोरी में उपस्ते डेटा तथा निर्दिस इस्था ही होती है जिस कारण इने केबल पड़ा जा सकता है परन्तु उन्हें इने डेटा और निर्देशों में परिवर्दित करना संबव नहीं है डेटा और निर्देशों के स्थाही होने के कारण कम्प्यूटर ही बिद्धुत सप्लाई बंधोने पर भी इस चिप में भरी सूचनाए सनर्पचित रहती है अर्थात ROM नौन बॉटिट बॉलेटाइल मेमोरी है और आपकी RAM बॉलेटाइल मेमोरी थी बास्ताओ में ROM चिप बनाते समाई उसमें कुछ आवसक डेटा प्रोग्राम डाल दिये जाते हैं जो इस्थाई होते हैं ROM का प्योग सभी पेकार के इलेक्टोनिक उपकरों जैसे केल्कुलेटर, वीडियो गैम, डिजीटल कैमरा आधी में किया जाते है ROM के निमने पकारों होते हैं, यह आपका ROM है, देख लिए जाते हैं, रॉम के पेकारों में आपका P-ROM है, यह प्रोग्रामेवल Read-Only Memory है, का संचित नाम है, यह एक ऐसी मेमोरी है, जिसमें एक प्रोग्राम की सहता से सूचनाव को इस्थाई रोग से इस्टोर किया जाता है साधारन मेमोरी में ट्रांजिस्टर सूचों को इस्थाई रोग से ON और इस्थितियों में सेट कर दिया जाता है, लेकिन प्रॉम, प्रॉम मेमोरी के मामलों में चिप को इस पकार बनाये जाता है कि इसके सभी स्वीचों को ओन करके छोड़ दिया जाता है जब इस मेमोरी में कोई सूचना भर नहीं होती है तो एक उपकरण जिसे प्रॉम, प्रोग्रामर या वर्नट भी कहा जाता है द्वारा यसी उच्छ वॉल्टेज के पल्स उत्पन किये जाते है जिन में जिन से कुछ चुने हुए स्वीच नश्ट हो जाते है अर्था भी स्वीच वन और जीरो हो सकती है इस पर करण प्रॉम चिम में सूचनाय श्टोर कर दी जाते है फ्रॉम मेमोरी को भी केबल एक बार ये प्रोग्राम द्वारा भरा जा सकता है प्रॉम की तरह यह भी स्थाई होती है और बाद में से बदला नहीं जा सकता फिर आपकी इप्रॉम यह एक ऐसी मेमोरी है जिसको फिर से प्रोग्राम किया जा सकता है इसकी सूचनायों को चिम में ही रखी गई बिद्द्धारा के दोरा इस्थाई रखा जाता है किसी इप्रॉम की सूचनायों को उस सर्कुट से हटा कर उसमें बनी हुई एक छोटी सी खिरकी से अल्टा वायलेट केर्णों केर्णे डालकर साफ किया जा सकता है बाद में से इप्रॉम बर्नर की साहता से फिर से रिप्रोग्राम किया जाता है यानि की हटाया भी जा सकता है उन्हें संगीत की जा सकते हैं सूचनायों ऐप्रॉम से भरी सूचना भी इस्थाई होते हैं क्योंकि कंप्पूटर को आप कर ड़ने के बाद एल्या यह उन्ली में में नाम है यह एक ऐसी नाम है जिनको फिर से प्रोग्राम करने के लिए सर्किट से हटाने और निर्माता को भेजने की आवसकता नहीं होती है आप इसको एक बिसेश सब्रवियर ये प्रोग्राम की सायता से अपने कंप्यूटर में ही प्रोग्राम कर सकते हैं इसमें एर बिसेस्ता भी है कि फिर से प्रोग्राम करने के लिए इसकी सारी सुचनाओं को नश्ट करने की आवसकता नहीं होती है। आप एक बार में की एक बाइट को साब करके फिर से लिख सकते हैं। इसमें प्रहा कंप्यूटर के कौन फिकेशन से सम्बंदी सुचनाओं रखी जाती है। फिलेस मेमोरी यह एक प्रिकार की सेमी कंडेक्टर आधारे नौन बोलिटाइल बिद्दू सप्लाई बंध होने पर भी चिम्मे पर ही सुचनाओं सरक्चित रहती हैं। तथा रिराइट टेबल उन्हा लिखने यूग मेमोरी जैसे डिजीटल केमरों मेमोर मोबाइल फॉन पेंटर इत्यादी में उप्योग किया जाता है। फिलेस मेमोरी को वरिचूल मेमोरी है। अब आपका पुछ लेता है जैसे वरंडे एकजाम में कैसे पूंचेगा एकजाम के लिए औबजिक्टिव रूम में कि फिलेस मेमोरी का उप्योग कहा कहा किया जाता है। या पूछ लेगा कि डिटिडल केमरों में किस तरह की memory का प्योग करते हैं तो flash memory और आपका लिखित में पूछ रहा है अगर पूछता है flash memory क्या है तो यह आपको पर व्यासा लिखते निया है ऐसे दिए मैमोरी ये एक कालपनिक मेमोरी छेत है वर्चुल मैमोरी स्प्यू के नेदेश आइस्थाए रुक से संगेत करती है एमेन मेमोरी prosper की चमता भढ़ती चैसे computer की कारचमता बढ़ती है virtual memory का प्योग तब किया जाता है जब किसी प्रोग्राम को चलाने के लिए man memory की बन्दा रण चमता कम पड़ रही है ऐसे इस्तिति में प्रोग्रामों की को बिभिन टुकडों में बिवाज़द कर दिया जाता है तथा प्रोग्रामों के टुकडों को virtual memory तथा mok memory के भी स्वेब करके प्रोग्राम चलाया जाता है अब बात करते हैं हम लोग दुतियक memory है यह थी आपकी अभीतर प्रात्मिक memory दुतियक memory इस वेकार की memory CPU से बाहर होती है इसलिए से बाहर या फिर secondary memory भी कहा जाता है computer की मुख memory बहुत महेंगी होने तथ हम बिजली बंदक कर देने पर उसमें रखी अधिकतर सूचना है नठ हो जाने के कारण ना तो हमेने उसे एक्छानुसार बढ़ा सकते हैं और ना ही हम उसमें कोई सूचना इस्थाई रुख से इस्टोर कर सकते हैं इसलिए हम सहाइक memory का उपयोग करना पढ़ता है इसकी कीमत तो लात्मक्त दिरश्टी से बहुत कम है और डेटा इस्टोर करने की चमता बहुत अधिक होती है बस इसमें एक कमी ही है इन माद्यमों से डेटा को लिखने पढ़ने में समय बहुत लगता है इसलिए हम इसमें ऐसी सूचनाय बंडारिक करते हैं जिनें लंबे समय तक सुरक्षित रखना हो जिनकी आवस्तक्ता लगाता नहीं पढ़ती हो यहीं आपका क्यास memory है इसे भी देख लेते हैं यहीं एक बिसेश पकार की memory है जो अत्यदिक तेज एस्टेटिक रेम जिपों का उपयो करती है और प्रोसेसर को किसी विसेश memory का उपयो अत्यन तेजी से करने की सुविधापिदान करती है सामनता प्रोसेसर को रेम मेमोरी से कोई डेटा पढ़ने में 119 सेकंड का समय लगस जाता है कैस memory से बार-बार आवसक डेटा कीबल 45 नेनो सेकंड में परापत किया जा सकता है कैस memory का उपयोग करने से आपके कंप्यूटर की दक्षिता काफी बढ़ जाती है कैस memory प्रोसेसरों मानक डी रेम मोडूलों के बीच एक बफर के रूम में रहती है नमी इंतम नर्देश और उसके डेटा को cache memory में रखा जाता है जब प्रोसेसर को किसी सूचना हो कि आवसक्ता होती है तो सबसे पहले वास cache memory को ही देखता है यदि सूचना cache memory में ना हो तो उसे मुख memory में देखा जाता है आँगे बात करते हैं हम लोग हम सहाइक memory को अपनी आवसक्ता के अनुसार किसी भी सीमा तक बढ़ा सकते है यह memory कुछ चुमकी है उपकरड़ों के उपकरड़ों के रूम में होती है जैसे magnetic disk, optical disk या solid state disk इन उपकरड़ों के बारे में आगे विस्ताज से बताया गया है सहाइक memory का उपयोग backup के लिए किया जाता है जब हमें किसी डेटा की ततकाल आवस्चता नहीं रहती है तो उसे किसी चुमकिये माद्यम जैसे फिलॉपी डिस्क या चुमकिये टेप पर नकल करके अलग सुरक्षे कर लिया जाता है ऐसा फिर या hard disk को को खाली करने के लिए किया जाता है ताकि उस पर ऐसा या ऐसी memory भरा जा सके जिसकी आवस्चता पढ़ रही हो और डिस्क पर जगए ना हो बैक अप साधर में भंडारित किये डेटा को आंगे कभी भी आवस्चता पढ़ने पर फिर hard disk पर उतारा या नकल किया जा सकता है प्यारमे कम्पीटरों में चिद्यत काल, पेपर टेप या चुमकिये टेवों का उपियोग साहिक भंडारिक के लिए किया जाता था लेकिन आजकल मुक्ख रूख से चुमकिये डेस्कों का प्रियोग इसकारियतु किया जाता है जो इस पिकार से सुगधा जनक है साहिक मेमोरी के रूम में आजकल hard disk, philoppy disk और compact disk का पिचलान है इसके लिए अपने विसेस ओपकेंड होते हैं जिनकी साहिता से इन सूचनाओं को लिखी जाती है इन सूचनाओं को उनकी drive कहा जाते है यसी आपकी वो धारन में आप बता सकते है Magnetic disk, Optical disk, Solid, State disk, Hard disk, यह आपका CD रूम Pen drive, Reflection drive, Floppy disk, DB, Memory disk, Pillow ray disk अब बात करते हैं कुछ दुतियक secondary जो आपकी storage device है उनकी ओधारन के रूम तो अब बात करते हैं आप लोग फिलोपीटेस फिलोपीटेस के माईलर की बनी हुई एक बित्ता का डिस्क होती है जिसके दोनों ओर एक चुमिकी एपलार का लेप चड़ा होता है यह एक प्लास्टिक के चोकोर कबर में संरक्चित रहती है जिसके बीतर फिलोपी की सफाई करने वाली मुलायम लाएने होती है यह तीन आकारों में उपलाप्त होती है यह आपकी फिलोपीटेस आठ इंच फाइब सही पाँच सही एक बटे चार इंच तीन सही एक बटे दो इंच इसमें बीच की दूरी हब किसी धातु की बनी होती है इसके उपर किनारों पर इखे सकने माला डखकन होता है जो लिखने पढ़ने की खुले इस थान को पूरी तरह डख लेता है इसका लिखने का सुरप्चिचिद आयताकार होता है जिसमें एक चोटा सा पिलाश्टिक का टेब या टुकड़ा होता है या टेब दो इस्तितियों में रखा जा सकता है एक इस्तिति में रहने पर फिलाश्टिक पर कुछ भी लिखा जा या पढ़ा जा सकता है और दूसरी इस्तिति में रहने पर उसमें केवल पढ़ा जा सकता है फिलोट पीपर डेटा को कुछ साकेंद्री ये वित्याकार पथों पर इस्टोर किया जाते हैं जिसे हम लोग टेक्स कहते हैं हाई हर टेक कई भागों में बटा होता है जिसे हम लोग सेक्टर कहते हैं डिस्क को ट्रेकों और सेक्टरों में बिभाजित करने की विक्रिया फार्मेटिंग कहलाती हैं एक सेक्टर में 512 वाइट होती हैं इसकी पिती इंच चौडी सते पर 135 ट्रेक बने होते हैं पिती एक ट्रेक पर कुछ महीन चुमकिये चिन बनाए जाते हैं एक दिसा में बनाए गए चिन वाइनरी अंक 1 को ब्यक्त करते हैं और उसकी विपरी दिसा में बनाए गए चिन वाइनरी 0 को ब्यक्त करते हैं इस पिकार चुमकिये डिस्कों पर वाइनरी कोड में कोई भी सूचना अंकित की जा सकती हैं फिलॉपी डिस्क पर कोई सूचना लिखने या उससे पढ़ने के लिए एक बिसेस उपकरेंड की आवा सकता हुती है जिसे फिलॉपी डिस्क ड्राइब एफटीडी कहा जाता है फिलॉपी को इस ड्राइब में लगा दी जाता है तो वह धातू को धुरी को जकड़ लेता है और डिस्क को कुमाना तुरू कर देता है ड्राइब का रेड राइड राइड आगे पीछे चल सकता है इससे हुआ फिलॉपी के किसी भी डिस्क के किसी भी सेक्टर में डेटा लिख सकता है या उससे data पड़ सकता है फिलॉपी disk drive में फिलॉपी को उसी पिकार लगा जाता है जिस पिकार किसी cassette player आपने देखा होगा अब तो सायद बंद हो गया इस तरह की cassette player cassette को लगा जाता है आजकल फिराग हर computer में फिलॉपी drive अवस होती है बात करते हैं hard disk hard disk इन्हें fixed disk भी disk भी कहा लगा यह कई आकार आकारों और चमताओं में मिलती है लेकिन इनकी बनावत और कार पिर्णाली लगवग एक ही होती है कोई hard disk एक ही दुरी पर लगी हुई कई वित्ता का चुम किये diskों का समोग होता है पित्ते एक disk की की सत्यों पर किसी चुम किये पदारतों का लेप होता है जिस पर चुम किये चन बनाए जाते है सबसे उपरी और सबसे नीचे disk की बाहरी सत्यों को छोड़कर अन्न सबी सत्यों पर data store किया जाते है एक सतय के लिए एक अलग रिए लाइड हेर्ड होता है जो आगे-पीछे करता है w एक साथार्ण हार डिस्क की सरर्जणा जित में दिखाए गए है यह आपकी हार्ड डिस्क, है यह आपका स्पेंडल यह यहां रीड राइट हेर होगे जो पढ़ने का काम करता है यह लिखने के यह आपके प्लेटर्स यह आपका सेक्टर्स टेक्स किसी हाइड डिस्क में डिस्क की को तेजी से घुमाया जाता है इनके घूमने की गती 36,000 चक्र पिती मिनिट होती है 36,000 चक्र पिती मिनिट से लेकर 300,000 चक्र पिती मिनिट तक होती है रीड राइट हेड डिस्क की सतय की बीच लगवग 0.004 तेज का अंतर होता है सभी डिस्क एक साथ गूमती है और सभी रीड राइट हेड एक साथ आंगे पीचे सरकते हैं परन्तु डेटा लिखने और पढ़ने के लिए एक समय में केवल एक ही रीड राइट हेड को चुना जाता है इस पिकार विभिन ने रीड राइट हेडों को चुनते हुए किसी भी सतय के किसी भी सेक्टर से डेटा पढ़ा या पिर उस पर लिखा जा सकता है आधोनीक हाइड डिस्कों की चमता 200 गीगाबाइट तक होती है पर्सनल कंप्यूटर के लिए विशिफ पिकार की हाड डिस्क भी उपलबत है जिने वेंचेश्टर डिस्क कहा जाता है इनकी चमता 20 गीगाबाइट से 80 गीगाबाइट तक होती है हाइड डिस्क सूचनाओ को इस्थाई रोप से संगेत करने का बहुत विशुसनी है माद्यम और इनका उप्यव करने की गती भी पर्याप्त होती है लेकिन इस धूल आदी के पिती बहुत संबिदन सील होती है जिसके कारण इनको एक डिब्बे में इस्थाई रोप से बंद रखा जाता है और सिस्टम यूनिट के वीतर लगा दिया जाता है तरह आपकी मैमोरी इस्टिक मैमोरी इस्टिक एक पिकार का मैमोरी काईड है यह USB आधार मैमोरी ड्राइब है इसका अकार 50.0 इन्टू 21.5 इन्टू 2.5 mm होता है इसकी चमता पांच चार एमबी से 256 GB तक होती है कि इतनी होती है चार एमबी से 256 GB तक फिरे आपका कॉंपक्ट कॉंपक्ट डिस्क कॉंपक्ट डिक्स कॉंपक्ट डिस्क के बारे में बात करें तो एक बिसेस पिकार की डिस्क मैमोरी है जिन पर डेटा प्रया एक बार ही लिखा जाता है उपर उसे कितनी भी बार पढ़ सकते हैं यह ही एक पिकार की read-only मेमोरी है इनमें परया ऐसी सूचना इस्टोर की जाती है जो इस्थाई प्रक्किती की हो तथा जिनकी आवसकता बार बार पढ़ती हो जैसे टेलिफॉन डायरेक्टरी हवाई जहाजयों की उड़ान की समय साड़ी पुस्तक पुस्तक कालय की पुस् जिन पर दोनों रिया कार्ट नियुक्तिक जॉतक की पुदिताद बार यम द्रक्ण होती है बिद्धाकार ट्रें वहीं कॉंपग्ट डिस्क पर एक सरभीलाकार में पुल की बार तकि होता है इस पिकार डेटा को record करने की विदी भी अलग होती है चुमकिय डिस्क पर चुमकिय चिन बनाए जाते हैं जबकि CD पर गड़ों और भूमी के रूमे डेटा इस्टोर किया जाते हैं कोई गड़ा प्रिकास को पिखेर देता है जबकि भूमी पिकार को लोटाती है इसमें करमसा 1 और 0 को ब्यप्त किया जाता है संपूर्ण CD पर सुचनाओं को समानगणत्य की साथ ट्रक की लंबाई में सुचनाओं को श्टोर करने की मात्रा समान होती है इसलिए सुचनाओं पड़ते समझ डिस्क की गूमने की गती बदलती रहती है उसे इस पिकार गुमाये जाता है कि 30 सेकंड पड़ी जाने वाली वाइटों की संक्या निश्चेत्र रहती है इसे हम लोग इस्थिर रेखिये गती भी कहते हैं क्या कहते हैं इस्थिर रेखिये गती एक सेडी की भंडारन चमता 680 मेगावाइट से 800 मेगावाइट तक होती है इसे फिर या 1200 किलोबाइट पिती सेकंड की इकती से पड़ा जाता है इसमें से सूचना है पड़ने के लिए जो ड्राइव प्योग में लाई जाती है उसे हम लोग सीडी लॉम डराइव कहते हैं आजकल ऐसे कॉम्पैक्ट डिस्क भी उप्लब्द हैं जिन पर साधारा और खिलोपी की तरह डेटा लिखा या पड़ा जा सकता है लेकिन उनके लिए सीडी राइटर नामा कॉपकरेंट की जरूरत होती है अब एक्चा किल्प महेंगे होने के गारण इनका प्रियोग अभी सी में थे कॉम्पैक्ट डिस्क का प्रियोग सावानता कंप्यूटरों के साथ किया जाता है क्योंकि सभी पिकार के प्रोग्राम आजकल सीडी पर ही उपलत होती है यह से मुक्ता तीन भागों में बाता जा सकता है CD-ROM, Read-only Memory, CD-Recordable, CD-RW, यानि की राइटेवल अब बात करते हैं DVD, डिजीटल वीडियो डिस्क, आजकल सीडी का एक अन्न परिस्कत प्रोग्वी उप्योग में लाया जाता है जिसे हम लोग DVD कहते हैं, एक Compact डिस्क हो गई है आपकी DVD, इनकी बंदारन चमता 2GB या आधिक भी हो सकती है इस पर डेटा लेखने है या उसमें पढ़ने के लिए एक विसेश ड्राइव होता है, जिसे CD-DRIV कहा जाता है क्या कहते हैं, CD-DVD-DRIV इसे Digital वर्स से टाइल, डिस्क या Digital वीडियो डिस्क के रूम में भी जाना जाता है एक Optical डिस्क स्टोरेज मीडिया फॉर्मेट है, इसे वर्स 1995 में Sony, Panasonic और Samsung द्वारा विक्सित किया गया था इसका मुख विडियो और डेटा का बंदारन करना है DVD का आगार Compact डिस्क CD के समानी होता है लेकिन या 6 गोना अधिक तक डेटा बंदारन करते हैं DVD सब्दी के परिवर्तित रूप अक्सर डेटा के डिस्क पर संगहर्ण परदिती हो बैडित करते हैं DVD ROM, Read Only Memory में, डेटा को सिर्फ पढ़ा जा सकता है, लिखा नहीं जा सकता है DVD R और DVD Plus रेकॉर्डेवल डेटा को सिर्फ एक बार रेकॉर्ड कर सकते हैं उसके बाद एक DVD ROM की रूम में कार करते हैं DVD RW, Rewritable, DVD Plus RW, DVD RAM, Random Access Memory, डेटा को कई वार रेकॉर्ड कर सकता और मिटा भी सकता है DVD वीडियो और DVD ओडियो डिस्क, क्रमसा उचत रूप से संचरित और सौरूपित वीडियो और ओडियो सामगिरी को संदिवित करते हैं वीडियो सामगिरी वाले DVD, सहत DVD के अन्य परकार को DVD डेटा डिस्क भी कहा जाते सकता है अब बात कर लेते हैं हम लोग, बिलू रे डिस्क के बारे में या आपका बिलू रे डिस्क बिलू रे डिस्क या बिलू रे नाम से पिछलित है एक ऑप्टिकल डिस्क संगरण माद्यन है, जिसे मानक DVD पैरूप का इस्थान लेने के लिए बनाये गया है बिलू रे डिस्क का नाम इसे पढ़ने में प्रयोप नीले वैगनी लेजर से लिया गया है एक मानक DVD में 650 नैनो मीटर लाल लेजर का प्रयोप किया जाता है जब कि बिलू रे डिस्क का कम तरंग देर का प्रयोप करती है 400 nm वाला नीला वैगनी लेजर और एक DVD की तुल्ला में लगवक 10 कुना अधिक डेटा संगरहण की अनुमती देता है मुक्रोग से इसका प्रियोग उच्च परिवाचा वाले वीडियो, पिले इस्टेशन, 3D, 3P, वीडियो गेम्स या अन्न डेटा को पितेक एकलपरत वाले प्रो टाइप, प्रोटो टाइप पर 25 GB तक और धुरी परत वाले 50 GB तक संगेत करने के लिए किया जाता है यक भी ये संख्याएं बिलू रे डिस्क के लिए मानक संगेन को बताती हैं, तदा भी एक मुक्त वी निर्देशन है, जिसमें उपरी सिध्धान्तिक रुष्टंगेन सीमा आजपच छोड़ दी गई है इस डिस्क में इसते सूचना हों को किसी भी अत्रिक्ट ओफकर्ण या संसोधित खारम विएर के बिना पढ़ा जा सकते हैं बिलू रे डिस्क के बहुत ही कायां मानक DVD और CD के समानी होते हैं यह थी आपकी बिलू डिस्क फिर आपकी पैन थम या फिलेस ड्राइब जिसे हम लोग पैन ड्राइब यह तो आप लोगों ने देखी होंगी फिलेस मेमोरी डेटा स्टोरेज डिवाइस से बनाएं जिसमें एक USB यूनिवर्सल सीरियल बस एक दसमलो एक याद दो दसमलो जीरो अंतरा फलक एकी करित होता है USB फिलेस ड्राइब आमतर पर हटाने यूग और री राइटेवल होती है जो एक फिलॉपी डिस्क से छोटे होते हैं और अधिकांसता इनका बजन 30 ग्राम से कम होता है आकार और मूल की बड़ोत्तरी के साथ इनकी भारंडारन चमता भी बढ़ती जा रही है USB फिलेस ड्राइब का प्रेया उसी उद्दे से किया जाता है जिस उद्दे से फिलॉपी डिस्क का किया जाता है हिलते हिस्सों के ना होने के कारण बे अपेक्छा के छोटे तेज हजारों गुना अधिक चमता बाले और अधिक टिकाव और विश्वस नहीं है लगबक 2005 तक अधिकाश डिस्टॉप और लेप्टॉप कम्पूटरों की आपूर्ती एक फिलॉपी डिस्क ड्राइब के साथ की जाती थी लेकिन हाली में अधिकाश ताउकरणों ने USB पोर्ट को अपनाते हुए फिलॉपी डिस्क ड्राइब को त्याग दिया है फिलेश ड्राइब USB मौस स्टोरीज मानक का उप्यूप करते हैं जो आध्वनेक ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा समर्ते हैं जैसे बिंडोव, MEC, OS X, Linux, Unix अन्य सिस्टम हैं USB 2.0 समर्तन वाले USB ड्राइब अधिक डेटा संग्राय कर सकते हैं और आप एक चाके बड़े ऑप्टिकल डिस्क ड्राइब से अधिक तेजी से डेटा इस्थाना दित कर सकते हैं और इन्हें अधिकांस ता अधिकांस अन्य सिस्टम हो द्वारा पढ़ा जा सकता हैं तो यह आपकी पैंड ड्राइब यह से हम लोग फ्लेश ड्राइब भी कहते हैं फर है आपकी मैगनेटिव टैप यह पुरानी फाइलों का बेक अप होन लेने के बहुत सुरक्षित और सस्ते साधन माने जाते हैं यह प्यारम से ही कंप्यूटरों में प्रियोग किया जाते रहे हैं जो एक चक के बल्लेपटा होता है इसकी एक सत्य पर किसी चुम्म की यह पदारतों की पतली परत होती है इस तरह चुम्म की चिन्न बना कर डेटा लिखा जाते हैं टैप की एक इंच लंबाई में 800 से लिकर 6250 यानि की 6000 पचास बाइट तक लिखी जा सकते हैं टैप की लंब चुम्म की यह टैप कापी धीमा होता है क्योंकि यह एक क्रिमिक माद्य में इस कारत है कि इसमें डेटा लिखने या पढ़ने की का कार एक सरे से दूसरे से तक किरम सक किया जाता है हम बीच में से लिखना पढ़ना शुरू नहीं कर सकते हैं यदि हमें बीच में भरी हुई कोई फाइल पढ़नी हो तो उससे पहले का सारा डेटा धीरे-धीरे छोड़ना पढ़ता है किन्तु इन टैपों को विश्वसनीता बहुत अधिक होती है इस एकड़ों वर्सों तक भी सुरक्षित रहते हैं इसलिए इनका प्रियों ऐसा डेटा श्टोर करने में करते हैं जिस इसमें दूसरी पर एक खाली चक्का इस्थाई रूप से लगा होता है और पहले पर टैप लगाए जाते हैं जिस पर डेटा लिखना या पढ़ना है आजकल चुमकिये टैप एक छोटा रूप अधिखास कंप्यूटर में प्रियूप किया जाता है या साधान ओडियो गैस नहीं बद्णा होती है सेकेंडरो सैकेंडरी में मूरी डिवाइज उनके स्टूरेज के माध्याम भाला भंदाराण चम्ताब यह आपकी डिवाइज हों स्टूरेज माध्याम और इसकी चम्ता है फिलॉपी डिस्कि बाक 3ल कि सब्सक्र inert 246 मवी, फिलॉपी डिस्क 8 इंच, मागनेटिक से 20 मवी से 80 GB, CD-ROM, आप्टिकल 640 मवी से 680 मवी, DVD-ROM, आप्टिकल 4.7 जीवी से 70 जीवी, पैंडराई, सॉलिट इस्टेट यापका 1 जीवी से 256 जीवी तर, मैगनेटिक टिब, मैगनेटिब, 60 MB से 8 जीवी तर, सेकेंडरी इस्टोरेज मीडिया से, हार्ट डिस्क में सॉप्टिवेग प्रोगराम को कॉपी करने की विक्रिया को, इन इस्टॉलिशन कहते हैं, यदि उपयो करता को CPU में तदकाल अपलग, सूचनाओं की जरूरत हो, तो भीत्री डिप ट्रेक होता है, तो ये था आपका, खोथ नंबर का चैप्टर, यानि कि, 14 चैप्टर, कंप्यूटर, मैमोरी, अब बात करेंगे, 15 चैप्टर में हम लोग, डेटा, निरूपन, डेटा, निरूपन के बारें, ठीक? नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात करेंगे आज, कंप्यूटर, सामान गयान के बारें, जसा कि आपको पता होगा, कि अभी तक हम लोग, 4 चैप्टर, खतम कर चुके हैं, कंप्यूटर, साइंस से सम्बंदि, 14 चैप्टर था, कंप्यूटर, मैमोरी, इस चैप्ट और उसके बाद आपके 15 से 20, हम लोग मौक टेस्ट लगाएंगे, इतना आपके लिए कबर करने के बाद, आपको कहीं भी कंप्यूटर साइंस के लिए भटकना नहीं पड़ेगा, आपकी कोई भी वंड एक्जाम हो, फिर एक चाहे लिखेत एक्जाम हो, दोनों ही आपके देखने के बाद, तो कंप्यूटर साइंस का, कंप्यूटर सामान या जो भी आपका रहता है, डेटा निरूपन, कंप्यूटर, डेटा के निरूपन के लिए बाइनरी भासा का प्रियोग करता है, यह बाइनरी भासा जीरो और बन से मिलकर बनी होती है, उप्योग करता या कम्पूटर से जो भी आउटपूट प्राप्त करता है वह अप्छर, संक्या, संकेथ, धौनी या वीडियो के रूम में होता है। इन सभी डेटा या निर्देश को पहले वाईनरी भासा में बदला जाता है। अथा डेटा को जीरो और एक के रूम में पिस्तोत करना पड़ता है। इस पिक्रिया को डेटा निरूपन कहते हैं। अब आपके कहीं भी पूछ लेता है कि डेटा निरूपन क्या है तो आप ये परिवासा लेख सकते हैं आरम से। जो हम लोग मौक टेस्ट सॉल्व करेंगे आके वो वन्ड एकजाम के लिए बहुत ही महत्रूर रहेंगे क्योंकि औबजेक्ट रूम में रहेंगे हमारे मौक टेस्ट। तीप तु लगा लेना आप लोग मौक टेस्ट जब हम लोग बात करेंगे फिर बात करते हैं संख्या पदिती नंबर सिस्टम संख्या पदिती की अंतरगत बिभिन प्रिकार की संख्याओं का समूव होता है जिसका प्रियोग कम्प्यूटर में किसी डेटा निर्देश को ब्यक्त करने के लिए करते हैं कम्प्यूटर को डेटा या निर्देश अलग-अलग संख्या पदिती में दिया जाता है और कम्प्यूटर अलग-अलग संख्या पदिती में डेटा को निरूपित करता है किन्तु आंतरे कुरूप से किसी कारे को करने के लिए कम्प्यूटर binary binary वाहसा का ही प्रयोख करता है संख्या पदिती, नंबर सिट्टम के पेकार computer system दो दोरा प्रयोख की जाने वाली संख्या पदिती पदितिया मुकतल 4 पेकार के होती है कितने चार इनमें आपका बाइनरी संख्या पद दिती है दसमलो संख्या पद दिती है ओक्टल संख्या पद दिती है हैक्सा डेसिमल संख्या पद दिती है बाइनरी या दूई आधारी संख्या पेणाली इस संख्या पेणाली में के बल दो अंक होते हैं सुन और एक जिस कारण इसका आधार दो होता है इसलिगे से दूई आधारी या बाइनरी संख्या पेडाली कहा जाता है जिस पेडाली में कंप्यूटर की मुख्य बद्दिती बनती है वह स्वीच की तरह कारी करती है स्वीच के बद्दो इस्तितियां होती है और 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 इसके इलावा कोई तीसरी इस्तिति संभव नहीं है इस आधार पर कंप्यूटर संख्या पेडाली में जीरो करत कारत होता है और जो वह वन है एक है इस कारत होता है और से वाइनरी पेडाली का आधार दो होने के कारण उसके इस्तानी है मान 22 और से 22 और क्रमसा दोने होते जाते हैं अर्थात 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64 आधी इस संख्या है दो ही आधारी के घातों में क्रमसा 2 की पावर 0, 2 की पावर 1, 2 की पावर 2, 2 की पावर 3 इस तरह 6 ठीक आधी के रोम में लिखी जा सकते हैं इसी पकार वाइनरी विंदू कि वाई और स्थानी है मान 2 की गातों की रोम में भी घटते क्रम जैसे 2 की पावर 1, 2 की पावर 2, 2 की पावर 2, 2 की पावर 3 इस तरह आधी अब भाप करते हम लोग दसमलो या दासमिक, दसमिक संख्या के बारे में दैनेक घीवन में परयुख्थ होने बाली संख्या पत्थी को दसमलिक, दसमिक या दसमलो संख्या पेडाली कहा जाते है इस संग्हया पेडाली में 0,1,2,3,4,5,6,7,8,9 ये 10 संखेत मान होते जिस कारण इस संख्हया पेडाली का आधार 10 होता है दसंभलो पेडाली का इस्थानिय मान संख्या के दाई सिभाई दिसा में के आधार पर 10 की घाज की विद्धी के करम के रूम में होता है दसमलो पिर्णाली के इस्थानिय मानों को निम्ने पिकाल से साजा समझा जा सकता है इस्थाई इस्थान दाई से वाई होत इस्थानिय मान दसकी गाल एक एकाई दसकी पावर जीरो टू दहाई दसकी पावर बन सैकड़ा दसकी बाद बद दो हजार दसकी पावर तीन दस हजार दसकी पावर चार लाख दसकी पावर पाँच सेवन दस लाख दसकी पावर शिक्स ठीक इस से इस पर स्थ है कि दसमलो संक्या पेडाली में इस्थानी इमान दाइओर से वाइओर दसकी घात की रूम में बढ़ते जाते हैं इसी तरह दसमलो बिंदू के दाइओर इस्थानी इमान दसकी घातों की रूम में घरते जाते हैं ये से 10 की पावर माइनस 1, 10 की पावर माइनस 2, 10 की पावर माइनस 3, 10 की पावर माइनस 4 या 4 हादी। किसी संक्या के वास्तुएक मान का पता करने के लिए उसके पिते एक अंक के मुख मान को उसकी इस्थानिय मान से गुणा करके उन्हें जोड लेते हैं। उधारन के लिए दस्थानी एमान दाई सिवायू 10 की पावर बन बराबर 10, 10 की पावर 2 बराबर 100, 10 की पावर 3 मतलब 1000 या दस्थानी संख्या के मान 7, 30, 400, 3,000 यानि की 3400, 3700 अब बात करते हैं हम लोग ओक्टल क्या ओक्टल या अश्ट आधारी संख्या पेडाली ओक्टल संख्या पेडाली में 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 इन 8 अंकों का प्रियोग किया जाते हैं जिस कारण इसका आधार 8 होता हैं इन अंकों के मुख मान दस्थमलों संख्या पेडाली की तरह ही होते हैं ओक्टल संख्या पेडाली इसलिए सुब्धाजनक है क्योंकि इसमें किसी भी वाइनरी संख्या को छोटे रूम में लिख सकते हैं उधारन के लिए ओक्टल ये वाइनरी 0 को त्रपल 0, 1, 001, 2, 0, 1, ये, 0, 01, 1, 10, 1, 10, 11, 5, 10, 7, ysınızक्यों ये आपके ओक्टल नमब्र हुगय ये बाइनरी नमब्र हुगय इस पेडाली का प्रियोग मुख्यता माइक्रो कंप्यूटर में किया जाते हैं आधार आठ होने के कारण अश्टमिक संख्या पेडाली में अंकों के स्थानिय मान दाइवोर से बाइवोर के रमसा आठ गुने होते जाते हैं आठ की पावर जीरो आठ की पावर एक आठ की पावर दो आठ की पावर तीन डोट डोट आदी ओक्तल बिंदू के दाइवोर में किरमसा आठ की पावर माइनस एक या माइनस बन आठ की पावर माइनस टू एट की पावर माइनस तरी डोट डोट एक आदी उधारन के लिए ओक्टल संख्या 144 eant ka अर्स हुआ यह संकीत मान हो गहे यह अंगों के मान हो गहे इस्थानिय मान हुगे दाइसी बाइछ दे शाज ओक्टल संख्या के मान हो गहे 1 4 4 इस तरह अंगों के नो में लेका है 1 4 4 इस तरह हम लोग इस्थानी एमान में और ये ओक्टल संख्या बात करते हैं हम लोग किसी भी संख्या को पिदर्शित करते समझ संख्या को कोश्टक में बंद करके दाई और नीचे उसका आधार भी बेस लिखा जाता है जिसे हमें पता चलता है कि दीगरी संख्या किस पेडा हेक्सा डेसिमल सब दो अक्चनों से मिलकर बनाए हेक्सा डेसिमल हेक्सा सितात पर 6 तथा डेसिमल सितात पर 10 से है अता इस संख्या पेडाली में कुछ 16 को 16 जीरो से लेकर 9 तक संख्या में फर A B C D E F अंग होते हैं इसका मुख मान क्रम सा 0 से 15 तक होते हैं परंतु 10 11 12 कि हम अंकों को 10 11 वारत 13 चुदा 15 की स्थान पर खिरम सा बन A B C D E F लिखते हैं इस पिकार इस पेडाली में 10 संख 6 वर्डों का प्रियोग किया जाता है जो निम लेके थे हैं आपके इसी पिकार हेक्साडेसिमल बिंदू के बाद उसके इस्थानी एमान के 16 के गुड़कों में घरते जाती है जैसे 16 की पावर माइनस 1 16 की पावर माइनस 2 इसी तरह है उधारान के लिए हेक्साडेसिमल F 6 A 4 कुष्टबंध बिस 16 आधार 16 यह आपके संकेत में हो गए यह अं संख्या हो गई है हम किसी भी संख्या को किसी भी संख्या पेडाली में लिख सकते हैं कि आंगे अब बात करते हैं लोग उधारन के लिए सोले संख्याओं को दसंबलो, ओक्टल, वाइनरी, हेक्सा डेसीमल में नेमने पिकाल लिखा जा सकता है यह आपका दसंबलो हो गया, यह वाइनरी हो गया, ओक्टल और हेक्सा किस तरह लिखे जा सकते हैं सोले संख्याओं जैसे दसंबलों में 0, वाइनरी में भी 0, ओक्तल में 0 को 0, हेकसा में 0, इसमें 1 में 1, वाइनरी में 1, 1, 1, दसंबलों में 2 को 10, दस, 1, 0 लिखेंगे, दस नहीं है, 1, 0 हे, वाइनरी में, 2, 2, 3, 3, 1, 1, 3, 3, ठीक है, देख लेना, इसकी इंसर्ट ले लिजे, संख्या पदितियों का आपस में परिवर्तन, एक पदिती से दूसरी संख्या पदिती में परिवर्तन आवस्तक होता है, क्योंकि उप्योग करता द्वारा input किया गया data दसमलाव संख्या में होता है जिसके बाद computer in input किये गया data को वो संख्या पदिती में बदल देता है जिसमें उसे हो एक digital computer system में एक समय में तीन या चार संख्या पदितीों का परियोग किया जाता है इसी कारण इस संख्या पदितियों को आपस में परीवर्तित कराये जाते हैं विभिन्ने संख्या पदितियों को आपस में परीवर्तित करने की चर्चा आंगे की गई जा दसमलो का अनसंख्या परीवर्तनों में परीवर्तन, दसमलो का बाइनरी में परीवर्तन दसमलो पूरांग को बाइनरी में बदलने के लिए डिमलिकित स्टेप्स का अनुसरन करना होगा स्टेप दसमलो को बाइनरी संख्या में परिवर्थित करने के लिए बाइनरी संख्या की आधार 2 से दसमलो संख्या को भाग देते हैं स्टेप 2 किसमें जो सेश फल आता है उसे दाएं लिक लेते हैं तद से भाग फल आता है उसे फिर से भाग देते हैं तत्प शाल यही कृरिया द्वराते हैं step 3 यहीं कृरिया तब तक चलती रहती है जब तक कि भाग फल सुन नाक हो जाये Step 4. प्राप्त सेस्फलों को नीचे से उपर करम में लिखा जाता है। यही सेस्फल दिये गए दसमलो संख्या के तुल वाईनेरी संख्या है। प्रयापका दसमलो का वाईनेरी में परिवतन। दसमलो विन्दू वाली दसमलो संख्या को वाईनेरी संख्या में बदलने के लिए हम दसमलो संख्या को वाईनेरी के आधार चिन दो से गुडा करते हैं। Step 2, प्राप्त पुडांक को दाई और लिखते हैं तता प्राप्त भिन्दांक को फिर से दो से गुणा करते हैं तत पश्या यही क्रिया दुलाते हैं। Step 3, यह पिक्रिया तब तक चलती है जब तक कि या तो भिन्दांक जीरो रह जाता है या एक्षक स्थानों तक बिट भर जाते हैं। Step 4, पुडांक वाईनेरी विंदू के पश्यात ऊपर से नीचे करम में लिखे जाते हैं। जिस तरह उधारन के लिए दसमलो संक्या को बाईनरी में बदलना। 53, दसमलो अर्शट पचक्तर कुष्टप बंद आधर दस्थ। 53, पुडांक हो रहे और यह आपका भिन्दांक हो रहे। पुडांक भाग 53 का बाईनरी। तृपण में 2, तृपण में 2 का बाग 26, 68 있어 को रहे हैं। चपवीश में 2 झेर, 63 is 0। तिरह में 2 जेरे में 2 का बाग दिया, 33 झेर को रहा हो yhtuje Nah हो रहे 3 में 1, xy 3'west1, इस तरह से बहन जाता हैं। और जो आपका भेन्यांख भाग होता है दसम्लाव के उसे दो इंटू करते हैं वन दो का इंटू इसी तरह करते जाएंगी समीकेंड जो एक आपका बना हुआ था और दो को जोडने पर आपका यह आ जाएगा बाप करते हैं दसम्लाव का ओक्टल में परिवर्त हैं दसम्लाव संख्या को ओक्टल में बदलने की भी थी ठीक उसी पकार होती है जिस पकार दसम्लाव संख्या को बाइनरी में बदलने की होती है अंतर केवल यही होता है जहां दसमलो संख्या को वाइनरी में बदलने के लिए दो से बार बार भाग देते हैं वहीं ओक्टल में बदलने के लिए आठ से बार बार भाग देते हैं आधाल से ठीक प्रेहापका दसमलो का ओक्टल में परिवतन दसमलो बिंदांग को ओक्टल में बदलने के लिए निमलिकित स्टेप का अनुसरन करना है स्टेप दसमलो बिंदु बाली दसमलो संख्या को ओक्टल संख्या में बदलने के लिए हम दसम्लाव संख्या को ओक्टल के आधार पर चिन आठ से गुड़ा करते हैं step 2 step 2 पूड़ांग प्राप पूड़ांग को दाई और लिखते हैं तथा हम भिन्ने को फिर से आठ से भाग देते हैं ततपश्चात यही किरिया तोराते हैं step 3 यह किरिया तब तक चलती है जब तक यह तो भिन्नांग आपकर दस जीरो रह जाता है यह यह एक्छे की स्थानों पर बिट भाज जाते हैं step 4 यह पूडांग ओक्टल बिंदू के भश्चात ऊपर से नीचे क्रम में लिखे जाते हैं ओधारन के लिए देख लीजे दसमलो संख्या का ओक्टन में परिवतन यह आपकी पूडांग हो गई 430 0.0 31 25 यह आपकी भिन्नांग हो गई पूडांग को पहले हम लोग बदलेंगे 4–3 में 8 का भाग दिया फिर 52 में जो बचा उसमें 8 भाग दिया इसी तरह देते रहें सेस को नीचे से उपर क्रम में लिखेंगे यानि कि सेस से बचा था इससी तरह लिखेंगे यह आपका समीकर्णद एक बन गया, बेंडांक बाक का ओक्तम में परिवतन, इसमें गुडा करते रहेंगे आप, क्या करेंगे, गुडा करेंगे, और दोनों समीकाड को जोड़ देंगे, यह जाएगा, अब बात करेंगे हम लोग, दसमलों का हैकसा डेसीमल में परिवतन, दसम्लो संख्या को हेक्साडेसिमल में बदलने की विदी टीक उसी पिकार की होती है जिस पिकार दसम्लो संख्या को वाइनरी में बदलने की होती है अंतर के वल यह होता है कि इसमें दो की जगे 16 से भार भार भाग देते हैं जो आपकी आधार संक्या होती है उसी से भाग देते हैं डसमलों का हेक्साडेसिमल में परिवर्दन डसमलों को हेक्साडेसिमल में बदलने किल्णेमलिकित श्टेप का अनुसर्ण करना होता है क्या है यह यह कि इस टेप गए दसमलों बिंदू वाली दसमलों संक्या को हेक्साडेसिमल संख्या में बदलने के लिए हम दसमलों कि आधार पर आधार चैन सोले से गुणा करते हैं इस टेप दो मैं प्राप्त पूडांग को दाई और्स लिखते और बिननांग को फिर से सोले से भाग देते हैं तत पाश्यात यही क्रिया दोराते हैं स्टेप 3 यही प्रिया तक चलती है जब तक यह तो बिन्नाग जीरो रहे जाता है या एक्चे के स्थानों तक बिट भर जाते हैं step 4 एक्साडेसिमल बिंदू के पश्चाथ उपर से नीचे क्रम में लिखे जाते हैं यह आपका उधारान है कि दसवनलो संख्या को लिखना है यह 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 फूरांग होगे है कि पहले भी हम लोग इस तरह के देख चुके हैं आप लोग देखते रहे हैं स्रयापका वाइनरी बाइनरी का अन संख्या पद्दितियों में परिवर्तन बाइनरी पूडांग का दसमलों में परिवर्तन किसी बाइनरी ट्रंक्या को दसमलों परिडाली में परिवर्तित करने के लिए हम पितेक पिट को उनके इस्थानी हमाल से गुणा करके जोड देते हैं प्राप्त संक्या की वाइनरी का दसमलों में परीवर्तन हो जाता है। वाइनरी का दसमलों में परीवर्तन वाइनरी बिंदू से हम पहले पूडांग की इस्थाने मान दाई और से बाई ओर दसमलों में करमसा 1,2,4,8,16,32,64 आदी होती है। वाइनरी बिंदू से दाई उर अर्था भिन्दांग की बेटों के इस्थानी मान किरमसा 2 की पावन माइनस 1,2 की पावन माइनस 2,2 की पावन माइनस 3 आदी होते हैं अर्था इस तरह है। उधारन के लिए ये बाइनरी संख्या का ध्रमलों में बदलना है, ये पुडा अंक हो गया, ये भिन्दांक हो गया, संक्यत मान अंकों के मान इस्थानिय मान हो गया और बाइनरी रंक्या का मान हो गया, जो आपका विन्नांग है ये विन्नांग होगे जो आपका सेमिकर्ण दो बड़ेगा इस दोनों को जोड़ देना है इसका मन निकल आएगा अब है आपका वाइनरी का ओक्टल में परिवर्त है वाइनरी जो आपकी संख्या है उसका ओक्टल में परिवर्त है चुकि वाइनरी संख्या का अधार दो और ओक्टल संख्या का अधार आठ होता है तो हम जानते हैं कि आठ बराबर टू इन्टू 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 इन्ट सकते हैं वो लगातार तीन बिटों कि पितेक समगु को एक उक्टल संख्या में बदला जा सकता है वाइनरी का उक्टल में परिवतन के लिए निमलिकि सूची का पिरियोग किया जाता है देख लीजे ओक्टल अंग प्रयाम के वाइनरी अंग जीरो के कैसे लिखते हैं वाइनरी में 001, 1 को 001, 7 को 111 इस सूची की सायता कि किसी भी वाइनरी शंख्या को सर्था से ओक्टल में परिवतित किया जाता है इसके लिए निमलिकि स्टेप का अनुसरन करना चाहिए स्टेप 1, दीगई वाइनरी शंख्या के दायोर्स तीन बिटों के समूग बनाते है स्टेप 2, आपसकता पढ़ने को सबसे बाइयोर्स तीन बिट का समूग पूरा करने के लिए सुन अंक बढ़ाए जा सकते है स्टेप 3, ततवश्यात पितेक समूग के अनुसार ओक्टल अंक कमान रखते है प्रयाका, वाइनरी का ओक्टल में परिवर्ता है वाइनरी को ओक्टल में परिवर्तित करने के लिए उपर दी गई सायनी का ही प्रियूग किया जाते है इसके लिए निम्लिकित स्टेप का अनुसरन करें Step 1, दीगेई संख्या में बाईनरी बिंदू की बाईगोर से तीन तीन बिटों की संभू बनाते हैं Step 2, आवस्ता पढ़ने पर सबसे दाईगोर सुन्नंग बढ़ाए जा सकते हैं Step 3, तस्पष्यात पितेग संभू के अनुसार ओक्टलंग का मान रखते हैं उधारन के लिए बाईनिर संख्या का ओक्टल में परिवत इस तरी, तीन बिटों का संभू तीन बिटों की संभू का पूरा करने के लिए सरबात करते हम लोग वाईनरी का हैक्सा में परिवत हैं चुकि वाइनरी संख्या का आधर 2 है तता हेक्साडेसिमल संख्या का आधर 16 है तो हम जानते हैं कि 16 को इस तरह ऐसे लिख लेंगे 2 की पावर 4 पितेक हेक्साडेसिमल अंग को चार वाइनरी अंगों अथाद बिटों में बदल सकते हैं और लगातार चार बिटों के पितेक समों को एक हेक्साडेसिमल संख्या में बदला जा सकता है वाइनरी हेक्साडेसिमल में परिवातन के लिए निम्लिकित सूची का प्रयोग किया जाता है जिसमें सभी हेक्साडेसिमल संख्या के बराबर चार वाइनरी अंग दिये हैं यह आपके हेक्साडेसिमल अंग हो गए वाइनरी अंग 0 को 1 1 0 0 0 1 sorry 0 0 0 0 1 को 0 0 0 1 इस तरह से लिख सकते हैं 8 को आपका इस तरह से 1000 इस सूची की सायता से जो लोग ने उपर देखिये किसी भी वाइनिर शंख्या को सरुता से हेक्साडेसीमल में परिवर्दित किया जा सकता है इसके लिए निमलिकेत आपको स्टेप्स का अनुसरन पालन करना हुआ स्टेप्स दी गई वाइनिर शंख्या की दाइंगोर से 4-4 बिटों की समूग बनाते हैं स्टेप्स दो में आवसकता पढ़ने पर सबसे वाइनगोर सूननंग बढ़ाया जा सकता है स्टेप्स 3 में तत्पष्चाथ पिदेग समूग के इंफ्लार हैक्साडेसिमल का मान रखते हैं फ्रे आपका बाइनरी का हैक्साडेसिमल में परिवर्त हैं बाइनरी को हैक्साडेसिमल में परिवर्तित करने के लिए उपर दी गई साइड ही, दो का ही पिरयोग करते हैं, जो अभी हम लोगों ने देखी थी, इसके लिए निमलिकेत स्टेप का अनुषरन करते हैं, दी गई संख्या बाइयोर से, चार-चार बिटों की समूँ बनाते हैं, इस्टेप दो, आबद सकता पड़ने को सबसे दाई, सबसे दाई और सूरनंग बढ़ाए रहा सकते हैं, तत्पश्यात पिति एक समूग एंजा, हेक्साडेसिमल का मान रखते हैं, उधारन के लिए वाइनरी संख्या का हेक्सा में परिवर्त हैं, वाइन संख्या को हेक्साडेसिमल या ओक्टल में बदलने के लिए पहले इन्हें डेसिवल संख्या में बदलने की बदल कर फिर हेक्साडेसिमल ओक्टल संख्या में बदल सकते हैं, ठीक है, ओक्टल का अन संख्या पदितियों में परिवर्त हैं, ओक्टल का दसमलों में प में गुडा करते हैं कि ऑप्ट्ल का दसमलो में परिवर्त ऑप्ट्ल बिंदू से पहले अर्थाग पूढांग के इस्थानी मान दाइइगोर से बाइइगोर दसमलो में किरमसा वन एट चाउचट पांसो बारेल चारह जार चैनवे आदी होते दाइगोर अर्था बेंडांग कि अंकों के स्थानी इमान कि रमसा, दस की पाव, आट की पावर दो, आट की पावर पर तीन डॉट डॉट आधी होगे, अर्थाथ 0.125, 0.016, 15625 इस तरह से होगे, उधारन के लिए उक्टल संक्या को दसंक्या को दसंक्या में बदल ला, पूडांक, ये आपका पूडांक होगे और दसंब्ला वाली संक्या होगी, संकेत मान, अंकों के मान, इस्तानी इमान, वाइनिरी जन्क्या, इसी तरह आप लोग भिन्नता बाग को जो दसंब्ला में उससे बदल ले, बात करते हैं ओक्टल और बिर्णांग का बाइनरी में परिवतन ओक्टल का बाइनरी में परिवतन अत्यदिक सहरेले इसमें किवल पितिक ओक्टल अंकी के इस्थान पर उसके बराबर तीन बिटों का समभू लिख देते उधारन के लिए संख्या जो आपकी 325 दसमलो 614 का बाइनरी में परिवतन ओक्टल को बाइनरी में बदलने के लिए दीगई संख्या को पहले दसमलो संख्या में बदलते हैं जिसके बाद उसे बाइनरी में बदल सकते हैं फिर आपका ओक्टल संख्या का हेक्साडेसीमल में परिबदन, ओक्टल संख्या को हेक्साडेसीमल संख्या में बदलने के लिए नेमलिकित विदी का प्रयोग करते हैं, दी गई ओक्टल संख्या के वित्यकंग को बाइनरी में बदलते हैं, पुनाहप राप्त बाइनरी संख्या को हेक्साडेसीमल संख्या म बदलो इस तरह कि पहले से बाइनरी में बदलने के लिए एक और बिदी का प्रियोग किया जा सकता है जिसमें ऑक्टल को पहले दसमलों में परिवर्दि किया जाता है हेक्सादेसिमल का अन्न संक्याओं में परिवर्द है यह बदी भी आपकी ठीक उसी प्रिकार होती है जिस प्रिकार वाइनरी का दसमलों में परिवर्द है इसमें दो की जगे सुले की अंकों की बढ़ती हुए क्रम में गुड़ा करते हैं उधारन के लिए hexadecimal दसमलों में परिवर्तन इसी पिकार hexadecimal बिढ़ांग का परिवर्तन भी उसी पिकार कर सकते हैं जिस पिकार binary बिढ़ांग का दसमलों में परिवर्तन करते हैं परंतु दो की जगए आपका 16 का प्रियोग करते हैं इसमें प्रियोग है फिर आपका hexadecimal का binary में प्रिवर्त है hexadecimal का binary में प्रिवर्त है अत्य देख सेरल ले इसमें केबल पिते एक hexadecimal के इस्थान पर उसके बराबर चार विटों का संभूल लिखते थे हैं hexadecimal साथ d7a का binary में परिवत हैं इस तरह इसे इसी परकार hexadecimal को भी binary में बदला जा सकता है फिर आपका hexadecimal संख्या का octal संख्या में परिवत हैं hexadecimal संख्या को octal संख्या में बदलने की निम्लिके 3 steps का प्रियोग करते हैं दी गई दी गई hexadecimal संख्या के पिते कंग को वाइनीड संख्या में बदलो step 2 में बाइनेट पराप्त वाइनीड संख्या को octal संख्या में बदलो उधारन के लिए आपका octal संख्या में बदले गए one day exam में आपके इस तरह के नहीं पूछे जाएंगे क्योंकि ये लेखित में पूछे जाएंगे कोई परीक्चा होती है hexadecimal को octal में बदलने के लिए एक और विदी का प्रियोग किया जा सकता है जिसमें hexadecimal को पहले दसमलों में फिर दसमलों को octal में परीवर्त किया जा सकता है यह आपका पूरा कर रहे हैं तो उसके लिए मत पूर रहेगा कंप्यूटर प्रते एक प्रिकार के करेक्टर जैसे की अलफाबेट वेड़ संक्या या कोई चेन स्टोर कर सकता है इन सभी करेक्टरों के निरूपन के लिए बाइनेर शंक्या पद्धिती पर आधारित एक विसेश प्रिकार के कोड की आवास सकता है जिसे हम लोग कंप्यूटर कोड करते हैं कंप्यूटर कोड वेविन पिकार के होते हैं यसमें से कुछ निम लेके थे हैं क्या है वाइनरी कोड़ेट डैसिमल बीसीडी कोड में पिते गंग को पिश्तुत करने के लिए चार विट्स के समग का प्रियो प्रियाकार की वही सीमा नहीं होती अर्था संक्या चाहिए कितनी भी बड़ी क्याना हो पिते गंग को चार विट्स के समगूर में कंप्यूटर में पिलर्षिट करते हैं तो रहांगी आपका जैसे यह दिया गया है इस तरह से अधियर आपका दूसरा अमेरीकन इस्टेंडर्ड कोड फोर इन्फोर्मेशन इंटरचन इस्टेंडर्ड करेक्टर कोड का प्रियो किसी प्रोगराम दोरा डेटा को इस्टोर करने तथा उसका प्रियोग करने के लिए किया जाता है यह एस सी आई आई कोड को दो पेकार से किब होते हैं यह आपका पहला है यह सेवन बिट इस्टेंडर्ड कोड है जिसमें कारण जिसके कारण खुल साथ दो की पावर साथ बराबर एक सौट्था करेक्टर को निरूपित किया जाता है सेकेंड है यह आट बिट इस्टेंडर्ड कोड है जिसमें दो की पावर आट मतलब 256 पेकार के करेक्टर को निरूपित किया जा सकता है यह एस सी आई आई सेकेंड साथ का बदला हुआ प्यारू किये फ़र है आपका एक्स एस्टेंडर्ड एक्स टेंडर्ड बाइनरी कोड़ेड डेसिमल इंटर चैनल कोड इबी सी डियाई सी में केरेक्टर आट बिट्स के समोग से निरूपित होते हैं इसका प्रियोग किसी भी प्रिकार की कम्पूटर में सोच ना हो कोई श्टोर करने के लिए किया जाता है इसमें 2 की पावर 8 बराबर 256 प्रिकार की करेक्टर को निरूपित किया जा सकता है BCD system IBM Corporation द्वारा विक्सित किया गया था Unicode में data में किसी संकेत को पिष्टूत करने के लिए 16 bits का प्रियोग होता है यह अंग्रीजी के अक्षरों के लाबा किसी भी प्रिकार का विज्ञानिक संकेत अनेक प्रिकार की भासा जी जैसे Chinese Japanese आदी को भी निरूपित करता है Sign bit कप्रियों किसी संक्या की धनात्मक या रेडात्मक होने का संकेत या bit most significant bit कहलाती है तो था संक्या के वाइनिरी निरूपन में सबसे पहली bit है यदि bit 0 हो तो संक्या धनात्मक और यदि bit 1 है तो संक्या आपकी रेडात्मक तो इस तरह आपका था पांचवा चेप्टर data न कम्प्यूटर software के बारे में किसके computer software के बारे महीं है मैं हेलो दोस्तों तौ चली हम लोग बात कर रहे थे computer सामान ग्यान के मारे में तो इसमें अभी तक हम लोग लोग5 चेप्टर आपकी खितम कर चुके यह आपका 6번 चेप्टर है, चेप्टर में बात करेंगे computer software के बारे में याद रखिए हम लोग जितने भी computer सामानिगान से संबंदी चेप्टर आपके खतम करेंगे 13-14 की करीब और जो आपके 20-25 हम लोग mock test लगाएंगे यह सभी complete करने के बाद आपको कहीं और भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी computer सामानिगान के लिए इतना complete है आपके लिए कोई भी परिच्छा होते चाहिए आपकी लिखित में questions आए या object room में सभी solve हो जाएगे याद रखिए computer सामानिगान से संबंदी आपकी एक playlist सूची बनी हुई है complete computer classes के नाम से उसी में इस अभी आपका material डला रहेगा चली हम लोग बात करते हैं computer software के वारे एक computer system अनेक एकाईयों का एक समूव होता है जो एक या अनेक लक्चों की प्राप्ति है तो बनाया जाता है उधारण के लिए प्रियोकसाला भी एक system है जिसका लक्च बिवित प्रकार के सोथ करना तथा जिसकी अनेक एकाईयों विज्ञानिक सोधार्ती और विज्ञानिक उपकरन इत्यादी है इसी पिकार कंप्यूटर भी एक सिस्टम है, जिसका लक्ष बिवित कार की कार करना है तह rooms जिस्की एकाईयां हाइड वियर तथ हैं, सौप्ट वियर हैं सौप्ट वियर सौप्ट्वेर, प्रोग्रामिंग भासा में लिखे गए निर्देशों अर्थात प्रोग्रामों की वह संखलाए जो कम्प्यूटर सिस्टम के कारियों को नियंतित करता है तथा कम्प्यूटर के बिभेन हाडवेरों के बीच समनवय इस्थापित करता है ताकि किसी विशेश कारे को पूरा करने, पूरा किया जा सटी इसका प्रात्मी कुद्देश डेटा को सूछना में परिवर्टित करना है सौप्ट्वेर के निर्देशों के अनुसार ही हाडवेर कारी करता है इसे प्रोग्रामों का समो भी कहते हैं दूसरे सब्दों में हम लोग कहें तो computer में सैट्रों की संख्या में प्रोग्राम होते हैं जो अलग-अलग कार्यों के लिए लिखे जा या बनाये जाते हैं इन सभी प्रोग्रामों के समों को समलेत रूप से software कहा जाता है ठीक है तो अगर लिखेत में पूछ ले कोई आंसर तो आप लोग software की परिवासा लेख सकते हैं अब बात करते हैं software की system, software की प्रिकार software कोन के कार्यों तथा सरचना की आदार पर तो प्रमुक भागों में विभाजित किया जाता है एक आपका system software, दूसरा application software software, प्रोग्रामों का वह समुए जो computer की कार बनाली को नियंतित करता है system software, क्या है system software, computer की आंतरिक कार्यों को नियंतित करता है system software इसमें आपका system management, operating system, device, device, system utilities, disk compression, disk preventer backup utilities, disk cleaners, antivirus यह आपकी system utilities software है पर आपका application software किसी विसे कार को पूरा करने के लिए लिखे या बनाए जाते है सामान उद्देश ही है software, word processor, presentation, space sheet, image editor, बिसे सुद्देश ही है software, इसमें आपका reservation system, attendance system, building system, report card generator, ठीक है? यह आपके software के समगु हो गए, बित्र बात करते हैं system software system software जो program computer के चलाने उसको नियंतित करने उसके विभिन भागों की देखवाल करने तथा उसकी सभी चमताओं का अच्छे से उपियोग करने के लिए लिखे जाते है उनको समलेत रूप से system software कहा जाता है सामानता system software computer के निर्माता द्वारा ही उप लब दिख कराया जाता है बैसे यह कई बैसे यह बाजार में से भी खरीदा जा सकता है computer से हमारा संपग या संबाद system software की मात्यम से ही होता है दूसरे सब्दों में हम लोग कहें तो computer हमेशा system software के नियत्र में ही रहता है जिसकी वज़ाई से हम सीधे computer से अपना संपग नहीं बना सकते हैं बास्तों में system software के बिना computer से सीधा संपग ना मुंकिन है इसलिए system software करता की सुधा के लिए हैं बनाया जाता है system software से हमें बहुत सुधा हो जाती है क्योंकि वह computer को अपने नियंतर में लेकर हमारे द्वारा बताए गए कारेयों को कराने तथा प्रोग्राम को सही सही पालन कराने के दायत अपने उपर ले लेता है system software में बेफ प्रोग्राम सामिल होते हैं जो computer system को नियंतिक करते हैं और उसके विविन भागों की बीच उचित तालमिल बनाकर कारिक कराते हैं कारेयों के आधार पर system software को दो भागों में बहुता जाता है एक system management program दूसरा developing software तो हम लोग बात करते हैं पहले system management program के बारे हैं यह बे प्रोग्राम होते हैं जो system का प्रवंदन करने के काम आते हैं इन प्रोग्रामों ग्राम्स का प्रमुकार input-output तथा memory उप्तियों और प्रोसेसर के विविन कारेयों का प्रवंदन करना है operating system, device drivers तथा system utilities, system management program के प्रोग्राम के प्रोग्राम प्रोग्राम्स operating system इसमें बे प्रोग्राम सामिल होते हैं जो computer के विविन अभयवों के कारेयों को नेतित करते हैं उनमें समनवर इस्थावित करते हैं उन्हें प्रवंदित करते हैं इसका प्रवंग कार उप्योग करता तथा hardware के मत एक समनवर इस्थावित करना है operating system कुछ विविस्थ प्रोग्राम का ऐसा विवस्तित समूँ है जो किसी computer के संपूर्ण क्रिया कलापों को नेतित रखता है यह computer के साधनों के उप्योग पन नजर रखने उन्हें विवस्तित करने में हमारी सहायता करता है operating system आवसक होते पर अन्र प्रोग्राम को चालू करता है विसे सेवाय देने वाले प्रोग्रामों का मसीनी भासा में अनुबाद करता है और उप्योग करता हों की इच्छा के अनुसार आउट्पूट निकाल ले के लिए डेटा का प्रोग्रामों को कारी करने के लिए एक आधार उप्लग्द कराता है उधारन के लिए MS-DOS, Windows, XP 202198, UNIX, Linux, इत्यादी operating system के कुछ आपके उधारन है बात करें operating system की कारियों की तो इसके कारियों में सामलें computer तथा उसके उप्योग करता के भी संबाद इस्थापित करना computer के सभी उपकाड़ों को नियंतन में रखना और उनसे काम लेना उप्योग करता द्वारा दिये गए प्रोग्रामों का पालन कराना सभी प्रोग्रामों के लिए आवसक साधन memory CPU पेंटर आदी उपलब्द कराना उपर बताएगे कारियों में सहाय तूसरे छोटे छोटे कार करना और उनकी व्योस्था करना फ्रयाग का device driver यह एक बिसेश प्रकार का software होता है जो किसी युक्ति की पेचालन को समझाता है यह software किसी युक्ति तथा उप्योग करता कि मत इंटरफेस का कार्य करते हैं किसी भी युक्ति को सुचाओ रूप से चलाने के लिए चाहे तो वो printer, mouse, monitor या key, board ही हुँ, उसके साथ एक driver program जुड़ा होता है एह operator system के निर्देशों को computer के विविन भागों के लिए उनकी भासा में परिवर्दित करता है device drivers निर्देशों का ऐसा समोग होता है जो हमारे computer का परिच्छे उसके जुड़ने वाले hardware से कराते हैं क्या है आपका device driver फिर आपका system utility ये प्रोग्राम computer के रख रखाओ से सम्मनित कार करते हैं ये प्रोग्राम computer के कारेओं को सरल बनाने उसे असुड़ियों से दूर रखने तथा system के विविन सुरक्छा कारेओं के लिए बनाए जाते हैं utility program कई ऐसे कार करते हैं यो computer का उप्रियोग करती समय हमें कराने पड़ते हैं प्रंतु सामान ता उसके साथ ही आते हैं और computer के निर्माता द्वारानी उप्लब्द कराये जाते हैं कुछ utility software निमने आपके disk compassion यह hard disk पर उपस्ति सूचना पर दबाव डालकर उसे संकुचित कर देता है ताकि hard disk पर अधिक से अधिक सूचना इस्टोर की जा सकें यह utility सोयम अपना कार करती है और जरूरी नहीं है कि उप्रियोग करता को इसकी उपस्तिती की जानकारी हो फिर आपका disk fragmenter या computer की hard disk पर विभिन जगों पर विख्रीवी फाइलों को खोजकर उने एक इस्तान पर लाता है इसका प्रियोग फाइलों तथा hard disk की खाली जगे को विवस्तित करने में होता है फिर आपका backup utilities या computer की disk पर उपस्तित सारी सूचनाओं की copy रखता है तथा जरूरत पढ़ने पर कुछ जरूरी फाइल है या पूर्ण hard disk की सामगरी बापस restore कर देता है फिर आपका disk cleaners यह उन फाइलों को डूर्ण कर डिलीट करता है जिनका बहुत समय से उपयोग नहीं हुआ है यह इस पेकार के computer की गति को भी तेज करता है फिर आपका antivirus, scanner and removers यह essay utility program है जिनका प्रियोग computer के virus डूर्ण में उन्हें delete करने में उपयोग होता है फिर आपका application software एप्लीकेशन software उन प्रोग्रामों को कहा जाता है जो हमारे वास्तविक कार कराने के लिए लिखे जाते हैं जिख कार्याल है कि करमचारियों के बीतंकी गड़ना करना, सभी लेंदन तथा खातों का हिसाब किताब रखना, विभिन पिकार की रपोर्ट चापना, श्टॉक की स्थिदिक अवेवर्ण देना, पत्य दस्ताविश तेयार करना, computer वास्ता में इनी कार्यों के लिए प्रोग्राम हमारे द्वान, नियुक्त प्रोग्रामर द्वाला लिखे जाते हैं, हाला कि आज कल ऐसे प्रोग्राम समान तौर पर सबके लिए एक जैसे लिखे हुए भी आते हैं, जैसे रेडी मेड तॉप्ट्वियर, या फिर पैकेज कहा जाता है, एमेस बैर, एमेस एकसल, टेली, कॉलर डरा, पेजमेकर, फोटोसॉप आदी, या आपके एप्लिकेशन के उधारन, सामन ता एप्लिकेशन सौप्ट्वियर भी आपके दो पेकार के होते हैं, पहला है आपका सामान दुप्देश ही है, जो सामान कारेयों के लिए होता है, स परफच सौप्ट्वियर, फ्रोग्रामों का हुआ है समूर्ज नहीं, उप्योग करता अपनी आवस्रक्ता अनुसर, अपने सामान दुद्देशों के पूर्ती के लिए उप्योग में लाते हैं, सामान दुद्देश के सौप्ट्वियर कहलाते हैं, उधारन के लिए ग्रा ग्राफिक्स पिस्तूती करन करता है एस सॉप्ट्वेयर विसेस कारियों से संबंदीत होते हैं परंतु इनका उद्देश केवल सामाने कारिक करने के लिए होता है जिसके कारण एस सॉप्ट्वेयर लगवा घरच्षेत हल संस्ता तथा कारियाल में देनेक रूप से पिणाली ग्राफिक्स वफ्ट्वेयर सब्द संसाधन कुरल डरा पेंट एमस पावरप्राइंट आधी वर्ड प्रोसेसिंग सॉप्ट्वेयर वर्ड प्रोसेसिंग एक बिसेश प्रकार का सॉप्ट्वेयर है जिसकी साहता से टेक्स्ट या दस्तावेश को संचालित किया देंटा जाता हैं यह सॉप्ट्वेयर डोकुमेंट पर्डेक्स सिस्टम के नाप से घ्रस ऑपिद करने वाले मेंटेरियर की के इडितेंग फौर्मेटिंग और पा को सॉप्टिवेयर में बनाएगioèगे दोकुमेंट को बना कर उन्हें वहविच्ष में उपइउक करने के सुरक्चित सेव कर दिया जाता है तथा भवेस्थ में इन डॉकुमेंट में बदलाव किया जा सकता है वर्ड पूरोसे सेंग सॉप्ट्वेर आज की समय में सरवादिर त्रियोंग होने वाले सॉप्ट्वेर हैं उधारन के लिए आप लोग Microsoft Word ले सकते हैं Word Perfect एपल वर्क्स कीवल एपल के लिए है और जो वर्ड परफेक्ट है ये कीवल बेंडो के लिए है ओपन ओफिस वर्ड आती है पर आपका एलेक्टोनिक स्पीड सीट इस सॉप्ट्वेर के द्वारा उप्योग करता है अपने डेटा को रो, कॉलम के रूम में विवस्थित कर सकता है ये रो और कॉलम समुव सामुविक रूप से स्पीड सीट कहलाते है इन सॉप्ट्वेरों में अधिकतर स्पीड सीट बनाने उन्हें सेव, एडिट, फॉर्मिट करने की फीचर होते है उधारन के लिए माइक्रोशॉप्ट, एक्सल, कॉर्ल, क्वाटरोपू, लोटस, एक, डेर्स, दो, तीन, आदी तुर्या फॉर्य हमारा डेटावेस मैनेजमेंट सिस्टम और्गेनाइजड डेटा का ऐसा संग रहे है जिसमें जरूद पढ़ने कर डेटा को एक्सेस, रेटीव, तथा फॉर्मेट किया जा सके डेटावेस मैनेजमेंट सिस्टम कहलाता है इस सॉप्टवेर का का डेटावेस को create, access, और manage करना होता था इस software का प्रियोग करके database में data को चोड़ा जा सकता है सुधारा जा सकता है और delete किया जा सकता है साथ ही साथ data को विवस्तित तथा read team भी किया जा सकता है उधारन के लिए Microsoft Access, Corel Paradox, Lotus Approach फिरह आपका D, Desktop Publishing Software इन software का प्रियोग ग्राफिक डिजाइनरों द्वारा किया जाता है इन software का प्रियोग data भी desktop painting और on screen electronic publishing के लिए किया जाता है उधारन के लिए Quark, X-Space, Adopt, PageMaker, Thread, B2, Corel, DRA, Adi ठीक है ठीक है आपका यहीं देख लिए थे हैं Presentation Software Presentation का अरत होता है अपने विचार, संदेश तथा अन्य सूचना को एक ऐसे सरह रूप में किसी गुरुप के सामने पिश्दूत करना जिससे उस गुरुप को वह सूचना आसानी से समझ आ सके Presentation Software इसी उद्देश के लिए प्रियोग किया जाता है जो सूचना को सिलाइट की रूम में पिदर्सित करता है इसके तीन मुख कारे होते हैं कौन-कौन से हैं यह है एक Test Editor पिदान करता है जो टेक्स्ट को Insert तथा Format करने की अन्मति देता है ग्राफिक चित्तों को Insert तथा अपने हिसाब से बदलने की सुद्दा पिदान करता है सामग्री को पिदर्सित करने के लिए एक सिलाइड सो फिडाली पिदान करता है इस Software का प्रियोग करके उप्योग करता अपनी Presentation को अधिक आकर सकता है उधारन के लिए Microsoft, PowerPoint, Corel, Presentation, इत्यादी फिर बात करते हैं लोग क्या है Graphics Software Graphics Software इस Software कंप्योटर पर बड़ी इमेज में बदलाओ करने और उन्हें सुन्दर बनाने की अन्मति देते हैं इन Software के द्वारा इमेजिस को Retouch, Color Adjust, Enhance, Shadow, Glow जैसे विशेस एफेक्ट्स दिये जा सकते हैं उधारन के लिए Adobe, Photoshop, फिजाब, आदी फिर आपका Multimedia Software Text, Audio, Video, Images, Animation आदी के सायोजन को Multimedia कहते हैं वे Software जो सारी सुब्दाएं पिदान करते हैं Multimedia Software कहलाते हैं अब बात करते हैं हम लोग विशेष्ट उद्देश ही है Software ये Software किसी विशेष उद्देश की पूर्ती हितु बनाए जाते हैं इस विकार से के Software का अधिकांसता किवल एक उद्देश होता है सामान रूप से उपयो किया जाने वाले कुछ बिसिष्ट उद्देश ही Software आपके निमने कौनकों से Inventory Management System & Purchasing System जो आपका Inventory Management System & Purchasing System है इस पिकार के Software अधिकतर चनल, इस्टोरर्स या ऐसे संस्थानों में उपयोग किया जाते हैं जिन में बहुत दिक संसादनों की आवस्थ सकता होती है किसी श्टॉक में उपस्तित बस्तूओं की सूची को Inventory कहते हैं फिर है आपका Payroll Management System आधुनीक समय में लगबग इतिक संस्थान के द्वारा अपने करमचारियों के बेतन तथा अनभत्तों का हिसाब रखने के लिए इस Software का प्रयोग किया जाता है यह Software करमचारियों के बेतन बत्ते इतियादी का हिसाब किताब रखते हैं फिर आपका Hotel Management System होटलों के विविन कारेयों को विवस्थित करना ही Hotel Management कहलाता है इसके अंतरके मार्केटिंग, हाउस, कीपिंग, बिल्डिंग, बिलिंग, एड्मिनिस्टेशन जैसे कारे आते हैं फिर बात करते हैं Reservation System Reservation System या Central Reservation System एक ऐसा Computerized System है जिसके प्रियोग से उपयोग करता है ट्रेन या बायू यादता याद के बारे में विविन जानकारी प्राप्त कर सकता है इसके अत्रिक्ट इस Software के द्वारा ट्रेन या हवाई जहाज आदी में उपलक्त सीटों, बर्तों या टेक्टों के बारे में विविन जानकारियां प्राप्त की जा सकती है रिपोर्ट काइड जन्रेटर इस विकार के Software के प्रियोग विविन इसकूलों या कॉलोजों के Examination विभाग द्वारा विद्ध्यारतियों के परिच्छा पल तियार करने में किया जाता है इस Software विभिन ने गड़ती है गड़नाय करता है और जाज करता है कि विद्ध्यारति अपनी कख्छा की परिच्छा में पास हुआ है या फ्याल Accounting Software एस Software एक SI Application Software है जो विभिन ने खातों के लेंदेन का लेखा जोखा रखता है या Software लेखांकन की चानकारियां रखता है लेखांकन Software कई परिकार के हुथ है दे खाता Software बैंक समाधान का Software बजट प्रबंदन Software पर आपका Building System एक परिकार का Software है जो बिलों की प्रिक्रिया को पूरा करता है यह उन बस्तुओं तथा सेवाओं के मूल की जात करता है जो किसी ग्राहक को पिदान किये जाते हैं ठीए फिर बात कर लेते हैं हम लोग System एवं Application Software में अंतर क्या होता है System Software और यह हैं आपके Application Software Computer System के लिए System Software होना अती आवस्तक है Computer System के लिए Application Software का होना आवस्तक नहीं है System Software को विक्सित करना अधिक जटल होता है Application Software को विक्सित करना जटल नहीं होता है यह Hardware को संचालित कर Application को रन करता है कौन System Software और Application Software यह प्रयोग करता द्वारा दिये गए कारी को ही करता है System Software महेंगे होते हैं Application Software सस्ते होते हैं System Software के Customize नहीं किया जा सकता है Application Software को Customize किया जा सकता है अब हम बात करते हैं Programming भहसाओं को भासाएन Computer एक Machine है तथा हमारी सामान बोल्चाल की भासा भासाओं में लिखे प्रोग्रामों को नहीं समझ सकता है इसलिए Computer के लिए System supported के और विकार की भासाओं में प्रोग्राम लिखे जाते हैं इन भासाओं को programming भासाएं कहते हैं। इन भासाओं की अपनी एक अलग व्याकरण होती है। और प्रोग्राम लेकती समय उनके व्याकरण का पालन करना आवज सके है। आजकल ऐसी सेटरों भासा भासाएं पिछलेत में हैं। इन भासाएं कंप्यूटर और प्रोग्रामर के भी संपग या संबाद बनाते हैं। कंप्यूटर उनके माध्यम से दिये गए निर्देशों को समझकर उनके अनुसार कार करता है। ये निर्दिश इस्पकार दिये जाते हैं कि उनका किरमसा पालन करने से कोई कार पूरा हो जाए प्रोग्रामिंग भासाओं को तीन प्रमुक भावों में विभाजित किया गया है निम्न इस्तरिये भासा, मद्द इस्तरिये भासाएं और उच्छ इस्तरिये भासाएं तो हम लोग सबसे पहले बात करते हैं निम्न इस्तरिये भासाओं के बारे में Low-Level Language निमने इस तरी ये भासाइं कंप्यूटर की आंतरिक कारपिणाली के अनसार बनाई जाती हैं तथा ऐसी भासाओं में लिखे गए प्रोग्रामों के पालन करने की गति अधिक होती है क्यों कोई कंप्यूटर उसके नियदेशों का सीधे ही पालन कर सकता है इनके दो प्रमुक को धारने मसीनी भासाएं और असेंबली भासाएं मसीनी भासाएं ये भासा के बल वाइनरी अंकों जीरो या पन से बनी होती है फिते कंप्यूटर के लिए उसकी अलग मसीनी भासा होती है मसीनी भासा का फिरियोग पित्थम पीड़ी के कंप्यूटरों में किया जाता था तथा इन में तुटियों का पता लगाना पुरुने ठीक करना लगवग असंबव होता था फिरयाव की असेंबली भासा ये भासा पूरी तरह मसीनी भासाओं पर आधारित होती है फरन्तु इन में जीरो और बन की सिंखलाओं के स्थान पर अंग्रेजी के अक्षरों के और कुछ गिने चुने सब्दों के कोड के रूम में फुर्यव किया जाता है इन भासाओं में लेखे करें प्रोग्रामों में तुटी का पता लगाना तथा उन्हें ठीक करना सरल होता है फिरयाव की मद्ध इस्तरिये भासा है भासा निमने इस्तरिये तथा उच्छ इस्तरिये भासाओं के मद्ध पुलका कारे करती है सी भासा को मद्द स्थरिये भासा कहा जाता है क्योंकि इसमें उच्छ स्थरिये तथा निमने स्थरिये दोनों भासाओं के गुड होते हैं यहीं बात कर लेते हैं में लिंकर जब बास्तवी भासा में लिखे प्रोग्राम को मसीनी भासा में अनुवादित किया जाता है तो इस पर प्रिकार प्राप्त होने वाले आउटपुट को आउबजेक्ट प्रोग्राम या आउबजेक्ट फाइल कहा जाता है जिसके बाद linker नामक program सभी object फाइल गुमिलाकर एक वास्तविक executable फाइल बना देता है फिर यह आपका loader क्या है loader loader एक पिकार का system software है जो किसी executable program को man memory में load करने का कारिक करता है यह एक निर्देसों की सिंखला होती है जो program को hard disk या floppy से memory में फेचती है यह operation system का वह हिसा है जो disk पर फड़ी executable फाइल को man memory पर लोड करता है और इसका क्रियान बन सुरूं करता है ठीक है यह आपका loader फिर बात करते हैं हम लोग उच्चिस तर यह बहाता है यह बहाता है computer की आंतरिक कारपिणाली पर आधारित नहीं होती इन भासाओं में अंग्रीजी के कुछ चुने हुए सब्दों साधारन गड़ित में परियोग किया जाने वाले चिन्नों का परियोग किया जाता है इनकी तुटियों का पता लगाना और ठीक करना सरल होता है किन्त इन भासाओं में लिखे प्रोग्राम को मसीनी भासा में compiler या interpreter के द्वारा अनुबादित कराया जाना आवस्सक होता है फरे आपकी कुछ उच्चे स्तरिये भासाएं उनके अनुपियोग यानि की प्रियोग यह आपकी भासाओं जब इनका अविस्कार हुआ तब और डवलपर अनुपियोग के छेत और प्रकिती तो बात करते हैं होड ट्रेंड फॉर्मूला ट्रांसलेशन उननिस संतावन में आई प्रोग्राम मरस की एक समोव ने बैल प्रेयोग साला में विक्सित किया था इसे इसका प्रेयो है गड़िच चेत के लिए विसे इसका केल्कुलेशन के लिए प्रकिती इसकी कंपाइट कंपाइट तो यह आपकी एल्गोल्ड एल्गोरिथ्मिक लेंगोज यह आपकी उननिस सो अन्ठावन में डवलपर था इसका यूरोपियन तथा अमेरिकी कंप्यूट इसकी प्रकिती है कंपाइल्ड फिर आपकी लिस्ट प्रोसेसिंग यह आपकी 1969 में इसके डवलपर थे जॉन मरकाल्थी ने एमाइटी इस्टिट्यूट में विक्सित किया था इसका प्रेयोग है इसकी प्रकिति की बात करने तो कंपाइल्ड और इंटर्प्रेटेड इसकी प्रकिति है इसके डवलपर थे ग्रेस उपन ने विक्सित किया था इसका प्रेयोग होता है बिजनेस परपरज के लिए इसकी प्रकिति है कंपाइल्ड त्रे आपकी बेसिक बिगनर आल परपरस सिंबॉलिक इंट्रोक्षन कोड उन्नीस सो 64 में आई इसके जो अभिस्कारक थे या डवलपर जौन सी खेमनी और इक कोटज ने डर्ट माउट कॉलिड निव हैमिस्फायर में विक्सित किया थे इसका प्रेयोग सिक्षड कारी के लिए किया जाता है इसकी प्रकिति है इंटर प्रेटेड प्रेयापकी पासकल 1970 में यह च्छड कारी के लिए होता है यह आपकी कंपाइल्ट प्रकिति की है इसका प्रेयोग सिस्टम प्रोग्रामिक लिए होता है यहापकी प्रकिति की है C++ 1983 में आई बजार ने 2 steps steps ने बेल प्रियोग साले में बिक्सित किया था इसे इसका यह उप्योग system objective program के लिए होता है इसकी प्रक्किति की बात के ने तो compiled प्रक्किति की है पर आपकी जाबा 1995 में आई इसकी अविस्कारा क्या developer थी आपकी gems ghostling ने Sun Microsystem में बिक्सित किया था इसका प्रेव internet आधाजित प्रोग्राम के लिए प्रोग्राम के छित में होता है इसकी प्रक्किति की बात करें तो compiled और interpreted इसकी प्रक्किति है अब बात करते हैं हम लोग भासा अनुबादक language translators यह ऐसे प्रोग्राम है जो विविन प्रोग्रामिंग भासाओं में लिखे गए प्रोग्राम का अनुबाद कंप्यूटर की मसीनी भासा में करते हैं यह अनुबाद कराना इसलिए आवस्तक होता है कि कोई कंपूटर के बल अपनी मसीनी भासा में लिखे कोई प्रोग्राम का ही पालन कर सकता है। भासा अनुबाद को कुमुकता तेन सेडियों में बाटा जाता है। पहला है आपका असेम्लर। यह एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो असेम्ली भासा में लिखे के किसी प्रोग्राम को पढ़ता और उसका अनुबाद मसीनी भासा में कर देता है। असेम्ली भासा के प्रोग्राम को सौर्श प्रोग्राम कहा जाता है। इसका मसीनी भास में अनुबाद करने के बाद जो परोग्राम प्राप्त होता है, उसे objective प्रोग्राम कहते हैं. तो है आपका compiler, यह एक ऐसा प्रोग्राम है, जो किसी programmer द्वारा उचिस्तरीय programming भास में लिखे गए source प्रोग्राम का अनुबाद मसीनी भास में करते हैं. Compiler Source Program के पितेक कथन या निर्देशों का अनवाद करके उसे मसीनी भासा के निर्देशों में बदल देता है पितेक उचस्तरिय भासा के लिए एक अलग Compiler की आवसकता होती है फिरे आपका Interpreter Interpreter किसी पिरोग्रामर द्वारा उचस्तरिय प्रोग्रामिंग भासा में लेखे गए Source Program का अनवाद मसीनी भासा में करता है परन्तु यह एक बार में Source Program के केवल एक कथन को मसीनी भासा में अनवाद करता है और उसका पालन कराता है इसका पालन हो जाने की बादि, वह सौस्ट प्रोग्राम के अलग कतन का मसीनी भासा में अनभात करता है मुलता Compiler और Interpreter का कार समान होता है अंतर इनमें किवल इतना है, कि Compiler जहां Objective प्रोग्राम बनाता है, वह लोड़ा प्रोग्राम बनाता है कि अपने इस तरह लिखते हैं इस तरह बदल जाता है कुछ आप यह पॉइंट दिए गए हूँ विजुवल बेसिक एक इंटर प्रिटिड भासा है थार्म वेर यह हाड़ वेर और सौप्वेर का सयोजन होता है उधारन के लिए रॉम प्रॉम फ्री वेर यह अधिकांस ता कॉपिराइट्ट सौप्वेर होते हैं इस सौप्वेर इनके बनाने बाले बालों के दुआरा बिना किसी सुल के उपलब्द कराए जाते हैं उधारन के लिए इनसे टेंट मेसेजिंग गूगल टूल बारा दी सीउडो कोड यह एक प्रोग्रामिंग भासा नहीं है किन्तु किसी प्रोग्राम को समझने का अनुप्चारिक तरीका है दूसरे सब्दों में सीउडो कोड किसी कथन है या एक से अधी कथनों का एक समगु है जो प्रोग्राम में निर्देशों के किरियार्मन का क्रम से पालन कराता है लूपिंग लूपिंग एक प्रिकार का कंट्रॉल इस्टेक्चर जो किसी प्रोग्राम में किसी विशेष इस्तिती को बारबार दोराता है विशेष यह ठाए आपका छड़त्वा चैप्टर कंपूटर सौप्ट्वियर क्छ एच कर लोग बात करें वी और अपरेक्टेंग के बारे आप झालो मुल्ुन अब आपका computer जो आपके software हैं उनके बारे में हम लोगोंने जाना था आज बात करेंगे साथवे चैप्टर के बारे में operating system operating system को देखेंगे याद रखिए जितने भी आपके चैप्टर हैं खतम होने की बाद 25 से 30 हम लोग mock test लगाएंगे वो सभी mock test आपके one day exam के लिए objective room में रहेंगे जिससे आपके one day exam clear हो सकेंगे और याद रखिए इतना complete होने के बाद आपको computer सामानियान के लिए कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी ठीक है तो चली हम लोग जानते हैं operating system operating system कुछ विशेश प्रोगरामों का ऐसा विवस्ति समूवें जो किसी computer के संपूर किरिया कलापों को नेंतित करता है या computer के साधनों के उप्योग पर नजह रखने और विवस्तित करने में हमारी साहता करता है operating system आवस्तिक होने पर अन प्रोगरामों को चालू करता है बास्ता में है उप्योग करता और computer के hardware के बीच interface का काम करता है operating system की परिवासाएं याद रखिए अगर पूँच लेता है तो आप उपर दीगे उसे भी लेख सकते हैं या फिर साथ में इन्हें भी लेख सकते हैं operating system प्रिवासाएं निमने operating system एक ऐसा software प्रोग्रामों का समूँ है जो मानव application software और computer hardware की भी संबाद इस्थावित करता है operating system एक ऐसा प्रोग्राम है जो computer के विविन अंगों को निर्देश देता है कि किस पेकार से processing क्या कार्ग सफल होगा operating system एक ऐसा software है जो user और computer hardware की वीच एक माध्यम interface की तरह किभाती कार्ग करता है operating system की आखिर कार्ग क्या क्या होते हैं उन्हें भी देख लेते हैं operating system computer के सफल संचालन की विक्रिया में एक मात्पून भूमिका अधा करता है इसके प्रमुक्र कार चार प्रोसेसिंग प्रवंदन computer के central processing unit के प्रवंदन का कार operating system ही करता है यह प्रवंदन इस विकार से होता है कि सभी प्रोग्राम एक एक करके निस्पादित होते हैं operating system सभी प्रोग्रामों के समों को CPU के लिए बीभाजित करत देता है फ्रेह आपका memory, memory प्रवंदन, memory management, प्रोग्राम के सभल निस्पादन के लिए operating system, memory प्रवंदन का अत्यन्थी माथफोन कारिक रता है जिसके अंतरकत computer memory में कुछ इस्थान सुरक्षित रखे जाते हैं जिनका विभाजन प्रोग्राम के मद्ध किया जाता है साथ ही यह भी ध्यान में रखा जाता है कि प्रोग्राम की memory को memory के अलग-अलग स्थान प्राप्त हो सके किसी भी प्रोग्राम को input और output समय करते समय आकड़ों एवन सूचनाओं को अपने निधार स्थान में संगहीत करने का कार भी ऑप्रेटिम सिस्टम यह करता है ठीक है आँगे बात करते हैं ऑप्रेटिम सिस्टम के कारियों में सामयल है input-output यह ती प्रवंदन डेटा को input unit से पढ़कर memory में उचे तिस्थान फर संगहीत करने एवन प्राप्त पईडामों को memory में output unit तब पहुचाने का कार भी ऑप्रेटिम सिस्टम का ही होता है फ्रोग्राम लेकते समय computer को के बल यह बताया जाता है कि हमें क्या input करना है और क्या output लेना है बागी कारें ऑप्रेटिम सिस्टम ही करता है प्रेया आपका file पे बंदन ओप्रेटिम सिस्टम फाइलों को एक सु वेवस्थे ढंग से किसी डायरेक्ट्री में संगहीत करने की सुविधा पिदान करता है किसी प्रोग्राम के निश्वादान की समय इसे secondary memory से पढ़कर primary memory में डालने का कार भी आपका operating system यह करता है कुछ आपके पॉइंट है नहीं भी जान ले रहा है समझत हाड़वेर संसाधनों की छमता की परयाप्त उपयों को सुनिश्चित करने ही तू ऑपरेटिंग सिस्टम एक साधन प्रवंधन की बाती कारे करता है हाड़वेर की छमता का समझत उपयों सुनिश्चित करना भी आपरेटिंग सिस्टम का ही कार है हाड़वेर आपरेटिंग सिस्टम उपयों करता को एक आसान सा इंटरफेस पिदान करता है ताकि वह कंप्यूटर का प्रयों सरलता पूर्वक कर सके कंप्योटर पर कार करने वाली उप्योकरता का लेखा जुखा विवस्तित करने का कार भी ओप्रेटिंग सिस्टम ही करता है एवं इस बात का ध्यान रखता है कि उप्योकरता ने कितने समय के लिए कंप्योटर पर कारिक किया है अब बात करते हैं ओपरेटिंग सिस्टम के जो पिकार हैं उन्हें भी देख लिए थे बैच प्रोसेसिंग ओपरेटिंग सिस्टम इस पिकार के ओपरेटिंग सिस्टम में एक पिकार के सभी कारेओं को एक बैच के रूम में संगर्टित करके साथ क्रियानवेट किया जाता है इस कार के लिए बैच मोनीटर सौप्टवेयर का प्रयोग किया जाता है इस पिकार के ओपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग ऐसी कारियों के लिए किया जाता है जिन में उप्यो करता कि हर्स्तचेग की आवस्कता नहीं होती इन ओपरेटिंग सिस्टम में किसी प्रोग्राम के क्रियानमेन के लिए कंप्यूटर के सभी संसाधन उपलब दे रहते हैं इसलिए समस्त प्रवंदन की आवसकता नहीं होती है यह ओपरेटिंग सिस्टम संख्यात्मक विसलेशन, विलपेंटिंग, पेरोल आधी में उप्योग किये जाते हैं वेज प्रोसेसिंग ओपरेटिंग सिस्टम यह आपके संख्यात्मक विसलेशन, विलपेंटिंग और पेरोल आधी में उप्योग होते हैं फिर है आपका single user operating system इस पेकार के operating system में एक बार में किवल एक को प्योग करता कोई कारी करने की अनमती होती है यह संबन्द अधिक प्रियोग यह आपका सबसे अधिक प्रियोग किया जाने वाला operating system है उधारन के लिए windows 95, NT या फिर 2000 फिर तीसरा आपका multi user operating system multi user operating system एक समय में एक से अधिक उप्योग करता को कारी करने की अनमती देता है यह operating system सभी उप्योग करता के मत संतुलन वना कर रखता है प्रियोग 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 की संसाधन समंधी जरूरतों को पूरा करते हैं साथी साथ यह इस बात की भी निगरानी करता है कि किसी एक उप्योग करता के साथ होने वाली समस्या दूसरे उप्योग करता पर प्रिभाव ना डाले यह operating system कंप्योटर के संसाधनों का सर्वाधिक उप्योग प्रियोग करता है उधारन के लिए यूनिक्स वी एमेस आती है फिर है आपका सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम सिंगल टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम में एक समयर में किबल एक प्रोग्राम ही चलाया जा सकता है उधारन के लिए पॉम कंप्योटर में प्रियोग किया जाने वाला कंप्योटर सिस्टम है फिर बात करते हैं हम लोग मल्टी टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम यह आपकी ऑपरेटिंग सिस्टम की विकार हैं मल्टी टास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम मैं एक समय में एक से अधिक कारियों को संपन करने की चंता होती है इसे मैं उपयोग करता है आसानी से दो कारियों के मत स्वीच कर सकता है Multitasking Operating System को दो भागों में बिवाजित किया गया है पहला है आपका Premiative Operating System इस पकार के Operating System को कई Computer Program, Programs तथा Hardware, Device से Share करते हैं तथा इनका उपयोग करते हैं यह अपने समस्त Computation Time को कारियों के मत बाठती था है तथा एक पूर्व ने रहा दे मापदन्ड के आधार पर ही किसी नई कारिका निस्पादन फूर्व कार के निस्पादन रोग कर भी प्यारम हो जाते हैं उधारन की OS to Windows 95 NT आधी फिर है आपका Co-operative Multitasking Operating System या Multitasking का एक सलतम डोग होता है इस Operating System में एक प्रोग्राम तब तक CPU का प्योग करता है जब तक कि उसे आवस्चता होती है यदि कोई प्रोग्राम CPU का प्रियोग नहीं कर रहा है तो वह दूसरे प्रोग्राम को आइस्थाई रोप से CPU को प्रोग्राम करने की अर्मति देता है पुरधारन के लिए MSC OS MSBINLO 3X आधी फिरे आपका टाइम सेरिंग ओपरेटिंग सिस्टम इस प्रिकार के ओपरेटिंग सिस्टम में एक साथ एक से अधिक उप्योग करता यद प्रोग्राम कंप्यूटर के संसाधनों का उप्योग करते हैं इस कारे में कंप्यूटर अपने संसाधनों का प्रियोग है तू पितिक उप्योग करता यद प्रोग्राम को समय का एक छोटा भाग आवंटित करता है यदि कोई उप्योग करता है या प्रोग्राम किसी संसाधन का प्रियोग करता है तो दूसरा उप्योग करता है या प्रोग्राम उस संसाधन के प्रियोग भीतियों पितिक्चा करता है लेकिन यह समय एतना छोटा होता है कि अंगले उपयो करता या प्रोग्राम की कोई यह मैसूस नहीं होने दिता है कि उसने पितिक्छा की है उपयो करता का यह समझता है कि वह एक मात उपयो करता है जो computer का प्रियोग कर रहा है उधारन की रूम में हम लोग Manframe Computer जिसमें एक समय में एक ही कम्प्यूटर पर एक से यथिक उप्योग करता कार करते हैं लेकिन फिर भी पितेक बिर्टी यही समझता है कि वह एक मात उप्योग करता है इस पिकार के Operating System में समय प्रवंदन की आवस्थता होती है इस Operating System में Memory का सही प्रवंद आवस्थता है क्योंगी कई प्रोग्राम एक साथ मुक मेमोरी में उपस्तित होती है इस विवस्था में सभी प्रोग्राम Time Slice की आदार पर मुक मेमोरी में बारी-बारी से लाए जाते है तता Time Slice पूर होने पर Memory में बेद दिये जाते है इस पर क्रिया को स्विपिंग कहते है यदि किसी प्रोग्राम के संपन होने में Time Slice से अधिक समय लगता है तो उसे रोग कर अन्य प्रोग्राम क्रिया नवित किया जाता है फिर है आपका Real Time Operating System यह आपके सभी Real Operating System के प्रिकार है साथवा क्या है Real Time Operating System Real Time Operating System एक ऐसा Multitasking Operating System होता है जिसमें Real Time Application का क्रिया नवित किया जाता है जैसे एरक्राफ्ट में प्रियोग होने वाला Autopilot Mechanism इसमें एक प्रोग्राम के Output को दूसरे प्रोग्राम के Output की तरह प्रियोग किया जा सकता है इस कारण पहले प्रोग्राम के क्रियानवर में देरी से दूसरे प्रोग्राम का क्रियानवर और पईडाम रोक जाता है Real Time Operating System में किसी भी दिये गए कारी को पूरा करने की एक डेडलाइन दी गई होती है तथा इसी निर्धारी समय में उस कार को पूरा करना होता है Real Time Operating System में दो भागों में बाटा गया है Hard Real Time System ये सिस्टम किसी मतपूर कारी को समय पर पूरा करने की गारंटी देता है समय पर कारी पूरा ना होने की स्किति में प्रोग्राम का निश्पादन फैल हो जाता है उधारन के लिए Aircraft Control Systems Face Makers दूसरा है आपका Soft Real Time System इस सिस्टम में भी किसी कारी को पूरा करने के लिए एक Deadline दी जाती है किन्तु इस पकार कि ये सिस्टम में कारी का निश्पादन Deadline से पहले और बाद में भी पूरा हो सकता है परन्तु इस सिस्टी में कारी का निश्पादन फैल नहीं होता है अब बात करते हैं कुछ आपके मात्पूर्ण ऑपरेटिंग सिस्टम है उन्हें भी देख लेते हैं यूनिक्स यहां के ऑपरेटिंग सिस्टम की गधारन है यूनिक्स यूनिक्स एक मल्टी टास्किंग बमल्टी उप्यों करता ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसे वर्स उन्नी सो नंत्तर में विक्सित किया था इसे वर्स उन्नी सो तेत्तर में सी भासा में लिखा गया था किंतु प्यारम में से असेम्ली भासा में लिखा गया था इसे वर्स उन्नी सो नंत्तर में AT&T well प्रयोक साला में विक्सित किया गया था इसका पूरा नाम Unipelacus Information Computer System इस Operating System को Server तथा Work Station दोनों में प्रयोक किया जा सकता है इसमें Data प्रवंदन का कार Kernel द्वारा होता है इस Operating System को Install बस Setup करना कठीन होता है किन्तु इस Operating System में कि Install होने पर Computer की चम्ता बहुत बढ़ जाती है तो यह था आपका Unix फिर है आपका Linux Linux यह Operating जो आपका यह है Operating सिस्टम 1991 में लाइन्स टॉर्बॉल्ड द्वारा विक्सित किया गया था इसका प्रियोक मुक्ता सर्वर के लिए होता है यह Operating System उनिस उनिक्स पर आला रहे थे हैं यह एक Open Source Software है तो यह सभी पिकार के Computer पर चल सकते हैं आपकी Linux फर है आपका इस Operating System का विकास Sun Micro सिस्टम द्वारा 1993 में किया गया था किन्तु बाद में वर्ष 2010 में इस Company को Oracle Corporation के द्वारा अधीगित कर लिया गया जिसके बाद इस Solaris को Oracle Solaris के नाम से जाने जाना लगा इस Operating System, System Management तथा Network के कारेओं के लिए सरवादिक उप्यप्त है बात करते हैं भारत Operating System Solutions इस Operating System को CDAC Center for Development of Advanced Computing द्वारा अब इक्सित किया गया इस Open Source Software है इस Operating System को बिसेश तोर पर भारतिय चेत्रों में रियोग करने के लिए बनाए गया है GNU Linux Version 5.0 इस Operating System का सबसे नमीनतन संस्क्रण है तो यह आपका MS-DOS यह एक Single User Operating System है यह Microsoft द्वारा विक्सित Operating System था यह एक Non-Graphical Command Line Operating System है यह Operating System User Friendly नहीं होता है क्योंकि इसमें Command याद रखनी होती है यह अब DOS जान्दा प्रियोग में नहीं आता है क्योंकि यह Graphical सुपधा बिदान नहीं करता है फर यह आपका MS-Bindow यह Microsoft द्वारा विक्सित Graphical User Interface OS है इसके विविन संस्केंट जैसे बिंडोज 95, 98, XV, Vista, आदी बाजार में उपलपते हैं यह एक User Friendly Operating System है इसमें कार करना अतिन्त सरल्वी है बोटिंग बोटिंग क्या होता है कम्पूटर को Start या फिर Restart करने करने की फिक्रिया को क्या कहते है बोटिंग बास्ता में बोटिंग वए पिक्रिया है जब Operating System हाट बिस्ट के से कम्पूटर की रेम में लोड होता है बोटिंग के पिकार क्या है बोटिंग दो पिकार की होती Warm Booting और Cold Booting जब कम्पूटर को Start किया जाता है तो उसे Cold Booting जब पहले सही Start कम्पूटर को Restart करते हैं तो उसे Warm Booting कहा जाता है यह परिवासाय कई बार पहुंच लेता है अब बात करते हैं हम लोग Mobile Operating System के बारे में कम्पूटर के अतरिक्त Operating System मोबाइल में भी प्रियुक दिजाते हैं इस पिकार Smartphone, Tablets और Digital Mobile उक्तियों में प्रियुक्त होने पाली Operating System Mobile Operating System कहलाते हैं Mobile Operating System में Mobile उक्तियों के साथ-साथ इसके विमेन फीचर्स को भी नियनतित करता हैं कुछ Mobile Operating System का वेवरन निम लिखी थे पहला है आपका Android Android इस Operating System को Google द्वारा 2007 में पिस्तित किया गये थे यह Linux परादारित Operating System है इसे पिरमो क्रूप से टच इसकी मोबाइल हों जैसे टैबलेट स्मार्टफोन आदील के लिए बनाए गया Android का नमीनतर संस्कार्ण किट कैट जैसे जनवड़ी 2014 में पिस्तित किया गया फिर है आपका Sambian यह Operating System Sambian Limited के द्वारा पिस्तित किया गया यह स्मार्टफोन के लिए डिजैन किया गया Open Source Operating System है इसका प्रियोग Motorola, Sony, Nokia, Samsung आदी कंपिनियों के विवर्ण सेटों में किया जाता रहा है फ्रेया, iOS यह Apple Information के द्वारा निर्मित एक बहुत लोग पिलिए Operating System है इसका प्रियोग मुक्रूव से एपल के iPhone, iPod, iPad इत्यादी में किया जाता है फ्रेयाक का Black Valley क्या है BlackBerry यह सबसे सुरक्षित माने जाने वाला Operating System है जिसका प्रियोग BlackBerry Company के द्वारा BlackBerry phones में किया जाता है यह WEP 1.2 को भी सपोर्ट करता है इसका निवींतर ससकन BlackBerry 10 है फ्रेया आपका MS-DOS MS-DOS का पूर्ण रूप है Microsoft Disk Operating System क्यारम में MS-DOS Operating System 86-DOS कहलाता था जुलाई 1981 में Microsoft Company ने 86-86-DOS मोर के सारे साइट राइट्स IBM से खरीद लिए और इसका नाम परिवर्दित करकी MS-DOS रखती है तथा इसमें कुछ मात्पून परिवतन किये गए और एक नया डिस्क डारेक्टरी एस्ट्रेक्चर बनाएगे जिसमें फाइल से सम्दित सूचनाय अपडेट की गई है यह है एक सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कमांड लाइन इंटरफेस पर आधारित्री है कुछ आपके मुक्यकार है जो MS-DOS को आधिर देकर कराये जा सकते हैं निमलिकेत हैं कौन-कौन से हैं नई फाइलें बनाना पुरानी फाइलों को हटाना फाइलों की नाम रखना सभी फाइलों को सूची बनाना यह है आपके इसके कुछ M-DOS के कुछ कार कमांड लाइन इंटरफेस कमांड लाइन इंटरफेस कमांड लाइन इंटरफेस में computer या software के साथ commands के द्वारा interface किया जाता है MSKEE की ही तरह CLI में भी cable text आधारिक commands के द्वारा यह computer को निदिश्ट दिये जाते हैं इसे character user interface भी कहा जाता है command line का प्रियोग करने की बाद कारण इसे command line interface कहा जाता है command line computer को की display screen पर एक ऐसी जगह होती है जिसमें user के द्वारा निर्देश type किये जाते हैं अर्थात यह computer और user के मत एक ऐसा interface होता है जिसमें input और output keyword text के रूम में होता है अब बात कर लेते हैं जो dots है इसकी सरचना की बारे में structure of DOS इस operating system तथा computer के भी समनवाई इस्थापित करने के लिए नेमलिकित प्रोग्रामों की आवसकता होती है boot record यह operating system को man memory में लोड करता है यह MS-DOS का मुक्र प्रोग्राम है फ़रे आपका input output system यह प्रोग्राम प्रोग्रामों तथा hardware के बीच interface विदान करता है फ़रे आपका ms-dos.sys प्रोग्राम यह प्रोग्राम रोटिन तथा data table का ऐसा समोग होता है जो उच्चिस तरी प्रोग्राम प्रोग्राम करता है जैसे उधारन के लिए application प्रोग्राम फ़रे आपका command.com प्रोग्राम का यह उप्योग करता को निर्देशों का समूग पिदान करता है जो उप्योग करता को file प्रबंधन आदी की सुविधा पिदान करता है कुछ आपके conferring.sys और टो एकसे डॉट बेट तथा files आपके computer को commands को set करने के लिए बातावन पिदान करती है extension waveram dot exe executable files dot com command files dot web batch files dot doc document file dot txt text file dot prg program files dot o br वियार ओवरलेस.sys system file.config.sys यह आपके system को command से के एड़ेस्ट करती है जो आपकी auto exca.bet यह file automatically command line में execute हो जाती है जब system को on किया जाता है अब बात करते हैं ms-dos commands ms-dos में इतिक काम के लिए एक business command होता है जिसका एक निश्चित नाम भी होता है बास्ताव में command उन छोटे-छोटे प्रोग्रामों का नाम है जो कुछ निश्चित कामों को कराने के लिए लिखी गए ही लिखी गए ms-dos command दो प्रेकार की होती है कौन-कौन सी है पहली आपकी internal command यह ऐसी command होती है है जो ms-dos की मुक्ष फाइल कमांड्स प्रोसेसर में पहले ही इस्टोर होती है इन कमांड्स के द्वारा हम मैं रूट की डारेक्टरीज और फाइल्स देख सकते हैं कुछ इंटर्नल कमांड्स आपकी डेट टाइम वरी सुरी बार वर बॉल डी आई आर कॉपी आपकी एक्स्टर्नल कमांड्स यह ऐसी कमांड्स होती है जो कंप्यूटर की मुक मेमोरी में और लब्द नहीं रहती है बलकि अलग प्रोग्राम फाइलों के रूम में डेस्क पर स्ट ट्रिप डिस्ट कॉपी आदी या की कुछ मुख नीए गया उनके प्रयोग यह बेस वह और व्रीओ जैसे देट पी सी में सैट की हुई मुख ताद तारी देखने पर और बदलने के लिए तायम पी सी में सेट किया हुआ शमय देखने एम बदलने के लिए CLS, इसकीन पर दिखाएगे सूचनाओं को मिटाने के लिए DIR, किसी डायरेक्टरी में सामिल फाइलों एवं उप डायरेक्टरी की सूची देखने के लिए CD, करंट डायरेक्टरी देखने के लिए Copy, किसी फाइल की copy करने के लिए R, E, N, किसी फाइल का नाम परिवर्थित करने के लिए, फरे आपका D, E, L, क्या है, D, E, L, किसी फाइल को disk या floppy से हटाने के लिए, फरे एमडी, डारेक्टरी या उपडारेक्टरी बनाने के लिए, R, D, किसी डारेक्टरी को हटाने के लिए, टाइब, किसी फाइल को content देखने के लिए, format, किसी नई या पुरानी फिलोपी को MS-DOS पर कारी करने के लिए, तेयार करने के लिए, path, P, A, T, H, किसी एग्जी क्यूटिव, डारेक्टरी या फाइल का पथ जानने के लिए, edit, साधारने अक्चरों, अंगों, तता बिसेश चिन्नों से बनी, फाइल तेयार करने या उसे सुधारने के लिए, print, किसी फाइल को छापने के लिए, x copy, किसी डारेक्टरी में इस्तित, op directory, एबंग उसकी फाइलों की नकल करने के लिए, erase, एक या एक से जान्दा फाइलों को हटाने के लिए, बर, b, er, संसकन की सूचना देखने के लिए, sort, sort किसी फाइल के डेटा को आरो ही तथा आरो ही क्रम में बदलने के लिए, c, h, k, d, s, k, active disk की position को चेक करने के लिए, disk copy या disk के contents को किसी दूसरी target disk में copy करने के लिए, move, किसी फाइल को एक disk से दूसरी disk में तथा एक साथ एक बात से दूसरे बात में shift करने के लिए इसका प्रियोग करते हैं, कुछ आपके पॉइंट दिये गए, इनने भी जान लेना, open source software, ऐसा software होता है, जिसका source code मुप्त या बहुत कम धनरासी में सभी के लिए उपलप्त होता है, इस पेकार के software source के source code में आसानी से बदलाओ किये जा सकते हैं, operating system द्वारां सीधे handle नहीं किये जाने वाले, अधिकांस कारें जैसे की disk compassion, disk fragmentation, आधी utility software की मदद के लिए किये जाते हैं, करनल, operating system का वायभाव जो CPU में होने वाले कारियों को निर्दे से करता है, तो यह था आपका साथवा चेप्टर, क्या था, operating system, आठवे चेप्टर में हम लोग बात करेंगे, Microsoft, Windows के बारे में, ठीक है, नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थी, computer science के बारे में, computer सामान ज्ञान के बारे में, तो इसमें अभी तक हम लोग, साथ चेप्टर आपके खतम कर चुके, साथवा चेप्टर था आपका, operating system, इस चेप्टर में बात करेंगे हम लोग, Microsoft, Windows के बारे में, याद रुखिए, फिर से याद दिला दिता हूँ आपको, कि ये सभी आपके 14-15 चेप्टर हैं, ये सभी complete करने के बाद, और 25 से 30 mock test भी हम लोग लगाएंगे, ये सभी complete करने के बाद, आपको computer सामानियान के लिए, कहीं भी बटकने की जरूरत नहीं पड़ेगे, इतना काफी है आपकी, कोई भी परिच्छा हो पर चाहें, ठीक है? तो पिर चाहे लिकित में हो, और चाहे वो object room में हो, सभी questions आपसे solve हो जाएंगे, तो याद रखिए, जितने भी आपके chapter खतम होते जा रहे हैं, जो भी आपका material लहेगा, वो सभी आपको एक ही जगे मिल जाएंगे, complete computer class के नाम से जो आपकी playlist सूची है, उसी में डले हुए तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं, Microsoft Windows Microsoft Windows का पूरा नाम, Microsoft Wide Interactive Network Development for Office Work Solution Microsoft Windows, Personal Computer के लिए, Microsoft द्वारा विक्सित ऑपरेटिंग सिस्टम है, Microsoft के संस्थापक, Bill Gates और Paul Allen है अब objective room में आपका जैसे SSC हो गया, या कोई state level का हो गया है, पोलिस हो गया, फिर SI का हो गया, तो उसमें objective room में कैसे पहुचेगा, कि Microsoft के संस्थापक कौन थे तो आप बता सकते हैं, Bill Gates और Paul Allen विसके लगभग 90% कंपर्शनल, कंप्यूटर में Microsoft, Windows, Operating System उपयोग हो रहा है या Graphical User Interface, Multitasking, Virtual Memory की सुविधा देता है अज बाब करते हैं, लोग, Windows बिंडोज, बिंडोज 32 या फिर 64 बिट, Multitasking Operating System है जिसकी सुरुवात 1985 में, MS-DOS पर रन करने वाले एक Operating Environment System की रूम में कोई थी Microsoft Windows का पित्थम सुथन्द संस्क्रण, आपका 1.0, 20 नवंबर 1985 में अप आया जिसे Interface Manager की नाम से जाना जाता था परंतु Microsoft की Marketing पिरमुक, Roland, Hanson ने Windows नाम का सुझाओ दिया जो उप्भोकताओं को जाना आकर से लगा फिरे आपका MS Windows की संस्क्रण MS Windows की कुछ मुक संस्क्रण नहीं लिके थे Windows NT Windows NT Microsoft द्वारा बनाए गया Operating System का परिवार है जो बर्स 1993 में पृस्तुत हुआ था या विसेस रूप से उप्योग करताओं की मदद के लिए Network Work Station चमताओं पर बेहतर नेंतन की पेशकास के लिए बनाए गया था यहीं बात कर लेते हैं Interface या दो Computer के बीच संचार इस्थापित करने की सुझधा या तकनीक है दो Network नेटवर्कों या टर्मिनल और नेटवर्क के बीच संचार इस्थापित करने की सुझधा को Network Interface कहते हैं फिर है आपका Graphical User Interface यह Computer तथा उपयोग करता की बीच तस्वीर और रिखाचित के माध्यम से अंतर संबन्द इस्थापित करने की पिक्तिरिया है जिसकी प्रयोग में पढ़ने लिखने या याद रखने की नियूंतम आवस्थता होती है या उपयोग करता को सरलता तथा पिरभावी रूप से संबाद इस्थापित करने में सहायता करता है सरप्पित हम Gerox Corporation नामक कंपनी ने GEY पर आधारिज Gerox इस्टार नामक कंप्यूटर का भिकास किया है आगे बात करते हैं बिंडोज जो आपकी एंटी की विसिश्थाइन निमने है यह उच्छ तरी यह भाचा पर आधारित है यह DOS, बिंडोज 3 और विंडोज 32 के एप्लिकेशन रन करने में सक्चम है यह 32 बिंडोज एप्लिकेशन है यह प्रीमेटिब मल्टी टास्किंग का प्रयोग करता है यह उच्छ इस्थिरता और सुरक्षा पिदान करता है फिर है आपका बिंडोज 95 बिंडोज 95 बिंडोज 95 एप ग्राफिकल युजा इंटरफेस आधारित ओपरेटिंग सिस्थम है यह आपकी 24 अगस्त 1995 को माइक्रोज़ोप्ट द्वारा जारी किया गया बिंडोज 95 या 95 की विसेशता है निम्न है यह 32 बिट ओपरेटिंग सिस्थम है जिसमें कम से कम इंटेल 386 चिप की जरूरत है यह सेल्फ कंटेंड ओपरेटिंग सिस्थम है जो डॉस का बिल्ट इन और सुद्रा हुआ बर्जन है यह GUI को सपोर्ट करता है यह FAT 32 फाइल सिस्थम बहुपिदर्शन बेब टीवी और इंटरनेट एक्स फिलेवरर को सपोर्ट करता है फिरे आपका बिंडोज 98 अंठाउनवे बिंडोज 98 माइक्रो सॉप्ट द्वारा 25 जून 1998 को रिलीज किया गया ग्रापिकल ओपरेटिंग सिस्थम है बिंडोज 98 की ओपरेटिंग सिस्थम में कुछ सुधारों के बाद बिंडोज 98S को 5 माई 1998 को रिलीज किया गया बिंडोज 98 या 98 की पहले संस्क्रण में प्रोग्रामिंग की कई तुटिया थी लेकिन बाद में जो संस्क्रण आया बिंडोज 98 के दूसरी संस्क्रण में संस्कर्ण में इन तुटियों को सुझा लिया गया था बात करते हैं बिंडोज 98 की जो बेसिश्टा हैं उनके बारे में या इंटरनेट एक्सक्रोरल 4.01 का समर्थन करता है या आउटलोग एक्सप्रेस और फ्रेंट पेज पर इनफोर्मेशन देखनेवाद आदान पिदान की यह सिस्टम को तेजी से स्टार्ट अप का बस सट डाउन करने और बेटर फाइल मेनेजमेंट की सुभिधा पिदान करता है या इनफोर्सल सीरियल बस USB को सपोर्ट करता है इसमें एंटल 80486DX2 या फिर 6666 मेगाहर्ट का प्रोसेसर होते है यह बिंडोज ड्राइबर मॉडल का उप्योग करने बाला पहला ओपरेटिंग सिस्टम है इसमें FAT 32 कंवर्टर यूटिलिटी है जो बिना फॉर्मिट करें FAT 32 ड्राइब को FAT 16 ड्राइब में परिवर्थित करती है तो रहे हैं आपका बिंडोज मे कहलाने बाली बिंडोज मिलेनियन, बिलेनियम एडिशन बिंडोज 95 और 98 की सक्सेसर है फर्स 2000 में पिस्तुत किया गया था है यह इतिहासिक प्रोग्रामिक तुटियों से ग्रस्त है जिसकी बज़ाज से घरेलू उप्योग करताओं को निरासा हो सकती है जो आपकी बिंडोज M.E. है इसकी बिसेशताय निमने यह इंटरनेट एक्सफिलोरर 5.5 बिंडोज मेडिया पिलियर 7 बेसिक एडिटिंग के लिए नई बिंडोज मूबी मेपकाल सॉप्वेयर की सुवधा पिदान करता है इसमें कुछ फीचर्स के साथ ग्राफिकल यूजर्स इंटरफेस की को अपडेट किया गया है बिंडोज M.E. फीचर के साथ आप अपने कंप्यूटर को रिस्टोर कर सकते हैं यह एक CPU यह फिर S.S.P.32 बिट इंटेल X86 कंप्यूटर के लिए बनाए गया यह आठ याउस से जाना CPU का समर्थन करता है इसकी निवनतम इंटर्नल मेमोरी 64 MB और अधिकतम 4 GB है इसमें आपके बहु भासी उपेव करता इंटरफेस पिस्तुत करता है अब आपका पूच लेगी विंडो 98 क्या है अंठाउन में क्या है तो आप यतने यह परिभासा लेग सकते हैं और यह इसकी विस्ताइं लेग सकते हैं और जो हम लोग मॉक टेस्ट लगाएंगे और अबजिक्टी रूम में वो आपके वन डेग जाम के लिए हो जाएंगे तो इसमें आपका दोनों कबर हो जाएगा फिर बात करते हैं विंडो विंडोज 2000 या माइक्रोसोफ विंडोज एन टी लाइन के ओपरेटिंग सिस्टम का हिस्सा है 17 फरवरी 2000 रेली जुगा था है विंडोज 2000 क्लाइंट और सर्वर कंप्यूटर का इस्तिमाल के लिए एक ओपरेटिंग सिस्टम है विंडोज 2000 के 40 संसकर्ण जारी किये गए बेवसाइक सर्वर, उननत सर्वर और डेटा सेंटर सर्वर ठीक है बात कर लेते हैं विंडोज जो आपकी 2000 है इसकी विसेश्ता है या कई सिस्टम यूटिलिटीज जैसे माइक्रोसॉप प्रवंदन, कंसॉल और मानक पिढाली पिसासन को संगहित करता है विंडोज 2008 में विंडोज एंटी 5.0 गोसित की गई थी इसमें सक्रिय निर्देशी का सेभा बिदान करने की चम्ता, वित्रित फाइल सिस्टम और फॉल्ट, रिडन्टेड, रिडन्टेंड, स्टोरेज बॉलिम, जैसी अतरिक सुब्ध हैं यह एंटी कर्नेल और इंटर्फिस फीचर्स पर बना हुआ है विंडोज 2000 टिर त्रयाब का विंडोज बिष्टा यह घर और ब्यापार में पेयोग किये जाने वाले डेस्टॉप, लैप्टॉप, टेबलेट, पीसी और मेडिया सेंटर पीसी सेहत निजी कंप्यूटर पर इस्तिमाल के लिए माइक्रो सॉप्ट द्वारा बनाये गए एक ऑपरेक्टिंग सिस्टम है 30 जनवरी 2007 को दुनिया बर में जारी किया गया विंडोज बिष्टा की विसिच्टा है निमने इसमें नमीनतम ग्राफिकल यूजर, इंटर्फिस और एरो दस से सेलिया इसमें एक्छामचार कुछ भी खर्च करने के लिए इन इस्टॉंट, सरच नामक फीचर बदलती हुई नेटवर्किंग, आडियो, प्रेंट और पेदर्सन पिडाली हो विंडोज डीविडी, सहत नए मल्टिमीडिया, ओकरन्ट सामिले हैं आपकी फिर आगती है आपकी बिंडोज सेविन बिंडोज सेविन माइक्रोसोप्ट द्वारा फर्शनल कम्प्यूटर के लिए निर्मित बिंडोज ओपरेटिंग सिस्टम की सिंखला का एक सरफ पिछले संसकन है बिंडोज सेविन आपकी जो है ये 22 जुलाई 2009 को निर्माड के लिए जारी किया गया और 22 अक्टूबर 2009 को आमतरों को पर उपलब्द किया गया यह ओपरेटिंग सिस्टम कम्प्यूटर को स्टॉप्ट विरेयों को नियंतित करने और महत्पूर्ण टास्कों को करने की अनमती पिदान करता है विंडोज सेविन की जो आपकी विसिष्टा है उन्हें भी देख लीते हैं इसमें बराबर बराबर दो विंडोज एरो स्नैप फीचर की साहस्ता से देखिए जा सकते हैं USB डिवाइसों की सीग पहचान ही तो डिवाइस इस्टेज भी है हॉम ग्रोप्स के माद्यम से नेटवर्किंग में सुधार उन्नत श्टार्ट अप और स्लीब और रिजीयूम पिदर्शन नौटिपिकेशन का उपियो करता अकाउंट के माद्यम से कस्टमाईज जेशन सिस्टम मैंटेनेंस बेकप्स टेवल सूटिंग और अन्ने हिद्व एक्शन सेंटर की वेवस्ता भी है इसमें फिर आता है आपका बिंडोज एक्सपी माइक्रोसप्ट बिंडोज एक्सपी खासतोर पर हम हॉम कम्प्यूटर और बड़ी औरगिनाजिशन के लिए डेजाइन की गई है यह माइक्रोसप्ट द्वारा 25 अक्टूबर 2001 में जारी किया गया बिंडोज एक्सपी में के दो लोग पी ये बरजन बिंडोज एक्सपी हॉम एडिशन और बिंडोज एक्सपी प्रोफेशनल दो आपके इसके बरजन है बिंडोज एक्सपी की बिसेश्ताओं की बाद करें हम लोग तो बिंडोज एक्सपी साउंड कार्ड, cd-rom drive, cd-rom, sorry, dvd-rom drive, speaker, headphone आधी को सपोर्ट करती है बिंडोज एक्सपी में मेडिया, center editions record करने, tv सुदोग देखने, dvd देखने और music सुनने वाले अत्रिक्त multimedia feature हैं इसमें इसमें विवेन उपयोग करता अपनी सुतंत प्रोफाइल के साथ कार कर सकते हैं इसमें सुधार bga, bga या उच परिवासित video adapter और monitor सामिल है आपका फिराती है आपकी विंडोज 8 विंडोज 8 माइक्रोसोप्ट द्वारां फिस्तुत उपयुक्त सेंखला का नवीनतम रोप है वर्ष 2011 में Consumer Electronics 100 के द्वारां, Microsoft के द्वारां विंडोज 8 के निर्माड की बावत अधिकरित गोशना कर दी गई थी तदूपरांद इस operating system को उत्पादन हितु 1 अगस्त 2012 को पिस्तुत किया गया और जन साधान के लिए आपका 26 सप्टूबर 2012 को जारी किया गया बिंडोज 8 की हम लोग बिसेश्ताओं की बात करें तो बिंडोज 8 से सुसज्जित कम्प्यूटर ओन करने पर 10 सेकेंड में सुरू हो जाता है फ़र्षनल कम्प्यूटर का स्मार्ट फॉन या टेवलेट की बाती प्रियोक संभव है इस ओप्रेटिंग सिस्टम में टच स्कीन की सुविधा भी है फाइल एक्स्विलोरल में कमार्ट बार के इस्थान पर रिबन का समार्वी है फाइल ओप्रेटिंग बॉक्सेस को अधिक उच्ची किया गया एक त्री बिमिये ग्राफिक्स सपोर्ट कर सकता है आपकी विंडो टैने भी आ चुकी है इसकी विस्ते इसनाओ की बात करें हम लोग तो विंडो टैन है जो इसमें सायद दी गई चलिए चली बता देते हैं आप लोगों को ठीक है इसमें दी गई होई तो आंगे देख लेंगे अगर नहीं दी गई होगी तो सुन लीजे बिंडो टैन पर्सनल कंप्यूटर, टैबलेट, एंबेड़ेट डिवाइस और इंटर नेट ओफ तिंग्स डिवाइस के लिए माइक्रो सॉफ्ट ओपरेटिंग सिस्टम है माइक्रो सॉफ्ट ने बिंडो टैन को जुलाई 2015 में बिंडो टैन के फॉलो अप के रूम में जारी किया कम्पनी ने कहा कि एक उत्तरा दीकारी के रूम में एक नया पूर बिक्सित ओपरेटिंग सिस्टम जारी करने की बजाए निरंतर दिता में बिंडो टैन को अपडेट करेगा तो याद रखना है जुलाई 2015 में आपकी बिंडो टैन आई ठीव यहां कुछ पॉइंट दिये गए यह भी याद रखना है पूँच लेते हैं ग्राफिकल यूजर इंटरफेस ओपयोग करता और इलेक्टोनिक ओपकरण के बीच प्रभावी और आसान इंटरफेस पिदान करता है अबजिक्ट लिंकिंग और एंबेडिंग यह माइक्रोसॉप्ट द्वारे विक्सित एक ऐसी निजी तकनीकी है जो दस्ताबेज़ों और अन बस्तुमों को जोडने और एंबेडिंग करने की अन्मती पिदान करती है कंप्यूटर को पुना अरम करने के लिए तरल, फिलस, अल्ट, फिलस, डेल की का प्यरयोग किया जाता है कंप्यूटर को सट डाउन करने के लिए पहले स्टार्ट ब negro, फिल क्लेक करेंगे फिर सट डाउन की सेलेक्ट करेंगे ठीक इस सौट की है आपकी बात कर लेंगे एक बार हम लोग सौट की के बारे में भी ठीक है Windows 8.1 Windows 8 का जो 8 है इसका नमींतन संस्क्राइण है Microsoft के चेर्मेन आपकी Will Gates है ठीक है याद रखना है अब बात करना है हमें desktop देखाओगा आप देखिए यह आपकी desktop की सरचना मुझे लगता है कि अभी भी आपका Windows 8 ही 8.1 है जो Windows 8 का नहा संस करने वही सबसे जाना यूज होती है फिराल मैं भी 8.1 यूज करता हूँ desktop जब computer system में booting की पिकरिया संपन हो जाती है तब जो screen हमारे सामने दिखती है वह हमारे लिए desktop कहलाती है यह सभी प्रोग्रामों तथा उन पर पहुँचने के लिए आवसक नेदेशों की पेश्ट भूमी है desktop की पेश्ट भूमी का wallpaper कहती है computer screen पर blank करने वाली पिती को cursor कहती है icon program से जुड़ा short कटचित होता है जो desktop पर होता है जिस पर double click करने पर program run होता है या फिर file खुलती है आगे बात करते है desktop की प्रमुक अब है अब निम लेकेते है icon icon क्या है icon icon छोटा सा graphic photo है जो किसी भी program के क्रियानमन का पिती ने दित करता है जब हम mouse द्वारा इस icon पर click करते है तो इससे सम्मंदित प्रोग्राम प्रोग्राम आपका क्रियानमन हो जाता है इनका प्रियोग विंडो बाता बैन में होता है इसके द्वारा program file तथा फोल्डर को desktop पर दसाया जाता है तथा इनके नीचे program file यह फोल्डर का नाम लिखा जाता है यह icon प्रोग्राम के क्रियानमन के लिए shortcut होते है desktop पर कुछ महत्रपूर आइकन निमने पहले आपका my computer यह computer में संखेत सभी सूचनाओं को पिदरसित करता है इसमें hard disk की भाग document फोल्डरों removable disk drive जैसे आपकी फिलोपी disk होगे cd होगे dvd आदी फ्रेंटर्स और दूसरे system अनुपयों के icon होते हैं इसमें इसमें सभी program या तथा software का backup भी संगेत होता है फिर है आपका recycle bin जब हम किसी file अत्वा फोल्डर को delete करते हैं तो आप recycle bin में चला जाता है recycle bin से हम उन file या फोल्डरों को उनके सही स्थान पर वापस restore कर सकते हैं फरंतु यदि recycle bin को खाली कर दिया जाए तो उन file या फोल्डरों को वापस restore नहीं किया जा सकता है जैसे हम लोग computer से कोई cheat डिलीर करते हैं तो वो आपका recycle bin में चला जाता है और अगर हम चाहें तो उसे दुवारा अपने computer में restore करके लाएज जा सकता है लेकर अगर आप recycle bin है इससे open करके उसमें से सब को delete कर देते हैं तो फिर आपके पास दुवा कोई option नहीं बच्चता है उन्हें पाने का फिर हमारा my network pledge pledge message इसके अंतर नेटवर्क कनेक्शन दर्शाय जाता है माई डॉकुमेंट यह computer के hard drive में एक business folder है जिसका उप्यूब करता है अपने personal document संगीर या फिर चित को store करने के लिए करता है फिर आता है आपका टास्क बार टास्क बार डेस्टॉप के नीचे एक पथली पट्टी होती है जिसके वाई चोर पर start button तथा दाई चोर पर घड़ी रहती है टास्क बार पर गड़ी की तरफ कुछ और छोटे छोटे आइकन रहते हैं जिन्हें हम लोग कोई launch कहते हैं टास्क बार के दाएं उप्चोर को नौटी पे किसंस एरिया भी कहते हैं यह एरिया कई प्रोग्राम प्रोग्राम के आइकन computer setting pen drive sound id के आइकन भी दरसाता है प्रोग्राम का एक बटन टास्क बार के मद्ध भाग में आ जाता है देख लीजिए एक बार आप लोग जैसे आपका ये डेस्क्टॉप हो गए सरजना यह आपका start टास्क बार है यह आपका start menu है यह यह आपका start बटन है यह आपका desktop screen display है यह आपकी digital books हो गई है यह आपकी घड़ी हो गई है यह आपके word document हो गए file खुली हुए यह आपका recycle इस तरह का होता है आइकन ठीक है फिर बात करते हैं हम लोग start menu टास्क बार की बाएकोने पर start button होता है जिस पर click करके start menu खुलता है इस menu में कई option होते हैं जैसे प्रोग्राम फेवरीट फेवरीट डोकुमेंट settings search help run long off और turn off या फिर सट्डाउं प्रोग्राम या कंप्यूटर में installed सभी प्रोग्राम की सूची दखाता है फेवरीट या book market बेपेजों का समोग होता है तो यह आपका documents यह हाल ही में खोले गए document की सूची दखाता है setting इसमें control panel जिसमें आपका end remove program and new hardware modem आधी जैसे आइकन होते हैं फ्रेंटर टास्क वार आधी आते हैं फिर आपका find find में basis file या तथा folder को search करने के लिए प्रियोग किया जाता है log off वर्तमान उपयोग करता का सत्त समाप्त कर दीता है परन्तु नई उपयोग करता के log on करने के लिए computer को खुला छोड़ दीता है फिर आपका turn off computer को shut down या restart करने के लिए प्रियोग किया जाता है विंडो विंडो खुले हुए दस्तावेज कारिगरम या folder को पिदर्शित करता है आप एक ही समय में कई विंडो को एक साथ पिदर्शित कर सकते हैं इन विंडो का आकार और इस्थान आप अपने अनुरूप तै कर सकते हैं वि विंडो ख के सबसे उपर उपर इस तेच चेति पत्टी है इस पर चालू प्रोग्राम का नाम लिखा होता है इस पत्टी की दाहने तरफ तीन चोटे चोटे बटन होते है पहला बटन आपका नियुन्थम बटन होता है जिस से विंडो को की स्कीन को हटा देता है करना करता रहता है दूसरा बटन आपका अधिकतम रिश्टोर होता है मैग मैग जी माई जी टीक है यह बटन उप्योग करता है को बिंडो को पूर्ण स्क्रीन या छोटा स्क्रीन करने की सुभिधा देता है तीसरा बटन आपका किलोज बटन होता है ia कि इस बटन का परकलेक करने की बिंडू को बंद कर दिया जाता है мі फिर आपका इसकॉल बार या बिंडो में पेदरसे सुचना का आकार बिंडो की आकार से बड़ा हो तो सुचना को उपर नीचे या दाइभाएँ करने कलिए सकॉल बार का प्योग करते है विंडो के दाहने तरफ उर्द्वाधर तथा नीचे की तरफ छेते इस्कॉल बार होता है फ़र आपका मेनू बार टाइटल बार के तुरंट नीचे मेनू बार होता है जिसमें कई प्रोग्राम, फायल, विकल्पों या आदेशों की सूची बनी रहती है इसमें से किसी एक का चैन करोषकारी को किरियानवी किया जा सकता है मेनू बार के कुछ मुख बेकल्पे, फायल, नीउ ओपन के लॉज, सेब एज प्रेंट आदी एडिट में अंडू कट कॉपी पेस्ट, वियू में टूल बार, प्रेंट लेयाउट आदी, हेल्प मेनू में प्रेउक्त संकीतों की बात करें तो यह आपका त्रभो額 हो गया, मेनू के बेकल्पे सामने चोटा सा त्रभोज सम मेनू या कैस्केडिंग मेनू को दरसाता है इस तरह एका ड़ट-डोट, इसे कहते हैं, ellipsis यह दरसाता है कि इस बिकल्प को सक्रिये करने पर एक डायलोग बॉक्स आएगा dot यह दरसाता है आपका उपलब्द बिकल्पों में से केवल एक को ही चुना जा सकता है check mark यह बिकल्प का सक्रिये होना दरसाता है ग्रे बिकल्प या बिकल्प का सक्रिय ना होना दर्षाता है इन बिकल्पों को padded command भी कहते हैं हम लोग तो रहें आपके menu दो पिकार के होते हैं पॉल या drop down menu किसी बिसाय को click करने पर या menu menu उस बिसाय के नीचे पिदसित होता है pull up menu किसी बिसाई को click करने पर या उस बिसाई की ऊपर पिदर सित होता है किसी भी menu पर mouse बारा click करने या alt key के साथ बिकल्ब का पहला अच्छल दबाने पर उस menu को खोला जा सकता है फिर आपका dialogue box या software तथा प्रयोग करता के बीच वारता लाव इस्तापित करता है इसमें बटन या तथा भिन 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 पेकार के बिकल्ब रहते हैं जिसके द्वारा किसी बिसेश कमांड या फिर टास्क को पूरा कर सकते हैं सामाननिता डायलोग box को दर्साता है संख्यागु दर्साता है इस box के title बार में box का नाम किलोज या फिर help बटन होता है डायलोग box में निमलिके तत्थ होते हैं ओके ओके कैंसल एपलाई टेप चेक बोक्स ओप्शन कॉम्बो बोक्स टेक्स्ट डॉप डाउन लिस्ट बोक्स और स्पीन बोक्स फिर आता है आपका विंडोज के इंतर के उपी होगी प्रोग्राम नोटपेड यह एक साधाने टेक्स्ट है एडिटर है इसमें किबल टेक्स्ट लिखा जाता है नोटपेड फाइल का फाइल एक्स्टेंशन डॉट टी एक्स्टी इसे निम्ले के तरीके से खोला जासा गिलैक श्टार्ट फर पिरूग्राम्स एसे स्वरीच नोटपेड फिर आपका वर्ड पेड या विंडोज के इंतर का दूसरा वर्ड फ्रोसेसर है जो नोटबुक के से कुछ अधिक उन्नत है इसमें फ्रांट्स रं तत्हां चित्त की की भी सुविधा है इसका फाइल एक्स्टेंशन डॉट र्टी एफ है इसमें निम्ले के तरीके से खोला जा सकता है स्टार्ट के लिए स्टार्ट पर करेंगे फिरूग्राम्स एस से रिज एस सीरीज वर्ड फेड फिर आपता है प्रेंट या ड्राइंग बनाने या डिजिटल चित्रों को एडिट करने के लिए इस्तेमाल होने वाला ड्राइंग प्रोग्राम है प्रेंट फाइल का एक्स्टेंशन बी एम पी या फिर पी एन जी है इसे आप लोग निमली के तरीके से खोल सकते है खिल्क,श्टार्ट,प्रो ग्राइफ एस्सिस्वरीज,प्रेंट फिर आपका केल्कुलेटर यह एक प्रोग्राम है जिसके वारा साधरन ततम बिज्यानि गरना की जाती है इसे निमली के तरीके से से आप लोग खोल सकते हैं, Start Click, Program, SC Series, Calculator, फिर आपका Media Player, Windows Media Player एक Interface है, जिसके द्वारे Digital Media, फाइलों को पिले विवस्थित किया जाता है, इसे निमले के तरीके से आप लोग खोल सकते हैं, Start Program, SC Series, Entertainment, Entertainment, Windows Media, Player, फिर आता है आपका Game, Windows के साथ कई मनुरंजब खेल भी आते हैं, जैसे Spider, Spider, Solid, Toy, Finball, आदी, इसे निमले के तरीके से आप लोग खोल सकते हैं, Start Click, Program, और Games, फिर है आपका File और Folder, File की बात लोग हम लोग बात करें, तो File Secondary Memory पर Store Data का संगरह होता है, बिंडोज में फाइलें डेटा स्टोर करने की बुन्यादी का है, उप्योग करता द्वारा एक फाइल या दस्तावीच को दिया का नाम File Name होता है, सभी फाइलें File Extension से बिदर्सित की जाते हैं, File Extension का रियूप फाइल की प्रेकार की पहिश्चान के लिए किया जाते हैं, अब क्या होता है, John Information Protocol, यह एक application है, जो फाइलों को Compress करने की अनुमती देता है, फिर आपकी Executable File, एक एसी फाइल है, जिसका प्रेयोग विभिन कारियों को करने के लिए किया जाते है, एक जीक्यूटेबल फाइल पड़ी नहीं जा सकती, क्योंकि यह है, Compiled होती है, एक IBM, Compatible, Computer पर Common Executable File, .bat.com.exe, फिर आता है आपका, Folder, Folder Digital File System में एक आवासी Container है, जिसमें फाइलों और अन्न फोल्डरों को के समूग को रखा जाता है, तथा IGT किया जाता है, एक फोल्डर के अंदर कई सारे सब फोल्डर बनाए जा सकते हैं, जो कई फाइलों तथा अन्न सब फोल्डरों को संगीत करने में सक्चम होते हैं, वो पेव करता है अपनी फाइलों तथा फोल्डरों को एकसेस करने, तथा उनको विवस्थित करने के लिए विविन लाइबरीयों का प्रियों कर सकता है कुछ विशेश पेकार की लाइबरीयों निमलेके थे आपकी कौन कौन सी है Document Library या Bad Processing Document Speed Seat, Presentation या फिर Untext Document को विवस्थित करने के लिए प्रियों कर जाती है यह My Document folders में संगीत होती है फिर आपकी Picture Library यह Digital चित्रों को विवस्थित करने के लिए प्रोग्राम की जाती है Default रोग से यह Picture Folder में सेव होती है फिर आपकी Music Library यह Digital Music जैसे Songs आधी को विवस्थित करने के लिए प्रयोग की जाती है Default रोग से यह Music Library फोल्डर में सेव होती है वीडियो लाइबरेरी या वीडियो की वीडियो क्लिप रेकॉर्डिंग आधी को विवस्तित करने के लिए प्रयोग की जाती है डिपॉर्ट रूप से या माई वीडियो क्लिडर में सेव रहती है ठीक है यह होगे आपका माइक्रोसॉप्ट बिंडोज माइक्रोसॉप्ट बिंडोज की बारे में आंगे हम लोग बात करेंगे माइक्रोसॉप्ट ऑफिस की बारे में माइक्रोसॉप्ट ऑफिस नवस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे कंप्यूटर सामानियान के बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग आठ चेप्टर आपके कितम कर चुके हैं आठवा चेप्टर था आपका Microsoft Windows के बारे में आज बात करेंगे हम लोग Microsoft Office के बारे में यह आपका 9 चेप्टर है याद रखिए आपके यह होंगे कम से गम 13 से 14 चेप्टर होंगे आपके computer सामानियान के इसके बाद 25 से 30 हम लोग mock test लगाएंगे जो आपके one day exam के होंगे यह सब ही complete करने के बाद आपको computer science के लिए computer सामानियान के लिए कहीं भटकने की जरुवयत नहीं पड़ेगी इतना material आपके लिए काफी है और इतने से आपका कोई भी परिख्चा में फिर चाहे लेखित रूप में हो फिर चाहे objective रूप में हो दोनों questions आपके solo जाएंगे दोनों तरह के टीक है तो बात करते हैं Microsoft Office आखिर Microsoft Office है क्या Microsoft Office का विसकार वर्स 1988 में Microsoft Company अमेरिका ने किया था मुख रूप से यह एक package है जो विभिन पेकार के software के संगठन से बना है इस software किसी कार्या लाए या पर किसी स्कूल आदी में विसेस रूप से प्रियोग किया जाता है इसलिए इसका नाम MS Office भी है MS Office के पिथम सस्कार्ण 1990 में मुख रूप से तीन software जोड़े गई थे जो क्रम साथ थे आपके MS Bird, MS PowerPoint, MS Excel बाद मेरिंड में सुधार करके कुछ software जैसे आपका MS Access database हो गया MS Pictures Manager, Spell Checker, VBA Scrafting Language MS Outlook आदी जोड़ेगे आज कल सभी कंप्यूटरों में इन software का प्योग बहुत जांदा हो रहा है आज कल Android, Phone, iPhone फिर Windows Phone आदी भी MS Office का एक नया संस्कार्ण MS Office Mobile नाम से उपलब्द है MS Office के 5 software निम लिके थे MS Office के कितने software है, 5, कौन-कौन से है MS Word, Word Processing Software, MS Excel Tribular Data Formatting Software, MS PowerPoint Presentation Software, MS Access, Database Management Software MS Outlook, Email Client यह आपके MS Office के 5 प्रमुक software है अब बात करते हैं लोग Microsoft Word के बारे में Microsoft Word एक प्रकार का Word Processing Software है जिसका प्रयाव किसी डॉकुमेंट को बनाने उसमें कुछ सुधार करने के लिए किया जाता है यह एक बहुत मत्कून software है जो लगवग सभी computer में MS Office जिस package के अंदर पाया जाता है इसमें अनेक प्रकार के tools पाया जाते है जो 45KB से कम साइज के डॉकुमेंट को बनाने उसमें बदलाव करने, डॉकुमेंट की painting करने, उसमें editing करने आदी कारेयों के लिए प्रयोग किया जाता है इस software के प्रयोग से बिभे निपकार के text, style, document और डॉकुमेंट में चित आदी लगाकर एक आकर सब डॉकुमेंट तेयार किया जाता है वर्स 1983 में MS-DOS operating system के लिए पिथम word processing software तयार किया गया था 1985 में MAC operating system के लिए Microsoft word का एक graphical sunscreen तयार किया गया वर्स 1990 में MS Office के पिथम sunscreen में ये software जोडा गया MS word को param करना MS word को खोलने या param करने की तीन विदिया है task bar में start button पर click करते हैं उसके बाद run vehicle पर click करते हैं click करने की बाद एक text box आता है उस text box में pin word type करके enter की दबाते हैं desktop पर उबलब दे Microsoft iCare पर double click करते हैं start पर click करते हैं start menu खुलने पर program बिकल्प का chain करते हैं ततपश्चार प्राप्ट menu में MS office का chain करने के बाद MS word को chain कर click करते हैं अर्थात इस पेकाल start फिर उसके बाद all program MS office पर MS word अब हम लोग बात करते हैं Microsoft word के अबयाब क्या हैं components और Microsoft word Microsoft word के निमलकित अबयाब होते हैं पहला है आपका title बार यह Microsoft word document में सबसे उपर एक ribbon पट्टी होती है जो फाइल का नाम और जिस software में फाइल को लिए उस software का नाम दिखाती है title बार में तीन बटन होते हैं कौन-कौन से minimize इस बटन पर छोटी रेखा या फिर डैस इस तरह का छपा होता है इस बटन को क्लेक करने से window आईश्थाई रूप से बंद होकर task बार में एक बटन की रूप में बदल जाती हैं आप इस बटन को क्लेक करके window को उसके पूर्व आकार में ला सकते हैं कोई वर्ड कोई वर्ड डॉकुमेंट टास्क बार में बटन बार में बटन की रूप में आ जाने पर भी बंद नहीं होता है अर्थात वर्ड एक्टिव रहता है फरे आपका maximize रिश्टोर मेक्सिमाईज बटन पर एक छोटा बर्ग होता है इस तरह का चपा होता है इस बटन को क्लेक करने से बिंडो पूरी स्कीन बदल जाती है और maximize बटन रिश्टोर करने में बदल जाता है जिस पर छोटे आयातों इस तरह के एक जोड़ा चपा होता है यदि आप रिश्टोर बटन को क्लेक करते हैं तो बिंडो अपने पुराने आकार में आ जाती है और हुआ है बटन फिर से maximize button बन जाता है फिर आता है आपका तीसरा किलोच इसका प्रयोग किसी खुली हुई फाइल को बंद करने के लिए किया जाता है फिर आता है आपका इस्टेंडर्ड टूल बार इसमें फाइल और टेक्स्ट संबंदी कारियों के लिए टूल रहते हैं जैसे नई फाइल खोलना पुरानी फाइल खोलना फाइलों को सरक्षित रखना इसमें सामिल रहते हैं फिर आता है आपका रिवन या स्कीन में स्कीन के टी ओपी पर टॉप पर टाइटल वार की नीचे पट्टी होती है इसमें किसी कारी को करने के लिए आदेशों का एक पैनल होता है इन आदेशों के पैनल को किसी टैब में संगेठिक कर दिया जाता है जब हम टैब पर क्लेक करते हैं तो यह panel इसी रेवांन पर दिखाई देते हैं इस रेवन को इस रेवन को मीनीमाज भी किए जा सकता है ट्रीगा या तुर है आपका tab क्या आता है तो रेवान पर मीनू वार में कुछ बटन लगे होता है इन बटन को टैब कहते हैं इन बटन को क्या एht surpris इनका प्रियोग केरेक्टर को संपादित करने, डोकुमेंट का लेयाउट बदलने, पेज के अन्य पिकार की प्रिव्यू देखने, पेज में कोई नया चित ग्राफ आधी जोडने के लिए करते हैं टैप्स के अंतरकत निम्लिके पटन आते हैं पहले है आपका हॉम टैप, इस टैप में किलिप बोर्ड, फॉंट, फैराग्राफ, स्टाइल्स, एडिटिंग नाम के विकल्प होते हैं किलिप बोर्ड में किसी टेक्स्ट को कट, कॉपी और पेश्ट करने के विकल्प होते हैं कट या कॉपी किया हुआ डेटा के लिए बोर्ड में स्टोर हो जाता है जिसे आंगे हम कभी भी पेश्ट कर सकते हैं आपका फिर आता है फॉंट या फॉंट का प्रियोग किसी फॉंट के साइज, स्टाइल, कलर, फॉंट को बोर्ड करना तिरिच्छा करना या फिर उसके नीचे अंडर लाइन लगाना आदिकारियों के लिए इसका उप्यों किया जाता है फिर आता है आपका प्रियोग किसी पंक्ती है, मैं बुलिट या नम्बरिंग लगाना उसे इंडेंट करना आदिकारियों के लिए किया जाता है इस toolbar को formatting toolbar भी कहते हैं तो राता है आपका styles, styles के प्रियोग से किसी text के style को बदलते हैं editing के प्रियोग से किसी character या सब्द को ढूंट सकते हैं उससे दूसरे character या सब्द में बदल सकते हैं तो यह आपका Microsoft Word Window देख लीए यह आपका current page location हो जाएगा जो page club है यह आपका होता है horizontal scroll bar यह आपका यहाँ होता है division by page यहाँ आपका zoom in and zoom out होता है मतलब घाटा यह आप बढ़ा सकते हैं यह जो आपका दिख रहा है यह बरक एडिया है यहाँ काम कर सकते हैं यह आपका cursor है जिसे कहीं भी ले जा सकते हैं यह आपका formatting tool ट्रीक है यह देख रहा है जो यह vertical scroll bar है इसे नीचे उपर करने के लिए प्रयोग करते हैं यह आपका ribbon हो गया क्या है ribbon यह यहां जो आपके की रहते हैं यह आपकी special feature है यहां आपका help हो गया यहीं आपका किलोज बटन होता है यहां आपका यहीं आपका maximize और minimize होता है minimize, maximize और किलोज यहां होता है font style आपका यह है मतलब style बदल सकते हैं किसी अक्चर के यहीं आपके यह होते हैं formatted toolbar यहां आपका title बार होता है यह आपका यहां menu बार होते हैं front फिर वह होता है यहां और save button किसी जो भी program आप लोग लिख रहे हैं उससे save कर सकते हैं आप यहां से ठीक है बात करते हैं insert tab इंसर्ट टेब इस टेब में pages, tables, L station, links, header और footer, text और symbol नाम के बिकल्प होते हैं pages बिकल्प का प्रियोग विभिन पिकार की page cover लगाने के लिए page को बीच में break करने के लिए blank page insert करने के लिए करते हैं पर यह आपका tables बिकल्प का प्रियोग विभिन पिकार की table बनाने तथा table insert करने के लिए करते हैं इल स्टेशन का प्रियो बिभेंदे पिकार की पिक्चर्ज, क्लिप का आर्ट, सिप्स, स्मार्ट, चार्ट आधी को पेज में इंसेर्ट करने के लिए किया जाता है। फ्रेयापका links का पिरियो, hyperlinks बनाना, bookmark लगाना और cross reference बनाने के लिए करते हैं। प्रियापका header और footer header और footer का प्रियोग किसी पेज में उपर या पर नीचे header सीशक डालने और footer डालने के लिए करते हैं text text का भी कल्ब का प्रियोग text box डालना word art डालना date और time डालना और विभिन पकार की वस्तु डालने के लिए करते हैं symbol symbol का प्रियोग document में विभिन पकार की चिन डालने के लिए करते हैं फ़रे आपका page layout tab इस tab का प्रियोग विभिन पकार की themes डालने के लिए करते हैं इस विकल्ब से page का background और paragraph set किया जबता है फ़रे आपका reboot tab इस tab का प्रियोग spelling और grammar check करने सब्द कोस देखने अनुबाद करने और document को सरक्षत रखने के लिए प्रियोग में करते हैं फिर आता है आपका view tab यह print layout whole screen layout और macro इस पे lit आधी से मिलकर बना होता है इसका प्रियोग page की बनावट देखने के लिए करते हैं फिर आता है आपका ruler यह document window के top पर और उसके बाएं तरफ दिखाई देता है इसका प्रियोग किसी document में text के छेते और उद्वादर हासियों को देखने बस set करने के लिए करते हैं rulers दो पेकार के होते हैं rulers आपके दो पेकार के होते हैं एक आपका छेते जिरूलर यह document की चोड़ाई कुस सुचित करता है अथा text और page के किनारे की बीच के अंतर को बताता है इसका प्रियोग left और right margin को set करने के लिए करते हैं margin का तत पर page border और text के बीच में अंतर से हैं दूसरा है आपका उड़द्वाधर ruler यह document की उचाई को सुचित करता है अथा text और top page वार्डर के बीच अंतर को प्रिदर्शित करता है इसका प्रियोग top और bottom margin को set करने के लिए करते हैं फिर आता है आपका status bar यह document से सम्मदित कुछ सूचना है जैसे कि page number, current page current template, column number और line number आदी को दिखाता है फिर आपका कारचित यह document window का आयताकार चित होता है जिसमें आप कुछ text टाइप करते हैं या कोई चित या फिर बस तो जोड़ते हैं इसे workplace नाम से भी जाना जाता है फिर आता है आपका cursor इसे insertion pointer भी कहते हैं एक इसी text के parambic window को दर्शाता है या जिस इस्थान पर होता है उसी स्थान पर कोई text type होता है यदि कोई object या picture जोड़ते हैं तो यह भी cursor point के इस्थान पर जोड़ता है आपका अब बाप कर लेते हैं हम लोग Microsoft की जो बेसेस्था है उनके बारे में Microsoft Word की बेसेस्था है Microsoft Word एक लोग पर यह बरब प्रोसेशन सॉप्ट्वेयर है जैसे एक अनविग ब्यक्ति भी आसानी से चला सकता है और इस सॉप्ट्वेयर पर कार कर सकता है MS Word की नेम लिखे द्वेसेस्था है पहली यह आपकर टेक्स्ट एडिटिंग MS Word में किसी टेक्स्ट को लिखना लिखे हुए टेक्स्ट को एडिट करना डिलीट करना या फिर टेक्स्ट के कंपोनेंट को मोडिफाई करना आदिकार बहुत ही आसानी से होता है यादि किसी टेक्स्ट को कट कर दिया जाता है तो कट किया हुआ टेक्स्ट कलेब बोर्ड में आइस्थाई रोप से श्टोर रहता है जब उसे पेश्ट कर देते हैं तो कलेब बोर्ड में सिक्कट किया हुआ टेक्स्ट हट जाते हैं दूसरी वेसिस्ता है इसमें आपकी सामिल फॉर्मेट टेक्स्ट में किसी टेक्स्ट या सब्द को अनीक पेकार की सब्द डिजैन से मोड़ी भाई कर सकते हैं विभेन पेकार की इस्टाइल का प्रियोग करके टेक्स्ट के एपिरियंस को बदल सकते हैं हम लोग तीसरी वेसिस्ता है इंडी टेंशन इंडे इंडेंट टेंशन इंडेंट टेंशन का तत पर पेज की बाउंटरी और टेक्स्ट के बीच के अंतर से हैं इसके प्रेयोग से text और page boundary के बीच में चारों तरब से gap को कमया जानदा कर सकते हैं फ्रेय आपका page orientation MS-Bed में दो पेकार के page orientation होते हैं छेतिज orientation और उद्वाधार orientation इसका प्रेयोग किसी type किये हुए text को एक छेतिज पेज में या फिर उद्वाधार पेज में print करने के लिए किया जाता है फिर आपका पाचवा है पाचवी बेसे जिस्ता है इसकी find and replace MS-Bed में type किये गए text में किसी vices, character या सब्द को आसानी से find किया जा सकता है इसमें find किये गए character या सब्द को किसी दूसरे character या फिर text से बदला भी जा सकता है इसकी अंगली विसिष्था है spell check spell check इसमें spelling और grammar को check करने की सुखद्या भी होती है या automatically spelling और grammar की गल्दियों को डूरता है तथों से सही भी करता है फिर आपकी सब्द कोस इस software में एक comprehensive dictionary और सब्द कोस होता है जो एक समय के कई परियावाची सब्द के कई परियावाची देता है फिर आता है आपका bullets and numbering इस software में एनेक पेकार की bullets बिसे पेकार की चिन और number गिंती के एंग, रोमा नंग और अंग्रीजी के अप्छर होते हैं जिसका प्रियोग करके page में एक list बना सकते हैं और page में लिके हुए data को एक क्रम में भी रख सकते हैं male merge, अंगली वी से इस्ता क्या है, male merge male merge, MS bird की, वाइस होगिता है जिसके द्वारा एक पत्त, अनेक ब्यक्तियों को भीज सकते हैं इसमें दो फाइलों से सूचना है, लेकर उन्हें आपस में मिलाकर या फिर बिलर करके बास्तिविक दस्तावी तियार किया जाते हैं जिसमें एक फाइल को डेटा फाइल या डेटा सरोथ और दूसरी फाइल को फॉर्म लेटर या फर मुक दस्तावीज कहा जाते हैं इस बिदी से आप लिफापों पर चिपकाए जाने वाले पत्तों की परचियां चाप सकते हैं क्या कर सकते हैं जो लिफापे पर चिपकाए जाने वाली पत्तियां होती हैं उन्हें भी जाप सकते हैं अगली विशिच था इसकी है ग्रापिक्स यह MS Word में ड्राइंग बनाने की अच्छी सुवधा होती है इसके द्वारा विविन पिकाए की आगती जैसे की आपका बिरत आयत रेखाएं तिरवोज आदी अनेक पिकाए की ड्राइंग आसानी से बना सकते हैं इसमें ड्राइंग बनाने का ड्राइंग टूल वार उपलब्ध होता है जिसमें अनिक पिकार की ड्राइंग होती है अगली हमारी विशिश्टा है ऑबजेक्ट, लिंकिंग एंड इम्मेडिंग यहीं एक पिकार की प्रोग्राम इंटीगेशन टेकनोलोजी है जिसका प्रियोग करके बस्तुओं के द्वारा सूचनाओ को प्रोग्राम में के मद्द सांजा किया जाता है तथा प्रिदर्सित किया जाता है इसमें विभेने पिकार के ओब्जेक्ट जैसे चार्टस, समीकर्ण, विडियो क्लिप, फिक्चर, आधी पाये जाते हैं जो सूचनाओ को सांजा करने तथा प्रिदर्सित करने के में प्रियोग किया जाते हैं अंगला है हमारा छेतिज और उद्वादर स्कॉल बार इस सॉप्ट्वियर में दो स्कॉल बार होते हैं जो पेज को डॉकुमेंट बिंडो में उपर नीचे या फिर दाइवाइप मूब कराते हैं इसमें छेतिज स्कॉल बार होता है जो इस्टेटस बार के उपर इस्दित होता है या स्कॉल बार पेज को दाई तरफ या बाई तरफ मूब करा सकता है दूसरा उर्द्वादर इसकॉल बार होता है जो इसकीन के दाई तरफ होता है वह या स्कॉल बार पेज को डॉकुमेंट बिंडो में उपर नीचे मूब कराता है यहां कि कुछ आपकी पॉइंट दिये गए हैं यह भी आपको याद रखना है One Day एक जाम में पूच लेता है MS Word 1983 में Exynix System के लिए Multi-Toolware Word नाम से रिलीजट हुआ था MS Word की नई डॉकुमेंट का डिपाल्ट नाम डॉकुमेंट खश्ट होता है MS Word का फाइल फॉर्मेट .doc और .docx होता है MS Word में किसी पराग्राफ की डिपाल्ट एलाइनमेंट सेंटर्स होता है Office Logo बटन यह MS के पिती एक सॉप्ट्वियर की बिंडो में सबसे उपर माई किनाले पर एक बटन होता है जो MS Office Logo बटन की नाम से जाना जाता है इस बटन के उपर की Logo चित लगी हो रहती है इस बटन का प्रियोक डॉकुमेंट को खोलने बंद करने फुरानी डॉकुमेंट को खोलने रख चित करने और प्रेंट करने के लिए उप्योप करते है MS Bird में Control पिलस Home के प्रियोक सी करसा डॉकुमें के आरम में पहुचा जा सकता है यह आपकी कुछ सौट की है MS Bird के सौट कट कीच और उनका विवरन इस टेंडर्ड टूल बार जैसे आपका यह टूल का नाम हो गया यह सौट कट की हो गई वह विवरन New Control प्लस N एक नए डॉकुमेंट बनाने के लिए इसका प्रियोक करते है Control प्लस N Open Control प्लस O या फिर Control प्लस F12 तो जाओं लोग टेरे की करते हैं तो हमारा पहले से बने डॉकुमेंट को खोलने के लिए इसका उप्योग करते है Save के लिए क्या करते हैं Control प्लस S या फिर Sept प्लस F12 Active डॉकुमेंट को सुरक्षित रखने के लिए किसी डॉकुम सुरक्षित डॉकुमेंट की नाम बल लोकेशन को गदल कर सुरक्षित करने के लिए इसका प्रियोक कर सकते हैं Select Control प्लस A Page के सभी content को चुनने के लिए हम लोग Control प्लस A का प्रियोग कर सकते हैं फ्रेह आपका Print क्या है Print करने के लिए Control प्लस P या फिर Control प्लस Shift प्लस F12 Active डॉकुमेंट को Print करा सकते हम लोग Print Preview Control प्लस F12 Print करने से पहले Page का Review Review या Preview देखने के लिए इसका उप्योग कर सकते हैं Spelling App Saving किसी Active डॉकुमेंट में Spelling चेक करने के लिए App Saving का हम लोग प्रेह कर सकते हैं Find or Replace या फिर GoTo इसके लिए App 5 का उप्योग कर सकते हैं Find or Replace और GoTo विंडो कोलने के लिए हम लो App 5 का प्रेह कर सकते हैं Cut Ctrl-Pleks rainforest चुने हुए टेक्स्ट या बस्तू को Cut करने उसे Clock Board में रखने लिए इसका उप्योग करते हैं Copy Ctrl-CP चुने हुए टेक्स्ट या पिर बस्तू की Copy करने उसे Click Board में Click Board में रखने के लिए जिस control plus C का प्योग करते हैं paste control plus B या फिर shift plus insert का प्योग करते हैं के लिए board में cut या फिर copy किएगे content को किसी page में किसी स्थान पर paste करने के लिए control plus B या फिर shift plus insert का प्योग कर सकते हैं undo control plus Z पिछले दिये गए आदिसों को रद करने के लिए control plus Z का प्रियोग कर सकते हैं redo control plus B undo के द्वारा रद किए गए आदिस को प्रभावी बनाने के लिए control plus B का मलोग प्रियोग कर सकते हैं यह आपके कुछ formatting toolbar है यह आपका tool का नाम होगे है shortcut की होगे और विवरन style control plus shift plus S किसी चूने हुए text या font font को style को बदलने के लिए control plus shift plus S का प्रियोग कर सकते हैं आपको font control plus shift plus F चूने हुए portion के front तथा आकार को बदलने के लिए इसका प्रियोग कर सकते हैं front size control plus shift plus B चूने हुए portion के front size को बदलने के लिए आप लोग इसका प्रियोग कर सकते हैं चूने हुए सब्द या पिर अक्छर के नीचे रेखा की चूने के लिए इसका प्रियोग कर सकते हैं alienate left control plus L सब्दों को वाए और से सीधा में लाने के लिए इसका प्रियोग करते हैं center control plus E paragraph को page के बीचों बीच में लाने के लिए या सब्दों को वीच में लिखने के लिए control plus E का प्रियोग कर सकते हैं align right control plus R सब्दों या paragraph को page के दाएं तरफ सीध में लाने के लिए आप लो control plus R का प्रियोग कर सकते हैं justify control plus S paragraph को दाएं और बाए तरब से सीधे में लाने के लिए Ctrl प्लस जे का प्रियों कर सकते हैं अब बात कर दीते हैं Microsoft Excel क्या है Microsoft Excel Microsoft Excel एक पावरफुल स्पीड चीट प्रोग्राम है जो आपके डेटा को बिवस्तित करने कैलकुलेशन पूरी करने नेड़े तर पहुंचने ग्राप या डेटा प्रोपेक्शन दिखाने वाली रेपोर्ट तेयार करने बिवस्तित डेटा को बेप पर पब्लिस करने या फिर रियल टाइम डेटा को एक्सिस करने की सुविधा देता है Microsoft कंपणी ने बर्स 1985 में M.A.C.O.S के लिए MS Excel का प्रिथम संस्क्रेंट बनाये था बर्स 1990 में यह MS Office पैकेज के साथ कमाइन हो गया मिला दिया गया इसमें एक electronic speed seat होती है जिसका प्रियोग accounting को दिस के लिए करते हैं गड़ती है कारियों के लिए भी करते हैं बजट बनाने या फिर बनाने बिल बनाने में करते हैं इससे आप लोग साधानन भासा में बर्क सीट भी कहते हैं इसके लाबा आप speed seat में दूसरे प्रोग्रामों द्वारा बनाएगे अत्वा आयाद किये फोटोग्राफ ड्राइंग, किलिक आर्ट, लोगो आदी भी जोड सकते हैं MS Excel में speed seat या फिर बर्क सीट बहुत से खानों खानों या सेलों का एक संभू होता है जिनने पंक्तियों या कॉलम कॉलमों में व्यवस्थित किया जाता है पंक्तियां दाएं से बाएं अर्था चेतित होती हैं जबकि कॉलम आपके ऊपर से नीचे अर्था उद्वाधर होते हैं पंक्तियों को करम संख्याओं से पहचानते हैं तथा कॉलम को ABC आपचरों से पहचानते हैं MS Excel के अलावा कुछ स्पीड सीट जैसे कि आपका स्नोबाल हो गया लोटस एक दो तीन, एपल नमबस आदी होते हैं इससे डेटाबेस की तरह प्रियोग कर सकते हैं आप लोग जो संबंदी डेटा को इस्टोर करता है इसके द्वारा किसी विशेश डेटा को एक पैटर्न की आधार पर ढूड़ा जा सकता है यह हो गया आपका Microsoft Excel Window यह आपका status बार हो गया यही आपका seat tap scrolling button हो गया यह आपका work taps हो गया यहां दिये हो यह आपका horizontal scroll bar हो गया यह आपका vertical scroll bar हो गया यह सभी आपके task बार हो गया यह बटक सीट यहां आपकी row adding हो गयी यह कॉलम heading है यह आपका active cell है यह आपका ribbon हो गया यह title बार हो गया यह मेनू बार हो गया है यह आपका फॉर्मूला बार हो गया इस्टेंडर्ड टूल बार हैं आपके यहां, फॉर्मेटिंग टूल बार हैं आपके, ठीज़ है? एमेट एक्सल को प्यारम करना, किस तरह से प्यारम करते हैं? इसे भी देख लेते हैं, आप एमेट एक्सल को प्यारम करने के लिए, निम्न में से कोई एक बिदी प्रियुक कर सकते हैं, निम्न में से कोई एक बिदी द्वारा इसे प्यारम कर सकते हैं, पहला आया आपका आपल क्लेक करके MS Excel को प्यारम कर सकते हैं आप लोग दूसरा है Start फिर All Programs फिर जाएंगे MS Office पर फिर आप Microsoft Office Excel 2007 पर क्लेक करके भी MS Excel को प्यारम कर सकते हैं कि इस्टाइट बटन पर क्लेक करने के बाद रन कमांड पर क्लेक करें क्लेक करने के बाद रन बिंडू में Excel टाइप करके इंटर की दबाने से भी आप लोग MS Excel को की बिंडू को खोल सकते हैं ठीक है पिर है आपका आँगे माइक्रोसॉफ्ट एक्सल के अवयव यानि की कंपोनेंट्स और माइक्रोसॉफ्ट सबसे फहले बात करते हैं टाइटल वार यह माइक्रोसॉफ्ट एक्सल की बिंडू में सबसे उपर एक रिवन पट्टी होती है जो फाइल के नाम तता जिस सौप्ट्वेर में फाइल कुली है वो सौप्ट्वेर के नाम दिखाती है दूसरा है आपका रिवन या स्कीन के टॉप पर टाइटल बार की नीचे एक पट्टी होती है इसमें किसी कारे को करने के लिए आदेशों का एक पैनल होता है इन आदेशों के पैनल को एक टैब के साथ जोड़ दिया जाता है जब हम टैब पर क्लेट करते हैं तो एक पैनल इसी रेवन पर दिखाई देते हैं इस रेवन को छेपाए भी जा सकता है हमारे गौरा फिर आपका टेब क्या है टेब MS Excel में टाइटल बार के नीचे मेन्यू बार होता है इस मेन्यू बार में लगे कुछ वे बटन को टेब कहते हैं क्या कहते हैं टेब हॉम टेब, इनसाइड टेब, पेज ले आउट टेब, फार्मूला टेब, डेटा टेब, रिभू और व्यू टेब इन टेब्स के साथ कुछ सहाइक कमांड भी आपके होते हैं जिनका प्रियोग कारेक के दोरान कभी कभी करना पड़ता है बात कर लेते हैं कुछ कमांड का, कमांडों का वेवरन पहला है आपका किलिप बोर्ड किलिप बोर्ड में किसी सहल के डेटा या टेस्ट को कट, कॉपी, पेश्ट करने के लिए कमांड रहता है कट या कॉपी किया हुआ टेटा के लिप बॉर में स्ट्रों हो जाता है जिसे हम आंगे हम कभी भी पेष्ट कर सकते हैं फबर आपका ऑलाइंड में इसका प्रियोग किसी सेल में टेक्स्ट के एलाइंड को बदलने कि लिए करते हैं इसमें दो पिकार के alignment होते हैं और 12 alignment और छेट deaf alignment इनमेक टेस्टे को indent करने तथा यदि टेक्स्ट में भर जाए तो सेल में अगली alignment से लिखने के लिए की सोभिदा भी देट होती हाँ इसमें इसमें दो सेलों को summarize करके तथा किसी टेक्स्ट को एक Cell में फिट करने की भी सुविधाक होती है आपके भग पर आपका टेबल इसका प्रियोग शेलो को सम्हूँ को टेबल की तरहे परिवासित करने के लिए होता है एक table data को filter करने तथा उसे एक क्रम में रखने में उपयोगी होते हैं इसके द्वारब पाई वोट table या चार्ट भी बनाय जाते हैं जो data को विवस्तित करने तथा उसको उसका सारांस विश्दुत करने में उपयोगी सिद्ध होता है तो यह आपका function library इनमें अनेक प्रकार के function जैसे mathematical function लॉजीकल फंक्शन तता तेकोड में दिये function होते हैं जो गड़नाओं में प्रेव किये जाते हैं उधारन के लिए सम एंड एप लॉकप एबीजी डेट आधी लाइबरेरी फंक्शन यही हम लोग इसे भी देख लिए थे स्पीड सीज से संबंदी महत्पूर्ण तत्थे आंके MS Excel में Speed Seed बनाए जाते हैं जिसमें डेटा को टाइप किया जाता है और MS Excel से संबंदी कुछ मुक तत्थ निमलिके थे Speed Seed एक software trail होता है जिसका प्रियोग संख्याओं के संभू को इंटर करने Calculate करने, Manipulate करने, Analyze करने के लिए होता है इसमें पंक्तियों और कॉलमों PPT छेदों से बहुत सारी cells बनते हैं Cell एक पकार का container होता है जो संख्याओं, सूत्रों, text को hold करना करता है Cell की समूव को seat या फिर work seat कहते हैं Cell की समूव को क्या कहते है? seat या फिर work seat Work seat के अंदर सारी में सूचना है पंक्तियों और कॉलमों में पिदर्सित होती है Work book एक document होता है जिसमें एक या एक से अधिक work seat होती है आपके पंक्तियों की पहचान संख्या संख्याओं एक दो तीन से होती है कॉलमों की पहचान आपकी अक्ष्णों के समूव वो a, b, c, d, dot, dot, a, double, double, e, फिर, a, b, से लेके z तक होती है Cell pointer पर एक cell की boundary होती है जो यह बताती है कि current time में कौन सेल कौन सा सेल हमारा active है फिर आपका फार्मूला एक समीकन होता है जिसका प्रियों किसी cell की belly को calculate करने के लिए करते हैं कोई भी फार्मूला बराबर के बराबर के बाल लगते हैं Cell address पंक्तियों और कॉलमों के अक्षर और संख्याओं के पितिछे को दरसाता है जैसे c5 का प्रियों का प्रियों के क्रम को परिवासित करने के लिए किया जाता है जब कारियों का क्रम परिवासित हो जाता है तो इसे एक डोकुमेंट या पर एक से अधिक डोकुमेंट पर बार बार पेयो करके किसी विशेश कारी को संपन करा सकते हैं हम लोग फिर आता है आपका status bar बिंडो टास्क बार के ठेक उपर और इसकीन के बॉटम में जो बार होती है उसे status बार कहते हैं या जो बर्क सीट करेंट टाइम में कुली रहती है उसकी सुचना है दिखाता है जैसे कि पेज नंबर व्यूस ओटकट जूम स्लाइडर आदी फिर आता है आपका formula formula बार यह रेवन के नीचे होता है इसमें दो भाग होती है पहला name box जो किसी cell के reference को दिखाता है और दूसरा आपका formula आता है यह इसमें कुछ type करते हैं इसमें पहले से परिवासित formula होता है जिसका प्रियोग calculation में किया जाता है तथा active cell के contents भी इसी में display होते हैं फिर आपका charters MS Excel में किसी worksheet के data के graphical एवन factorial presentation के लिए चार्ट का प्रियोग किया जाता है Excel चार्टों की यह विसेचता होती है कि जब भी आप उस data में कोई परिवर्थन करते हैं जिस पर chart आधा रहे थे तो संबंदी चार्ट में उबर परिवर्थन ततकाल कर दिया जाता है या ऐसा करने के लिए पूछा जाता है चार्ट चायपकार क्या होते हैं column बार लाइन एरिया पाई और xy या पर इसके इंटर चार्ट बात करते हैं चार्ट की दर्थ chart एरिया किसिचर्ट और बनाने में परियोग किया एक कुंछित Chart area होता है चाइट एरिया से चाइट को भेड़ने के लिए एक आयता का बॉक्स का प्रियोग करते हैं इस आयता का बॉक्स का एरिया चाइट एरिया कहलाता है दूसरा आप का पिलाट एरिया या वैच्छेत फ़ल जिसमें डेटा को चाइट के रूमें पिदर्शित करते हैं फिलाट एरिया कहलाता है फिलाट एरिया टूडी चार्ट के अक्षरों से अच्छों से घरा होता है जबकि त्री चार्ट में बॉल्स और फिलोर्स से घरा होता है पर आपका चार्ट सी सक यह चार्ट और दोनों अक्षों एक्स वाई के सी सक होते हैं इससे हमें पता चलता है कि चार्ट में हमें क्या दिखाना चाहिए और उसके अक्षों के मानों का क्या आरत होता है सामान तक इसी चार्ट को दो अक्ष होते हैं जिन्हें किरमसा X और Y कहा जाता है X अक्ष छेतिक अक्ष होता है जिसे category अक्ष भी कहते हैं बाई अक्ष और द्वाधर अक्ष होता है जिसे बेलिव अक्ष भी कहते हैं आप लोग अक्ष सीशक एक्स वाई और जड़ अक्षों एक्सेस को किस सीशक से पिस्तुत करते हैं उसे अक्ष सीशक कहते हैं ये बताते हैं कि अक्षों की मानों में का क्या अरत है फिर आता है आपका डेटा सरणिया डाटा सीरिच डेटा सरणिया उन सभी मानों की सूची है जिनको हम चार्ट में दिखाना चाहते हैं चित्व में खरीद और विक्री दो डेटा स्रेडिया हैं जो भिन भिन रगों की कॉलम द्वारा दिखाई गई हैं फिर आपकी ग्रेड लाइने एक कुछ बैक्ग्राउंड लाइने होती हैं इनमें हमें पितेग डेटा स्रेडि के मानों का स्थर पता चलता है ग्रेड लाइने दो पिकार के होती हैं मुख और गौड मुख ग्रेड लाइने मुख इस तरों को दिखाती हैं जबकि गौड ग्रेड लाइने छोटे इस तरों को दिखाती है एक्स अक्ष की ग्रेड लाइने उर्द्वादर होती हैं जबकि जो आपका बाई अक्ष होता है इसकी ग्रेटल लाइने छेते जोती है, horizontal, फिर आता है आपका संकेत, यह हमें चार्ट में उपयोग किये गए, विभिन पेकार की कॉलम, कॉलमों रेखाओं और बिन्दूओं और रंगों का अरत बताते हैं, सामानता पितेक डेटा सनेडी के लिए एक संकेत होता है, जो चार से बाएं उपर या नीचे या फिर किसी कौन में कहीं भी दिखाया जा सकते हैं, चित में संकेत नीचे दिखाये गए हैं, हम लोग ने दे सकते हैं, फिर आपका डेटा लेवल, क्या है डेटा लेवल, डेटा लेवल, यह डेटा सनेडी के वास्तिक मान होते हैं, जो पर बं म्रेकशा यह पचिन्न के पास ही दिखाया जाते हैंларon sympa detto फीel année जिसमें सभी टेटा सhagnu के मांन दिखायते हैं साइर्श चार्ट में किसी कौर स्वारे पर दिखाई जा सकती यह आपका data level हो गया देखिए मैं यह आपका हो गया है अक्षिसग ययुक्त होगा है गरे लाइं ही चाइड एरिया ए40 एरिया पल्गे एए एक सक्ष यहां आपका डेटा सीरे और यह आपते संचेत होगए ठीक है अब बात कर लेते हैं हम लोग, ms excel के sort keys और उनका burden, इस sort keys हो गए और उनका burden, description, app 2, चुने हुए cell को edit करने के लिए, app 5, किसी बिसे इस cell पर जाने के लिए, app 7, किसी चुने हुए test या document में display चेक करने के लिए, control plus shift plus question mark, control plus shift plus hn, यह कौन सा चिन है, आप लोग बताइए, मुझे याद नहीं आ रहा है, current time enter करने के लिए, control plus phrase, इसे क्या बोलते हैं, current दिनांक enter करने के लिए, alt shift plus f1, नई worksheet insert करने के लिए, तो रहें आपका shift plus f3, shift plus f3, shift plus f3 का उताए excel फर्मूलों बिंडू खोलने के लिए, और फिर आपका shift plus f5, search box लाने के लिए, इसे यार semi column बोलते हैं, याद रखिए, क्या बोलते हैं, semi column, याद कभी कभी याद नहीं रहता है, क्या कहते हैं, semi column करते हैं, याद रखिए, पिर आपका, control plus f10, control plus f10 में currently चुली हुई worksheet को maximize करने के लिए, control plus f6, खुली हुई workbooks या windows के मद्द, एक workbook से दूसरी workbook, एक window से दूसरे window पर जाने के लिए, control plus page up, एक ही excel document के excel worksheet के बीच में move करने के लिए, control plus page down, एक ही excel document में के बरक सीट के बीच में move करने के लिए, control plus tab, दो excel फाइलों के बीच में move करने के लिए, control, control plus tab, दो excel फाइलों को move करने के लिए, alt plus बराबन, चुने हुए cellों के सभी data को जोडने के लिए फार्मूला बनाना, control plus apostrophe या और, चुने हुए cell के data को currently चुने cell में insert कराने के लिए, control, control plus shift, control plus shift, प्लस इसी कहते है, exclamation mark, कोमा, फार्मेट में number को फार्मेट करने के लिए, प्रिए, control, प्लस shift, प्लस dollar, जो dollar sign है, यह currency फार्मेट में number फार्मेट करने के लिए, control plus shift plus hedge, यह data format में number को फार्मेट करने के लिए, control plus shift plus percent, पितीसद format नम्बर को फार्मेट करने के लिए, control plus shift plus add the rate, time format में संख्याओं को फार्मेट करने के लिए, control plus space, संपूर्ण कोलम चुनने के लिए संपूर्ण पंक्तियां चुनने के लिए इंका इस सौट की है तो आपका आगे एक्सल में उत्पन की गई इस तरह की questions आपके वन डेक जाम में पूछ लेते हैं वन नाइन एक्सल में उत्पन की गई नई वर्ग बुक में डिफाल्ट तीन वर्क सीट होती है एक टिप सेल वैसेल होता है जिसमें आप करेंटली काम कर रहे हूं MS Excel का फाइल फॉर्मिट या एक्स्टेंशन डॉट एक्स एलेक्स होता है इल इस्टेशन गुरुप के द्वारा फिक्चर्स किलिप आर्ट से स्मार्ट इंसेट कराते हैं और डॉलर जो आपका चिन्न के द्वारा किसी सेल के लुकेशन को एक फिक्ट पॉजीशन पर लॉग करते हैं ठीक है इस्टेक्ट वार कॉलम किसी अदूतिय बस्तू या सभी बस्तूओं से सम्मत को बताता है इसके टर्मानों के योगों की तुलना करता है चार्ट विजार्ड का प्रियोग MSXL में चार्ट बनाने के लिए करते हैं अब बात करते हैं माइक्रोशॉप्ट पावर पॉइंट के बारे में पावर पॉइंट MS पैकेज के अद्रगत एक पिस्तूती कर्ण्ट सौप्ट्वेयर है जैसे माइक्रोशॉप्ट कंप्रीनी ने विक्सित किया था पावर पॉइंट प्रोग्राम पिभिन पेकार के प्रेजेंटेशन को सरलता और सीगता से त्यार करते हैं करने उनस्दारने और चार्टने प्रेजेंटेशन का अभ्यास करने में हमारी साहेता करता है PowerPoint एक मतपूर प्रिजन्टेशन ग्राफिक प्रोग्रम जो आपको प्रोफेशन तरीके से प्रिजन्टेशन की सुविधा देता है PowerPoint आपके लचीलेपन पिदान करता है आपको जिससे आप चाहें तो अपने प्रिजन्टेशन को पूरी तरह पारदरिश्ता अपना कर अनुपचारिक बना ले या फिर पर्सनल कंप्यूटर से जोड़कर उसे इलेक्टोनिक बना ले Microsoft Power Point में आप आसानी से प्रेजेंटेशन को डायनामिक बना सकते हैं जिसमें मल्टी मीडिया फीचर जैसे मोबी और पिच्चर सामेर रहते हैं फिर आपका MS Power Point को प्यारम करना किस तरह करते हैं प्यारम उसे देख लेते हैं MS Power Point को निम लिखे दो तरीकी से प्यारम कर सकते हैं लोग desktop पर उपलब MS Power Point की आइकन पर डबल किलेक करकी इसे खूला जा सकता है या फिर Start Menu पर किलेक करकी Start Menu की विंडू में All Program पर किलेक करेंगी फिर All Program में से Microsoft Power Point को चुनकर उस पर किलेक करेंगी Start फिला आपके All Program आईगी उस पर किलेक करेंगी Microsoft Office खुलेगा फिर आपका Microsoft Power Point खुल जाए ठीक है फिर आपके जो Power Point है उसकी Components या Aware Slide Presentation के पितेक पेच की Slide कहते हैं Presentation के पितेक पेच को क्या कहते है? Slide Presentation पर आप Slide बनाते हैं या उसमें सुधार करते हैं पितेक Slide किसी विसे इस बात को प्रिस्तुत करने के लिए बनाई जाती है फिर होता है आपका वक्ता Note Speakers Notes Notes ये ऐसी सूचनाय जो बक्ता को Presentation के समय कुछ बातें याद दिलाने के लिए दी जाती है ये सामान तक कागच पर छपे हुए साधारन बात या पर सूचनाय होती है Presentation के समय ये बात Slide पर दिखाई नहीं देती हैं पर आपका Presentation File किसी बिसेश बिसेश पर Presentation की सभी स्लाइडों को एक बिसेश फाइल में रखा जाता है जिसे Presentation File कहते हैं Presentation की इन फाइलों का Extension सामानता PPT होता है जैसे कि Project1.PPT Master Slide होता है पर आपका या ऐसी Slide होती है जिसमें ऐसी सूचनाय या समगरी दी जाती है दो Presentation की पितेख Slide में सामिल की जाती है फिर आपकी इसकी कुछ Powerpoint की विसेशता है उन्हें भी देख लेते है Powerpoint की विसेशता है Powerpoint की मुख विसेशता है निम लेकेते हैं कौन कौन सी है Slide Transition जब Presentation देते समाई एक Slide की बाद दूसरी Slide आती है तो उसके पिगट होने की तरीके को Slide Transition कहते है फिर है आपका Animation प्रभाव किसी Slide के बिभिन अतपतों का वो Slide पर बिगट होना या फिर कोई हल्चल या धोनी करना Animation कहलाता है Slide Title किसी Slide को भहचानने के लिए वो सिस Slide का एक अपना नाम होता है जिसे हम लोग Slide Title कहते है फिर आता है आपका Sub Title किसी Title के अंदर प्रियोग किये जाने वाले Title जो की किसी Slide डेटा का संचेव में बर्डन करे Subtitle कहलाती Subtitle किसी Slide डेटा के केंद बिंदू पर पिकास डालता है अर्थात केंदी बिंदू के बारे में बताता है फिर आपका Notes, Pages या View मेनू में उपलब्द होता है इसका प्रियोग किसी प्रियोग पिश्टू करता के लिए Speaker Note को डालने उसे संपादित करने के लिए करते हैं फिर आपका Slide Pen कार्चित जिसमें Slide में सब कुछ लिखा जाता है उसे आवस्तक्ता अनुसार संपादित किया जाता है वह Slide Pen कहलाता है फिर आपका PowerPoint विउच PowerPoint में Slides में सूचना भरने, संपादित करने उन्हें देखने की कई विदियां होती है जिने हम लोग View कहा जाता है इनके द्वारा Slides में टेक्स्ट भरने, संपादित करने तथा उनको सही करम देने में बहुत साहता मिलती है PowerPoint में निमलिकित View होती है सामन View इस View में आप PowerPoint की Slides पर लगवक सभी करियां कर सकते है इसमें PowerPoint की बिंडू को तीन भागों में बाटकर दिखाया जाता है जिने हम लोग Pen कहते है क्या कहते है Pen कहते है इसमें बाए बाग को Slide Pen कहा जाता है इसमें दो टेब होते है Outline और Slides तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग Outline के बारे Tap Seat में आप पितेग Slide की Outline देख सकते है जिसमें Slide का सीषग और मुक बिंडू सामिल होते है इस Tap Seat में Test पर कारना अर्था Test पर टाइप करना सुधारना और पंक्तियों को विवस्तित करना आदी सरल होता है Slides Tap Seat में सभी Slide छोटे आकार में दिखाई देती है इसमें Collect करके आप किसी Slide को बढ़े आकार में देख सकते है इस View के दाइए और दाइए ओपरी भाग में कोई चुनी हुई Slide या बर्तमाल स्लाइड अपनी सभी विस्तिताओं के साथ बढ़े आकार में दिखाई देती है Slide के सबाब में चित रंगों आदी पर कार किया जाता है ठीक है फ़रे आपका Slide Sorter View इस View में आप Presentation की सभी सिलाइडों को एक साथ छोटे रूम में देख सकते हैं जिसमें सभी टेक्स्ट या चित भी दिखाये जाते हैं Slide Sorter View में आप अपनी सिलाइडों को अपनी एक चानुसार किसी भी क्रम में लगा सकते हैं पर आपका Slide So View इस View में PowerPoint की अन्न सभी तत्तों को गयब करके एक बार में केबल एक सिलाइड को पुरी स्कीन में उसके पूर्ण रूम में दिखाये जाता है MS PowerPoint में presentation file का format .ppt या फिर .pptx होता है Tigger को एक object या item की तरह परिवासित करते हैं जो अपना कार स्लाइड पर mouse को के लिए करके करने पर करते हैं MS PowerPoint को अधिक्तम 400 पिती सक तक जूम किया जा सकते हैं MS PowerPoint में हम प्रिविन प्रिकार के चित sound जूड सकते हैं जिरका format .gif.bmp.png.jpg.gib.wav.mid इस तरह से होते हैं अब बात करते हैं Microsoft Access बचा है आपका Microsoft Access Microsoft Access या Microsoft Office Access एक बगार का Data Base Management System है इसे Microsoft Company में Relational Microsoft Jet Data Base Engine को Graphical User Interface और Software Development Tools के साथ Combine करके बनाए गया Software Developers और Microsoft Access का प्रियों Application Software को डवलप करने के लिए करते हैं यह Office के अन्न अनुफियों की तरह बिजूएल बेसिक फोर एप्लिकेशन्स अबजेक्ट ओर्येंटर प्रोग्रामिंग ActiveX डेटा अबजेक्ट और अन्न एक्टिवस ActiveX कंपोनेट को सपोर्ट करता है अब बात कर लेते हैं Microsoft Access की अवयव क्या क्या है MS Access की अंदर चार मुख अवयव होते हैं पहला आपका साणी टेवल टेवल में कॉल्मों और पंक्तियों की पिती छेत से सेल बनता है टेवल बहुत सारी सेलों का संगठन होता है इसका प्रयोग डेटा को विवस्तित रूम में इस्टोर करने के लिए करते हैं इसमें पितेक रिकॉर्ड एक पंक्ति होती है तता पितेक फिल्ड एक कॉलम होता है फिर आपता है दूसरा है आपका इसका आपका Queries किसी शायड़ी डेटा से कुछ सर्तों को पूरा करने है बाला डेटा निकालने के जो आदेश दिया जाता है उसे Query कहा जाता है किसी Query के उत्तर में जो सूचना है या फिर रेकॉर्ड पर राप्त होता है उसे हम लोग Dynaset के कहते हैं MS Access में मुख 5 प्रिकार की Query सामिल होती है Select Query किसी दिये हुए सर्त के अनुसार डेटा दूरने या चुनने के लिए Select Query का प्रयोग करते हैं Parameter Query दूसरा Parameter Query में पहले कुछ parameter दिया जाता है उस parameter के आधर पर कुछ पर AI Query data search करता है Parameter देने के लिए इसमें एक Dialogue Box भी होता है फ़र आपका Cross Tap इस query का प्रयोग सूचनाओं का सारांस कॉलमों तदहां पंक्तियों में प्राप्त करने के लिए होता है Action Query इसके द्वारा आप दीवी सर्तों के अधिन कार करते हो जैसे कुछ सर्तों के वो पूरा करने पर Record को बदलना या हटाना आदी SQL Query यह एक प्रेकार की Advanced Query होती है जो SQL एक Statement की प्रयोग से त्यार की जाती है ठीक है फिर आपका तीसरा Report क्या है Report सरसब्दों में कोई Report एक ऐसा डुक डायना सेट होता है जिसे कागज पर छापा जा सकता है आप किसी डायना सेट की सूचनाव को किनी आधारों पर समूबद कर सकते हैं और उन्हें विभिन योगों और अनुवय योगों के साथ भी छाप सकते हैं फिर आता है आपका फारम फारम स्कीन पर ऐसी बिंडो होती है जिसकी साहता से आप किसी साहनी में भरी गए डेटा को देख सकते हैं और नया डेटा जोड़ सकते हैं ठीक है फिर आपके MS Excel होता है जो उसे प्यारम किस तरह से करते हैं इसे प्यारम करने के आपके दो तरीके हो सकते हैं पहला तरीका desktop पर उपलब MS Excel के shortcut पर दो बार क्लेक करके आप लोग इसे खोड़ सकते हैं दूसरा है start menu पर क्लेक करें उसके बाद all programs पर क्लेक करें all programs में से MS Office चुनें उसके बाद Microsoft Office Access 2007 को चुनकर उस पर क्लेक कर सकते हैं start all programs फिर MS Office Microsoft Office Access 2007 इस तरह से हम लोग open कर सकते हैं फिर आपका MS Excel template MS Excel template इसकी बाद करें लोग यह एक पहले से परिवासित साइड़ी फार्मों या रिपोर्टों या मैक्रोज और रिलेशन्सिप का इपूर्ड रूप से टैकिंग एपलीकिसन है MS Access निम्लिकेत प्रिकार के database template का संगतन होता है जो निम्लिक है इसका प्रेयोग एक asset assets database बनाने के लिए करते हैं जिसमें विभेन ने पकार के assets की details उनके मालिक आदी के बारे में सूचनाएं store की जाते हैं तथा उस सूचनाओं की देखरे की जाती है इसका प्रेयोग हम लोग एक database बनाने के लिए करते हैं डेखरे के सूचनाओं के श्टोर किया जाता है और उसे manage किया जाता है फ्रयाबका events段 एक events database बनाने के लिए करते हैं इसमें विभेन निपकार के होने वाले event 주고 events को store किया जाता है तथा उसे track भी किया जाता है फ्रयाबका faculty इसका प्रयोग एक faculty database बनाने के लिए करते हैं इसमें एक faculty से संबंदी विभेहन पिकार की सूचना है जैसे faculty का नाम, contact, education आधी को इस्टोर किया जाता है फिर आपका marketing project इसका प्रयोग एक marketing project database बनाने के लिए किया जाता है इसमें marketing project से संबंदी सूचना है जैसे project का विश्टार्ट करना है, कब समाप्त करना है, तथा उसकी delivery कब करने है आधी को इस्टोर किया जाता है फिर आपका students क्या है? students इसका प्रयोग एक student database बनाने के लिए करते हैं इसमें एक student से संबंदी विभेहन पिकार की सूचना है जैसे कि उसका नाम, पिता का नाम, पिता का contact नंबर आधी को इस्टोर किया जाता है इसमें प्रयोग एक्सेस, database में कुछ अन्य प्रयोड़ेट्स जैसे एस, यूड, प्रोजेक्ट्स, सेल्स, पाइबलाइन और टॉक्सस उपलब्द होते हैं आपके आँगे हैं आपका MS एक्सेस के तत्थ देख लेते हैं MS एक्सेस में पितिक कारी के लिए निमले के तत्थ होते हैं फिल्ड नेम या एक लेबल होता है जो किसी बिसेस फिल्ड की बारे में बताता है इस फिल्ड में किस पेकार की सूचनाए या data store कर सकते हैं किसी table में फिल्ड का नाव आदोती होना चाहिए इसे field identity भी कह सकते हैं हम दो फुर है आपका field type या data type यह बताता है कि फील्ड में किस पेकार का डेटा इस्टोर किया जाता है डेटा केवल टेक्स्ट भी हो सकता है और केवल नंबर भी हो सकता है या इन तोनों की सयोग से भी डेटा बन सकता है MS-AXS में किसी डेटा टाइप की default size 50 होती है इसमें निमलेकित पेकार की डेटा टाइप आप कर सकते है यह आपकी डाटा टाइप्स हो गया और फील्ड लेंद आप या फील्ड साइज टेक्स्ट जीरो से 255 चरेक्टर्स होती है मेमो जीरो से 55535 यह आपकी चरेक्टर्स डेट टाइम आट वाइट नमबर 124 और 8 वाइट करेंसी आट वाइट आट वाइट आट वाइट नमबर 4 वाइट एसनो एक वाइट या जिरो या बन OLE अबजेक्ट अप्टू एक जीवी हाइपर लिंक इत्ते एक भाग में 2048 आपके करेक्टर होते है फिर आपका फिल्ड लेंद का ताथ पर किसी फिल्ड में आधिक से यदे कितने करेक्टर स्टोर किये जा सकते हैं उसे बताता है फिर आपका फिराइमरी की क्या है फिराइमरी की या विसेस पेकार की की होती है जिसका प्रयोग किसी record को आदूतिय रूप पंचानने के लिए रहते हैं यदि किसी field की primary की बना दिया गया तो उसे field की को खाली नहीं छोड़ सकते हैं फिर आपकी validation rule या एक पिकार की validity checking है इसमें data को field में भरने से पहले उसकी बेदिता की जांच होती है यदि data की बेदिता सही है तो data field में भर जाता है और तक तुटी संदेश प्रेंट करता है तो रहे आपका ms access view ms access view में दो पिकार की view होते हैं जिसका प्रयोग table बनाने और उससे field कॉलम को set करने के लिए करते हैं data sheet view इसका प्रयोग database में data को दिखाने के लिए करते हैं या database में data को enter करने उसे edit करने की अनुमती पिदान करता है किन्तु इस view में database को बदला नहीं बदला नहीं जा सकता है इस view में column की नाम भी set कर सकते हैं और नई column को जोड़ भी सकते हैं कि ठीक है फिर आता है आपका design भी क्या है कि डेजाइन भी के बारे में भी हम बात कर लेते हैं इस view का प्रयोग किसी टेवल को डेजाइन करने तथा डेजाइन की गई टेवल में परिवर्तित करने के लिए होता है टेवल डेजाइन करने का ताथ पर यह है कि टेवल में field का नाम उसका data type set करना इसके द्वारा हम टेवल में उस अनेक परिकार की की जैसे primary की candidate की आधी set कर सकते हैं फिर आपका आता है filtering data यह किसी टेटा filter criteria की आधार पर किसी टेवल से स्रिफ उस record को दिखाता है जो दी हुई criteria की अंतर आती है फिर आपका relationship यह दो या दो से अधिवल के बीच में अंतर संबनों को बताता है relationship को तीन भागों में बांटा गया है one to one one to many और many to men फिर आपका attributes किसी record की properties की attributes कहते हैं जिसके प्रयोग से हम किसी record को विवस्तित कर तरीके से पहिचानते हैं फिर आपका Microsoft Outlook Microsoft Outlook एक पतार का personal information manager और email communication software है इसे Microsoft company ने बनाए था और वह MS Office का एक software है इसका मुस्ट प्रयोग किसी को mail बेंजने के लिए करते हैं लोग इसे email client के नाम से भी जानते हैं इसे email client के नाम से आप लोग जानते हैं इसमें calendar, task manager, contact manager, note making, journal और web browsing की सुगधा भी हमें अपलब दें इसे stand-alone application की तरह प्रयोग किया जा सकता है यदि किसी संगठन में एक से अधिक उप्योग करता को Microsoft Accent Server और Microsoft SharePoint Server का प्रयोग करना अतिनतलाकारी होता है MS Access का file format होता है memo का प्रयोग बहुत बड़ी संख्या के text का store करने के लिए होता है लेकिन इसमें सरफ textual डेटा ही store कराते हैं OLE object कपूर रूप object linking and embedding है इसका प्रयोग बिकन पेकार के object जैसे video, clip, picture word, document आधि को store कराने के लिए करते हैं एक character को store करने के लिए एक byte की आवसकता होती है यदि validation rules संतोष्ट नहीं हुआ है तो फ़ल सवरो validation test दिखाई देता है चलिए चलिए तो यह था आपका 9 बाचेप्टा थोड़ा बड़ा था लेकिन क्या करेंज अगर सीखना है कुछ तो बड़ा दो भी सकता है इसे के 9 बाचेप्टा था आपका Microsoft Office 10 बेच चेप्टार में हम लोग बात करेंगे database की दहाणा के बारे में database concepts हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे computer सामानिगान के बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग 9 चेप्टर आपके खतम कर चुके हैं यह 10 बाचेप्टर है database की दहाणाएं इसमें क्या देखेंगे database की दहाणाएं याद रखिए यह आपके 13-14 की करीब आपके chapter हैं इन्हें खतम करने के बाद हम लोग 25 से 30 आपके mock test लगाएंगे जो आपके mock test होंगे वो one day exam के लिए बहुत ही महत्पूर रहेंगे यह पूरा cover करने के बाद mock test और एक concept wise जो भी आपके हैं chapter इतना complete करने के बाद आपको computer science के लिए computer सामानग्यान के लिए कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी इतना पढ़ने के बाद आपको नहीं लगेगा कि आपको और कुछ पढ़ना है क्योंकि इतना material काफी है आपके लिए यह सभी आपके chapter एक ही जगह मिल जाएंगे और mock test वो है आपकी complete computer classes के नाम से playlist सूची ठीक है तो चलिए हम लोग बात करते हैं database concepts database सूचनाओ या पर data का एक ऐसा विवस्ति संग्रह होता है जिससे हम किसी भी सूचनाओ को सलता से प्राप्त कर सकते हैं database विवस्तित इसलिए होता है क्योंकि इसमें किसी भी data या सूचनाओ को एक निश्टिस दिस्थान पर पहले से तै की वह रूम में रखा जाता है ताकि कभी भी आवस्तिता पढ़ने पर उसे आसानी से ढूंड कर देखा जा सके बात करते हैं विवस्तित data में हमें निश्टित कार करने की सुविधा होती है आवस्तित सूचनाओ को निकालना सूचनाओ के इंसार उचित कारवाही करना या नेड़े लेना सूचनाओ को को नई आवस्तिताओं के इंसार फरसे विवस्तित करना सूचनाओ के आधार पर रिपोर्ट आधी बनाना तथा नई सूचनाए निकालना एक database नामों की सूची की एक फाइल के रूम में आसान भी हो सकता है और data की बहुत सी फाइलों के समर्द रूम में भी कठिन भी हो सकता है बात करते हैं database के तो रिकार क्या है Types of Database Database मुक्रूप से तीन पकार के होते हैं जो आके नीचे दिये जाए पहला है आपका network database, दूसरा hierarchical database, तीसरा relational database तो लोग बात करते हैं network database के बारे में इस पकार की database में data record की समगूब के रूम में तथा data के भी सम्मन्द link के माध्यम से दर्साय जाता है फ़र है आपका hierarchical database इस पकार की data में data को ब्यक्च के रूम में नोड्स के माध्यम से विवस्तित किया जाता है hierarchical database में नोड्स सापस में link के माध्यम से जोड़ी होती है फ़र है आपका relational database relational database को संर्चित data structural database भी कहा जाता है जिसमें data को सायणियों के रूम में संगेत इस्टोर किया जाता है इन data सायणियों में स्थम सायणियों में स्टोर होने बाले डेटा के पिकार को तथा डेटा को पंक्तियों को डेटा दरसाती है यहीं बात कर लेते हैं data के बारे किसी वस्तू, बेक्ती या फिर समु के बारे में किसी तत्थ अत्वा, जानकारी को डेटा कहा जाता है किसी बेक्ती का नाम, किसी बस्तू का बजन, मूल या पिर किसी कप्छा के बिद्यालतियों की उम्म, आधी सभी डेटा के ही उधाराने सूचना information जब किसी data को सार्व तक तथा उप्रयोगी बनाने के लिए संसाधित, विवस्तित, संरचित किया जाता है तो उसे हम लोग सूचना कहते हैं उधारन के लिए ये कच्छा को उसत score एक सूचना है जो उस कच्छा के विद्धियारितियों के score से निकाला जा सकता है संचे में data, data विस्त में store मोलों को संदरवित करता है जब कि सूचना उन मोलें से निकाले गई, निसकर से अर्थ को संदरवित करती है कहीं पूछाए अगर data की परिवासा पूछे या सूचना की तो आप आराम से लिख सकते हैं बात करते हैं हम लोग compute ट्रीकित data की आवस्त्ता क्यों हास से बनाए गए database हस्त चाले database में बहुत सी समस्या होती है जैसे कि नया data जोडने की समस्या, data को बदलने की समस्या data को अपनी सतों के उन्सार प्राप्त करने की समस्या इन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए computer ही database का निर्मार किया गया इसमें सभी सूचनाए computer पदकी जाती है और computer की साहता से उनका रख रखा और प्रोसेसिंग की जाती है computer पर database बनाने की कई कारण है जो निमन लखे थे computer पर बड़े आकार का data वास बेस सलता से बनाया जा सकता है क्योंकि उसमें data को संगेत करने की छमता आधिक होती है computer की कार करने की गति तेज होने के कारण कितनी भी बड़ी database में से कोई भी एकचित सूचना निकालना, database पर विवन किरियाय करना आधिकार बहुत कुप समय में ही संपन हो जाते है इतना ही नहीं तेज गति के कारण उस पर कोई लंबी चोड़ी रेपोर्ट निकालना और छापना मिनिटों का काम होता है इसमें हस्त चालिक database की तुल्ला में बहुत कम खर्ष भी आता है बात करते हैं डेटा की अवयवों की बारी में एक database विभिन पिकार के अवयवों से मिलकर बना होता है database का पितेक अवयव, object कहलाता है पितेक database फाइल में आप अपने data को विभिन सार्णियों tables में विवाजित कर सकते हैं form के मात्यम से सार्णि के data को देख भी सकते हैं नयजर देटा जोडव भी सकते हैं और update भी कर सकते हैं यानकी सदहर भी सकते हैं query, के मात्यम से आवस्टका अनुसार arenieo में से data को खोष सकते हैं तथा पुनःपरापत कर सकते हैं और report के मात्यम से data का 보시면 तथा data को बिसेस layout में प्रेंड भी कर सकते हैं बात कर लेते हैं डेटावेस के अभयवों का विश्तार पूर्बक बर्ड सार्णी टेवल बैसे तो डेटावेस कई पेकार के होते हैं परन्तु सबसे अधिक पिछले तोर प्राक्तिक डेटावेस रिलेशनल डेटावेस है जिसमें डेटा एक सार्णी के रूम में संगेत होता है सार्णी इस्तम तथा पंक्तियों के कटाओं से बने सेल से मिलकर बनी होते हैं यही सेल सार्णियों में डेटा को इस्टोर करने के लिए प्रियोग की जाती हैं इन सार्णियों पर विवेंड पेकार की ऑपरेशन जैसे कि डेटा को इस्टोर करना निस्पंदन करना पुनाहा पराप्त करना डेटा का संपाधन करना आधी किया जा सकते हैं मुक्रोब से सार्णी फील्ड तथा रेकॉर्ड से मिलकर बनी होती है जिसका विवरन नेमलकित है फील्ड सार्णी के पितेक इस्तम को फील्ड कहते हैं पितेक फील्ड का एक निश्चित नाम होता है जिसे उसे पहचाना जाता है पितेग फिल्ड का उस फिल्ड से में च्टोर होने बाले डेट्टा के पिकार को बताता है उधारन के लिए गिध्यारती का नाम शहर देश, टेलीपॉन नंबल, आदी फिल्ड के नाम हो सकते है फिर आता है आपका रिकॉर्ड सायनी की पितेक पंक्ती को record कहा जा सकता है दूसरे सब्दों में कहें तो एक record एक entity जो की बस्तू प्यक्ति आदी से संबंदी सभी फिल्डों में उपस थे data का संग्राय होता है उधारन के लिए आपके मित्रों के नाम, telephone number, बाले database की सरजना नीचे दिखाएगे चित्रों की तरह हो सकते हैं इस टेवल, friends, names और telephone, राकेस इस तरह से 0, 1, 2, 3, रिधी, हर्देश, हरी, कमल इस तरह से हो सकते हैं बात करते हैं हम लोग, database की धारडाएं अब देख सकते हैं कि दे गई sign, friend में दो फेल, name, telephone, number और 5 record हैं उधारन के लिए हर्देश, 7869, एक record हैं तरह आता है आपका query, किसी भी shiny या database से आवस्सक्ता अनुसार data को निकालने के लिए जो आदेश दिया जाता है, उसे query कहा जाता है उधारन के लिए आप अगर अपने मेरट सहर में रहने वाले मेत्रों की सूची निकालना चाहें तो इससे query कहेंगे query, आपकी आवस्सक्ता अनुसार data को निकालने के लिए आवस्सक्त फिल्डों, सर्थों और shiny का नाम आदी को दरसाते हैं किसी query के उत्तर में जो सूचना है या फिर record database से निकाले जाते हैं तो उसे उस query का dynaset कहते हैं फिर आता है आपका form form यक पी आप shiny में data को store कर सकते हैं उस्तोधार भी कर सकते हैं लेकिन shiny में data को store करना उस्तोधार ना आसान नहीं होता है इस समस्या को form की साहता से दूर कर सकते हैं form आपकी screen पर एक ऐसी window होती है जिसकी साहता से आप किसी shiny में भरे गए data को देख भी सकते हैं उस्सुधार भी सकते हैं और नया data जोड भी सकते हैं उसमें सामनता form एक समय पर एक record को देखने उस्सुधारने के लिए प्रियोग किया जाता है अब बात करते हैं हम दो database database के अनुपयोगी छेत Data बीस का उप्योग भिविन ने चेत्तरों में किया जाते है जिरमें कुछ चेत निमरी इते हैं Banking बेंकिंग चेत्त में गिराहकों की personal सूचना उनके खातों की सूचना Lawn आधी की सूचना रखने के लिए इसका प्रियोग करते हैं विस्त विद्ध्याले। में विध्यारतियों की सूचना, उनके यंग, कोस्त रजिस्टेशन की सूचना आधी रखने के लिए इसका उपयोग करते हैं AI-Line में रेजरवेशन तथा कारिकरम की सूचना है आधी के लिए Freshland में क्रेडिट कायिट की दवारा खरीद्दारी और मासिक लेंदेन क रिपूर्ट तयार करने कि लिए इसका प्रियुग करती है संचार कि चित में की मासिक रिकोर्ड रखने के लिए मासिक बिल की बनाने के लिए करते हैं विक्रए की छेत में गराकों उत्पादों तथा खरीदारी की सूचनाय रखने के लिए इसका प्रियोग करते हैं रयाब का वित्तिये वित्तिये छेत में विक्री तथा खरीद के बारे में जानकारी संगेत करने के लिए इसका उपयोग करते हैं HR की छित में कर्मचारियों उनके बेतन, टेक्स, आधी के बारे में जानकारी संगेत करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है बात करते हैं डेटा डेटावेस प्रवंधन प्रणाली कम्पीटिरी के डेटावेस के निर्मान तथा रख रखाओ के लिए में बिसेश पिकार की सॉप्ट्वेयर की आवसकता होती है जिसे डेटावेस फिरवंधन प्रणाली कहा जाता है मोक्ता यह एक कम्प्यूटर आधारेत रेकॉर्ड के रख रखाओ की प्रणाली है अर्थात यह ऐसी प्रणाली है जिसका उद्देश रेकॉर्ड एवन सूचनाओ को सम्हाल कर रखना यह उप्योग करता को एक ऐसा बातरान करना जिसके मात्यम से डेटा को संग्रित करना तथा पुना प्राप्त करना बहुत ही सुप्धाजनक हो जाता है माई एसकीवेल इनग्रेश एमेस एक्सेस आदीश के उधारन हो सकते हैं डी एम यानिकी डाटा वेस मैनेजमेंट की मुक्र बेसे इस्ताइन निमले किते हैं डेटाविस का निर्मार करना नई डेटा को सामिल करना या जोड़ना सूचनाव को सूचना पद्धिती की दोड़ना वाक प्राप्त करना डेटा को क्रमबद रूप से ववस्तित करना आकलसर्ण एवं अरत्पूर्ण रिपोर्ट्स को डिजाइन करना एवं प्रेंट करना इसकी मुक्र बिस्षिस्ता हैं अब बात करते हैं डाटावेस यह आपकी विस्षिस्ता होगें डाटावेस मैनेजमेंट सिस्टम की अब डाटावेस मैनेजमेंट की सिस्टम की हम लोग सरचना देख लेते हैं कि अर्ची टेक्चर ठीक है डी एम डी बी एमस की सरचना तीन स्तरों से मिलकर बनी होती है जिनका विर्वन निम लिखे थे पहला है आपका आंत्रिक स्तर इंटरनल लीवल इस स्तर में डेटावेस के बहुत थिक संग्रेंड की सरचना का बढ़न करता है यह वाइडित करता रेक्चा है कि बास्ताव में डेटावेस में कैसे संगेच वुर्ण बिवस्तित होता है वैं यह भी विन्दर्दारित करता है कि कौन सी इंटर इंड सिस मौझूत है इस्टर किए रेकॉर्ड किस्क्रम में आदिस से बहुत एक स्तर ällt इसे पए। इस से क्या कहते यह से बह रूदक पूर्थ लेवल एक्स्टरनल लेवल एक्स्टरनल लेवल कॉनसेप्च वहल इंटरनल लेवल और यह आपका इस्टोड़ेज हो और दूसरा आपका विचार संबन्दी इस्तर इस इस्तर में पूर्ट डेटावीस की सरचना होती है या इस्तरों के मद्द जानकारी के रूपांदर की पित्रिया होती है या डेटावीस में संगेट डेटा के पिकार को तथा डेटा की भी संबंद को बढ़ित करता है इसे तरक्सित इस्तर भी कहा जाता फिर आता है आपका बाहरी इस्तर इस इस्तर में डेटा विवस्थित उपयोग करता द्वारा उपयोग में लाया जाता है या डेटा भी इसके उस भाग का वर्डन करता है जो उपयोग करता के लिए उपयोगी होता है या उपयोग करताओं को उनकी आवस्तक्ता अनुसार डेटा को एकसेस करने की अनुमती इस पेकार पिदान करता है ताकि एक ही डेटा एक ही समय में कई उपयोग करताओं द्वारा प्रेयोग किया जा सके यह इस तर डेटाबेस की सुच्ची को उपयो करता से चपाता है यह इस तर अलग-लग उपयो करता के लिए अलग-लग होता है इसे दर्शनिये इस तर भी तेहते हैं आखे डाटाबेस मेंडिजमेंट सिस्टम की लाब क्या है डेटा की दोहराओ में कमी अच्छी तरह विवस्तित कियेगे डेटा में बेस में सामानता डेटा का कोई दोहराओ नहीं होता है समझते डेटा को एक जगए रखे जाने की कारा हल सूचना को किबल एक बार इश्टोर किया जाता है फिर आपका डेटा की इस्तिरता डेटा की एक ही स्थान पर केंदित होने की कारा है डेटा की इस्तिरता बनी रहती है क्योंकि उसमें एक ही सूचना के दो मानों की समभावना समाप्त हो जाती है डेटा आज स्थित तब होता है जब डेटा दो जगए रखा गया हो और केवल एक जगह सुधार गया हूँ फरे आपका डेटा की सांजेदारी डेटा की सांजेदारी करके एक समय पर कई प्रोग्राम डेटा का प्रियोग कर सकते हैं जिससे प्रोग्रामों को अपना डेटाबेस त्यार करने की आबस्तक्ता नहीं होती इससे बहुत सा समय और परिश्टरम बच जाता है पर आपकी डेटा की सुरक्षा डेटा वेस प्रवंधन पिढाली डेटा को निस्रिद उप्योग करताओं तथा अभैद परिवर्दन से बचाता है यह किवल अधीकर उप्योग करताओं को डेटा का पिरोग करने की अर्मती पिदान करता है पर आपका डेटा का संपूर्था डेटा की संपूर्था डेटा की समग पूर्था, सटिक्ता तथा निरंतता को संदर्वित करता है यह एक data record को दो updates के वीच परिवतन के आभाव को दरसाता है यह दरसाता है कि database में data store data store data बिल्कुँ सही है और नभी इंतम है अब बात करते हैं इसके सीमाओं की इसमें कमिया क्या है database management के कई लाव है लेकिन साथ ही इसमें कुछ सीमाओं कमिया भी है जो आपकी निम्लेकित है hardware और software की लागत software को चलाने के लिए data को तीब गती से process करने वाले processor और अधिक छमता वाली memory की आवसकता होती है जिनकी लागत अधिक होती है दूसरी है आपकी कठिंता एक database प्रवंधन प्रणाली के अच्छिकार करने की छमता की पूरुकलपना करना उस database management software को कठिन बना देती है database प्रवंधन प्रवंधन प्रणाली को समझने की बिफलता एक संगठन के लिए गंभीर पईडामों का कारण बन सकती है प्रवंधन प्रवंधनाय सर्वंधन प्रवंधन प्रणाली को करने के लिए एक प्रवंधन देनी की आवस्तिता होती है इस पेकार database management software चलाने के लिए संगतन को करमचारियों के पिसीक्षण के लिए एक बड़ी रासी का भुगतान करना पड़ता है फ्रे आपका technical stop की निपती एक संगतन में database के लिए पिसीक्षित technical person जैसे की database विवस्थापक, application, programmer आदी की अवस्थकता होती है जिसके लिए संगतन को इनव्यक्तियों को एक अच्छे बेतन का भुगतान करना करता है जिससे पिडाली की लागत बढ़ जाती अंगला है आपका database की विफलता अधिकान संगतन में सभी data एक ही database में एक ही करेत होता है यदि पावर बंद हो जाने के कारण database विफल हो जाता है या पिर database इस थोड डिवाइस पर ही विफल हो जाता है तो हमारा सभी मूलवान data लुप्त हो सकता है या हमारी पूरी पिडाली बंद हो सकती है अब बात करते हैं relational database relational database में data को दुई आया में सार्णियों की रूम में संगीत किया जाता है इन सार्णियों को relation भी कहा जाता है relation database की रखराखाव के लिए relational database प्रबंदन पिडाली की आवस्त्ता होती है relation database management system DM database management system का ही एक विकार है relational database की वो क्विशिश्चता है कि एक database में एक से देख्र सार्णियों को संगीत किया जाता है और ये सार्णियां आपस में संबंदित होती है संबंदित पदावली relational data की कुछ संबंदित पदावली है relation relation के इंतर लिए एक table तेयार की जाती है जो एक sequential file को निरूपित करती है जिसमें table की पंक्तियां file के record को यंगित करती है एवं इस थंब record के field को दर्शाता है ये tables relation की ही होते है relation को उच चिस तरी है files के रूम में समझा जाता है जिसमें पितिक relation में एक ही तरह की record होते है किसी दिये गए relation में पितिक record के field की संग्या समान होती है पितिक record का ये अलग बहचानने वाला होता है relation के अंदर record किसी बिसेश क्रम में विवस्तित होती है इसके लिए निमलेके तोधारन पर विचार कर सकते हैं ये आपका relation part एपी, पी नेम, कलर, वेट और सेटी पी बन, नट, रेड, बारे, वेट, लंदन ठीक है देख सकते हैं फिर आपका tuple relation में पितिक record को tuple कहा जाता है उधारन के लिए दिये गए relation part में 5 tuple हैं ये आपका tuple उनमें से एक tuple P2, bold, green 5N, Paris है जो एक part के बिसे में एक बिसे सूचना है फिर आपकी attribute relation के संदर में पितिक कॉलम को attribute कहते हैं उधारन के लिए दिये गए relation part में 5 attribute हैं P1, P, name, color, weight, city जिनमें इसे पितिक कॉलम एक part के बिसे सूचना पिदान करता है फिर आपका domain relation के संदर में domain मानों का एक समोव होता है जिसे किसी कॉलम के दिये गए बास्तिविक पानों को बियुत्पन किया जा सकता है उधारन के लिए हम निमने relation का प्रियों या विचार कर सकते हैं relation S यह name हो गया status और city S1 अमर status इसका 30 और यह पैरिश सिटी इसी तरह relation P PH, P name, status, quality P1 nut, 12, status, quality A इसी तरह से आपलो relation S, P PH, S, quantity P1, S1, 300 देख सकते हैं यहां SP table के PH column में जो मान दिये गया है उन्हें P table से विद्पन किया गया है एवं SP table में के S, H column में जो मान दिये गया है उन्हें S table से विद्पन किया गया है अता हैं table P एवं table S एक domain रूप है जिसमें P है जोर S है बानों को वित्पन ने करेक्ट SP टिवल तियारी किया गया है ठीक है फरे आपकी कार्डिनेट नेलिटी रिलेशन के संदर में ट्यूपल रेकॉर्ड की कुल संक्या को कार्डिनेलिटी कहते हैं अता उपर में बड़ेत उधारण की रिलेशन P की कार्डिनेलिटी 3 और S की 3 SP की 5 फरे आपती है आपकी डिगरी रिलेशन के संदर में एट्टिव्यूट फील्ड या कॉमन की कुल संक्या को रिलेशन की डिगरी कहते हैं अता उपर दिये के उधारण में रिलेशन P की डिगरी 4 और S की 4 और SP की 3 फिर आता है आपका की फील्ड सामानता किसी डेटाबेस के हर रिकॉर्ड को उसकी रिकॉर्ड संक्या द्वारा पहचाना जाता है लेकिन सब ली रिकॉर्ड की रिकॉर्ड संक्या को याद रखना संभाव नहीं हैं इसलिए किसी रेकॉर्ड को भाचानने के लिए हम उसके एक फील्ड को मुख फील्ड या पिर की फील्ड माल लेते हैं कि कई प्राइमरी की क्या है प्राइमरी की किसी प्राइमरी की के रूम में चुना गया फील्ड नल बैल्यू सुचार नहीं कर सकता है उधारन के लिए एक प्राइमरी की के रूम में एक बिसिष्ट पी है मान होता है और यह मान उस त्यूप ट्यूपल को उस रिलेशन के अन्न ट्यूपल से पितक करता है इस इस्तिती में रिलेशन पी के लिए पी हैज को एक प्राइमरी की कहा जाता है तो यह आपका केंडिडिट की कभी-कभी ऐसे रिलेशन भी उत्वन होते हैं जिनमें एक से अधिक एट्टिव्यूट का जिसमें विशेष निर्धारण गुड़ होते हैं एवं इसके लिए एक सेधिक की कर निर्माण करना आवस्तिक हो जाता है वह भी जिस पर विशेष निर्धारण निर्धारण गुड़ विप्त किये जाते हैं Candidate Key कहलाती हैं किसी एक रिलेशन में एक या एक सेधिक candidate की हो सकती हैं आपकी दिये गए उधारण के लिए रिलेशन S में attribute S H S name की एविशिषता है फितेक ट्यूपल में एक विशिष्ट S H S name one जिसका उपयोग उस ट्यूपल को उस रिलेशन में विद्धमान बाकी सभी ट्यूपल को से पितक करने में किया जाता है फिरे आपका Alternate Key Alternate Key वह होती है जो Primary Key नहीं होती है इसकी उपयोगता उस लिलेशन के लिए होती है जिसमें एक से अधिक एट्टिब्यूटों का समोग होता है एवं एक से अधिक Candicate Key होते हैं इस स्तिति में किसी विशिष्ट गुड को निर्धारित करने के लिए जब एक से अधिक Key के समोग हों का उपयोग किया जाता है तब पिथम Key को Primary Key और दूसरी Key को Alternate Key की कहा जाता है Alternate Key को Secondary Key भी कहा जाता है उपर दिये के उधारण में Saj एक Primary Key है और S name एक Alternate Key है अबकी फिर आता है अबका Foreign Key कि किसी Relational Database में Foreign की एक या एक से अधिक फिल्डों का समोग होता है जो दो सायनियों की Database के बीच Link पिदान करता है किसी सायनिय की Foreign की फिल्ड के लिए Value सी सायनिय की Primary की फिल्ड या अनकिसी सायनिय की Primary की फिल्ड की Value से विदपन की जाती है इस पिकार Foreign की दो सायनियों की भी संबंदित इस्थापित करती है किसी सायनिय में एक से अधिक Foreign की हो सकती है जो सायनिय का अलग-अलग सायनियों से संबंद इस्थापित करती है फिर आपकी Unique की क्या है Unique की किसी सायनिय में एक से अधिक फिल्डों का समय होती है जिनका उपयोग उस सायनिय में पित्य ट्यूपल कुन्य धारित करने के लिए किया जाता है एक स्थाइनिय में एक से अधिक Unique की हो सकती है यह Unique की के लिए चुना गया फिल्ड फिल्ड नल वैल्यू स्थार कर सकता है बात करते हैं डेटाविस की भासाएं डेटाविस की भासाएं सिद्धान देक रोप से किसी दिये गए डेटा की वह भासाएं दो भासाओं का समूव होते हैं डेटा डेफिनेशन लेंग्विज यह डाटाविस को ऑब्जेक्ट की विशिष्थाओं को परिवासित करते हैं इसका उप्यूब डेटा इस्टेक्चर सायनी ब्यूव आधी को परिवासित करने ही तो किया जाता है दूसरा है अपका डेटा मैनू पुलिशन लेंग्विज यह बासा डीडी एल के द्वारां परिवासित ऑब्जेक्ट को मैनी प्लेट करती है या फिर फिरुसिस करती है इसका परिव डाटा को जोडने मिटाने और सुधाने सायनी से सूजनाओ को पुना प्राप्त करने के लिए होता है अब बात करते हैं एंटीटी रिलेशन से मॉडल का परियोग डेटाबिस की संदर में एंटीटीज तथा उसके बीच की समंद्ध को ग्रापीकल रूम में फिदर्सित कनने के लिए किया जाता है इससे एंटीटी रिलेशन से डाइग्राम भी कहा जाता है ER model से समधित पदों का बिर्वरण निम लिखे थे पहला है आपका entity यह वास्तवित दुनिया की बस्तुओं को दर्शाती है यह उन सभी बस्तुओं को समलिक करती है जिनके बारे में data इकत्तित किया जाना है entity relationship diagram मैंसे आयताकर box के दारान तर्शाय जाता है उधारन के लिए customer-wise items यह बर customer और items entity हैं की प्रयापका attributes यह एक entity की विस्ताओं और गुड़ों का बड़न करता है शायनी में attributes को फीलनों द्वारां दर्शाय जाता है ER diagram में attributes को दिर्वित्याकर box में दर्शाय जाता है उधारन के लिए item id price entity items की attributes हो सकते हैं आपके फिर आपका relation से यह entities की मत्य परस्पर संबंधों को दर्शाते हैं यह ER diagram में diamond की आक्ति वाले box के द्वारां दर्शाय जाता है उधारन के लिए customer wise item name हो गया address item id price दिये गए चित में customer और item entity हैं यहां पर name तथा address customer के और item id तथा पराइस items के attributes हैं और वाइस customer और आइटम के भी relation को सिपको दर्शाते हैं फिर आपका entity set एक ही पगयार की बिसे इसना होया गोड़ों वाली entities के set को entity set कहते हैं उधारन के लिए student database में उपस्ते सभी student entities का एक entity set है entity set दो पकार के होते हैं strong entity set एसा entity set जिसमें primary की field होती है strong entity set कहलाता है पर्याब का weak entity set एसा entity set जिसमें primary की बनाने की पर्यावद field नहीं होते हैं weak entity set कहलाते हैं यह आपके का कुछ point दिये गए हैं इन्हें भी याद अपना है database बेवस्थापक यह एक computer में पिशिक्षित ब्यक्ति होता है जो database के उप्योग को अधिकरित करने के लिए समनवीद करने के लिए और इसके उप्योग को monitor करने के लिए जिम्मेदार होता है या software और hardware को प्राप्त करने के लिए भी जिम्मेदार होता है इसे DBA भी कहते हैं पर है आपका schema यह database की एक logical सरजना है पर है आपका in stance एक बिसेश समय पर database में संगेत जानकारी का संगर है database का in stance कहलाता है डेटा माइनिंग अलग अलग देश्टी कोड से डेटा का विसलेशन करने और उपयोगी जानकारी में बदलने की फिक्क्रिया है कभी-कभी इसे data और knowledge discovery भी कहा जाते है डॉप्टर ई एपकूर ने बर्स 1970 में relational database प्रवंद्य पिडाली के लिए 12 नियम पिस्तुप किये थे तरह आपका data moral या data data की भी संबन्ध बात दाएं स्वामी सेमीन टिक्स आदी का बाइडन करने के लिए बिचारी कोपकरणों का एक समोह होता है सामनत है तीन पेकार का होता है पहला है आपका relational data model, network data model और फिर है आपका hierarchical data model तो यह था आपका दसवा चप्टा क्या था दसवा चप्टर तापका data विसकी धारणा है ग्यारवे चप्टर में हम लोग बात करेंगे डेटा संचार और networking के बारे में नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे computer सामानिग्यान के बारे में तो इसमें अभी तेक हम लोग 10 चप्टर आपके खतम कर चुके हैं यह आपका ग्यारवा चप्टर है data संचार एवं networking याद रखिए 14 से 15 आपके चैप्टर पिलस 25 से 30 आपके मौक टेस्ट कम्प्लीट होने के बाद complete क्लास आप लोग कर लोगे तो उसके बाद आपको computer सामानिग्यान के लिए कहीं बटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी फिर चाहे कोई लिखित में एकजाम हो फिर चाहे वो व लेक्टर आपको complete computer classes के नाम से जो playlist सूची बनी है उसी में मिल जाएंगे तो बात करते हैं data communication and networking के बादे में संचार कारत है संचार कारत है सोचनाओं का आधान विदान करना वह पिक्रिया जिसके द्वारा एक computer से data निर्देश तथा सूचनाओं दूसरे computer तक पहुँचती है तो इसे क्या कहते है data संचार कहला देटा संचार में दो या दो से अधिक computer के मद्द digital या पिर analog data का इस्थानांतरन किया जाता है जो आपस में संचार channel से जुड़े होते है data को signals के रूम में एक इस्थान से दूसरे इस्थान तर पहुचाया जाता है signals आपके तीन कारके होते हैं signals आपके तीन पेकारके होते हैं पहला है आपका digital दूसरा एनालोग तीसरा है hybrid signals तो पहले बात करते हैं digital signal के बारे में digital signals में data का electronic रूम में आदान पिदान किया जाता है अर्था वाइनरी संख्याओं 0 और 1 की रूम में होते हैं दूसरा signal है आपका एनालोग signals एनालोग signals में data का radio तरवंगों की रूम में आदान पिदान किया जाता है उधारन के लिए telephone line में तीसरा है आपका hybrid signals hybrid signals में एनालोग तथा digital दोनों पिकार के signals के गुड़ होते हैं फिर आपका संचार channel की पिकार संचार channel की तरग चैनल भी आपके तीन पिकार के होते हैं पहला है आपका simple simple x channel इसमें data का पिरवाज सदिय एक ही दिसा में होता है और ताद channel केवल एक ही दिसा में data का संचार कर सकता है इस channel के माद्यम से केवल एक संचार इपती ही सूचना को भेज सकती है दूसरी संचार इपती सूचना को के वल पिराप्त कर सकती है उधारन के लिए radio station से radio signals स्रिवताओं के पास पहुंचते हैं किन्तु स्रिवताओं से बापस radio station तक station नहीं जाते हैं जैसे एक ही लाइन में जाएगा एक ही दिशा में अगर दूसरी तरफ से कोई भेजना चाहे तो नहीं भीज़ेगा ठीक फिर है आप आपका दूसरा है aard duplex channel इस channel में data का पुरवा दोनौ दिशाओं में होता है किन्तु एक समय में केवल A की दिशा में data का पुरवा हो सकता है उधारन से लिए आप लोग telephone line में एक समय में एक ही दिशा में data का संचार होता है जैसे A से B या B से A की ओन प्राप्त करता और यह है आपक कर और प्रप्ट करता है इस तरह से तीसरा है है आपका .------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------ फिर हैं आपका संचार मेडिया संचार मेडिया कमूनिकेशन मेडिया किसी कम्प्यूटर से टर्मीनल या फिर किसी टर्मीनल से कम्प्यूटर तर डेटा के संचार के किसी माध्यम की आवस्यक्ता होती इस माध्यम को communication line या फिर data link कहते हैं ये निम्न दो पिकार के होते हैं संचार media आपके दो पिकार के होते हैं guided media या फिर wired तखनी guided media में data signals तारों के माध्यम से प्रवाभ हित होते हैं इन तारों के दोरा data का संचार किसी विशेश पत से होता है ये तार, copper, tin या silver की बने होते हैं सामानता ये तीन पिकार के होते हैं पहले आप पहला है आपका Ethernet केबल twisted pair इस पिकार के केबल में तार आपस में उल्ये होते हैं जिसके उपर एक कुचालक पदार्त तथा एक अन्नरात परत बाहरी आवरन जैसे jacket कहते हैं लगा होता है दो में से एक तार signals को प्राप्त करता तब पहुंचाने के लिए तथा दूसरा अर्थिंग के लिए उपयोग किया जाता है इस केबल का प्रयोग छोटी दूरी में डेटा संचार के लिए करते हैं इस तार का प्रयोग लोकल एडिया नेटवर्ग में किया जाता है दूसरा है आपका को अक्सियल को एक्सियल केबल इस केबल के दौरा उच्च आवित्री बाले डेटा को संचारित किया जाता है यह केबल उच्च गुडवत्ता का सा संचार का माद्दे में इस तार को जमीन या पिर समुद्ध की नीचे से ले जाया जाता है इसके वल केंद में ठोस तार होता है जो कुचालक तार से घरा होता है इस कुचालक तार के उपर तार की जाली बनी होती है जिसके उपर फिर कुचालक की परत होती है यह अतार अप एक चाकित महेंगा होता है किन्तू इसमें अधिक डेटा के संचार की चमता होती है इसका प्रियोग टेली वीजन नेटबर्ग में किया जाते है पीवी सी, सीथ, ब्रेड हो गया डायलेक्टिक, कॉपर, कंडेक्टर तीसरा है आपका फाइबर ऑप्टिक केवल यह एक नई तकनिक है जिसमें धातू के तारों की जगए विशिट पेकार की गिलास या फिर फिलास्टिक की फाइबर का उपयोग डेटा संचार के लिए करते हैं यह केवल हलकी तता तीब गतिवाले होती है इस केवल का कवीने किसन और नेटवर्किंग के लिए होता है कि लेटिंग कोर प्रोटेक्टिव कोटिंग आँगे बात करते हैं हम दूं अंगाइडिड मीडिया या फिर वायलेस तकनिक केवल के महेंगा होने तथा इसके रख रखाव पकरज अधिक होने के कारण डेटा संचार के लि किया जाता है अंगाइडिड मीडिया में डेटा का प्रवाय बिना तारों वाले संचार माध्यम के द्वारा होता है इन मीडिया में डेटा का प्रवाय तरंगों के माध्यम से होता है चूकि इस माध्यम में डेटा का संचार बिना तारों तरंगों के द्वारा होता है इसल पहला है आपका Radio-Wave Transmission, जब दो टर्मीनल रेडियो आवित्या के माध्यम से सोचना का आदान पिदान करते हैं, तो इस पेकार के संचार को Radio-Wave Transmission कहा जाता है, ए रेडियो तरंगे सर्फ दिसात्मक होते हैं, तथा लंबी दूरी के संचार के लिए प्रियोग की जा सकते हैं Radio-Wave Transmission, वायर्ड तकनीक से सचता होता है, तथा मोबाइलिटी पिदान करता है, परंदु इस पर बरसा धोल आदी का बुरा प्रभाव परता है, दूसरा है आपका Microwave Transmission, इस सिस्टम में सिंगनल्स खुले तोर पर बिना किसी माध्यम के Radio-Signals की तरह संचारित होते हैं, इस सिस्टम में सूचना काधान पिदान आवित्रियों के माध्यम से किया जाता है, Microwave Electromagnetic तरंगे होती हैं, जिनकी आप आवित्री लबबग 0.3 GHz से 300 GHz के बीच होती है, यह एकल दिशात्मक होती है, यह को एक्सियल केवल की तुलना में तीब गती से संचार पिदान करती हैं, इसमें अच्छी bandwidth होती है, किन्तु इस पर बरसा धूल आदी का बुरा प्रभाव पड़ता है, इसका प्रियोग Cellular Network Television or Broadcasting में होता है फिर है आपका तीसरा Infrared Wave Transmission Infrared Wave छोटी दूरी के हैं, संचार के लिए प्रियोग में लाने जाने वाली उच्छ आवित्त्री की तरंगे होती हैं, यह तरंगे ठोस object जैसे दीवार आदी के आरपार नहीं जा सकती हैं मुक्ता एट TV remote wireless speaker आदी में प्रियोग की जाती हैं चोटरा है आपका satellite संचार satellite संचार तीब गती का data संचार माद्यम है यह लंबी दूरी के संचार के लिए सबसे अधिक सबसे आदर्स संचार माद्यम होता है अंतरिक्ष में इस्ति सेटिलाइट उपगराय को जमीन पर इस्तित station से signal भेजनते हैं तथा satellite उस signal का विस्तार करके उसे किसी दूसरे दूरी दूर इस्तित station पर वापस भेज देता है इस सिस्टम के द्वारा एक बड़ी मात्रा में डेटा को अधिक तम दूरी तर भेजा जा सकता है इसका प्रेयोग phone TV अत्वा internet अधिक लिए signals भेजने में होता है कुछ आपके point है इन्हें भी देख लिजे बी Bluetooth ये एक SE wireless बिनातार वाली तक्नीक है जिसमें बहुत छोटी दूरी पर इस्तित दो माद्ध्य हमों में डेटा का आधान पिदान किया जा सकता है brand way इसका प्रेयोग data transfer की दर निर्धारित करने में होता है इसका मात्रक cycle 30 seconds या फिर hertz होता है throughput या दो computer की मात्ध्य होने वाले data की इस्तानांतर की मात्रा है इसका मात्रक bits 30 seconds है फ्रेयोग का बुरोट या data के संचारन की गती मापने का मात्रक है इसे bits second भी कहा जाता है अब बात करते हैं computer network computer network कोई network एक से अधिक बिंदूओं, बस्तूओं या फिर ब्यक्तियों को आपस में इस पेकार जोडता है कि उनमें से पितेग एक दूसरे के साथ सीधा संबना सके पितेग network का एक निश्चे तुद्देश होता है computer network से मादरातातपल आसपास या फिर दूर बिखरे हुए computer को इस पेकार जोडने से है कि उनमें से पितेग computer किसी दूसरे computer के साथ सुतंत रूप से संपर्ग बना कर सूचनाओं या फिर संदेशों का आदान पिदान कर सके और एक दूसरे की साथनों तथा सुविधाओं को सांजा कर सके दूसरे सब्दों में हम लोग कहें तो सूचनाओं या फिर अन्न संसाथनों की परस्फर आदान पिदान एवं सांजेदारी के लिए दो या दो से अधिक computer का परस्फर जुडाओ computer network कहलाता है computer network के अंतरगत संसाथनों एवं सैंतों की परस्फर सांजेदारी होती जिससे डेटा सूचनाय एक computer से दूसरे computer में समारूम से पहुँचती है computer network एक company एक अत्वा अधिक भावनों एक कमरे तथा सहर की मद्द स्थापित किया सकते हैं बात करते हैं computer के computer network के प्रिकार network को उनके computer की बहुँचती के अनुसार मुक्ता तीन भावगों में पांटा जाता है local area network LAN local area network ऐसे network के सभी computer एक सीमित चित में इस्तित होते हैं यह चित लगवग एक किलूमीटर की सीमा में होना चाहिए जैसे कोई बड़ी बिल्डिंग या फिर उनका एक समोग local area network में जोड़ी गए उपकरण की संख्या अलगलग हो सकती है इन उपकरणों को किसी संचार केबल द्वारा जोड़ा जाता है ठीक है? लोकल एरिया network की द्वारा कोई संगठन अपने कंप्यूटर, टर्मिनलों और कारस्तत्रों तथा अंड बाहरी उपकरणों को एक दक्च तथा मित वेई विधी से जोड़ा जोड़ सकता है, ताकि भी आपास में सुचनाव का अधान पिदान कर सके तथा सबको सभी साधनों का लाब मिल सके चित्त में एक लोकल एरिया network दिखाए गया है एह है फिर आता है आपका वाइड एरिया network वाइड एरिया network वाइड एरिया network से जोड़े हुए computer तथा ओपकरण एक दूसरे से हजारों किलिमेटर की भोगोलिक दूरी पर भी इस्तित हो सकते हैं इनका खालचित कई महादीपों तक फैला हो सकता है यही एक बड़े आकार का data network है इसमें data के संचार की दर local area network की तुल्ला में कम होती है अधिक दूरी के कारण फ्रया इन में microwave station या पर संचार ओगरों का प्रयोग संदेश आंगे भेजने वाले station की तरह किया जाता है microwave network दो रिले टावरों के वीच आवाज या पर data को radio तरंगों के रूम में भेजते हैं पितेक टावर उस संदेश को प्राप्त करके उत्तेजित करता है और फिर आगे भेज देता है बिस तो भी आपी data communication नेटवर्क का मत दिन पिती दिन बढ़ता जा रहा है बे आजकल के बित्तिय जगत के लिए अनिवार हो गए जैसे share market bank बित्तिय संस्थां आधी के लिए तीसरा है आपका metropolitan area network में जब बहुत सारे local area network या पिर land किसी नगर या सहर के अंदर एक दूसरे से जुड़े एक दूसरे से जुड़े रहते हैं तो इस पकार के network को हम लोग metropolitan area network कहा जाता है इसे sun chip में मैंन भी कहते हैं जिसकी गती सो से सो से सो एमबी बिट्स पिती सेकंड होती है एक काफी महगी network होते हैं जो फाइवर और टीकल केबल से जुड़े होते हैं एक टेलीकॉन या केबल operator और microwave लिंक द्वारा पिदान किये जाते हैं अब बात करते हैं networking के आकिल lab क्या क्या है उने भी देख लेते हैं networking के lab साधनों का साज्या हम network के किसी भी computer से जुड़े हुए साधन का उपयोग network के अन computer पर कार करते हुए कर सकते हैं उधारन के लिए यदि किसी computer के साथ laser printer जुड़ा हुए है तो network के अन computer से उस printer पर कोई भी सामगरी चापी जा सकती है दूसरा है आपका data का तीब संपेशन computer के networking से दो computer के भी सूचना का आदान कितान तीब तथा सुरक्षित रोप से होता है इससे कारी की गतित त्यज होती है और समय की भी की बचत होती है तीसरा है आपका विश्वशन नहीं था networking में किसी फाइल की दो या दिक पितियां अलग अलग कंप्यूटरों पर स्टोर की जा सकती है यति किसी कारण बस एक computer खराब या आसा फल हो जाता है तो यह data दूसरे computer से प्राप्त हो सकता है इस पेकार network के computer एक दूसरे के लिए backup का कारवी करते हैं जिससे उन्हें विश्वशन निता बढ़ती है बात करते है personal area network यह बहुत चोटी दूरी के लिए उपयोग होने वाला network है जिसकी चमता कम दूरी पर उपस्तित एक या दो ब्यक्तियों तक होती है उधारन के लिए आप लोग Bluetooth ले सकते हैं, Wireless ले सकते हैं, USB आधिक pen आपके pen के उधार है, personal area network के फरहें आपका virtual private network virtual private network एक पेकार का network है जो किसी private network जैसे किसी company के आंतिरिक network से जुड़ने के लिए internet का प्रियोग करके बनाया जाते है यह है आजकल एक तेजी से पसारित होने वाला network है जिसका प्रियोग बड़ी बड़ी संस्ताओं में तेजी से बड़ा है यह network आभासी भी है और निजी भी है निजी इसलिए है क्योंकि इस network में किसी संस्ताओं की निज्टाओं की पूरी गारंटी होती है तथा आभासी इसलिए है क्योंकि यह network बेन का प्रियोग नहीं करता है अब बात करते हैं आखिट land man बेन में अंतर क्या है इस तरह से अगर लिखने को आ जाए लिखित में तो आप इन्हें लिख सकते हैं डिफरेंस हैं को यह आपकी land हो गए, man हो गए और band हो गए local area network, metropolitan area network, wide area network इसकी दूरी की बात करें तो land में सीमित है इसकी दूरी आम तोर पर पच्चीस सु मीटर तक की दूरी के लिए है आपका land और जो man है आपका इसकी भी सीमित दूरी है आम तोर पर दो सो किलोमीटर तक की दूरी के लिए है और जो आपका band है यह आसीमित है ठीक है, गती की बात करें तो इसकी अधिकतम है, लेंड की गती अधिकतम है, आम तोर पर 1000 MB पर सेकंड तर, और जो मेन है आपका अधिक है, इसकी भी गती अधिक है, आम तोर पर 100 से 1000 MB पर सेकंड तर, जो आपका बेन है, इसकी गती निमन है, आम तोर पर 10 से 100 MB पर सेकंड तर मीडिया के बात करें देलो तो land twisted pair cable fiber optical cable coaxial cable band की बात करें तो twisted pair cable fiber optical cable और band twisted pair cable coaxial cable fiber optical cable upgrade को सामिल करने के लिए wireless nodes की बात करें तो land में कोई भी हो सकते हैं किन्तु अधिकतर desktop होते हैं band में कोई भी हो सकते हैं किन्तु अधिकतर desktop या फिर आपके mini computer होते हैं लेकिन जो band है इसमें कोई भी हो सकते हैं किन्तु अधिकतर desktop computer होते हैं ठीक अब बात करते हैं हम लोग networking युक्तियों के बारे में Sydneyido Signals की वास्तिविक सकती को बढ़ाने के लिए networking युक्तियों का प्रेव किया जाते है इसके अत्रिक networking युक्तियों का प्रियों दो यादो से यदिक computer को आपस में जोडने के लिए भी किया जाते हैं कुछ पिरमुक networking युक्ति आपकी निम्न है बात करते हैं रिपीटर रिपीटर ऐसे एलेक्टोनिक उपकरण को पिराप्त करके उन्हें उच्च इस्थर का बना कर बापस बेज़ते हैं इस पिकार की सिंगनल्स लंबी दूरी को बिना बाधा की तै कर सकते हैं रिपीटेस का प्रियोंग कम जोड़ पड़ चुके सिंगनल्स एवं उनके होने बाली समस्याओं से पचाता है। रिपीटेस का प्रियोंग नेटवर्ग में कम्प्यूटरों को एक दूसरे से जोड़ने बाले केबल की लंबाई बढ़ाने के में किया जाते है। इनकी उपयोगता सरभादिक उस समय होती है जब कम्प्यूटर को आपस में जोड़ने के लिए काफी लंबी केबल की आवच सकता होती है। दूसरा है आपका हब। क्या है हब। हब का प्रियोग ऐसे स्थान पर किया जाता है जहां नेटवर्ग की सारी केबल मिलती है। एक विकार का रिपीटर होता है जिसमें नेटवर्ग चैनलों को जोड़ने के लिए पोर्ट लगे होती है। आम तोर पर एक हब में चार्व, फर्याट, सोले या अथवा, 24 पोर्ट लगे होती है। इसके अतरिक्त हब पर पितेक पोर्ट के लिए एक इंडिकेटर लाइट LED लगी होती है। जब पोर्ट से जुड़ा कम्प्यूटर ON होता है तब लाइट जलती है। हब में कम्प्यूटर को जोड़ना अतरिक्त हब का प्रयोग किया जा सकता है। इस पिक्रिया को DG चैनि कहते हैं दो यादिक से अब उनको आपस में जोड़ना है। फ़र आपका गेटवे हैं। गेटवे एक एक इकती है जिसका प्रयोग दो विभिन नेटवर्ग प्रोटोकॉल को जोड़ने के काम आता है। इन्हें प्रोटोकॉल परिवर्थक भी कहते हैं। यह फायरवॉल की तरह कारिकरते हैं। फ़र आपका स्वीच। क्या है। स्वीच। स्वीच बे हाड़वेयर होते हैं जो विभिन कम्प्यूटरों को एक लैन में जोड़ते हैं। स्वीच को हब के इस्थान पर रुप्योग किया जाता है। हब तथा switch की मत एक मत्रम्ठ पूर्ण अंतर्य है कि हब स्वेम तक आने वाले data को अपने पितेक पोर्ट पर भीजता है जबकि जो आप स्वेम तक आने वाले data को केवल उसके गत्तव तक भीजता है फिर आपका router राउटर का प्रेव नेटवर्क में डेटा को कहीं भी भेजने के लिए करते हैं इस पिक्रिया को राउटिंग कहते हैं राउटर एक जंक्सन की तरह कारी करता है बड़े नेटवर्कों में एक से दिक रूट होते हैं जिनके जरीए सूचनाय अपने गंधब इस्तान तक पहुँच सकते हैं ऐसे में राउटर एक्रिय करते हैं? कि किसी सूचना वो? किस राउटते से उनके गंधब पहुचाना है? फ़र है आपका राउटिंग सूच ऐसे स्वीच जिनमें राउटर जैसी विसस्ताइं होती है राउटिंग स्वीच कहलाते हैं राउटिंग स्वीच नेटवर्ग के किसी कम्प्यूटर तक भेजी जाने वाली सूचनाओं को पहचान कर उन्हें राष्टा दिखाते हैं Routing Switch सूचनाओ कि सबसे सही राष्ता खोचकर उनके गंतब इस्तान तक पहुंचाता है Routing Switch फिर आपका विर्ज वरिज छोटे network को आपस में जोड़ने काम आता है ताकि ये आपस में जोड़कर एक बड़े network की तरह काम करें वरिज ये एक बड़े या best network को छोटे हिस्सों में बाटने का भी कारी करता है best network को तब बाटा जाता है जब network की एक हिस्से को बाकी हिस्सों से अलग रखा जाना है फिर आपका modem modem analog signals को digital signal में तथा digital signal को analog signals में बदलता है एक modem को हमेशा एक telephone line तथा computer की मत्र लगाया जाता है डिजीटल signals को analog signals में बदलने की पिक्रिया को modulation तथा analog signals को digital signals में बदलने की पिक्रिया को demodulation कहते हैं यहां आपके कुछ searcher, sorry server इनने भी देख लीजे कभी पोँच लेते हैं परिवासा server वह अग computer होता है जो internet का प्रियोग करने वालों अर्था तो प्रियोग करता को सूचनाय पिदान करने की छमता रखता है यह network की सबसे प्रमुक तथा केंदरी यह computer होता है network के अन्य सभी computer server से जुड़े होते हैं server छमता और गती की दिर्ष्टी से अन्य सभी computer से सेश्ट होता है और यह प्रया network का अधिकांस अत्वा समस्त डेटा server के परी रखा जाता है प्रया आपका node node की बात करने तो server के अलावा network के अन्य सभी computer को node कहा जाता है यह वे computer होते हैं जिन पर उप्रयों करता कारी करते हैं पितेक node का एक निश्चित नाम पहचान होती है कई node अधिक सक्तिसाली होते हैं ऐसे node को प्रया work station कहा जाता है node को प्रया client भी कहा जाता है प्रया कहाता है protocol वह पड़ाली जो संपूर संचार पिक्रिया में बिद्वित डिवाइसों के मत समझस स्थापित करती है protocol कहलाती protocol की उपस्तिती में ही data तथा सूचनाओं को प्रयक्चक से लेकर प्राप्त करता तक पहुंचाया जाता है computer network का अधार भी आपका protocol ही है बात करते हैं network topology क्या है network topology computer network में computer को आपस में जोड़ने कित तरीके को topology कहते है किसी topology के पिते computer node या फिर link station कहलाते हैं दूसरे सब्दों में हम लोग कहें तो topology network में computer को जोड़ने की बहुगोलिक विवस्ता होती है इसके द्वारा विविन computer एक दूसरे से परसपर संपवर की स्थापित कर सकते हैं network topology निमलिकित पिकार की हो सकती है पहला है आपका bus topology इस topology में एक लंबे केवाद से यूगतियां जोड़ी होती है एर network installation छोटे अत्वा अलकालिंग broadcast के लिए होता है इस पिकार के network को topology का प्रयोग ऐसे इस्थानों पर किया जाता है जहां अत्यंत उच गति के communication channel का प्रयोक्सी में चित में किया जाना है परन्तों यदि communication channel खराब हो जाए तो पूरा network आपका खराब हो सकता है इसकी विसेश्था एक क्या है कि अगर यदि computer channel खराब हो जाता है तो आपका पूरा network इसमें खराब हो जाता है इसका एक lab भी है क्या lab है इसके इसमें नए node जोटना अत्वा पुराने node हटाना बहुत आसान होता है किसे ये computer के खराब होने पर संप्यूर network प्रवाबित भी नहीं होता है परन्तु इसमें खराब हुए node का पता लगाना बहुत ही कठेन होता है इसकी लागत बहुत कम भी होती है दूसरा है आपका star topology इस topology के अंतरगत एक host computer होता है इस से विविन local computer को सीधे जोड़ा जाता है या host computer होत कहलाता है यह सब के फैल होने से पूरा network फैल हो जाता है इस तरह से देखिए यहाँ है आपका star topology इसके लाब की बात करें हम लोग तो इसमें लाब हैं यदि कोई local node computer खराब हो जाए तो से इस network फिरभावित नहीं होता है इस सितिनी में खराब हुए node computer का पता लगाना आसान भी होता है एक computer को host computer से जोड़ने में कम लागत भी आती है local computer की संख्या बढ़ाने से network की सूचना के आदान पिदान की छमता प्रभावित नहीं होती है फिर आपका तीसरा ring topology इस topology में कोई हब एक लंबी cable नहीं होती है सभी computer एक गोला का आकृति के रूम में cable द्वारा जुड़े होती है फितिक computer अपने अधिनस्त computer से जुड़ा होता है इसमें किसी भी एक computer के खराव होने पर संपूर्ण आपकी जो ring होती है वो बादित होती या गोला कार आकृति सर्कूलर नेटवर्ग भी कहलाती यह आपकी ring topology इसके कुछ लाब भी है नहीं भी देखें तो इसमें छोटे केवल की आवस्सक्ता होती है या ओप्टिकल फाइवर में एक देशा में डेटा के फिरवाय के लिए स्तरवादिक उप्योक्त है फिर आपकी चौत्री मेस टोपोलोजी इस टोपोलोजी का पित्ते कंप्यूटर नेटवर्ग में जुड़े अन्न सभी कंप्यूटर से सीधे जुड़ा होता है इसी कारण से इसे नेटवर्ग या फिर नेटवर्ग भी कहा जाता है इसी कारण से पॉइंट्टू नेटवर्ग या कॉम्पलेट कंपलेटली connected network भी कहा ज़र इसमें data की आधान पिदान का पितिक नेड़े computer सुरम ही स्वैमी लेता है ये आपका mesh topology इसके लागों की बात करने तो ये topology अध्रीक दूरी के network के लिए सरवाधी को प्यूप्त होते हैं इस topology में किसी एक computer की खराब होने पर पूरा संचार बाधित नहीं होता है पांच भाधार का tree topology इस topology में एक नोड से दूसरे नोड दूसरी नोड तरह दूसरी नोड से तीसरी नोड किसी पेड़ की साखाओं की तरह जुड़ी होती है ये tree topology कहला दी tree topology star topology का ही विस्तित रूप है इस topology में root नोड सरवर्गी तरह कारी करते हैं ये है आपका tree topology इसके लाब की बात करना है तो इस topology में network को आसानी से बढ़ाया जा सकता है ये topology पदानुकरम data के संचार के लिए सरवाधिक उपयफ्त भी है तो ये हैं आपका computer networking model computer network के मुख दो model होते हैं ये क्या आपका peer to peer peer to peer network दो अत्पाद दो से अधिक ऐसे computer का network जो आपस में communication के लिए एक जैसे program का उप्यू करते हैं इसे P2 network P2P network भी कहते हैं peer to peer network भी कहते हैं ये है आपका peer to peer network का उप्धा इंटरनेट ये हब स्वीच हो गया printer PC, PC, PC इसमें data audio video आदी का digital प्यारों में आधान पिदान होता है इस network में computer आपस में file लें transfer करने के लिए universal serial लवस से जुड़े होते हैं इस network में सभी computer client तथा server दोनों की तरह कारे करते हैं दूसरा है आपका client server network client या फिर server network ऐसा network जिसमें एक computer server तथा बाकी computer client भी की तरह कारे करते हैं client server network कहलाते हैं client computer server से किसी service के लिए request करता है तथा server उस request के लिए उचित response भी देता है या आपका client server network ये server हो गया desktop client desktop client, laptop client अब बात करते हैं open system interconnection ये computer network की designing के लिए विक्सित किया गया एक इस्तरित धाचा हो है जो सभी पेकार के computer में संचार के लिए अनमानित देता है इसका विकास ISO International Standard Organizations के द्वारा दो computer के मद्ध होने वाले संचरन का मानकी करन करने के लिए किया गया गया ISO द्वारा विक्सित होने बाले होने के करने इसे ISO OSI reference model भी कहा जाते है OSI model में कुल साथ परते होती है क्या होती है कुल साथ परते होती है कौन से यह लेयर है लेयर का नाम और प्रमुक का है फिजीकल लेयर इस परत का मुक कारे नेटवर्ट की बहुती कनेक्शन से सिंगनल्स के प्राप्ट सिंगनल्स को प्राप्त करना या भीजना है पर आपका data link layer या परत data की node system से node system तक बिस्वसनी ये वित्रण के लिए प्रियुक्त होते है network layer या परत data के पैक्टों को स्रोथ से गंतब्वित तक पहुचाती है transport layer या परत पूरे संदेश को स्रोथ पर चलने वाले प्रोग्राम से गंतब्वित पर चलने वाले प्रोग्राम तक पहुचाती है पांच बार आपका session layer या परत दो notes को आपस में संबाद इस्थापित करने की अनुवती देती है फरे आपका presentation या परत डेटा को computer की वांचित रूप प्यारों में बतलती है फरे आप लगका application layer या परत उप्योग करता की द्वारा आविदे सेवाओं पिलान करती है जिसी आपका email हो गया या फिर file transfer या परत email file भिजने तथा संगेत रखने के लिए आधार बलद कराती है यह आपकी network संबंदी कुछ पदावलिया है multiplexing यह ऐसी तकनीक है जिनका प्रियोक signals को एक सामान माध्यम से एक साथ पिसारित करने में किया जाता है Ethernet यह एक LAN तकनीक है जो computer को network पर access करने की सुगधा देती है इस network को set करना बेहद आसान होता है तथा यह network आज की समय का सबसे लोग प्री है और सस्ता network है Ethernet द्वारा सूचनाओं को 10 MWh की रखतार से transfer को यह है आपका code division multiple access यह multiplexing की ऐसी पदिती है जो कई सेंगनलों को single acrylic transmission channel से पिसारित होने की अनमती देता है इस पर कार उपलब्द ब्रेंडवित का वेहतर प्रीयोग संभव हो जाता है इस तकनीक का प्रीयोग ultra high frequency वाले 800 MHz तथा 1.9 GHz वाले cellular phones में होता है आपका फ्रें आपका public switch telephone network यह गोपर की तारों द्वारा analog को लाने ले जाने बाले अंतराश्टी telephone network है यह telephone network नए telephone network हों जैसे आपका ISDN हो गया FDDI की विप्रीत तरह से कार करता है फिर आपका internet सोरी integrated service digital network यह network wise video तथा डेटा को संचारित करने के लिए digital या फिर सामान telephone lines का प्रियोग करता है इसमें packet तथा circuit दोनों पिकार की switching का प्रियोग होता है wireless local loop यह एक ऐसा बेतार का संचार लिंक है जिसमें user network से वीडियो आवित्तियों के जरिए जुड़ता है इसे फिक्ट वायलेस connection भी कहा जाता है यह CDMA तकनीक पर आधारित होता है फिर आपका packet switching यह network से data को संचारित करने की एक बिदी है जिसमें data को छोटे छोटे packets की रूमें बांट लिया जाता है जिसके बाद आसानी से उस data को destination तक पहुँचा दिया जाता है फिर आपका circuit switching इसमें data को एक physical mark की दोरा गंतब तक से destination तब केबल एक ही mark बारा पहुचाया जाता है तो चलिए यह था आपका 11 चेप्टर data संचार एव नेटवरंकिंग की बारे में आगे हम लोग बात करेंगे वार्यवेश चेप्टर की बारे में इंटरनेट तथा इसकी सेवाओं की बारे में जामस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे कंप्यूटर सामान ग्यान के बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग आपके 11 चेप्टर कतम कर चुबए हैं लाफ्ट चेप्टर था आपका data संचार एवं networking से संब्दी इसमें बात करेंगे internet तथा इसकी सेवाओं से याद रखिए फिर से आपको याद दिला देता हूं कि 15 के 15 16 के करिए हम लोग चैप्टर देखेंगे उसके बाद हमारे 25 से 30 मौक टेस्ट होंगे कितने 25 से 30 यह चैप्टर पड़े मौक टेस्ट आप कंप्लीट करने के बाद आपको कहीं भी बटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी कंप्यूटर सामन क्यान के लिए याद रखे आपका पूरा सिलिवस कवर हो जाएगा कंप्यूटर से संबन दिए फिर चाहिए आपका लिखित में आता है या फिर ऑब्जेक्टिम में आता है कुश्चन्स आप सॉल्व करने की इस्तिती में आ जाएंगे ठीक है तो चली हम लोग बात करते हैं इंटर्नेट एंड इट्स सर्विसिस इसकी सर्विस इंटर्नेट कम्यूनिकेशन का एक मात्पूर्ण बद्दक्च मात्यम जिसने काफी लोगपीजीत अर्जित की है इंटर्नेट के मात्यम से लाखों बैक्ति सूचनाओं बिचारों दोनी मिडियोक्लिक्स इत्याद को कंप्यूटर किертв करके जरीय पूरी दुनिया में एक दूसरे के साथ सेयर कर सकते या विभिन आकारों के नेटवर्कों से मिलकर बना है internet इसका पूरा नाम है International Network इंटरनेट का क्या पूरा नाम है International Network जिसे वर्स 1950 में विंट हर करव ने शुरूं किया था तो वंड एक्जाम में कैसे पूंच लेगा कि इंटरनेट को किस ने शुरूं किया था तो यह थे विंट करव कब 1950 में इन्हें इंटरनेट का पिता कहा जाता है इंटरनेट नेटवर्कों का नेटवर्क है जिसमें आपके लाखों नीजी बस सारुजनिक लोकल से गिलोबल इसको बाले नेटवर्क होते हैं सामानता नेटवर्क दो या फिर दो से अधिक कंप्यूटर्स सिस्टम को आपस में जोड कर बनाये गया एक समूव है बात करते हैं इंटरनेट की इतिहास के बारे में इंटरनेट यह आपका यहां भी देख लिए इस तरह से जोड़ा होएं इंटरनेट पर उपलब देटा प्रोटोकॉल द्वारा नियंतित किया जाता है इंटरनेट पर सभी कंप्यूटर आपस में इसी प्रोटोकॉल द्वारा जुड़े होते हैं यह बारतल आप करते हैं हिस्ट्री ओफ कंप्यूट इस्ट्री ओफ इंटरनेट सन उन्नीस सो नत्तर में लास एंजल्स में यूनिवर्स्रीटी ओफ कैलिपॉनिया तथा यूनिवर्स्रीटी ओफ यूटा अर्पानेट की सुरुवात की रूम में जुड़े इस प्रियोजना कमों को लग्ज बिभ मद्ध अस्ती के दसक में एक और संगिये एजेंसी राष्टिय विज्ञान फाउंडेशन ने एक नया उच चमता वाला नेटवर्ड एन एस एप नेट बनाये जो अर्पानेट से अधिक सब चम था NSF NetMac केवल यही कमी थी यह अपने नेटवर्ड पर केवल सेख्चिक अनुसंधान की ही अनुमती देता था किसी भी पिगार के निजी ब्यापार की अनुमती नहीं इसी कारण निजी संगटनों तथा लोगों ने अपने खुद के नेटवर्ड का निर्माड करना सुरूं करती है जिसके बाद आपका अर्पानेट तथा NSF Net से जुड़कर इंटरनेट का निर्माड हुआ बात करते हैं हम इंटरनेट के आखिर लाब क्या है इंटरनेट के लाब नेम लेके थे आपके दूसरे व्यक्तियों से आसानी से संपग बनाने की अनुमती देता है इसके माद्यम से दुनिया में कहीं भी किसी से भी संपग बनाया जा सकता है इंटरनेट पर डॉकुमेंट को पिकासित करने पर पेपर इत्यादी की बच्चत होती है यह कंपनियों के लिए कीमती संसाधन है जिस पर विभ्यापार का विग्यापन तो था लेंदेन भी कर सकते हैं एक ही जानकारी को कई बार एक्सेस करने के बाद उसे पुनहार सरच करने में कम समय लगता है बात करते हैं इंटरनेट की हानियां क्या क्या हैं इंटरनेट की हानियां नहीं लिखी थें कम्प्यूटर में वायरस के लिए एक सरवाधी खुद तरदाई इंटरनेट पर संदेशों को आसानी से चुराया जा सकता है बहुत सी जानकारियां जाची नहीं जाती है वह गलत या फिर आसंगत भी हो सकती है आनेक्षिक अनुचित डोकुमेंट तक कभी-कभी गलत लोगों जैसे आतंगवादी द्वारा इस्तेमाल कर लिए साइवर धोके बाज केड़िट डेविट का एड़ की समस्त जानकारी को चुराकर उसे गलत तरीके से इस्तिमाल कर सकते हैं बात करते हैं इंटरनेट कनेक्षिन ब्रेंड विष्ट बढ़ कीमत इन दोनों गटकों की आधार पर कौन से इंटरनेट कनेक्षिन को प्योग में लाना है यह सारब के तंब निश्चित किया जाता है। इंटरनेट की डायल अप कनेक्शन डायल अप पूर उपस्तित टेलीपॉन लाइन की साहिता से इंटरनेट से जुड़ने का एक माद्य में जब भी उपयुक इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का फॉन नंबर डायल करता है जैसे डायल अप कॉल्स को फ्राप्त करने के लिए तियार किया गया है और फिर आपका ISP connection स्थाफिक करता है जिसमें सामान रूप से 10 सेकेंड लगते हैं सामानता सब्द ISP उन कंपनियों के लिए प्रयोग किया जाता है जो उपयोग करता को इंटरनेट connection पिदान करती है उधारन के लिए कुछ आपकी पिसे दाई ISP की नाव है याटल MNTL बोड़ापॉन अब तो बोड़ापॉन और आइडिया का बिलाय होगे अगला है आपका ब्रोड बेंड connection ब्रोड बेंड का इस्तिमाल हाई स्पीड इंटरनेट एक्सेस के लिए सामान रूप से होता है या इंटेंट से जुड़ने के लिए टेलीफॉन लाइन को प्रयोग करता है ब्रन्ड बेंड उप्यप करता हो डायल अप कनेक्शन से तीब गती पर इंटरनेट से जुड़ने की सुगधा पिदार करता है फ्रन्ड बेंड में विविन पेकार की हाई स्पीड संचर्ट तकनीके भी सम लेते हैं जो इस पेकार है आपकी इसमें आपका डिजीटल सस्प तारों तामे के द्वारा संचर्ट किया जाता है यह डायल से वाकी तरह है किन्तु उससे अधिक तेजगती से कारी करता है इसके लिए डी एल डी एसल मोडें की आवस्चता होती है जिससे टेलीपॉन लाइन तथा कंप्यूटर को जोड़ा जाता है फ्रे आपका केवल इसके इंतर केवल ऑपरेटर्स को एक्सियल केवल के माध्यम से इंटरनेट इत्यादी की सुवधाएं भी विदान कर सकते हैं इसकी ट्रांसमिशन स्पीड 1.5 MB पर सेकंड या फिर इससे भी अधिक हो सकती है तीसरा है आपके फाइवर ऑप्टिक फाइवर ऑप्टिक तख प्रिकास की रूप में बदल उस पिकास को पारदर्सी गिलास फाइवर जिसका ब्यास मनुस के बाल की लगवग बराबर होता है कि जरिये प्राप्त करता तक भेजा जाता है फिरे आपका व्रडवेंड ओवर पावर लाइन निमने तथा माध्यम बॉटिज के इलेक्टोन यह उन चेत्रों के लिए उपयोगत है जहां पर पावल लाइन के अलावा कोई और माध्यम उपलत नहीं है उधारन के लिए आप गिरामिट चित ले सकते हैं अंगला है आपका वायलेस कनेक्शन वायलेस ब्रांड बेंड गरहक के स्थान और सर्विस फ्रोवाइडर के बी पार इत्यादी को इंटरनेट से जोड़ता है वायलेस जो आपका ब्रड बेंड इस्थे रिया पर चलाए मानु होता है इसे केवल या मोडम इत्यादी की आप सकता नहीं होती है बैसका प्रियोग हम किसी बीचित में जहां डी एसल बकेवल इत्यादी नहीं पहुंश सकते इसमें पहला है आपका वायलेस फैडिलिटी यह है एक सार्वितिक वायलेस टखनीक है जिसमें रेडियो आवित्तियों को डेटा ट्रस्फर करने में प्रेयोग किया जाता है वाई भाईके बल य्यापतारों के भीना इऊच्छगती से इंटरनेट से बाग पिदान करते है इसका प्रियोग हम रेस्तन, कॉफी शॉप, होटल, एयर पोर्ट्स, कनेक्शन, सेंटर और सिटी पार्कों इत्यादी में कर सकते हैं फिर है आपका वर्ल्ड वाइड इंटर ओपरेडिलिटी फोर माइक्रोविव एक्सेज वाय मैक्स सिस्टम आवासिय और इंटर प्राइजेज गिरहाकों को इंटरनेट की सिवाएं पिदान करने के लिए बनाई गई यह है वायरलेस मैक्स तक्नीक पर आधारित है वाय मैक्स मुखता बड़ी दूरियों बजानदा उपयोग करताओं के लिए वाय फाई की बाती किन्तो उससे भी जानदा गती से इंटरनेट सुगता पिदान करने के लिए प्रेवप्त होता है वाय फाई मैक्स को वाय मैक्स फॉर्म्स ने बनाए जिसकी स्थाबना जून दोजार एक में फिक थी फिर आपका मोबाईल वायलेस ब्रोड़बेंड सर्विस ब्रोड़बेंड से वाए मोबाईल लिए टेलीफॉन सर्विस प्रोवाईडर से भी उपलप्त है इस पिकार की से वाय सामन रूप से मोबाईल गरहाकों के लिए उचे थे इससे प्राप्त होने वाली स्पीड बहुत कम होती है आपकी फिर आपका सेटिलाइट सेटिलाइट टेलीफॉन तथा टेलीविजन सेवाओं के लिए अवस्तक लिंग उपलप दिकराते हैं इसके साथ ब्रोड़बेंड सेवाओं में भी इसकी मत्पून भूमी का है बात करते हैं इंट्रानेट क्या है इंट्रानेट इस सब्द आपने कई जगे सुना हुए इस एक संगठन के भीतर निजी कंप्यूटर नेटवर्कों का समूँ आपका इंट्रानेट कहलाता है एक संगठन के भीतर निजी कंप्यूटर नेटवर्कों का समूँ क्या कहलाता है इंट्रानेट इंट्रानेट डेटा सांजा करने की समता तथा संगठन के करमचारियों की समग ग्यान को बहतर बनाने के लिए नेट्वर्ग पुरोदुगीकियों के प्रियोगदारा बैक्तियों या फिर बैक्तियों के समूँ के बीच संचारी की सुग्दा को आसान करता है बारत करते हैं एक्स्ट्रानेट के बारे में एक्स्ट्रानेट एक निजीस नेटवर्ग है जो सुरक्षे त्रोप से बिख्केताओं, भागीदारों, गरहाकों या पिर अन्न व्योसायों के साथ ब्यापारी की जानकारी साज़्ा करने के लिए इंटरनेट प्रोधोकी की तत्त सारुजनिक दूरसंचार प्रणाली का उप्योग करता है एक्स्ट्रानेट को एक संगठन के इंटरनेट की रूम में भी देखा जा सकता है जो संगर्थन के बाहर कि उपयोग करताओं के लिए बड़ा दिया गया है फिर आपका इंटरनेट सर्विसेज डिजीटल नेटवर्ग इंटिगेटेड सर्विसेज डिजीटल नेटवर्ग यह एक डिजीटल टेलीफॉन सिवा है जिसका उपयोग धौनी डेटा वा कंट्रोल सुचना इत्यादी को एकल टेलीफॉन लाइन पर संचरीद करने में किया जाता है इसका प्रियोग बेहद इस्तर पर ब्यापारी कुट्टिशों के लिए किया जाता है अंगला है आपका इंटर कनेक्टिंग प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल नेमों का वह प्रोटोकॉल है जो की डेटा कमिनिकेशन की देखरे करता है कुछ प्रोटोकॉल इस पर कारें TCP, IP ट्रांसमिसन, कंट्रोल प्रोटोकॉल या फिर इंटरनेट प्रोटोकॉल TCP, IP IN, TOP, END कनेक्टिंग जिसमें डेटा का फॉर्मेटिंग, एंडेसिंग, संचन के रूम, रूट्स और इसे प्राप्त करने की विधी इत्यादी संबले थे प्रोटोकॉल की मुख रूप में दो भागया TCP, दूसरा है IP इसमें TCP की बात करें हम लोग तो TCP यह संदेश को पेसक के पास ही पैक्टों के एक सेट में बदल देता है जिसे प्राप्त करता के पास पुनाहा एकटा कर संदेश को बापस हासिल कर लिया जाता है इसे connection oriented protocol भी कहते है IP यह विविन कम्प्यूटरों को network विस्ताबित करके आपस में संचार करने की अनुमती पिदान करता है IP network पर packet भीजने का कार समालती है यह अनेक मानगों के आधार पर पैक्टों के address को पितेग पितेग IP packet में सुरोत तदा गंतब का पता होता है फिर आपका file transfer protocol प्रोटोकॉल के द्वारा internet उप्योगरता अपनी computer से फाइलों को विवसाइट पर अपलोड कर सकते है या वेवसाइट से अपने PC में डाउनलोड कर सकते है app.tp file transfer protocol सॉप्ट्वेयर के उधारन है फाइल जीला, कासा बिलांका, एप्टीप, कौन क्रोर इत्यादी कई बार आपका पूच लेता है एप्टी का फुल पॉंक तो याद रखना है file transfer protocol दूसरा है आपका hypertext transfer protocol HTTP इस बात को सुनिश्चित करता है कि संदेशों को किस पिकार format बासंद चरित किया जाता है बविविन कमांडनों के उत्तर में बेव server तथा बिराउजर रेख क्या action लेगी HTTP एक externalis protocol है क्योंकि इसमें इत्यक निर्देश सुतन्त होकर क्रियानवित होते हैं बाब करते हैं hypertext markup language के बाहरे में इसका प्रियोग web page के design करने design बनाने में इस्तिमाल होता है markup language markup tag का एक set होता है जो web browser को यह बताता है कि web page पर सब्दों, image उ इमेजेजों और इत्यादी पोप्य वगरतार के लिए किस पेकार पिदर्सित करना है फिर आपका telnet protocol क्या है telnet protocol telnet station bad username तथा password को प्रिविष्ट करने पर सुरू हो जाता है यह एक network protocol है जिसमें virtual connection का इस्तिमाल करके द्वी देशिये test oriental communication को local area network पर पिदान करता है फिर आपका username use net protocol क्या है use net protocol इसके इंतरगत कोई केंद्रिय सर्वर कोई केंद्रिय सर्वर या फिर एड्मिनेश्टेटर नहीं होता है इस से बाकिता है इंटरनेट उप्यों करता हूं का एक समू किसी भी विसे इस विसर पर अपने विचार सलाय आदी का अपस में आदान पिलान कर सकते हैं याद रखिए यह सभी आपके protocol की पिकार है क्या है protocol की पिकार ही है .2.protocol यह एक dial account है जिसमें कंप्योटर को इंटरनेट पर सीधे जोड़ा जाता है इस आकार की connection में एक modem की आवसकता होती है जिसमें डेटा को 969600 bits से 32nd से भेज जा जाता है तो यह आपका wireless application protocol web browser mobile device हो में प्रयोग होने बाले web browser यह protocol web browser को सिभाएं पिदान करता है अगला है आपका voice over internet protocol यह IP network पर दोनी संचार का वितरन करनाई में प्रयोग होता है जैसे आपका IP cause याद रखिए अगर पूछे तो internet connecting protocol के आप दो यह उदारन लिख सकते हैं कोई problem नहीं अगर कहीं लिखित में आता है question तो लिख सकते हैं अब बात करते हैं internet से सम्मंदित आपकी जानकरे worldwide wave www इसे कई बार पूछ लेता है www worldwide wave बिसे इस रूप से सो रूपित documents का समर्थन करने वाले internet server की एक प्रिणाली है यह 13 मार्च 1989 को पेस किया गया था documents markup language HTML formatted होता है तथा दूसरे document के लिए link साथ ही graphics audio video file का समर्थन भी करते हैं उपियोग करता friendly interactive multimedia document इत्यादीश के विशेष्ट features हैं graphics audio, video, animation और text फ़र आपका web page web page बहुत सारे computer document या web page का संग्रह है एक documents HTML में लिखे जाते हैं तथा web browser द्वारा प्रिदाशित किया जाते हैं यह दो पेकार के होते हैं static और दूसरा है आपका dynamic static web page पर हर बार access करने पर एक ही सामगरी दिखाते हैं तथा dynamic web page की सामगरी हर बार बदल सकती है फिर आपका website क्या है website यह website web page का संग्रह होता है जिसमें सभी web page hyperlink द्वारा एक दूसरे से जोड़े होते हैं किसी भी website का पहला page आपका home page कहलाता है उधारन के लिए stn ttp याद रखिए आपका यह पूच लेता है वो अंडे एक जाम का तो फैबरेट कोश्चन्स है किसी भी website का पहला page क्या कहलाता है तो आपकी याद रखना home page कहलाता है फ़र आपका बेब बिराउजर बेब बिराउजर एक software application है जसका प्रियोग आप बेड़ वाइड बेब की content को डूढ़ने मर निकालने वा पिदरसित करने में होता है यह पर आप दो पिकार के होते हैं कितने दो पिकार के काउन कार से हैं कि टेक्स्ट बेब बिराउजर इस बेब बिराउजर में टेक्स आधारी सूचना को पिदरसित किया जाता है छी आपका Linux ग्राफिकल बेब बिराउज़र टेक्स्ट तथाgot can żeby को सपोर्ट करता Harmonic फारवॉक्स, क्रॉम, नेटिस्केप, इंटरनेक्ट, एक्स्प्लोरर, फिर आपका बेप सर्वर, क्या है बेप सर्वर, यह एक कंप्यूटर प्रोग्राम है, जो STML, पेजों या फायलों की जरूरतों को पूरा कलता है, बेप कलाइंट उप्यों कलता से सम्मधित, आग भी प्रोग्राम है, तितेक बेप सर्वर, जो इंटरनेट से जुड़े होते हैं, का एक दुती है, आदुती है, एड्रेस होते हैं, जैसे IP एड्रेस कहते हैं, उधारन के लिए आप अपाची, HTTP, सर्वर, इंटरनेट, इन्फोर्मेशन, सर्विसिस इत्याली, फिर आपका एड्रेस किसी विसिस्ट पेज, वेब पेज की लोकेशन को पहचानता है, वेब एड्रेस को URL, यूनिफॉर्म, रेसोर्स, लोकेटर भी कहते हैं, एड्रेस से जुड़े हो, होस्ट कम्प्यूटर पर फाइलों के इंटरनेट एड्रेस को दसाते हैं, टिम वर्णिली, वर् 1991 में पहला URL बनाया, जो वर्ल्ड वाइड विप पर हाइपर लेंक्स को प्रिदर्शित करने में इस्तिमाल किया गया, यह थी आपकी टिम वर्णिली, ठीक है, उधारन के लिए आप इस तरह से ले सकते हैं, अब बात करते हैं, डॉमेन नेम, डॉमेन नेटवर्ग संसाधनों का एक समुव है, जिसे ओपेव करता कि समुव को आवंटित किया गया, जाता है, डॉमेन नेम इंटरनेट पर जुड़े हुए, कम्प्यूटरों को पहचानने बाद लोकेट करने की काम आता है, डॉमेन नेम सधिय अधुतिय होता है, इसमें हमेशा डॉट द्वारा अलग किये हैं, दो या दो से अधिक भाग होते हैं, जैसे आपका गूगल डॉट कॉम, याहू डॉट कॉम इत्यादी, ठीक है, डॉमेन, संगटनों तदन देशों के प्रिकार द्वारा विवस्थित किये जाते हैं, डॉमेन नेम में अंतिम भाग, संगटन या देश के प्रिकार को अंकित करता है, उधारन के लिए अपने इनफो लेख सकते हैं, सूचनासंगटन.com, यानि कि वडिजिक संस्थान के ल के लिए, MIL, सेन संस्थान के लिए, NET, Network संस्थान, ORG, गेरलापकारी संगटन के लिए, IN, आपका भारत के लिए, AN, उस्टिलिया, FR, फ्रांस, NZ, New Zealand, UK, United, Kingdom, सामान तएधी डॉमेन, नेम के अंतिम भाग में तीन अक्चर हैं, तो है संगटन को दर साता हैं, तता दो देश को दर साता है, ठीगा, फरे आपका डॉमेन नेम, सिस्टम, यह डॉमेन नेम को, IP, एड्रेस से, में अनुवादीत करता है, सर्वर्स को पहचानने के लिए, डॉमेन, नेम, सिस्टम का प्रेयोग होता है, सर्वर्स को की एड्रेसिंग, नम्बरों पर भी आधारित हो होती है उधारन के लिए 204.157.259 इत्यादी सभी आईपी एड्रेस हैं तो तो यह आपका विलॉक्स क्या है विलॉक्स या एक विपपेज या विपसाइड होती है जिसमें किसी ब्यक्ति भी से इसकी राय सलाय या फिर दूसरी साइटों की लिंक नेमित रूप से लोगों बेपेजों या किसी अन्टॉपिक से सम्मध मेडिया की लिंक होते हैं इन में मुक्रूप से टेक्स्ट, चुवल, कलात्मक्चित, फोटोगराप, वीडियो, संगीत इत्याधी समलेथ होती है तो यह आपका निव ग्रॉप्स यही एक ओनलाइन डिसकेशन करने की अमती पिदान की जाती है, या निव ग्रॉप्स बिशनों कोंके पद किरम में संगीत करने के काम में आता है जिसमें निव ग्रॉप का पहला अक्षर पिरमुक बिशाई की सेड्फी को वाउप सेड्फीज यह और विशे द्वारण दरसाई जाती है फिर आपका search engine, क्या है ? Search engine Search engine इंटर्नेट पर किसी भी विसाय के बारे में संबन्दित जानकारी यों के लिए प्रेयोग होता है यह एक पेकार की website है जिसके search बार में किसी भी topic को लिखते है जिसके बाद उससे सम्मंदित सभी जानकारियां पिदर्सित हो जाते हैं इन में से कुछ निम लेकिते हैं आपके जैसे Google Google हो गया यह हो गया यह आपके Search Engine अब बात करते हैं इंटरनेट सेवाए आखे क्या क्या है इंटरनेट में आप लोगों को सेवाए क्या क्या मिलती हैं इंटरनेट से उपयो करता कहीं पेकार की सेवाओं का लाग उठा सकता है जैसे आपका उपयो होने वाली टेस्ट आधारी संचारन है जिससे इंटरनेट आपस में बात्चीत कर सकते हैं इसके माद्यम से उपयो करता है चित वीडियो और यो इत्यादी भी एक दूसरे के साथ सेयर कर सकता है उधारन के लिए आप इसकराई याहू मेसंजर भी ले सकते हैं ठीक ह सजन के माद्यम से कोई वीडियो करता किसी भी अनवेक्ति को एलेक्ट्टॉनिक रूम में संदेश भीज सकता है तथा प्राद भी कर सकता है इमेल को भेजने के लिए किसी व्यूपियोग का इमेल एड्रेस होना बहुत आवस्क है जो कि विसभर में उस इमेल सर्विस पर अदूतिय होता है इमेल में SMTP Simple Mail Transfer Protocol का भी इस्तेमाल किया जाता है इसके अंतरकत बेव सर्वर पर कुछ मेमोरी स्थान विदान कर जाता है जिसमें सभी विकार के मेल संगीत होते है इमेल से बाग उपयोग करता विसभर में कहीं से भी कभी भी कर सकता है उपयोग करता इमेल विबसाइट पर उपयोग करता नेम जो की सामानता उसका email address होता है और पासवाइड की सहायता से login कर सकता है और अपनी profile को manage कर सकता है email address में दो भाग होते हैं आपके यह एक पिट्टी एरदारेट द्वारा अलग होता है पहला बाग user name और दूसरा भाग आपका domain name होता है अधारन के लिए अरेहंत बूक को लेख सकते हैं और दारेट गीमेल.com यहां पर आपका अरेहंत बूक्स यूजरनम हो गया है और गीमेल डाट कॉम आपका domain हो गया लग दैजिए है याद रखें पूछ लेता है कईवां तो इसमें गीमेल.com आपका domain है और आपका यूजरनम सब्सक्राइब है अरिहंद बुक्स पिर आपका वीडियो कॉन्फेंसिंग के मात्यां से कोई ब्यक्ति या ब्यक्ति होगा समूद किसी अन्य ब्यक्ति या समूद के साथ दूर होते हुए भी आपने सामल रहकर वारतालाग कर सकते हैं इस कमूने कमीन के सन में उच्च गती इंटरनेट कनेक्शन की आवसकता होती है वाइस के साथ एक कैमरा एक माइक्रोपॉन एक वीडियो इसके हैं तथा एक साउंड शिस्टम की भी जरूरत होती है आप सु तो रहें आपका ई-learning क्या है ई-learning की बात करें तो इसके इनतर को कम्प्यूटर आधारित पर सीक्षन इंटरनेट आधारित पर सीक्षन ऑनलाइन सिक्षा इत्यादी समले थे जैसे मैं उपयो करता को किसी विसाय पर आधारित जानकारी को एलेक्टॉनिक रोम में प्रिदा किया जाता है इस जानकारी को है किसी भी आउट्पूट माध्यम पर देखकर स्वयम को प्रिसिक्षित कर सकता है या कम्प्यूटर या इंटरनेट से ज्ञान को प्राप्त करने का एक माध्यम भी है फ्रे आपका e-banking क्या है e-banking e-banking के बारे में बात करने तो इसके मात्यम से उप्योग करता विस्वरने कहीं से भी अपने bank account को manage कर सकता है या एक सौचालिक पिणाली का अच्छा होदारन है जिसमें उप्योग करता की गतिविदियों उगी निकालने ट्रांसफर करने मोबाईल लीचर्ट करने पर इंटरनेट की साहता से साहता की जा सकती है इसके मुख बाविवारिक उधार है बिल पैमेंट सेवा फंट ट्रांसपर रेल्वेर रेजर्वेशन सौपिंग इत्यादी फिर आपका e-shopping क्या है e-shopping इसे online shopping भी कहते हैं आप लों जिसके मात्यम से उप्योग करता कोई भ इत्यादी को खरीद भी सकता है इसके खरींदनों पर गए सामान को आप लोग कीमत को चुकाने के लिए cash on delivery या फिर e-banking computer पर यह website से भुकसान का प्रयोग करते हैं या भी विस बहर में कहीं से भी की जा सकती है फिर आपका e-reservation या किसी भी website पर किसी भी वस्तू या सेवा के लिए स्वयन को या फिर किसी अनवैक्ती को आरक्षित करने के लिए प्रयोगत होती है जैसे आपका railway reservation में airway ticket booking में hotel rooms की booking इत्यादी में इसकी सायता से उपयोगता को ticket counter पर खड़े रहे कर पितिक्चा नहीं करनी होती है इससे internet के माध्यम से किसी भी जगए से आप बुक कर सकते ह कि अंगला है आपका social networking इंटरनेट के माध्यम से बना हुआ social network कुछ बिशेश ब्यक्ति या असंबंदीत ब्यक्तियों का समूर होता है इसके माध्यम से वो social network के अंतरगत आने वाले कोई ब्यक्ति किसी अन्ब्यक्ति से संपर्ग साथ सकता है चाहे वे दोनों कहीं भी हो social networking social site पर की जा सकती है तन्था community किसंट टेस्ट पिक्चर्स वीडियो और इत्यादी के रूम में भी स्थापित हो सकता है कुछ social networking sites इस पर कारे हैं आपके Facebook हो गया माई space हो गया WhatsApp हो गया ठीक है पर आपका e commerce इसके अंतर का सामानों का लेंदेन व्यापारिक संबंदों को बनाए रखना बद व्यापारिक जानकारियों को सेयर करना इत्यादी आता है जिसमें धालन रास्ति का लेंदेन इत्यादी इत्यादी भी संब्याद दूसर या किसी भी बस्तू या सामान इत्यादी को वायलेस कम्रूनी के संब के माध्यम से खरीदने तता बैचने के लिए प्रयोग होता है इसमें वायलेस उपकर्ण हो जैसे मोबाईल इंटेबलेट इत्यादी का प्रयोग होता है संचिब में जो कार e-commerce के इंतरगर होते हैं वह गूग्लिंग गूगल सर्च इंजर पर किसी तत्यकूर सर्च करना गूग्लिंग कहलाते हैं पी ओ पी त्री यह इमेल को निकालने के लिए प्रयोग होने वाला प्रोटोकॉल है माउस पोटेटू वैब एक्टी जो अपना जंदतर समय कम्प्टूटर पर ही बिताता है उस इंटरनेशनल बेब पेजों को बनाने की काम आती है इसका नाम हाइपर टेस्ट प्रोसेसर है प्रयापका कुकी कुकी एक चोटा संदेश है जो बेब सरबरद्वारां बेब ब्राउजर को दिया जाता है ब्राउजर संदेश को टेस्ट फाइल में संगेत करता है एक्छा क तो चलिए यह था आपका 12 चप्टर क्या था 12 चप्टर था आपका इंटरनेट तथा इसकी सेवाएं 13 चप्टर में हम लोग बात करेंगे computer security के बारे में ठीक है नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे computer सामान यान के बारे में तो इसमें अभी था हम लोग 12 चप्टर आपके घतम कर चुके हैं में वारेवा चेप्टर था आपका, इंटरनेट तथा इसकी सेवाओं के बारे में, इस चेप्टर में बात करेंगे हम लोग computer security के बारे में, याद रुकिए आपके computer सामान से संब्दे, आपके हम लोग 14 से 15 आपके इस तरहे की अध्याय कतम करेंगे, उसके बाद हम लोग, आ आपके 25 से 30 मौक टेस्ट लगाएंगे यह सभी मौक टेस्ट होंगे जो 25 से 30 यह आपके वरंडे एकजाम के लिए बहुत ही मात्पून रहेगी और जो आपके चैप्टर है 14 से 15 यह आपके लिखित परीक्षा के लिए बहुत जरूरी रहेंगे जहां लिखित परीक्षा में पूचते हैं आंसर राइटिंग में वहां इससे आप लोग कबर कर सकते हैं मौक टेस्ट से आपके वंडे एकजाम जिससे ससी रेलवे हो गया इस तरह के एकजाम कबर हो जाएंगे ठीक है और यह सभी लेक्चर आपको मिल जाएंगे अपक्प्लीट कंप्यूटर जी के किस नाम से जो आपकी किलास बने ही हुई है प्रेले लिष्ट सूची उसी में डली हुए तो चली हम लोग बात करते हैं कंप्यूटर सिकॉर्टी की बारे में कंप्यूटर हमारे जीवन में बहुत मत्पूर भूमी का निभाता है वह हर पिकार की कार करता है सरवागूपनिय है इसलिए हम अपने सिस्टम को ब्यक्तीगत बस सुरक्चित रखना चाहते हैं ताकि कोई अबैद उपयो करता इसका इस्तिमाल गलत ना कर सके और कोई वाय स्कूर्टी के नाम से भी जानते हैं कंप्यूटर स्कूर्टी को साइबर सेकूर्टी या फिर आईटी सेकूर्टी की नाम से भी जाना जाता है यह सोचना वरोधवी की का एक साखा है जिसे खासकर कंप्यूटर की सुरक्चा के लिए बनाया जाते हैं इससे कंप्यूटर सि लाहे system excel control एक ऐसी पड़ाली है जो किसी computer में data का उपयो या उसके कुछ परिवितन करने की अनुमति बिदान करती है आंतो पर एक उपयो करता किसी computer में लॉग-ई करता है जिसके पश्चियात access control तरह करता है कि उस उपयोग करता के लिए कौन सा data पहुँच में होना चाहिए और कौन सा नहीं यह आपका system access control का काम है दूसा है आपका data access control कोई भी data कोई नियंतित कर सकता है इस बात की निगरानी इस control के तहित की जाती है system के किसी भी वेक्ति, बिसेश, फाइलों तथा अन किसी भी objects की सुरक्षा की स्तर पर आधारित होकर ही access nemo को बनाता है फिर आपका system तथा security पिसासन इसके अंतरत offline पिक्रिया का निस्वादन होता है जिससे कोई भी system या तो सुरक्षित बनाए जाता है या फिर उसकी सुरक्षा को तोड़ा जाता है तो आपका system design या computer के hardware तथा software की बनादी सुरक्षा की विशेश्ताओं से लाब लेती है अब बात करते हैं computer सुरक्षा के घटकों के बारे में computer सुरक्षा कई पिकार के कोड़ छेतरों से सम्मंदित होती है computer सुरक्षा सिस्टम के बन्यादी घटक इस पिकारे गोप में यहता किसी भी जानकारी या data के अन अबैद ब्यक्ति द्वारा access ना होने की घटना को सुनिश्चित करना इसके अंतरगत आता है गोप में यहता के इस पिगार की सुनिश्चिता को गेर पित्याख्यान नौन रिपूडीशन कहते हैं आंगे बात करते हैं हम लोग त्रमाडी करें या computer सिस्टम को इस्तिमाल करने बाले ब्यक्ति की पैद अबैद होने की सुनिश्चित करता है फरे आपका access control जिस उप्योग करता को जिन संसादनों का प्योग करने की अनुमति पर आप हो वह किवल उन्हीं संसादनों का इस्तेमाल कर सकता है इसकी सुनिश्चिता को access control कहा जाता है फरे आपका उपलब्दता क्या है उपलब्दता सभी सिस्टमों के कार करने की पैणाली का सही होना या किसी भी बैद उप्योग करता को सेवाएं देने से ना मना करना इस बात को उपलब्दता के नाम से जाना जाता है कूट लेकर किसी सूचना को चिपा कर या फिर गुप तरीके से लिखने की तकनीक को कूट लेकर कहा जाता है इसके मात्यम से इंट्रेनेट पर डेसा डेटा संचर्ण की दोरान डेटा को सुरक्चित रखा जाता है ठीक है अब बात करते हैं कूट लेकर में सामानता प्रियोख होने बाले तत्त प्लेन टेक्स्ट यह इनपूट की रूम में दिया जाने वाला ओरीजिनल संदेश होता है साइफर यह बिट बाइबिट यह फिर केरेक्टर बाइब केरेक्टर परिवर्थन करने की पिक्रिया है जिसमें संदेश का अर्थ नहीं बदलता है cyber text या coded संदेज या encrypted data होता है जिसे वो प्रियोग करता सीधे सीधे नहीं पड़ सकता है encryption phalan text को cipher text में परिवर्थित करने की फिक्रिया को encryption कहते हैं इसके तहट एक encryption algorithm का प्रियोग होता है फरे आपका decryption यह encryption पिक्रिया का reverse होता है अर्था जिसमें cyber test को plan text में परिवर्दित किया जाता है इस्टेनोगराफी संदेज को उसके अद्स्तित सहे चुपानी की कला को इस्टेनोगराफी कहते हैं यह data की गोपनीता तथा एकिकरन में मदद करता है फरे आपका एकिकरन यह सुनिश्चित करता है कि सूचना को किसी अवैद व्यक्ति द्वारा इस पिकार बदला तो नहीं गया कि उसे बैद उप्यो करता भी ना पहचान सके एकिकरन कंप्यूटर सुरक्षा का एक अतेंत मात्मों घट अखले अब हम बात करते हैं cyber आकमन की सरोत source of sources of cyber attack कंप्यूटर पर मुक रूब से सक्चम या तथा भी हमला बार वायर वायरस फ्रोग्राम है कंप्यूटर वायरस का एक चोटा सौफ्टे वियर प्रोग्राम है जो एक कंप्यूटर से दूसरी कंप्यूटर में फैलता है तथा कंप्यूटर operations हों में भी हश्तिछेप करने की चमता रखता है इस पिकार की आकमाण की सरोत जैसे आपका downloading क्या है downloadable program downloadable files वायरस का सबसे प्रमुक तथा संभाव सरोत है किसी भी पिकार की एक्जी क्यूटेवल फायल जैसे game, screen, saver इत्यादी इसके प्रमुक शरोत है यदि आप किसी प्रोग्राम को इंटर्नेट से डाउनलोड करना चाहते है तो डाउनलोड करने से पहले फितेव फ्रोग्राम को scan करना आवस्यक है तो आपका cracked software इस software वायरस अटेकों के अन्निसरोत है इस पिकार की cracked software में वायरस तथा बफस के होने की संभावना अत्यदिक होती है जिने ढूंड कर सिश्टम से दूर करना बेहत कठेन है इसलिए इंटरनेट से सूचनाओ को किसी भी विश्टस नहीं सिरोस से नावलोड करना चाहिए तो आपका email attachments यह attachment virus के मुक्त सरोत है इन email attachment को आसानी से हैंडल किया जा सकता है तो आपका internet सभी computer के users computer system पर virus attacks से अन्विग होते हैं इंटरनेट पर उपलब्द कलेब या नावलोड इत्यादी तत ही virus के फैलाने के लिए उत्तरदाई होते हैं फिर आपकी आग्यास cd से voting करना जब भी computer कार नहीं कर रहा होता है तो उस समय computer में पड़ी cd का निकाल लेना ही ठीक माना जाता है यदि हम computer में से cd नहीं निका अब बात करते हैं हम लोग कंप्यूटर से कोटी के लिए खत्रा मालवेर मालवेर का रहत होता है दुए स्पूर्ण दुष्ट सॉप्ट वेर यह उस पेकार के प्रोग्रामों का समलेत रूप है जिनका प्रमुक कायर होता है computer को हानी पहुंचाना जैसे वायरस वामर्स इस प्रोग्राम जो computer पर नकारत्मग प्रहाँ डालते हैं यह आपके PC पर control हांसिल करने करके उनसे आसमान वबिनासकारी कारों को करवाते हैं वायरस सुता ही अपने आपको सिस्टम में कॉपी कर लेते हैं बे आंगे संकमण ही तू अन प्रोग्राम के साथ ही सुता ही जुड़ जाते हैं वायरस computer software के किसी भी हिस्से जैसे आप boot block, operating system, system area, files तथा अन एप्लिकेशन प्रोग्राम इत्यादी को छती पहुंचा सकते हैं कुछ सामान पिकार की वायरस आपके निम लिखेते हैं जैसे इसमें आपका direct action virus यह वायरस किसी भी फाइल में होता है और जब उस फाइल का उपयोग किया जाता है तब यह वायरस स्वेम को किरियानवित कर देता है यह वायरस के बल उनी फाइलों को संकमित करता है जिनके फोल्डर फाइल पत पर बरडित होते हैं उधारन के लिए विद्ना वायरस ओवर्राइट वायरस यह संकमित फाइलों में रखे हुए डिटा बस हूचनाओं को डिलीट कर देते हैं उधारन के लिए ट्राइवील 88D इत्यादे हैं फिर आपका boot sector virus इसे master boot sectors virus या फिर master boot record virus भ होने पर फेलता है क्या को यह वायरस हाइट डिस्क या फेलोपी डिस्क की master boot record की boot sector में होता है NTEXE फ्रे आपका macro virus एके बल उन्हीं applications तथा फिरोग्रामों का संकमित करता है जिने .doc.xlsxs.ppps इत्यादी macros होते हैं उधारन के लिए melisa.a तरहें आपका file system virus यह किसी भी फाइल के directory पत को बदल कर memory पर बंदन में गड़वर कर दीता है इसे cluster virus या फिर directory virus भी कहते है उधारन के लिए dyr second virus फिर आपका polymorphic virus यह जब भी किसी system को संकमित करता है तो अपने आपको किते एक बार encode या फिर encrypt करता है इस virus की जांदर से जांदर copy इत्याद हो जाती है उधारन की इल करन और टूरेग प्रयापका fat virus या फाइलों की location वह अन आप विवोकित मेमोरी स्थान के बारे में सभी प्रिकार की जानकारी जानकारियों को संगीत करने के लिए प्रेव होता है जैसे link virus प्रयापका wave is crafting virus यदि website में रोचक सूची को ड कोड का इस्तिमाल होता है या इनी कोड को संग्मेत करता है उधारन के लिए जे डॉट एस डॉट फॉर्ट नाइट पर आपका मल्टी पार्ट पार्टाइट वाइरस या वाइरस कई तरीकों से पहलता है जैसे operating system इन इस्टॉल करने पर उधारन के लिए फिलिप इत्याद पर आपका रिजी डेंट वाइरस या अपने आपको system की मेमोरी में इस्थिर कर लेता है तता operate ने system के चलने पर सबक्रिये हो जाता है और खुलने वाले सभी फाइलों को फिभावित करता है या रेम में छुपा होता है तता दोई स्पून कोड की निसपादन के बाद भी व उननीस विकत्र में आपका keeper उननीस सो ब्यासी में आपका इलके किलोनर उननीस वठासी में दमोरी इंटरनेट फॉर्म दोजार सोड़ी उननीस सो निन्यार में मिलिसा दोजार में आपका I love you 2002 में कोड रेड 2003 में SQL इसली में 2003 में Blaster 2005 में रेड 2004 में सेट थोड़ी 2010 में steps नेट 2011 में टोजन 2012 में रोट किट 2014 में जैनेरिक सी PC PUC 2014 में नेट फॉर्म इस तरह के आपके कुछ मत हो है और करेंट अपेस से जोड़ी रही है जो भी आते हैं फिर आपका वाउम्स वाउम्स कंप्यूटर वाउम्स एक अकेला ऐसा मालवियर प्रोग्राम है जो दूसरी क कंप्यूटरों में अपने आपको फैलाने के लिए कॉपी करता है वाउम्स को ढूंद पाना अतेंद कठिन होता है क्योंकि यह आदिस फाइलों की रूपे होते हैं एक कंप्यूटर नेटवर्क में बिडविट्स वेडविस बिड़्स को नेट करने की करके भी छती पहुं ट्रोजन या ट्रोजन होर्स एक विकार का नौन सेल्फ रिफ्लेकिटिंग मालवेर जो किसी भी एक्षित कारी को पूरा करते हुए पितीत होता है फरेव उप्योग करता कि कंप्यूटर सिस्टम पर अनाधीकरत उप्योग की सुविधा विदान करता है यह कंप्यूटर व सकता है उधारन के लिए विष्ट सब सिविन चिवस जीरो एक्सेस रोट किट तरह आपका इस्तफाइब या प्रोग्राम किसी भी कंप्यूटर सिस्टम पर इन इस टाल्ड होता है जो सिस्टम के मालिक की सभी गतिविदियों की नगरानी तथा गलग तरीके से आंगे प्र कर सकते हैं इस पाई वियर व्यक्ति का सूचनाओं को दूसरे व्यक्ति के कंप्यूटर पर इंटरनेट के माद्यम से संच्रीत कर सकते हैं उधारन के लिए खोल बैप सर्च जंगो की लॉगर्स चलोब ट्रोजन इत्यादि बात कते हैं वायरस के प्रभाव कंप्यूटर वर वायरस ब्यभीन पेकार की प्रभाव डाल सकते हैं वायरस की पेकारों पर निम्न होते हैं वायरस की पेकार पर निर्भर होते हुए कुछ वायरस की प्रभाव है इस पेकार है उप्यूटर की दक्षिता को कम करना लोकल ड इंटरनेट कनेक्शन को प्रभावित करना, मेमोरी की आकार को बढ़ाना या घटाना, विविन पिकार की तुटी संदेशों को डिलीट करना, PC सेटिंग्स को बदलना, अंचाहे एडवाईट जिरी की एरे को डिस्प्ले करना, बूट टाइम को बढ़ाना इत्यादी, ठीकर? बात करते हैं मालवेर दोस के लच्छन क्या होती? इस्ट्रालेशन ना होना, यहां आपके कुछ सब्द दिये है, इन्हें भी देख लिजे, साइबर वूली है, यह एक ब्यक्ति होता है, जो किसी ब्यक्ति को ऑनलाइन, बेविन तरीके जैसे एस्पैवें, बदनाब करना, या पीडित की नकारत मकनकल करना से पीडित करता ह है, उसे साइबर वूली कहते है, फ्रेया, इगो सर्फर, वह एक ब्यक्ति जो इंटरनेट पर किसी ब्यक्ति विसे इसकी सम्मन्द है, स्वें से या किसी और से जुड़ने के लिए जानकरी करता है, फिलेमर, यह वो ब्यक्ति है, जो किसी फॉर्मर, फॉर्म या को परिशान करता है, उसे ग्रीफर कहते हैं, अब बात करते हैं हम लोग, कंप्यूटर से कौर्टी के लिए कुछ अन्ने खतरी, अब पहला है आपका इस फूट, इस फूप फिंग, अनाधीकरत डेटा को इसके अधीकरत, ओपयो करता की जानकारी के बिना एक्सेस करने की इस फूप फिंग कहते हैं, या नेटवर्क पर विविन संसादरों को यक्सिस करने की लिए भी इस्तेमाल होती है, आईपी फूप फिंग भी इसका एक विकार है, तरह आपका सलामी तकनीक, इसके इंतर का सिस्टम द्वारा समाली गई, धन्जरासी के एक पड़े हिस्से स छोटे से वो अलग किया जाता है, तीसरा है आपका हैकिंग, क्या है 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 कि नेटवर्क से जुड़े कम्प्यूटर में घुस्पेट करने की फिक्रिया को हैकिंग कहते हैं, हैकिंग डियूएस, डिनियल ऑफ सर्विसस, अटेक का पैड़ाम भी हो सकता है, या कम्प्यूट कम्प्यूटर में किसी भी पिकार के सॉफ्ट्वियर या उनकी घटकों को तोड़ने की फिक्रिया है, इसमें पासवर्ड केकर ट्रोजन्स, वायरेस, वायरेसेज, वायरेस, डायलर इत्यादी समलित होता है, फ्रे आपका फिसिंग, कम्प्यूटर की सम्विदल सील, जानक की समलित है, यह एक पिकार का इंटरनेट फ्रोड दोका है, जिसमें उप्योकरता को भायका कर उसके सभी क्रेंसियलों को प्राप्त कर लिया जाता है, इस्पैम, यह एक पिकार से मेसेजिंग सिस्टम का दोप्यों है, जिसके इंतरगत अंचारी संदेशों को इमिल के रू इसके इंट पर दिखाता है, इसे अधिकास्ता अंचाहे एडवर्ट टाइजमेंटों को दिखाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो आपका रूट किर्स यह एक पिकार का माल बेयर है, जिसके दोबारा किसी कम्प्योटर सिस्टम में एडमिनिस्टेटिव इस्तर की न इंट्रॉलेशन को भी की भी आवसकता होती है, अब बात करते हैं कम्प्योटर सेकॉर्टी से सम्मधित खत्रों का समादान, कम्प्योटर सिस्टम को अवैद उप्रिव करता से बचाने के लिए अभी तक कुछ रख्षा उपाए बचाओ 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 एंटिवाइरस सॉफ्ट्वेर, एंटिवाइरस सॉफ्ट्वेर, यह उस पिकार के सॉफ्ट्वेर होते हैं जिनका प्रियोग कम्प्योटर को वाइरस, स्पाइवेर, वाल्म्स, ट्रोजन इत्यादी से बचाना होता है इनका कार, इसमें बेप प्रोग्राम भी सम्मलेत होत कि एम सीफी हो गया है इत्यादी अपके कुछ लोग पर यह एंटी वायरस होते हैं डिजीटल सिगनेचर यह सिगनेचर हस्ताक्षर का डिजीटल होग है जिसे पेसित किये गए संदीज को प्रिमाडिक करने के लिए प्रियोग किया जाता है यह डोकुमेंट के और ये जीनल ह होने को भी सुनिशित करता है जो आप लोग ड्राइविंग लेसेंस बनवाने जाते हैं तब आपका डिजीटल सिगनेचर होता है प्रेका फायरवल या तो सॉप्ट्वियर या फिर वायर्वियर आधारित हो सकता है जो नेटवर्क को सुरक्षित रखने में सहायता प्रद होता है इसका प्रात्मे कुद्धिस इंकमिंग तथा आउट गुइंग नेटवर्क टैपिक को डेटा प्रेकट्स विसलेशन द्वारा नेदित करता है फायर वाल में प्रॉक्सी सर्वर के साथ कार करना या समलित होना भी उलेखनी है ताकि वह नेटवर्क की सभी जरुरत इसका प्रेशन के लिए एलेकटोनिक शंदेशों में विक्वट होने वाली कॉपी है डिजीटल सर्फिस्रे संब्सक्राइट किसे पेस्ट किया गया था इस से किसने पेसिद किया था इत्यादी जानकारी ह ios mे इसमें संभ्यथ होती है अ फिर आपका कर्पीज़oquर्चन से हसे संबंधित कुछ जानकारिया है । फ्रॉक्सी सर्वर। फ्रॉक्सी सर्वर को फ्रॉक्सी अथब एप्लीकेशन लेवल गैटवेः भी कहा जाता है। यह उपियोग करता हैं सर्वर के मद्दिकार करता है यह network के सही address को चपाता है उन Network में आने आने वाले सभी संदेशों को इंटर्शेप्ट करता है फ्रयापका एप्लीकेशन गेटवे यह कुछ विशिष्ट एप्लीकेशनों पर सुरक्षा कारविदी को लागू करता है इन विशिष्ट एप्लीकेशन में फाइल, ट्रांसफर प्रोटोकॉल तथा टैलनेट से बाएं इत्यादी समले थे, टाइम बांग यह सॉप्ट्वियर का हिस्सा है जो किसी विशेश समय पर सक्रिय होता है फ्रयापका लॉजिक बांग यह एक कोड होता है जिसे कंप्पूटर की मेमोरी में जान बूच कर डाला जाता है जो की अनकूल परिस्तितियों कि मिलते ही हानिका कारग रूप से सक्क्रिय हो जाते हैं एक कोड अपनी नकल तेयार करने में भी सक्चम नहीं होते हैं फ्रयापका पेचस यह सॉप्ट्वियर का एक ऐसा भाग है जिसे वो सॉप्ट्वियर सुधार करने के लिए बनाय जाता है छदम बेस इसमें हमलाबार बैद उपयोकरता होने का अभी नए करता है बावेद रूप से विशे सदिकार फिराप्त खल लेता है फ्रयापकी नेगरानी रखना है इसमें हमलाबार संचित संचरित होने वाले संदेशों के कंटेंट की नेगरानी करता है पासवर्ड यह एक प्रकार का गोगनी यह सब्द है या फिर केर संसादनों के एक्सेस को प्राप्त किया जा सकते पासवर्ड की सामंता दो पिकार होती है एक आपका कमजूर पासवर्ड इन्हें आसानी से याद किया जा सकता है जिसमें आपका नाम जनम दिवस फॉन नंबर हो गया दूसरा मजबूत यह अलफाबेट और संकेतों का कॉम अधिकास रूप से वर्तमान फाइल सेस्टम में अनमती को पिदान करने के कई तरीके या अधिकार होते हैं जिने केवल कुछ खास उपयो करता और उपयो करताओं का ग्रुप ही एक्सेस कर सकता है यह तीन बिसे इस अनमती है अनमती निम्न है रीड परमीशन यदि आपको किसी फाइल को रीड करने की अनमती है तो आप सरफ उसमें कंटेंट को देखी सकते हैं राइट परमीशन या उपयोकत्तों को फाइल के कंटेंटों को रिबूव या उसमें बदलाव इत्यादी करने की अनमती देता है एक्जीक्यूट परमीशन या उपयोकत्तों को फाइ इस तरह कि आपके वंडे एक्जाम में पूच लेते हैं सबसे पहला वूट सेक्टर पीसी वाइरस ब्रेंड नाव का था जिसकी पहचान 1986 में की गई थी पेलोड एक वाउम के रूम में त्यार किया गया यह कोड है जिसका डियाइंड वाउम से भी बड़े प्रमाने पर पिर प्रोग्राम था इलके के लिए पहले यसा कंप्पीटर प्रोग्राम था जो इन दी वाइल्ड में पैकेट्ट करने के लिए बनाए गया था गैमिया वाइरस रिमूवीवल फिलैस ड्राइब के मात्यां से पिसारित होता है भारत में सरप्तम देखाई देने वाला वाइरस आपका हैपी वर्थडे जोसी था कौन सा हैपी वर्थडे वर्थडे जोसी ट्रांस्पोर्ट लेयर शेकॉर्टी प्रोटोकॉल TLS एक क्रिफ कैप्टोग्राफिक प्रोटोकॉल है जो सुरक्षित HTTP कनेक्शन फिदान करता है बगोपनियता और डेटा इंटिगेटी के साथ संबाद करने के लिए दोनों पार्टियों को सक्चम करता है नूग एक नया या आप प्रिसिक्षित व्यक्ति जो वेबसाइड की नेमों को नहीं जाता है उसने हाली में ज्वाइन किया हो नूग कहलाता है ट्रॉल वह व्यक्ति जो फॉर्म पर चैटिंग के द्वारान किसी की कौफी मेमिक करी करके या किसी अनकाल से वद्णामी करना करता है ट्रॉल कहलाता है ठीक है तो यह था आपका 13 वाचेप्टर कंप्यूटर सेकॉर्टी के बारे में आंगे हम लोग बात करेंगे सब्द स संखेब के बारे में चूर presents नमस्का दोस्तों तो चली हम लोग बात करें थेती कम्प्यूटर सामान ज्ण के बारे में इसमें लोग 13 चैप्टर आपके खतम कर चुए है तेरेवा चेप्टर था आपका computer security के बारे में ठीक है याद रखिए आज बात करेंगे सब्द संचेप सब्द संचेप के बारे में आपके जितने भी चेप्टर खतम होते जा रहे हैं वो सभी complete computer class के नाम से जो आप भी फिले लिट सूची है उसी में डले हुए याद रखिए ये 15 चेप्टर फिलस 25 से 30 मौक टेस्ट लगाने के बाद आपको computer सामन ग्यान के लिए कहीं बटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी इससे आपका syllabus complete हो जाएगा computer सामन ग्यान का और जो भी आपके questions आएगे फिर चाहे वो लिकित में हो या फिर objective room में आप solve करने की इस्तिती में रहेंगे तो सब्संचे हम लोग देख लेते हैं कई बार पूंच लेता है बैंक एक्जाम में आपका अधिकतर पूंचता है समीच सब्संचे लेता है AD AD का फुल्फर्म होता है active directory ADC analog to digital converter ADP ADC का तो देख लिए हम लोगने analog to digital converter ARP address regulation protocol ASP active server page AH active hub AI artificial intelligence AL active link AL goal algorithmic language algorithmic language ALU arithmetic and logic unit AM active monitor ANSI American national standard institute AAPCI application layer protocol control information API application program interface ASCII American standard code for information interchange ATM ATM क्या है ATM Synchronous Transfer Mode ADM Automatic Document Folder BIMAC Winery Automatic Computer BVC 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 Blind Carbon Copy BMP Bitmap Basic Multi Lingual Plan BARC BHAWA Atomic Research Center Basic Basic Beginners All Purpose All Purpose All Purpose Symbolic Symbolic Instruction Code BCD BCD क्या है BCD BCD Binary Coded Decimal BCR Barcode Reader BER Bit Error BIN Bios Basic Input Output System B2C Business To Commerce BID Binary Digit B-Log Binary Large Object B-Log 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 Wits Per Inch B-B-S Wits Per Second B-Log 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 B-P-E-L Business Process Execution Language B-Log A-G-E-C-U-S B-Log B-Log A-G-E-C-U-S BC C-C C-C-C-C-P-L-F-O-R-M Karbon Coffee B-Log C-M-O-S B-Log C-M-O-C-P-Log B-Log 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 C.A.D. Computer Aided Design, Class, Computer Literacy and Studies in School, Coval, Common Business Oriental Language, C.D. Compact Disc, C.O.M.A.L. Common, Algorithm Language, C.P.O. Center Processing Unit, C.R.T. Cathode Retro T.O. C.S.S. Cascading Style Seat, C.U. Control Unit, C.U.A. Control User Access, C.T.P.C. C.T.C.P. Client-to-Client Protocol, C.D.R. Compact Disc Recordable, C.D.R.M. C.D.R.M. Compact Disc Read Only Memory, C.D.R.W. Compact Disc Read or Write T.R.M.C.G. Computer Graphics, C.G.I. Common Gateway Interface C.I.F.S. C.I.F.S. Common Interface File System C.I.F.S. Common Interface File System इसलिए उसके बारी में आपको याद तो होना चाहिए यह पता होना चाहिए आखिर क्या है C.O.M. Common Object Mode C.L.R. Common Language, Runtime C.D.M.A. Code Division Multiple Access D.A.C. Digital-to-Analog Convertor D.A.P. Directory Access Protocol D.B. Database D.B.A. Database Administrator D.M.M.S. Database Management System D.C.C. Direct Client Connection D.C.L. Digital Command Language D.F.D. Data Flow Diagram D.F.S. Distributed File System D.H.T.M.L.Dynamic Hyper Test Markup Language D.L.L.Dynamic Link Library D.D.T.L.P. Digital Light Processing D.M.A. Direct Memory Access D.N.S. Domain Name System D.B.I. Dots Per Inch D.R.E. Russell D.R.D.O. स्पेसिफिक लेंगवेज ति DSL की इफोल परमें दू DSN, database source name, DTP, desktop publishing, DVD, digital video disk, digital verse satellite, settled disk फ्रे आपका DVD आल, digital video disk, recordable प्रे आपका DVD, ROM, DVD, read only memory, DVD, RW, write devil, DVR, digital video recorder, DOS, disk operating system, EBCDIC, extended binary code, decimal, interchange code, e-commerce electronic commerce, EDU, extended data unit प्रे आपका EDP, इसका फुल फॉर्म है, electronic data processing प्रे आपका EDSAC, electronic delay, storage, automatic, calculator प्रे आपका EEP, ROM, electronically, erasible, programmable, read only memory EGA, enhanced graphics array प्रे आपका E-L-N-E-Mail, electronic mail AINIC, electronic, numerical, integrator, and computer EO, app, end of file EPROM, erasible, programmable, read only memory EXE, executable, EDI, electronic data interchange EOL, end of line प्रे आपका FAP FOTENT, assembly program F.A.X. specs F.A.R. with Xerox F.D.C. F.L.O.P. disk F.D.D. F.L.O.P. disk F.D.D. drive F.E.P.O. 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 फिक्वेंटली अस्क्ड कुष्टेंस जीवी गीगावाइट जीवी समझ लिए यह तो आपके वैसे भी हर भारती ही गे मुझे लगता है दुनिया में जीवी जीवी तो सबको पता है जीवी कुछ डाटा से संबंदी थे इसका फुल फॉर्म अधिकतर लोगों को पता नहीं स्वाने हो आपको याद रखना है गीगावाइट जी बी गीगावाइट होगे अ गीगावाइट टिका जी आई एब ग्राफिक्स इंटरचेंग फोरमेट जी आई जी ओ गार्वेज in garbage out GPU Graphics Processing Unit GMS Global System for Mobile Communication GUI Graphical User Interface HCI Human Computer Interaction फरे आपका HLL HLL High Level Language HPFS High Performance File System HDD Hard Disk Drive HP Heolet Packard HSM Herodical Storage Management HTM Herodical Temporal Memory HTML Hypertext Markup Language इस तरह कि आप लोग सब दियाद रखिए कि यह अधिकतर पूछे जाते हैं Hypertext Markup Language HTTP Hypertext Transfer Protocol TRIYAPKA HTX Hyper Transport Expansion IBM International Business Machine IS Information System IEM In Stand Message IEM AP Internet Message Access Protocol IOS iPhone Operating System बाग करते हैं भूँ IP Internet Protocol IRO Interrupt Request ISDN Integrated Service Digital Network ISOC Internet Security Internet Society ISP Internet Service Provider ISR Interrupt Service Routine IT Information Technology Information Technology GP EG Joint Photographic Expert Group JRE Java Runtime Environment JS JavaScript JSB Java Server Pages JU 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 Java User Uses Groups KB Kilobyte KB Kilobyte K K JAD RAKHNA JAD RAKHNA JAD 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 LOK VIRMIT HOJATE KB JAB AAPKA SMALL HO QB So KB K K KB Tho KB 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 JAD RAKHNA K H Z Kilo Hertz K B PS KB Per Second K BM Switch Keyboard Video and Mouse Switch लेन लोकल एरिया नेटवर्ग ये भी सब्द आप लोगों नहीं दिखतर सुना हूँ एलसीडी ये तो सुना ही होगा लिक्वेड क्रिस्टल डिस्प्लेड लिक्वेड डिस्प्लेड यूनिट एलीडी लाइट इमिंटिंग डायोड इस तरह कि जो भी सब्द रहा करेंगे दर्चा में उन्हें याद रखना है आपको क्योंकि उन्हीं में से अधिक तक कुश्चेंस पूछे जाते हैं ल आई एप ओ लिफो लाश्ट इन फर्ष्ट आउट एल्पी आई लाइन पर इंच लाइन पर इंच लाइन पर इंच लाइज स्केल इंडिगेशन आल एल एल लिस्ट प्रोसेसिंग में मेट्रो पुलेटिन एरिया नेटवर्ग एंबी मेगा बिट अब देखिए पर यहां से आगया जब एक कैपिटल गुआ करें तो आपका मेगाबाइट हुआ और जब भी कैपिटल है इसमोल है यानि कि तो मेगाबिट और कैपिटल सबीर पर इसमोल ममिट अबरि आतल करें एंबी इसमोल मेड यहां सेघ क्रेंड की तो मुझल कन पर खर थिए ऋम्स आं यहां से मूशिय कृमिट्येज मेंसेजिंग सर्विस मिम्टिपरपज इंटनेट मेल एक्टेंशन MSN Microsoft Network MDI मल्टिपर दोकुमेंट इंटर्फिस MICR Magnetive Ink Character Recognization MIMO Multiple Input Multiple Output M.I.P.S. Million Instruction Per Second M.I.D.I. Musical Instrument Digital Interface N.A.L. National Aerospace Leverage N.F.S. Network File System N.I.C. Inter-Network Interface Card N.I.O. New Input Output New Input Output Friyapka N.O.S. Network Operating System Friyapka ODBC Open Data Base Connectivity O.C.R. Optical Character Reader O.M.R. Optical Mark Reader O.O.P. Object Oriented Programming O.P.M.L. Outline Processor Markup Language O.S. Operating System O.S. Open Source Software O.L.E. Object Linking and Embedding O.P.P2P like P2P To Peer PAN Personal Area Network O.P.P.P.C.Rapka A.P.C.P.P CENE O.P.P Pratt O.P.P.P, PAP O.P.P Parent anywhere language pdf portable document format pdl program design language pga pin card array pin card array pio program input output pla programmable programmable logic array फिरे आपका pl1 इसे क्या बोलते हैं programming language 1 pnp philag and philag pos point of cells ppc power pc ppm ppm pages per minute ppp 0.2 point protocol फिरे आपका PPTP इसका 0.2 point tunneling protocol prom programmable read-only memory phtn public switch telephone network psu power supply unit post power on self test ppm pages per minute आपका qdr qd data rate qfp qd flat package qos quality of service qbi query by example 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 ram random access memory r a rb reserve address regulation protocol rate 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 remote access trojan rdbms relational database database management system nterp R.I.P. Routing Information Protocol R.O.M. Read-Only Memory R.O.M.B. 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 Read-Out Motherboard R.P.G. Report Program Generator R.T.O.S. Real-Time Operating System R.T.F. Rich Text Format S.A.S. Software as Service S.A.N. Storage Area Network S.C.S.I. Small Computer System Interface S.D.L. Simple Direct Media Layer S.D.R. Software Defined Radio S.M.T.P. Simple Mail Transfer Protocol S.N.O.B.O.S. Snowball String Oriented Symbolic Language S.P. Service Pack S.Q.L. Structured Query Language S.RAM Static Random Access Memory S.B.D. Structured BLSI Design S.N.MP Simple Network Management Protocol S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.I.B.R.I.M.A.S.Side S.B.C.P εί peers S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.Sports TAP IDU, TTF, TRO TRIBE FEND, TTP, DEXT TO SPEECH, TT BY, TELE TYPE, TFT, THIN FILM, TRANSISTER, TV, TERABYTE, TV को क्या बलते हैं? UAC, User Account Control, UI, User Interface, UL, UPS, UPS, Uninterpretable Power Supply, URI, Uniform Resource Identifier, URL, Uniform Resource Locator, UR, N, Uniform Resource Name, USP, Uniform Serial Bus, ULSI, Ultra Large Scale Integration, Univec, Universal Automatic Computer, UTP, Unsealed Twisted Fire, BAR, Variable, BB, Visual Basic, BDD, Virtual Device Driver, TRIAPKA, BGA, Video Graphics, Array, BLAN, Virtual Local Area Network, BM, Virtual Memory, PMS, Video Memory System, VPN, VPN, Virtual Private Network, BT, Video Terminal, BSNL, BSNL, Videsh Sancharnikum Limited, BDU, Visual Display Unit, BLSI, Very Large Scale Integration, BRAM, Video Random Access Memory, BAN, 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 Wide Area Network, WIP, Wireless Application Protocol, Wi-Fi, Wireless Fidelity, ये तो अक्सर आप लोगोंने सुना हुआ, WiMAX, Worldwide Interoperability 4, Microwave Access, WINS, Window Internet Naming Service, WLAN, Wireless Local Area Network, WMA, Wireless Media IDEO, WMB, Wireless Media Video, WPA, Wi-Fi Protected Access, अगर आपको लगी कि Speed में बढ़ा रहा हूँ, या Speed में बता रहा हूँ, तो आप Speed भी कम कर सकते हैं, यही आपके लिए अच्छी सब्दाय कि Speed कम और बढ़ा दी सकते हैं, ठीक है, तो यह आपका WWAN, Wireless Wide Area Network, रापकर W, WID, Worldwide Identifier, WWW, Worldwide Web, WLL, Wireless Local Loop, BORM Vamp, W-O-R-M, राइवन, राइवन, IV-D-M طs, 11-8-9-22-7-50-11-10-10-10-10-22-10-00, many, many, XAML, XTML, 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 XML, XTML,nychT bartender लेंगुईच एक्से एपरक एक्सन एस जड्रॉकश नेट्वर्ग सेभीस तो रहेए आपका एक डीओल इसे क्या गें एक्सेंell यूज़ एटरफेस language Y2Y, Y2K, year to 1000, ZIFS, 0, ins, insertion, force, socket, GIP, Zon Information Protocol, GISC, Zon Instruction Set Computer, ZMA, Zon Multicast Address, पर आपका Z, NA, Jorn Network Administration, GB, Zetabyte, ZAW, Zero Administration for Windows, तो यह थे आपकी कुछ computer से संबन दिए, कुछ संचेप्त नाम उनकी और उनकी फुलपाउं, दिए, अब हमारे लिए एक chapter और बसता है, जो आपका computer सब्दा वली है, यहने भी कभी-कभी पूच लेता है, तो इस chapter खतम होने के बाद आपके जितने भी chapter थे, भूख खतम हो गए, उसके बाद हमारे बचेंगे mock test, उन्हें भी अम लोग लगाएं, टिए? नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आप लोग बात कर रहे थे, computer सामान ग्यान के बारे में, तो यह आपका 15 चेप्टर है, इसमें बाद करेंगे computer, सब्दा बलियों के बारे में, जो computer से सम्बंदीत आपकी सब्दा बलियों है, उन्हें रेखेंगे, याद रखी इस 15 चेप्टर, और जो अभी हम लोग आँगे, मौक टेक्स्ट लगाएंगे, 25 से 30 के लगव, इन्हें आप लोग solve कर लेंगे, इतना पढ़ लेंगे, तो आपको computer सामान ग्यान के लिए कहीं बहटकने की जरूरत नहीं पढ़ीगी, अगर आपका लिखित में questions आता है, या पर object room में, तो आप solve करने की इस्तिती में होंगे इतना पढ़ीजिए कापी है, बात करते हैं हम लोग, अबेकस क्या है, अबेकस यह गड़ना करने के लिए प्रयोग में लाया जाने बाला अत्ती प्राचीनियन थे, जिसके दोरा अंकों को जोड़ा पगटाया भी जा सकता, अबिसकार, अबेकस का अबिसकार आपका चीन म 3000 इसापूर में हुआ था, अब आपका आजाए अगर अबेकस क्या है, तो आप इसे लिख सकते हैं, ठीक है, इस परिभास अगो, और अगर वन डेक जाम में किस तरह से पूचेगा, कि अब इसकार, अबेकस का अविसकार कहा हुआ था, तो चीन में कब 3000 इसापूर में, ठी इस परिकार एकसे सरी को सहाए एक यंद भी कहा जाता है, जब बेब कैमरा प्लॉक भी डिस्क, इसके इनर पैंड ड्राइब इत्यादी, इसके उधारने, फिर आपका एकसेस कंट्रॉल, यह सूचना और संसाधनों की सुरक्चा के लिए पिरुक्त की गई बिदी है, यह इ एकसेस टाइम, जब यूजर मेमोरी से डेटा प्राप्त करने के लिए कोई निर्देश देता है, तब निर्देश देने तथा डेटा प्राप्त होने तक के बीच के समयगों क्या कहते है, एकसेस टाइम, फिर आपका एक्क्यूम लेटर, यह एक ऐसा रजिस्टर होता है, तर्फा में पियूगत होने बाला, वहास हेल यह खाना जिसमें यूजर मौजूदा समय में कार्कर्स रहा होता है एक्टिब सेल कहलाता है, फिर आपका एक्टिब डिवाईस होगों करन जिसमें कोई कारविद्धूद पे बाहते है, संपादित किया जाता है, एक्टिब ड कंप्यूटर में उपस्थित वह है विंडू जो यूजर द्वारा बरत्मा समय में सक्री एक्टिब विंडू कहलाता है एड़ेप्टर वह है एक ती जो दो या दो से अधिक को करणों या संसाधनों की भी समाज़स से बनाने के लिए प्रयुक्त की जाती है एड़ेप्टर क कहलाती है एड़र यह एक एस इस पेकार का इलेक्टोनिक सर्किट होता है जिसके द्वारा दो या दो से अधिक संख्याओं को जूडा जाता है प्रयापका एड्डरेस क्या है एड़ेडर कंप्यूटर की मेमोरी मोपस्तित वह बाइच्छान चिन जिसके द्वारा डेटा क कि स्थिति का पता चलता है क्या कहलाता है एडuğरिट म कंप्यूटर को दिये जाने वाले अनुदेशों का वयकरम जिसको दोरां किसी काल को पूरा किया जाता एल्गुरित्म कहलाता है अलाइमेंट डेटा में पैरा ग्राप को विवस्तिक करने की पिक्रिया क्या कहलाती है अलाइमेंट तो आपका अल्फा न्यूमेरिक अल्फा न्यूमेरिक अल्फा बिट्स पिलस नंबर की समुच्चे को क्या कहते है अल्फा न्यूमेरिक जिसमें A से Z तक अक्षरों और 0 से 9 अंकों के समुच्चे होते हैं आपके एना लोग भौतिक रासी की वह मात्रा जो लगाता तरंगी एरोम में परिवर्तित होती है जै विष्टदारा विद्धुतियत तरंगे आदी फिर है आपका एनालोग कंप्यूटर वह कंप्यूटर जिसमें डेटा बहुत की रोम में प्युक्त किया जाता है एनालोग कंप्यूटर कहलाता है एनीमेशन अपनी कल्पना द्वारा बनाए गए चित्रों को इस्तिर करके स थिसीलता का आवास कराना एनीमेशन कहलाता है एन्टी वायरस यह नेदेशों का समूग अथवा प्रोग्राम होता है जिसके द्वारां कम्प्यूटर को दोस्पों प्रोग्राम से होने वाली 36 बचाए जाता है एक्लीकेशन सॉप्ट्वेर किसी बिसे इस कार के लिए बना मानिविये गुणों के अनुरूप सोचने, समझने एवं तरक करने की चमता कि विकास को कम्प्यूटर में Artificial Intelligence कहते हैं तो यह आपका ASCII, American Standard Code for Information Interchange यह ऐसा पिछलित कोड है, जिसके द्वारा अक्ष्रों तथा संक्याओं को 8 बिट की रूम में बिदर्सित किया जाता है तो यह आपकी Assembler, क्या है? Assembler कम्प्यूटर में प्यव्योग तो है प्रोग्राम जो Assembly भासा को मसीनी भासा में परिवर्दित करता है जिसमें अक्ष्रों तथा अंकों को छोटे-छोटे कोड में लिखा जाता है परियापका Synchronous Data Setting डेटा भेजने क्यों है पदिती जिसमें डेटा को आनेवित अंतराल में अपनी सुविधा अनुसार भेजा जा सकता है फरियापका Authentication वैपतिती जिसके द्वारां कम्प्यूटर के उपयों करता की बैदिता की पहचान किये जाती है AutoCAD इस पेकार का Software जो रेकाचित तथा गिराब सुद्धा तयार करता है और जली Memory इस Memory को दुद्धियक Memory भी कहा जाता है यह प्रात्मिक Memory से बड़ी चमता बाली उसकी सहायक होती है क्या होती है सहायक होती है प्रेयापका Basic यह ही एक उच्चिस्तरिये भास आई यह अत्यंत सरल और उपयोगी है Basic फ्रेयाप सभी कम्प्यूटरों के साथ उपलब्द होती है फ्रेयापका Binary गड़ना करने के लिए प्रयोग की जाने वाली संख्या पेणाली Binary के बल जीरो और बन दो ही अंग होते हैं Binary में आपका जीरो और वन दो ही अंग होते हैं BIT Binary अर्था जीरो और वन को सेट रूप से BIT कहा जाते हैं यह कम्प्यूटर की सबसे छोटी इकाई है इस पॉइंट को याद रखना क्योंकि कई बार अंगिनत बार पूंचत जा चुका है यह कुश्चन यह कम्प्यूटर की सबसे छोटी काई होती है BIT फिर आता है आपका बाइट 8 बिटों को समलेत रूप से बाइट कहा जाता है एक क्लोवाइट में 1024 वाइट होते हैं कम्प्यूटर की मेमोरी को मेगाबाइट में मापा जाता है याद रखिए फिर आ है आपका बायो चिप या बिग्यान को दवारा विस्तुट चैप रुदुग की पराधारित है या सिलीकॉन की बनी होती है जिसके दवारा कम्प्यूटर का भी कास हो पाया है आपका है बैक्ग्राउंड प्रोसेसिंग निमने प्रात्मेक्ता वाले प्रोग्राम उसको उच प्रात्मेक्ता वाले प्रोग्राम में बदलने की किडिया अथवा प्रोसेसिंग को क्या कहते हैं बैक्ग्राउंड प्रोसेसिंग प्रयापका बैकप इसका प्रयोंग मुक् खराब होने से बचाया जाता है। फरे आपका बैड सेक्टर इस्टोरेट डिवाईस में वह इस्थान जहां पर डेटा लिखा या पड़ा नहीं जा सकता है। बेडब सेक्टर अजब़ा खराब इस्तान कहलाता है तो सीमा कंतर आपका ब्रैंड विठ्थ कहलाता ह। इस बिर्स पिती सेकंड से मापते हैं, इसे बिर्स पिती सेकंड से मापते हैं, फिर आपका बारकोड, मुक्रोप से बारकोड, बेविन चोड़ाई की उड़द्वादर पट्टियां होते हैं, जो कि अलफा निमेरिक डेटा को ब्यक्त करती हैं, बारकोड किसी भी उतपात की कुपिदर्सित करती है फिर आता है आपका बेस उन चिन्नों को बेस कहा जाता है जो संख्या पदिती में अंकों को ब्यक्त करते हैं फिर आपका बैच फाइल डॉस ऑपरेटिंग सेश्टम में प्रोग्राम की वह फाइल जो स्वयम संपादित होती है बैच फाइल कहलाती है फिर आपका ब्रेच बैच प्रोशेसिंग जब अनेक प्रोग्रामों का समो बन जाता है तब बैच प्रोशेसिंग की उपयोग से एक के बाद एक प्रोग्राम अपने आप ही संपादित होती है फिर आपका ब्रेंड यह हुआ एक आई है जो डेटा प्रयापका बिलेंकिंग किसी बिंदू पर करशक की स्थिति को बिलेंकिंग कहते हैं प्रयापका बायोमेट्रिक डिवाइस वह डिवाइस जो दोब्यक्ति के बहुते गुणों फिंगरप्रेंट हस्तरेकां आबाज आधी की पहिचान कर बिवेद करती है फिरे आपका बायनरी डिजिट बायनरी डिजिट को संचेव में बेट कहा जाता है इसमें किवल दो वंखो डिजिट होते हैं जीरो और बन जिसमें जीरो का भी प्याय होता है ऑप से और वन का भी बर्नॉली डिस्क यह वह चुमकिये डिस्क होती है जो डेटा बंदारें के लिए प्रियोग की जाती है बर्नॉली डिस्क में रीड और राइट दोनों ही से वाएं उपलगते रहती है तो यह आपका ब्रॉंड बेंड ब्रॉड बेंड यह वह कंप्यूटर नेट्वर्क हो क्या कहते हैं दिरावजिंग ठीक है फिर आता है आपका ब्रॉड जर यह हुआ है जिसके द्वारा इंटरनेट पर हम अपनी मनपसंद साइट को खोज कर सूचना प्राप्त करते हैं ठीक है ब्रॉड कहलाता है तो यह आपका ब्रिज बीयर यह वहर सोप्ट बियर होता है जो विविम्न पिकार के की कंप्यूटरों के मत समान ज़स से इस्थाओद करता है बबल मेमोरी वह है یہ मेमोरी जिद में डेटा को रिज्टोर करने से दूसरी जगय ले जाते हुए आश्थारी रुप से इस्टोर किया जानता है, वयर्णिक यह होए फिक्क्रिया है जिसका प्रियोग रॉम में ऐटा लिखने के लिए किया जाता है, बस बस डेटा या एलेक्टोनिक सेमेल को एकिस्थान से दूसरी स्थान तर लेकर जाती है प्रयाप का बिलूटूथ इस तक्नीक में छोटी चमता वाली रेडियो तरंगों का त्रेयों करके डेटा और सुचना का आधान पितानी किया जाता है अब देखिए आप लोग बिलूटूथ अधिकतर लोग यूज करते होंगे देखा होगा आपके पॉन में आता है पिर भी आप इसका मतलब नहीं समझ पाते हैं आपके लिए पर्टिकुलर किसी बड़ के लिए नहीं है कि यह सब तैयारी कर रहा है उसी के लिए जाग हुई आपकी दिंचर में दिंचरिया में क्या चल दा है उसके बारे में तो आपको मालू होना उपस्थित प्रोग्राम में पाई जाती है बग को हटाने की किरिया टी बॉगिंग कहलाती है कि फिर आपका चिप यह सामानता सिलीकॉन अतबा अन अर्ध चालकों से बना चोटा टुकड़ा होता है जिस पर वेबेने पिकारी की कारियों को पूरा करने के लिए एलेक्ट् किसी कार को वेडिवर तरीके से पूर करने के लिए कई पर के प्रोग्राम बनाया जाते है जिनें को प्रकर का जाता है सामानता कंप्यूत क्रोग्राम वेभिणे पिकार की नेधेसों का संभूह होता है Cyber Space इसके द्वारा Computer Network में उपस्ते सूचनाओं का आधान पिदान पूरे विस्में किया जाता है CR, W CR या डव इसे विस्तित्रोप से Compact Disc Read Write कहा जाता है या एक Storage Device है जिसमें डेटा को बारबाल लिखा तथा पढ़ा जा सकता है तो यह आपका CDR इसे विस्तित्रोप से Compact Disc Recordable कहा जाता है इस Storage Device में डेटा के बल पढ़ा जा सकता है लेकिन इस टोड डेटा में कोई भी परिवतन नहीं किया जा सकता है तरयाकर CDROM Jock Box इसका विस्तित्रोप Compact Disc Read Only Memory या Jock Box Jook Box Storage Device में अनिक पकार की CDR Drives Discuss आदी समले होते हैं पर आँगे आपका Cell Raw और Column से निर्मित भाकूद सेल कहा जाता है CPU इसका विस्तित्रोप Central Processing Unit है या Computer में होने वाली सभी क्रियाओं की Processing करता है या Computer का दिमाग कहलाता है Character Painter इसकी विस्तिता या है कि यह है एक बार में किवल एक ही Character जैसे अंक अक्चर अधवा कोई भी चन प्रेंट करता है Chatting Internet के द्वारा दूर इस्तित अपने मित या सगे समद्दियों से वारता लाप करना Chatting कहलाता है क्या कहलाता है? Chatting तरहे आपका Chat Box क्या है? Chat Box वह है प्रोग्राम जिसके द्वारा किसी कारे को सक्क्री है या पर निसकी यह किया जाता है ये प्रोग्राम बेंटो बेंडोज के GUI Graphical User Interface में व्यूप किये जाते है Collect माउस की बेटन को दबाना Collect कहलाता है Client Computer वह एक कंप्यूटर जो नेटवर्ट में सर्वर को सिभा पिदान करता है Client Computer कहलाता है Compiler उच्चिस तरी ये भासा कुमसीनी भासा में बदलना Compile कहाता है आपका तरहे आपका Compiler इसका प्रेव उच्चिस तरी ये भासा को मसीनी भासा में बदलने के लिए प्रेवक्त किया जाता है तरहे आपका Communication Protocol Communication को सर्वर्ण तता सुभिदा जनक बनाने के लिए कई प्रेकार के नियम बनाए जाते है जिनें Computer भासा में Communication Protocol कहते है Command Computer में किसी कार्गो करने के लिए जब कोई निर्देश दिया जाता है तो उसे Command देना कहते है Cold Fault Computer पर वहें काम करते समय Computer पर काम करते समय अचानक दोस उत्पन हो जाने परन्तु Computer को दुबारा On करने पर दोस कर दूर हो जाना Cold Fault कहलाता है Cold Boot Computer को स्थार्ट करते समय होने वाली booting Cold Booting कहलाती है Coding Programming भासा में अनुदेशों को लिखने के क्रिया Coding कहलाती है Coaxial Cable एक बिसेश तार जिसे Data Center के लिए प्युक्त किया जाता है Coaxial Cable में एक स्केंद्री एतार उसके चारों और तारों की जालिक होती है तो यह आपका Cliff Board क्या है Cliff Board यह Computer की Memory में आरक्चित वह स्थान होता है जो Copy-Paste Operations के मात्यम से तो आप अलकालिक डेटा भंडारण और डेटा इस्थान अंतर्ण की सुभिधा पिदान करता है Computer Added Design CAD वह सॉप्ट्वियर जिसका प्रियोग डेजाइन बनाने अथवा डेजाइनिंग करने के लिए किया जाता है Computer Added Manus Capturing CAM वह सॉप्ट्वियर जिसका प्रियोग प्रवंदन नियंतर्ण आदी के कारियों के लिए किया जाता है Computer Jargon इसके द्वारा हम किसी भी छे तत्वा तत्वा भासा में फिफ्ट सब्दों की सभिधा वली प्राप्च कर सकते Computer Network दो या दो से अधिक Computer को एक साथ जोड़कर बनाए जाने वाले यंत को Computer Network कहते है Computer System उपकरणों का वहर समोग है जैसे Monitor हो गया आपका Mouse हो गया Keyboard Computer System कहलाता है Console यह ही एक पिकार का Terminal है जो मुक कंप्यूटर से जुड़ा होता है तत्था कंप्यूटर में होने वाली कारियों कर नियंतर्ण रखता है तरह आपका Control Panel यह एक Electronic उपकरणे जिसके उपर बहुत से बटन लगे होती है इसके द्वारा कार कर दिसाने दिस होता है Cylender यह दो या दो से अधिक ट्रेकों का समोग होता है Cut Monitor पर उपस्ते डेटा को डिलीट करने के लिए प्रियुक्त किया करने वाला यह कमांड कट कहलाता है करसर कंट्रोल यह कीवोर्ड में करसर को नियंतर करने के लिए प्रियुक्त की है माउस खराब हो जाने पर इसकी का प्रियुक्त मुक्रूप से किया जाता है Captography किसी डेटा तथा निर्देशों को अलग रूप से रूम में सरक्षित कर देने तथा आवस्तेक्ता पढ़ने पर पुनाह प्राप्राप्त करने की पिक्रिया को क्रेप्टू विराफी कहा जाता है प्रियुक्त कोरल ड्राप डिजाइन तियार करने के लिए प्रोग्राम किया जाने वाले सौप्वेयर को कूरल ड्राप कहा जाता है इसका प्रियुक्त तथ टीटीप ड्रेक्स्टॉप पब्लिसिंग के लिए किया जाता है तरयापका CD-ROM यह बहर्णारण युक्ती है जो प्लास्टिक की बनी होती है इसमें डेटा लीजर बीम की चाहता से स्टोल किया जाता है इसकी बहर्णारण सब्सक्त आपकी 700 MB 80 मिनिट होती है 700 MB होती है करसर टेक्स्ट लिखते समय करसर कंप्यूटर क स्कीन पर विलेंग करने वाली खड़ी रेका को क्या कहते हैं करसर कहते है तो नवैं आपका डेक्टा Java क्या है डेक्टा नवसे शिद्धतन सूचना चाहीं जिने computer में store या un-kariyong को करने के लिए प्रयोग किया जाता है data कहलाता है database database बहुत सी सूचनाओ का संगराए database कहलाता है database के द्वारा बांचित सूचनाओ को computer की screen पर प्राप्त किया जा सकता है data entry data दिथा नर्देशों को computer में संगीत करना data entry या data entry कहलाता है डेटावेस मेनेजमेंट सिस्टम DBMS वह बहुत सतीर प्रोग्राम का समूव होता है जिसके द्वारा डेटा को विवस्तित करने सूचना देने उसमें परिवर्तन करने वाले आधिकार सहलता पूर्वक किये जाते हैं ट्रयापका डेटा प्रोसेशिंग डेटा अतथने वाउट्पूट प्राप्त करना अतबा डेटा प्रोसेशिंग कहला है तो डेटा एक फाइल एक या एक से अधिक बार अलग अलग नामों से computer software में save करना data redundancy कहलाते है data transfer rate dtr user द्वारा किये गए data तथा निर्देशों को site memory से मुख memory अत्वा एक computer से दूसरे computer में पहुश्चाने की दर को data transfer data rate data इस्थानतर कहते हैं त्रयाकट डॉर्टर बोर्ड साथ जुड़ने वाला साहएक बोड मैं बोड के साथ चुड़ने वाला साहएक बोड डॉर्टर बोड कहलाता है डॉर्टर बोड एक सरकिट होता है डिवलिंग डिवगिंग देगर data तथा प्रोग्राम में गल्दियों को ढूणने उसे उन्हें सुधारने की करिया वो क्या कहते हैं डिवगिंग डिवगिंग के लिए प्रयोग किया जाने वाले software को डिवगर कहते हैं decision logic किसी data या प्रोग्राम में दो या दो से अधिक विकल्प हों मैं सिख एक विकल्प को चुनना decision logic कहले लाता है प्रयापका division decision box इसका प्रयोग flow chart बनाने किया जाता है इसके इंतगत condition होती हैं दो कौन सी हां और ना जिन में से एक condition को चुनना होता है या flow chart के मत में प्रयोग किया जाता है फ्रयापका decorder या advice computer को दीए गए data को पढ़कर उसकी processing के लिए सुलता ही निर्देश देती है फ्रयापका decraftion encrypted code decraftion encrypted code को बापस उसके मूल रूप से बदलने की किरिया को डिस्क क्रेप्शन कहते हैं डिलीट किसी software में उपस डिटा में से आवांच डिटा को अटाना डिलीट कहलाता है डि मॉडूलेशन इसके द्वारा मॉडूलेट किये गए डेटा माध्यम से अलग किये जाते हैं जिसमें उस डेटा का फुना प्रयोग किया जा सकते हैं टी मॉडूलेशन के द्वारा एनालोग किरिया को डिजीटल में परिवर्ति किया जा सकते हैं डेस्क टॉप कंप्यूटर को अन करने के तुरंत बात कंप्यूटर स्कीन पर दिखाई देने वाली आउपुट डिस्क डॉप टॉप कहलाता है डिस्क टॉप कहलाता है ठीक में जिस्क टॉप भणिसेंग mean एक एक एकूप्ली केसं न कीमत संभाद करने के लिए किया जाता है Dialog Box Windows, Software में प्रियोग किया जाता है Dialog Line, वह लाइन जिसके द्वारा संचार विवस्था इस्थाफित की जाती है Dialog Line कहलाती है Digit, कोई भी यंग चिन्न है जिसका प्रियोग संख्या पतिती में किया जाता है Digit कहलाता है Digital Computer, इन कंप्योटरों में Electronic संख्येतों का प्रियोग किया जाता है आधुनी क्योग में प्रियोग कंप्योटर Digital Computer ही होता है Digital Clock, Motherboard पर इससे Digital संख्येतों को उत्वन करने वाली घड़ी है Digital Signal, इसके द्वारा नेदेशों तथा टेटा को वाइनरी संख्या पदिती में परिवर्तित किया जाता है Digital Video Disk, यह एक बंडारन इकति है जिसमें सूचनाओं को पढ़ने तथा लिखने के लिए Leisure केनों का प्रियोग किया जाता है जिसके कारण से से प्रिकासिये Disk भी कहते है फरे आपका Digitizer रेखिये डेटा को अंकी रूम में परिवर्तित करने के लिए Digitizer का प्रियोग किया जाता है फरे आपका Disk एक ब्रत के आकार के यंत जिसका प्रियोग डेटा तथा निर्देशों को सूचनाओं के रूम में संगलित करने के लिए किया जाता है फरे आपका disk array हाई disk के बहुत से समूव है उनके नियन तक तता derive को संगलित रोप से disk array कहते हैं संगलित समूव के कारण इसकी संग्रह चमता अथिदिक होती है disk array को red भी कहा जाता है disk derive वो है disk जिसके द्वारा संगलित डेटा पढ़ावा लिखा जा सकता है disk derive कहलाता है फरे आपका disk cat फिलॉपी डिस्क को यह disk cat कहा जाता है यह एक पतली लौश्टार चुमिकी डिस्क है जिसे डेटा बंदारन के लिए परियोग पिया जाता है disk operating system यह personal computer में प्युक्त होने बाला पहला operating system था यह एक command line यह attached आधारी interface है जैसे user द्वारा commands दी जाती है disk pack दोयाद अधिक चुमिकी डिस्क का समोजिसे इट्सॉप्ट पर लगाकर बंदारन युक्ती के लिए प्रियोट किया जाता है display unit यह एक output device है जिसमें monitor भी जिसे क्या कहते है monitor भी कहते है यह अपनी screen पर data और परिडामों को पिदर से करती है तो यह आपका domain name यह विशेश नाम से जो सामन नेमों तथा पिक्रियाओं द्वारा है internet पर किसी website का नाम बताता है तो यह आपका dot inch इसमें dpi का प्रियों आपस्तक रूप से किया जाता है एपिती एक इंच में उपस्तित बिन्दियों की संख्या है जो उर्द्वाधर तथा छेते जरूं में होती है dot pitch monitor की screen पर एक mm के छेत में उपस्तित बिन्दियों की संख्या को dot pitch कहते हैं downloading कंपूटर network के प्योग से data तथा file को दूरस्त computer से इस्थानी कंपूटर में लाने के किरिया को downloading करते हैं drag mouse द्वारा data के किसी भाग को select करने का एक स्थान से दूसरे स्थान पर इस्थानातित करने की किरिया को क्या कहते drag डम टर्मिनल वह है टर्मिनल जिसकी सथा प्रोसेसिंग नहीं होती है बलकि सहाइट टर्मिनल के द्वारा इसकी प्रोसेसिंग कहलाती है प्रोसेसिंग के जाती है अब है आपका ee p-rom इसका कॉंड रोप electronically, erasible, programmable, read-only memory है ee p-rom एक भाहनदारन युकती है जिसमें संगीत डेटा को बिद्धुद विवाधवारा हटाय जाता है तथा उसके इस्थान पर वांचित डेटा डाला जा सकता है प्रहें आपका electronic data processing electronic माध्यम अत्वा computer की सहायता से डेटा तका निर्देशों को विवस्तित करना आपका electronic data processing है पर आपका electronic mail जो आपका email है इसका पूरा नाम क्या है electronic mail email के द्वारा किसी दूर स्थित अपने मित या फिर सगे संबंदी को सूचना या निर्देश बेज़े जाते हैं आपके द्वारा email बेजते हैं या आवस्तित नहीं है कि प्राप्त करता वो समय computer पर उपस्तित हो फिरे आपका electronic pen यह है एक input device है जिसका प्रियोग point बनाने ततना रेखाचित बनाने के लिए किया जाता है फिरे आपका embedded command यह business characters का एक ऐसा करम है जो document के सवरूप को तब प्रभावित करता है जब है print होता है इस command का प्रियोग आमदौर पर word processing में किया जाता है फिरे आपका encryption पूर्फ निधारित नेमों के बसार सूचना यार निर्देशों को गुप्त कोड में बदलने की क्रिया encryption कहलाती है फिरे आपका erisable फिरॉन इसका पूर्ण रूप erisable, programmable, read-only memory और यह तथा संचित रूप में इसे e-rom कहते हैं यही एक बंडारिक युक्ति है जिसमें संचित data को मिटा कर नई सूचना को संचित किया जा सकता है फिरे आपका error message यूजर द्वारा computer पर कार करते हैं किसी तूटी को बताने बाला संदिश error message कहलाता है फिरे आपका ethernet यही एक आत्मनीक तक्नीक है जिसका फिरयोग land local area network में इस थानी है computer को जोड़ने के लिए किया जाता है फिरे आपका eat 2k यह एक chip है जिसका विसका रोसी computer company द्वारा किया गया था यह parallel processing तक्नीक पर फाजारी थे जिसमें एक समय में एक साथ अनेक सूचनाओं पर कारिक किया जा सकता है फिरे आपका execution time किसी एक program या निर्देश को computer द्वारा क्रियानवित करने में लगा पूल समय एक्जीक्यूशन time ने आपका फिरे आपका एक्जीक एक्जीक्यूटेबल फाइल वाए फाइल जीसे computer द्वारा क्रियानवित करना है क्या कहलाती है फिरे आपका expense and slot मदरबोर के उपर का इस्थान जिस पर अन्साहाय को पकर जोड़कर computer की छमता बढ़ाई जाती है उसे क्या कहते है एक्सपेंशन सलोट प्रयापका फैसी मिल ट्रांसमिसन इसको संचिप में फैक्स कहा जाता है इसके द्वारा किसी चित्य सब्द या फिर ग्राफ को नेटवर्ग या टेलीफॉन द्वारा एक इस्थान से दूसरे इस्थान तक बेजा जा सकता है प्रयापका फीड कम्प्यूटर में डेटा या सूचना एंडालना अथवा प्रेंट निकालने के लिए प्रेंटर में कागच को आंगे बढ़ाना फीड कहलाता है आंगे है आपका फाइल बहुत से रिकार्डों एवं सूचनाओं को एक साथ संबले द्रूप से फाइल कहा जाता है फाइल तवारा कई प्रेंटर की सूचनाओं को एक साथ रखा जाता है फिर आपका फाइल एलोकेशन टेवल इसका प्रेवक MS Windows अत्वा DOS में फाइल को संकीत करने के लिए किया जाता है फाइल एकस्टेंशन विभेन ने प्रेकार की फाइलों को फिदरसित करने के लिए दिया जाने वाला नाम फाइल एकस्टेंशन कहलाता है फिर आपका फाइवर आप्टिक्स या कांच या पिलास्टिक की बनी एक पतली तार होती है जिसके द्वारा डेटा एक स्थान से दूसरे इस्थान तक इस्थानांतरित किया जाता है Fiber Optics फिरकास क्रिया पर आधारित होती है फ़रे आपका File Transfer Protocol FTP इस प्रोटोकॉल का ब्रेव किसी फाइल को एक स्थान से दूसरे इस्थान तक इस्थानांतरित करने के लिए किया जाता है फ़रे आपका File Utilities File Utilities एक वेकर की सहाइक Software है जिसका प्रेव फाइलों में होने वाली सामन किरियाओं को करने के लिए किया जाता है उसके बाद आता है अपका Firewall या Hardware तथां Software का समूह होता है जिसका प्रेव नेट्वर्क की सुरक्चा की दृष्टी से किया जाता है या Computer Network में प्रेव सभी डेटा तथां सूचनाओं का विसलेशन करता है कि फर्म बियर यह एक प्रेकार का ऐसा Software है जिसे रॉम पर लिखा जाता है कि फिलिप फिलॉप यह बाइनरी पेड़ाली में प्रियुक्त होने वाली एलेक्टोनिक युक्ति है फिलॉप कंप्यूटर में गढ़ना चमता हूँ मापने में फ्लॉप का प्रियोग किया जाता है फिलॉप फिलॉप की डिस्क इसका प्रियोग आसाधरन इसका प्रियोग फिसारन के लिए किया जाते यह पिलास्टिक की बनी होती है जिसके उपार Magnetic Oxide की परदद चड़ी होती है ठीक है फिर आपका फिलो चार्ट किया है फिलो चार्ट किसी डेटा अथवा प्रोग्राम के ग्रियानवेंड की दिसा एवन चरन बताने वाले चार्ट को फिलो चार्ट कहते हैं फिलो चाइट पूर्ण नेतारे चिन्नों पर आतारित होता है। फिर आपका प्रॉंट इसे तात पर उस साईज अथवा प्रिकाल से होता है जिसमें किसी अक्षर अथवसद को बिभिन प्रिकाल से लिखने की विवस्ता होती है। फिर आता है आपका फुटर किसी पेज के सबसे नीचे की पंक्ती में लिखा डेटा फुटर कहलाता है। फिर आपका फार्मेटिक किसी बंडारन युकती जैसे डिस्क को प्रियोग में लाने से पूर्व सेक्टर तुथा ट्रेक में बांटने की पिक्रिया को फार्मेटिंग कहते हैं फिर आपका फॉर्ट रॉन एक उच इस्तरी भासा जिसका प्रियो मुक्ता विज्ञानिक और गड़तीय रूम में किया जाता है फिर है आपका फ्रेग्मेंटिशन इसके द्वारा मेमोरी में ट्रेग को विवस्तित किया जाता है फ्रेवेर ऐसा परगराम जो अधिकतर भिना किसी सुलक के उपलंद होता है फ्रेवेर कहलाता है फ्रेवेर निट जूड़ा है कंप्यूटर, जो अन शुचां कउप्रिवे ठर्मिनल में को इंटर्नेट की सुधा पिधान करता ह। गेटवे कहलाता है पूरू नाम है गार्वेज इन गार्वेज आउट गीगो वह तुटी है जो इनपुट किये गए गलट डेटा तथा प्रोग्राम के कारण आउटपुट में आती है फ्रयापका ग्रेफिक ग्राफिकल डिस्पेली यूनिट इसे हिंदी में चित पिदर्सित इकाई कहा जाता है इसमें अक्छल लिखने किसाथ साथ चित भी बनाए जाते है फ्रयापका ग्राफिक टेबलेट इसके उद्वारा आलिखित विवरनों को अंकिय रूम में पिदर् जाता है फ्रयापका ग्राफिकल यूजर इंटर्फेस जी यू आई जी यू आई को विजूवल इंटर्फेस कहा जाता है क्योंकि इसके द्वारा सभी प्रिकार की फाइलों कमांड्स एबं सॉप्वेर इत्यादी के आइकन को के रूम में पिदर्सित किया जाता है इन आउस हो गया कि माध्यम से किया जाता है फिर आपका ग्रे कोड एक कंप्यूटर को दिये जाने वाले बे निर्देश होते हैं जिसके द्वारा इंपूट आउट्पुट की पिक्किरिया संपन्त होती है फिर आपका ग्रे स्केल यह मॉनो क्रॉम मॉनिटर में पेउक्त किय निहीं को जाता है इसमें रगों की स्थिति काली सपेद तथा इनसे मिर्षित रगों में बूती है इसमें पियुक्त डिटा भी ब्लैंक वाईट लाइट डाक अधरी कलर स्का होता है अंगला है आपका क्या सब्सक्राइब है किसी अन्न के कंप्यूटर पर अन्न दी के प्रिविश करने वाला बैक्ती क्या कहलाता है है कि रहे आपका हॉप डुपलेक्स हॉप डुपलेक्स यह संचारन की वह बिदी है जिसमें डेटा का संचारन दोनों दिशाओं में किया जाता है परन्तु डेटा का संचारन एक समय में केवल एक ही दिशा में किया जा सकता है हैंड सेक नेटवर्ग द्वारां किसी समान प्रोटोकॉल द्वारां दो या दो से अधिक कंप्यूटर को जोडने की किरिया को क्या कहते हैं हैंड सेख फरे आपका हैंग कंप्यूटर पर कार करती समय अनावस्यक नीमो का पालन करती हुए कंप्यूटर का अच्छानक रोक जाना क्या कहलाता है हैंग फरे आपका हार्ड कॉपी क्या है हार्ड कॉपी यह कंप्यूटर द्वारा पिस्तुत इस्थाई आउट्पूट होता है जैसे पेपर पर प्राप्त प्रेंट आउट क्या है हार्ड कॉपी हार्ड डिस्क यह एक गोल पतली बहना रहे निपती है जो एलुमिनियम की बनी होती तता जिस पर चुमिकी ये पदार्थ की परच चड़ी होती है फ्रे आपका hardware computer को वाई भाग जिसे हम छू सकते हैं hardware कहलाता है जैसे आपका mouse हो गया header page के सबसे उपर वाली पंक्ती को क्या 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 पंक्ती में लिखा गया data क्या कहलाता है header फ्रे आपका hexa decimal number system वाई संग्या पद्दिती जिसमें कुल 16 मूलंक होते हैं 012 से लिटकर 9 तक heavy cd ef होते हैं जिस कारण इसका अधार कितना होता है 16 फ्रे आपका high level language यह computer की हुए भासा है जो अंग्रेजी भासा के सबसे करीब है आदूनी computer हो में high level language का ही प्रेयोग किया जाता है फिर आपका home page website को खोलने पर सबसे पहले जो खोलने वाला page हमें दिखाई देता है वह होता है home page home page website में प्रेयोग सूचनाओ को contents की रूप में विदाशित करता है फिर आता है आपका यह hybrid computer analog बडिजिटल दोनों पेकार की computer का मेंसित रूप आपका hybrid computer कहलाता है फिर आपका hyperlink किसी पेज या दस्ताविच को किसी अन पेज या दस्ताविच से जोड़ना hyperlink कहलाता है हाइपर टेक्स्ट मार्कव लेंग्वेज लेंग्वेज हाइपर टेक्स्ट मार्कव लेंग्वेज यानि कि इसे HTML भी होते हैं या मुक्रिता वेपसाइड तथा डेजाइन के लिए प्रयुक्त hypertext language है ठीक तरहें आपका inkjet parameter यह parameter ink की छोटी छोटी बूनों को कागज पर समले रोब से छितरा कर output आपका पिदरसीत करता है तरहें आपका integrated circuit यह silicon से निर्मित पतली छेफ होती है जिस पर अनेक electronic उपकरण होते हैं जैसे transistor हो गया पिती रोधक संधारित इत्यादी input पैडाम प्राप्त करने के लिए data तथा निर्देसों को computer में डालना क्या कहलाता है input input device पैडाम प्राप्त करने के लिए data तथा निर्देसों को computer में डालने के लिए जो आपका यंद्ध प्योक्त होता है उसे कहते हैं input device input output port इस circuit द्वारा input तथा output करने को आपस में जोड़ा जाता है तरहें आपका interface इस circuit द्वारा input तथा output करने को CPU के साथ जोड़ा जाता है internet internet कहलाता है तरहें आपका interpreter इसके द्वारा उच्छिस्तरी ये भासा को मसीनी भासा में परिवर्थित किया जाता है यही एक एक लाइन को मसीनी भासा में परिवर्थित करता है आइकन छोटे ग्राफिकल चिन जो कम्पूटर स्कीन पर पिदर्शित होती है क्या कहलाती है आइकन जावा, एक प्रोग्रामिंग भासा है जिसका प्रियोग इंटरनेट सम्बंदीत उपयोग के लिए किया जाता है फरे आपका जोष्टे यह है एक input device है जिसका प्रियोग मुक्ता बीडियो गैम्स खेलने के लिए किया जाता है Keyboard यह है एक input device है आपकी जो देखने में विल्कुल टाइप राइटर की समाथ होती है करनल ओपरेटिंग सिप्टम का वए भाग जिस पर अन्यकार आधारित होते हैं जिसमें यूजर स्वयम कोई परिवस्टे नहीं कर सकता है क्या कहलाता है करनल की स्टॉप कीवोर्ड में बटन को दवाने की क्रिया को क्या कहते है की स्टॉप किलो बाइट यह मेमोरी की काई है एक के भी बराबर दस की बाबर सोरी दो की बाबर तैन बाइट यानि की बाइट दस्टो चौवीश बाइट ठीजा फिर आपका लॉजिक गेट यह है एक इलेक्टोनिक परीपत है जिसकी दवारा एक या अधिक इनपूट संकेतों की दवारा पूर निर्थारित आउट्पूट क्राफ्ट होते है एंड और तथा नॉट केट लोकेशन क्या है लोकेशन मेमोरी में डेटा की स्थिती के लिए लोकेशन कमांड का प्रेयोग करते है लोड कम्प्यूटर की मेमोरी में आवस्थक डेटा तथा निर्थिसों के उसंगीत करना लोड कहलाता है फिर आपका लोकल एरिया नेटवर्ग, लैन सीमित चित्रों में ही एक यादी कम्प्यूटरों को जोड़ कर प्राप्त नेटवर्ग होता है फिर आपका लाइनेट्स एक ओपरेटिंग सिस्टम जिसका प्रेयोग व्यक्तिकर कम्प्यूटर में किया जाता है इसका विकास अनेक फ्रोग्रामर द्वारा किया जाता है लेजर डिस्क यह एक प्रिकासी यह बंडारे निप्ति है जिसमें डेटा लिखने के लिए लेजर बीम का फ्रेयोग किया जाता है लॉज्ज स्किल इंटिगेशन इसे संचिब में LSI कहते हैं इस चिप पर लगवक 30,000 electronic of current बने होते हैं Laptop यह किताब के आकर का एक छोटा computer है जिसे अपने साथ कहीं भी ले जाया जा सकता है क्योंकि इसे गोद में रखकर भी प्युक्त कर सकते हैं इसलिए इसे Laptop कहते है Logo यह एक programming भासा है जिसका प्रयोग बच्चों को computer की सिख्छा देने में किया जाता है Login कार को सुरू करने के लिए प्रोग्राम में जाने की किरिया कहलाती है Login Logop अपना कार पूरा करने के बाद प्रोग्राम से बाहरा निकलने की किरिया Logop कहलाती है फिर आपका Low Level Language Computer में प्रयोग असेंबली बाहरा जिसका प्रयोग प्रिथम पीडी के कंप्यूटरों में किया जाता है तो यह आपका Language Processor इन Software के द्वारा किसी अन्य बाहरा में लिखे गए प्रोग्राम को मसीनी बाहरा में फरीवर्तित किया जाता है जैसे Compiler, Interpreter, इत्यादी Mouse या Input Device जिसका प्रयोग डेटा में उपस्तित किसी आवस्ततत को Select करने के लिए करते हैं याद रखी Input Device क्योंकि One Day Exam में इसी तरह पूचेगा कि Mouse Output Device है Input तो आपको याद रखना है Input आगे आपका Manframe Computer इस पर कई Users एक साथ अनेट कारिक कर सकते हैं इस Computer की Data Processing चमता अधिक होती है क्या होती है? अधिक होती है Man Memory या सीधे CPU के संपक में होती है Magnetic Storage इस बंदारन उपकरन में चुमकी अपतात का प्रयोग किया जाता है Machine Language या एक Name ने इस तर यह भासा है जिसका प्रयोग सीधे ही कंप्यूटर में किया जाता है अर्थाते से किसी अन्न भासा में परिव्यतित करने की आवस्तक्ता नहीं होती है Menu किसी Software थवा प्रोग्राम में उपस्तित बेकल्पों की सूची आपकी Menu कहलाती है Micro Computer सबसे छोटे एक आकार का Computer इन Computer में Micro Processor का प्रयोग किया जाता है Laptop एक आपका Micro Computer है Mini Computer इसका आकार Micro Computer से छोटा पर Personal Computer से बड़ा होता है तो आपका Modulation इस क्रिया द्वारा इस पिक्रिया द्वारा Data Digital संकेतों को Analog संकेतों में परिवर्थित करके संचार मात्यम तक भेजा जाता है Multimedia क्या है Multimedia का प्रयोग करते हैं क्या कहलाता है Non Impact Printer फरे आपका Network Interface Card वह हार्डवेयर जिसका प्रयोग कंप्यूटर को Network से जोड़ने के लिए किया जाता है Network Interface Card कहलाता है फरे आपका Operating System जुड़े होना Offline हो होना कहलाता है Octal Number इस संख्यापधिती में कीवल आठ अंकों का प्रयोग किया जाता है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 जिस कारण इसका अधारंग क्या होता है? 8 फरे आपका Output User द्वारा दिए गया Data जो Input कहलाता है तथा निर्देश का Computer द्वारा प्राप्त परड़ाम क्या कहलाता है? Output जो हम Computer को देते हैं जैसे हमने कुछ सर्ज किया तो उसमें जू लिखा वो Input हो गया जो हमें All Up दोगा वो Output हो गया प्रे आपका Processor Computer की क्रियाओं वन अनुदेशों को Process करने वाला भाग Processor कहलाता है Program Computer द्वारा किसी विशेश क्रिया वाउद्देश की पूर्ती खराने वाले भाग क्या कहलाता है? Program प्रे आपका Programmable Read Only Memory P-ROM इस electronic बंदारन इकती द्वारा Computer में श्तित बंदारन को की बल पढ़ा जा सकता है प्रे आपका Programmer Computer की Program लिखने वाउसे जाचने वाला भ्यक्ती क्या कहलाता है? Programmer प्रे आपका Programming Language Computer की Program जिस भासा में लिखे जाते हैं उसे Programming Language कहते हैं प्रे आपका Protocol दो Computer के बीच डेटा संचार रण में सहाएक नीमों का समूप क्या कहलाता है? Protocol प्रे आपका Ram इसका विश्तित रूप Random Access Memory है या Computer की प्रिथम बविशेश इसमीती है जिसमें संचित डेटा Computer बंद करने पर स्वयम ही समाप्त हो जाता है ROM इसका विश्तित रूप है Read Only Memory या एक स्थाई इसमीती है जिसे केवल पढ़ा जा सकता है Computer सब बंद होना ही पर इसमें संचित डेटा समाप्त नहीं होता है Reboot Computer को बंद कर दोबारा Start करने की फिक्रिया क्या कहलाता ही? Race Start Read Memory से डेटा को पढ़कर CPU में बेजना Read कहलाता है तो या आपका Run Time किसी प्रोगराम को एक बार Run करने में लगने बाला समय Run Time कहलाता है Router बहुत सारी नेटबर्क को आपस में जूडने बाला या क्या कहलाता है? Router Respond Time User द्वारा दिये गए अनुदेशों पर पिक्रिया करने बाए आपका उसका पईडाम गोसित होने में लगने वाला समय आपका Respond Time कहलाता है Register अन्ति पईडाम वा आवस्थ अनुदेशों को अस्थाई हो तोर पर संगेत करने वाला CPU में लगा उस्च गत्ती का बंदारान उपकर Register कहलाता है Software Computer के संचालन के लिए आवस्थ प्रोग्राम जिसे मनोस इसपर्स नहीं कर सकता है क्या कहलाता है? Software Scanner किसी टेक्स्ट या ग्या Graphics प्यारब को आवस्थ सकता अनुसार इस्थाई मेमोरी है जिसमें संचित डेटा Computer बंद होने पर भी नष्ट नहीं होता है Slot Motherboard में electronic card लगाने के रिखती क्या कहलाती है Slot Setup किसी Computer में Setup इस्थापित करने के भिक्रिया आरम करने के लिए तरह आपका Sequential Access किसी डेटा को एक ही क्रम में पढ़ने वाली मेमोरी ओपकरने Setup Data को बिद्धु सप्लाई रहने तक ही Store करने वाला RAM Sub Program किसी प्रोग्राम का छोटा हिस्था जो किसी विशेशकार को संपन करे Sub Program कहलाता है Super Computer क्या है Super Computer वह है Computer जिसमें कई Processor सामानतर क्रम में लगे होते हैं तथा यह उच्छे चमता वाले Computer होते हैं इन्हें किसी विशेश प्रोग्राम के लिए तियार किया जाए सकता है Text सब्दों अंकों वापितीकों का संभू क्या कहलाता है Text ठीक पर आपका Terminal Monitor पर Monitor वा Keyboard मुख के Computer के साथ काम करने वाले संभू को Terminal कहा जाता है Tab Keyboard का बटन जो करसर को स्वेम ही पून निर्धारितिसा में किसका देता है Tab कहलाता है Time Sharing कई उबहुगताओं के एक साथ काम करने पर CPU द्वारा फ्रोग्राम के लिए दिया जाने वाला निश्चित समय क्या कहलाता है Time Sharing Upgrade क्या है Upgrade hardware वा software को और अधिक संपन बनाने वाली पिक्रिया Upgrade कहलाती है Unix Time Sharing Operating System जो Network of You के लिए तयार की जाती है Unix कहलाती है UPS Unit Interrupted Power Supply को बिनावादित हुए बिद्धोत उप्रव्दिक खराने वाला उकर UPS कहलाता है Undo पूर्णने धारित की रिया को समात करना User Friendly कम जानकारी रखने वाली यूजर को साहता करने वाला Software User Friendly कहलाता है Virus वह है एक छोटा फ्रोग्राम होता है जिसके करियानवन से कम्प्यूटर Software तरह प्रोग्राम में दो सुत्पन हो जाता है Video Display Terminal BDT इस Terminal में Input के लिए Keyboard तथा Output के लिए Keyboard Monitor का प्रियोग किया जाता है तरहे आपका Wide Area Network Band यह बहु सारे कम्प्यूटरों द्वारा बना होता है जिसका विस्तित छेत, सहर, महादीव अत्वा पूरे देश में खेला होता है Website ऐसा LC Site जिस पर किसी विशेश तत्त का नाम लिखने पर उस तत्त के विशे में विस्तित जानकारी प्राफ्त होती है क्या कहलाती है Website Window Computer screen का वैवाग जिसके द्वारा यूजर अपने PBन कारे संपन कराता है क्या कहलाता है Window Word Processing ऐसा Software जिसमें सब्दे संसाधनों द्वारा टेटा लिखा जाता है Word Processing कहलाता है Web Browser ऐसा Software इस Software के द्वारा इंटरनेट पर Web Site को आसानी से खुजा जाता है Web Browser होता है Zoom इसके द्वारा किसी चित्त या तत्त्यों बढ़ा करके दिखा जाता है यही आपका Zoom है तो यह थे आपके कुछ Computer से संपन्दीत मात्रकून सब्द उनकी परिवासा तो अभी तक उन लोग आपकी 15 चेप्टर खतम कर शुके अब बच्चते हैं हमारे Mock Test Mock Test हमारे One Day Exam के लिए बहुत यह मत्रकून रहेंगे तो अगर आपकिसी लिखित परिक्चा के लिए तो यह सभी Chapter देख लें और One Day Exam के लिए Mock Test को तो लगाना ना भूलें क्योंकि वही पूरा सार है जितने भी हम लोगों ने Chapter पढ़े हैं उनका वो मेल सारे ठीक